हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं आप सब अच्छे होंगे। आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं क्लास टेंथ science का एनसीईआरटी बुक से chapter number four, carbon and its compounds. ठीक है, ये chemistry का सबसे मेन चैप्टर है। चलिए इस चैप्टर को डिटेल में स्टडी करने से पहले एक बार हम बेसिक ओवरव्यू ले लेते हैं कि इस चैप्टर में हम क्या-क्या चीज़, अ, सीख पाएंगे। ठीक है, देखिए सबसे पहले यहाँ पे Introduction दिया हुआ है। Introduction में Carbon के बारे में कुछ फैक्ट्स बताया गया है, वो हम देखेंगे। उसके बाद स्टार्ट हो जाता है सबसे पहला मेन टॉपिक, वो है ये। इस चैप्टर में टोटल पांच मेन टॉपिक्स है। सबसे पहला टॉपिक है ये Bonding in Carbon। Carbon में किस टाइप का Bonding देखने को मिलता है, तो covalent bond देखने को मिलता है। ये टॉपिक हम स्टडी करेंगे। इसमें हमें तीन चीज़ स्टडी करना है। सबसे पहला सम Carbon Compounds का Properties देखेंगे, ये पहला टॉपिक होगा। दूसरा टॉपिक होगा formation of some simple molecules। हम देखेंगे कि इलेक्ट्रॉन शेयरिंग से कैसे हाइड्रोजन का, ऑक्सीजन का, ये सब कैसे फॉर्मेशन होता है, वो चीज़ हम स्टडी करेंगे। ठीक है, और तीसरा चीज़ होगा covalent bond। Covalent bond होता क्या है, बनता कैसे है, इसका Properties क्या होता है, वो चीज़ हम यहाँ पे स्टडी करेंगे। ठीक है, ये तीन चीज़ स्टडी करने से ये टॉपिक हमारा एंड हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे कुछ एलोट्रोप्स के बारे में बताया गया है, वो हम देख लेंगे जो काम का बात होगा वहाँ पे। ठीक है, अब स्टार्ट हो जाता है दूसरा सबसे मेन टॉपिक, जो कि है versatile nature of Carbon। ये टॉपिक सबसे बड़ा और यही सबसे मेन टॉपिक है इस चैप्टर का। ये टॉपिक अगर आप अच्छे से कर जाते हैं तो चैप्टर लगभग ख़त्म हो गया आपके लिए। ठीक है, इसमें बहुत छोटा-छोटा चीज़ हमें स्टडी करना है। सबसे पहले यहाँ पे हम दो रीजंस देखेंगे कि, कि क्यों Carbon इतना ज़्यादा Compounds बनाता है। उसके बाद हम सैचुरेटेड और अनसैचुरेटेड Carbon Compounds के बारे में स्टडी करेंगे। उसके बाद अलग-अलग Carbon Compounds का स्ट्रक्चर देखेंगे कि कोई चेन के रूप में होता है, कोई ब्रांच होता है, तो कोई रिंग होता है। ठीक है, इस सब चीज़ों को स्टडी करेंगे। इसके बाद हम आगे स्टडी करेंगे, अ, फंक्शनल ग्रुप के बारे में, हो ये होता क्या है। उसके बाद होमोलोगस सीरीज़, और उसके बाद आखिरी में इस टॉपिक में स्टडी करना है नोमेनक्लेचर ऑफ Carbon Compounds। इतना चीज़ अगर हम स्टडी कर लेते हैं तो ये हमारा टॉपिक एंड हो जाएगा। ठीक है, दूसरा टॉपिक। इसके बाद आ जाता है तीसरा टॉपिक, जो कि है chemical properties of carbon compounds। ये इंपॉर्टेंट तो है, लेकिन इसको तैयार करना काफ़ी ईजी है, ईजी है। इसमें हमें चार टाइप के रिएक्शंस को स्टडी करना है। सबसे पहला है कॉम्बिनेशन रिएक्शन, उसको स्टडी करेंगे। उसके बाद आ जाता है आपका ऑक्सीडेशन रिएक्शन, उसके बाद आपका है एडिशन रिएक्शन, और चौथा है सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। ये चारों रिएक्शन स्टडी करते ही ये टॉपिक एंड हो जाएगा। ठीक है, अब आ जाइए आप चौथे टॉपिक पे। चौथा टॉपिक है, इसमें हम दो Carbon Compounds को स्टडी कर रहे होंगे, खासकर से इथेनॉल और दूसरा है इथेनॉइक एसिड। इनका Properties क्या है वो सब चीज़ हम इनके बारे में डिटेल में स्टडी करेंगे। ठीक है, ये होगा चौथा यानी सेकेंड लास्ट टॉपिक। और उसके बाद आ जाएंगे हम एकदम इस चैप्टर के आखिरी टॉपिक पे, जो कि है ये साबुन और सर्फ के बारे में स्टडी करेंगे, सोप्स एंड डिटर्जेंट्स। ये टॉपिक स्टडी करते ही ये चैप्टर पूरा एंड हो जाएगा आपका, ठीक है। तो चैप्टर काफ़ी बड़ा है, उसी के हिसाब से वीडियो भी काफ़ी, वीडियो का जो लेंथ होगा वो भी काफ़ी बड़ा होगा, तो आपको वीडियो पूरा एंड तक देखना है, ब्रेक ले लेके हम बता देंगे कि आपको कब कहाँ कहाँ पे ब्रेक लेना है, ठीक है। और आपको पता ही है मेरा पढ़ाने का तरीका, जब भी हम पढ़ाते हैं तो बीच बीच में आपको कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी देते जाते हैं ताकि आपका कॉन्सेप्ट क्लैरिटी के साथ साथ आप एग्जाम के लिए भी एक अच्छे तरीके से तैयार हो पाए, ठीक है। तो वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा, क्योंकि अगर आप ये वीडियो पूरा एंड तक देख लेते हैं तो आपको इस चैप्टर चैप्टर के ऊपर और कोई वीडियो देखने का जरूरत नहीं पड़ेगा, ठीक है। मतलब एक बार अगर आप अच्छे से मेहनत कर लीजिए, बार बार इस चैप्टर को स्टडी करने का जरूरत नहीं पड़ेगा, ठीक है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर को। चलिए देखते हैं सबसे पहले Introduction पार्ट में क्या लिखा हुआ है। इसमें लिखा हुआ है कि अगर हम अपने आसपास देखें तो हम पाएंगे कि हमारे आसपास कई सारे जो चीज़ है, जैसे कि फूड हो गया, क्लोथ्स हो गया, दवाई हो गया, किताब हो गया, और भी बहुत सारे चीज़, ठीक है, वो सभी क्या है, Carbon एलिमेंट पे बेस्ड है, ठीक है। Carbon क्या है, एक एलिमेंट है, ठीक है। तो इन सब चीज़ों में कहीं ना कहीं Carbon पाया जाता है। इसके अलावा जो ऑल लिविंग स्ट्रक्चर्स है, यहाँ तक कि हमारा खुद का बॉडी भी, वो भी क्या है, Carbon बेस्ड है, उसमें भी Carbon पाया जाता है। अब देखिए दो चीज़ें, एक है अर्थ क्रस्ट और एक है एटमॉस्फेयर। इन दोनों ही जगह पे, धरती पे भी और आसमान यानी एटमॉस्फेयर में भी, दोनों में ही अगर Carbon का अमाउंट का बात करें तो वो काफ़ी कम है, क्वाइट मियर्स है, ठीक है, बहुत कम अमाउंट Carbon प्रेजेंट है, लेकिन इन सब चीज़ों में हम हमारे आसपास के कई सारी चीज़ों में Carbon जो है वो पाया जाता है, ठीक है। अगर हम एग्जैक्ट अगर नंबर्स के रूप में बात करें तो अर्थ क्रस्ट में सिर्फ 0.02% Carbon पाया जाता है, वो भी मिनरल्स के रूप में, जैसे कि कार्बोनेट्स हो गया, हाइड्रोजन कार्बोनेट्स, कोल, पेट्रोलियम, इन सब फॉर्म्स में Carbon पाया जाता है धरती में, ठीक है। और अगर एटमॉस्फेयर हवा में बात करें तो हवा में जो Carbon है वो Carbon Carbon डाइऑक्साइड के रूप में पाया जाता है, वो भी कितना है, 0.03%, ठीक है। तो बहुत ही मतलब एक परसेंट से भी कम है, इतना कम अमाउंट Carbon प्रेजेंट है धरती में और आसमान दोनों जगह पे, लेकिन फिर भी ये Carbon एलिमेंट जो है हमारे आसपास के कई सारी चीज़ों में पाया जाता है। हमारे आसपास के कई सारे चीज़ Carbon बेस्ड है, ठीक है। तो अभी हम आपको क्या बताएं, आप सिर्फ इतना याद रखिएगा कि अर्थ क्रस्ट में कितना परसेंट Carbon है, तो 0.02% ये डेटा याद रखिएगा, खासकर से अगर आप कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स दे रहे हैं तो उसमें ये आता है, ठीक है। और एटमॉस्फेयर में Carbon कितना है, तो 0.03%। एटमॉस्फेयर में Carbon जो है वो Carbon डाइऑक्साइड के रूप में तो प्रेजेंट होता ही है, प्लस Carbon मोनोऑक्साइड के रूप में भी प्रेजेंट होता है, इसका अमाउंट काफ़ी कम होता है, बोलते हैं इन ट्रेसेस, ठीक है, काफ़ी कम अमाउंट में Carbon मोनोऑक्साइड प्रेजेंट होता है एटमॉस्फेयर में, ठीक है। चलिए तो इस चैप्टर में हम इसी Carbon एलिमेंट के बारे में पढ़ेंगे, इसका प्रॉपर्टीज़ क्या है, कैसा कैसा बॉन्ड होता है, इसका नेचर क्या है, वो सब चीज़ स्टडी कर रहे होंगे, ठीक है। चलिए, तो ये हुआ Introduction पार्ट। इसमें आपको इतना ही चीज़ ध्यान रखना है। इसके ऊपर एक छोटा सा क्वेश्चन आपको देते हैं, आप इसको ट्राई कीजिए। लिखा हुआ है कि carbon exist in the atmosphere in the form of dash, चार ऑप्शन दिया हुआ है। एटमॉस्फेयर में Carbon किस रूप में एग्जिस्ट करता है बताइए। तो अगर आप ऑप्शन नंबर बी चूज कर रहे हैं तो आप बिल्कुल राइट है। लिखा है कि carbon monoxide in traces, carbon monoxide काफ़ी कम अमाउंट में, एंड Carbon डाइऑक्साइड, ठीक है, इस फॉर्म में एग्जिस्ट करता है। Carbon डाइऑक्साइड के फॉर्म में कितना, 0.03%। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट हो जाएगा, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहला topic, bonding in carbon, the covalent bond. देखिए इसमें लिखा है कि इन द प्रीवियस चैप्टर, यानी लास्ट चैप्टर किसके बारे में था बताइए, तो मेटल्स एंड नॉन मेटल्स के बारे में था, ठीक है। तो लास्ट चैप्टर में हमने प्रॉपर्टीज़ ऑफ ionic compounds के बारे में डिस्कस किया था। हमने देखा था कि ionic compounds जो होते हैं उनका मेल्टिंग पॉइंट, बॉइलिंग पॉइंट दोनों ही हाई होता है। इसके अलावा ये लोग काफ़ी अच्छा इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करते हैं सॉल्यूशन या फिर मोल्टेन स्टेट में, ठीक है, लिक्विड स्टेट में काफ़ी अच्छा इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करते हैं। और इसके अलावा हमने ये भी देखा था कि ionic compound जो है वो ट्रांसफ़र ऑफ electrons के द्वारा बनते हैं, ठीक है। electrons एक एलिमेंट से दूसरे एलिमेंट में जाता है, आयंस का फॉर्मेशन होता है, तब जाके ionic compounds बनते हैं, ठीक है। तो ये सब चीज़ हम स्टडी किए थे प्रीवियस चैप्टर में। इस चैप्टर में हम क्या करेंगे, देखिए हम कुछ Carbon compounds के प्रॉपर्टी को स्टडी कर लेते हैं सबसे पहले, ठीक है। Properties of some carbon compounds. सबसे पहला प्रॉपर्टी है Carbon compound का ये कि ज़्यादातर Carbon compound जो होते हैं ना वो पुअर कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होते हैं, इलेक्ट्रिसिटी उतना अच्छा कंडक्ट नहीं करते हैं। ये पहला प्रॉपर्टी आप याद कर लेंगे, ठीक है। चलिए आगे मूव करते हैं दूसरे प्रॉपर्टी पे। दूसरा प्रॉपर्टी इस टेबल के ऊपर बेस्ड है। इस टेबल को अगर हम ध्यान से देखें तो हम पाएंगे कि ये जो Carbon compounds है उनका मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट काफ़ी लो है compare to ionic compounds. Ionic compounds के मुकाबले Carbon compounds का melting point, boiling point low है। देखिए यहाँ पे acetic acid, chloroform, ethanol, methane, ये सब क्या है, Carbon compounds है, सब में Carbon पाया जा रहा है, ठीक है। इनका मेल्टिंग पॉइंट ऐसे ऐसे दिया हुआ है, बॉइलिंग पॉइंट ऐसे ऐसे दिया हुआ है और ये दिया हुआ है केल्विन में। क्या आप इसको डिग्री सेल्सियस में कन्वर्ट कर सकते हैं? तो डिग्री सेल्सियस में कन्वर्ट करने के लिए आपको 290 में से कितना सब्ट्रैक्ट करना होगा, 273, तो आपको मिलेगा सेवनटीन डिग्री सेल्सियस, ठीक है। तो ये हो गया केल्विन से डिग्री सेल्सियस में कन्वर्ट करने का तरीका। ये भी आप ध्यान में रखेंगे, खासकर से वो जो कोई कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स देने वाले हैं, इसके ऊपर क्वेश्चन आता है, ठीक है। तो देखिए अगर और आप इन सब का फॉर्मूला भी याद कर लीजिए। एसिटिक एसिड का ये फॉर्मूला होता है, क्लोरोफॉर्म का ये फॉर्मूला होता है, इथेनॉल का ये और मीथेन का ये। ये चैप्टर में आगे चल के हम डिस्कस करेंगे। अगर आप अभी याद कर लेते हैं तो आपको आगे जब डिस्कशन होगा तो आपको और अच्छे से दिमाग में बैठ जाएगा, ठीक है। चलिए तो पहला प्रॉपर्टी था कि ज़्यादातर carbon compounds poor conductor of electricity होते हैं। दूसरा प्रॉपर्टी हमने ये देखा कि इनका मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट काफ़ी लो है कंपेयर टू ionic compounds. तीसरा प्रॉपर्टी हम बोल सकते हैं इसके बेसिस पे, दूसरे वाले के बेसिस पे। सिंस इनका मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट लो है, इससे क्या समझ में आता है कि इनको कम हीट करने से ही ये लोग मेल्ट हो जाते हैं और बॉयल होना शुरू हो जाते हैं। मतलब जो मॉलिक्यूल्स के बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जो है ना, वो उतना स्ट्रांग नहीं है, वो जल्दी ही ब्रेक हो जाता है, क्योंकि कम हीट करने से ही वो मेल्ट और बॉयल होना शुरू हो जाते हैं, ठीक है। मतलब force of attraction between the molecules are not very strong, समझे कि नहीं? ये तीसरा प्रॉपर्टी हो गया। और चौथा प्रॉपर्टी हम वन के बेसिस पे डिराइव कर सकते हैं। यहाँ पे सिंस ये लोग पुअर कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है, इसका मतलब ये जो Carbon Compounds है ये कोई आयंस को फॉर्म नहीं करते हैं। अगर ये इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट कर रहे होते हैं, इसका मतलब यहाँ पे आयंस का फॉर्मेशन हो रहा होता, लेकिन सिंस ये लोग इलेक्ट्रिसिटी अच्छा कंडक्ट नहीं करते, इसलिए हम बोलते हैं कि ये जो Carbon Compounds है वो does not give rise to any compound. समझे कि नहीं समझे यहाँ तक? चलिए, तो ये चारों प्रॉपर्टी है Carbon Compounds का, आप अच्छे से तैयार कर लेंगे, ठीक है। चलिए इसके बेसिस पर हम एक क्वेश्चन पूछते हैं आपसे, आप इसका आंसर देने का कोशिश कीजिएगा। ये देखिए क्वेश्चन ये रहा, लिखा है कि which of the following statements are usually correct for carbon compounds. These number one are good conductor of electricity, क्या ये Carbon Compound का प्रॉपर्टी है कि गुड कंडक्टर होते हैं? नहीं। Are poor conductor of electricity, तो दूसरा प्रॉपर्टी राइट है। तीसरा प्रॉपर्टी देख के बताइए, have strong force of attraction between their molecules, तो ये गलत है, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन उतना स्ट्रॉन्ग नहीं होता है। फोर्थ जो ऑप्शन है, do not have strong force of attraction between their molecules, ये राइट है। तो दूसरा प्रॉपर्टी और चौथा प्रॉपर्टी राइट है, यानी ऑप्शन नंबर जो डी है वो राइट हो जाएगा, समझे? तो देखिए इस प्रकार से क्वेश्चन बनता है इस टॉपिक से। चलिए तो ये स्टडी हो गया। अब आगे हम स्टडी करते हैं पहले Carbon एलिमेंट को, ठीक है। Carbon देखिए, Carbon का एटॉमिक नंबर जो है वो है छः। अब आप बहुत सारे बच्चों के मन में ख्याल आ रहा होगा कि एटॉमिक नंबर क्या होता है, तो इसके बारे में आपको क्लास नाइन में पढ़ाया गया होगा, ठीक है। अब जो लोग नहीं पढ़ के आए हैं उनके लिए थोड़ा सा रिकैप करते हैं, और जो लोग अभी जिनको पता भी है एटॉमिक नंबर क्या है वो भी वीडियो में बने रहे, क्योंकि उनको भी हमको काफ़ी नया बात सीखने को मिलेगा अभी, ठीक है। चलिए ज़रा चीज़ सीखने के लिए अभी हम आते हैं पीरियोडिक टेबल पे पहले। तो ये आप देख सकते हैं, ये है एक मॉडर्न पीरियोडिक टेबल। ये आपको आपका एनसीईआरटी बुक का जो पेज नंबर 86 है उस पेज नंबर पे मिल जाएगा आपको, ठीक है। तो इस पेज नंबर पे आपको जाना है और यहाँ पे आपको बहुत सारा एलिमेंट्स का नाम मिलेगा, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पे हाइड्रोजन दिया हुआ है, फिर दूसरे नंबर पे हीलियम दिया हुआ है, तीसरे नंबर पे लिथियम, चौथे नंबर पे बेरिलियम, पाँचवें पे बोरोन, फिर Carbon, नाइट्रोजन, ऐसे करके नंबरिंग कर करके बहुत सारा एलिमेंट लिखा हुआ है। टोटल कितने एलिमेंट्स है तो 118 एलिमेंट है, ठीक है। तो आपको ये टोटल 118 नहीं याद करना है, आपको सिर्फ पहला 20 एलिमेंट्स यहाँ तक याद कर लेना है, ठीक है। इसी क्रम में कि सबसे पहले हाइड्रोजन है, उसके बाद हीलियम है, उसके बाद lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon, sodium, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, sulphur, chlorine, argon और पोटेशियम और कैल्शियम। ये जो पहला ट्वेंटी एलिमेंट्स है, इनको आप ऐसे क्रम में याद करेंगे, ठीक है, इनका नाम। इससे फ़ायदा क्या होगा, देखिए अगर आप इसको ऐसे सीरियल वाइज याद कर लेंगे तो देखिए सबसे पहले नंबर पर हाइड्रोजन आ रहा है तो ये पहला नंबर जो है ये क्या बता रहा है, एटॉमिक नंबर बता रहा है, ठीक है। इससे आपको सब एलिमेंट्स का पहला ट्वेंटी एलिमेंट्स का एटॉमिक नंबर याद हो जाएगा। हीलियम का एटॉमिक नंबर कितना है, तो आप बोलेंगे ये दूसरे नंबर पर आ रहा है तो इसका एटॉमिक नंबर हो गया दो। बेरिलियम का एटॉमिक नंबर, तो बेरिलियम चौथे नंबर पर आ रहा है तो बेरिलियम का एटॉमिक नंबर चार, ठीक है। अभी हम स्टडी कर रहे हैं Carbon के बारे में, तो Carbon सिक्स नंबर पे आ रहा है तो Carbon का एटॉमिक नंबर कितना हो गया सिक्स, समझेगी नहीं। ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर कितना बोलिए, तो आप बोलेंगे आठ। ऐसे करके आपको पहला बीस एलिमेंट को याद कर लेना है, ठीक है। तो ऐसे हम कभी रैंडमली अगर आपसे पूछेंगे कि बताइए एल्यूमिनियम का एटॉमिक नंबर कितना है या फिर नाइट्रोजन का एटॉमिक नंबर कितना है बताइए, तो अगर आप जैसे अभी हम बताएं वैसे अगर आप याद कर लेते हैं तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, हाइड्रोजन लिखेंगे, फिर हीलियम, फिर lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen. Nitrogen आ गया तो काउंट कर लीजिए, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पाँच, छः, सात। सातवें नंबर पे ये आ रहा है, मतलब नाइट्रोजन का एटॉमिक नंबर सात है, ठीक है। अभी बताएंगे कि एटॉमिक नंबर का बहुत यूज़ है, इसलिए आपको हम यही याद करने बोल रहे हैं, ठीक है। पहला बात जाने, चलिए इस तरीके से आपको अच्छे से ये पहला ट्वेंटी एलिमेंट्स याद कर लेना है, ठीक है। अभी आप वीडियो पॉज करके याद कर लीजिए, बहुत काम आने वाला है ये, ठीक है। चलिए इसके अलावा कुछ और बेसिक बात जानिए। ये जो Carbon है, Carbon का एटॉमिक नंबर अभी हमने देखा कितना है, सिक्स। अब ये सिक्स जो है, अब Carbon कैसे एक Carbon का एक एटम जो है वो कैसे रहता है उसको हम डिस्कस करते हैं। देखिए उसका स्ट्रक्चर कैसा होता है। किसी भी एटम का सबसे पहले बीच में जो होता है वो क्या होता है, न्यूक्लियस होता है, ठीक है। न्यूक्लियस में होता है न्यूट्रॉन्स और प्रोटॉन्स, ठीक है। तो ये एटॉमिक नंबर जो है ना वो क्या बताता है, वो बताता है नंबर ऑफ प्रोटॉन्स। समझे कि नहीं समझे ये बात? तो आ, Carbon का एटॉमिक नंबर छः है, इसका मतलब Carbon का प्रोटॉन्स कितना होगा, तो वो भी छः होगा, ठीक है। और न्यूट्रॉन्स इसको अभी डिस्कस नहीं करते क्योंकि इसका काम नहीं है, फालतू में आप कंफ्यूज हो जाएंगे। इसको मास नंबर से घटा के निकालते हैं, तो इसको आप फिलहाल के लिए अभी छोड़िए, ठीक है। अभी आप सिर्फ इतना जाने कि एटॉमिक नंबर जो है उस छः है, इसका मतलब नंबर ऑफ प्रोटॉन्स भी कितना होगा, छः होगा, ठीक है। और साथ ही साथ जो नंबर ऑफ electrons है वो भी छः होगा। Electrons किधर होते हैं, तो सबसे पहले न्यूक्लियस के अंदर सिर्फ न्यूट्रॉन और प्रोटॉन होते हैं, उसके बाद बाहर में क्या होते हैं, सेल्स होते हैं, सेल्स कक्ष जिसको बोलते हैं, ठीक है। तो ये पहला सेल है, फिर ये हो गया दूसरा सेल। अब ये रूल होता है कि जो पहला सेल होता है ना, इसको हम लोग नेमिंग करते हैं के सेल, फिर उसके बाद दूसरे सेल को एल से डिनोट करेंगे। इसके बाहर अगर कोई एक और सेल है तो इसको कैसे डिनोट करेंगे, के एल एम से डिनोट कर देंगे। उसके बाद वाले सेल को एन से डिनोट करेंगे, ठीक है। ऐसे करके हम लोग नाम देते हैं।
तो फिलहाल यहाँ पे देखिए, और पहला सेल जो है, पहला सेल में मैक्सिमम दो ही इलेक्ट्रॉन्स हो सकता है, ठीक है, और दूसरा सेल में आठ इलेक्ट्रॉन्स, तीसरा सेल में भी आठ इलेक्ट्रॉन्स। फिलहाल के लिए आप ये Class 10 के लिए इतना बात याद करके रख लीजिए, ठीक है। इलेवन में जाएंगे तो आपको कुछ और पढ़ने को मिलेगा। फिलहाल आप Class 10 के लिए इतना बात याद रखें कि पहले सेल में मैक्सिमम कितना इलेक्ट्रॉन हो सकता है, तो दो ही हो सकता है, ठीक है। दूसरे सेल में मैक्सिमम कितना इलेक्ट्रॉन हो सकता है, तो आठ ही हो सकता है। तीसरे सेल में भी आठ, ठीक है। चलिए तो इसको अब अप्लाई करते हैं। Carbon का हमने देखा एटॉमिक नंबर कितना है, छः है, यानी नंबर ऑफ प्रोटॉन्स भी कितना होगा, छः होगा, और नंबर ऑफ electrons भी कितना होगा, छः होगा, ठीक है। सबसे पहले बीच में है न्यूक्लियस, इसके अंदर न्यूट्रॉन्स और प्रोटॉन्स है, जिससे हमें कोई मतलब नहीं है फिलहाल। और ये बात याद रखिएगा कि प्रोटॉन्स जो होते हैं वो पॉजिटिव चार्ज के होते हैं और electrons जो है वो नेगेटिव चार्ज के होते हैं, ठीक है। चलिए, और पॉजिटिव नेगेटिव हमेशा एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं। चलिए, इस, इसका यूज़ क्या है अभी तो बाद में बताएंगे, फिलहाल आप इस पर फोकस कीजिए स्ट्रक्चर पे। सबसे पहले बीच में न्यूक्लियस, इसके अंदर न्यूट्रॉन्स और प्रोटॉन्स, और बाहर में क्या है, सेल्स है। ये हो गया के सेल। अभी हम आपको बताएं कि के सेल में मैक्सिमम कितना इलेक्ट्रॉन हो सकता है, तो आप बोलेंगे दो ही इलेक्ट्रॉन हो सकता है। तो इसका टोटल है छः इलेक्ट्रॉन, तो छः में से दो इलेक्ट्रॉन यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट हो गया, ठीक है। इसके बाद आ जाता है हमारा दूसरा सेल। इस सेल का नाम क्या है बताइए, तो के के बाद आता है एल सेल ये, ठीक है। एल सेल में अब इसमें से दो इलेक्ट्रॉन तो के सेल में डिस्ट्रीब्यूट हो गया, बच गया कितना इलेक्ट्रॉन, अभी भी चार electrons बचा हुआ है। तो ये चार electrons एल सेल में डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, क्योंकि एल सेल में मैक्सिमम कितना इलेक्ट्रॉन आ सकता है, तो आठ इलेक्ट्रॉन आ सकता है। तो इसमें इसमें तो सिर्फ चार ही है, तो चार आराम से यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, एक दो तीन चार ऐसे करके हम दिखा देते हैं। तो ये जो हम बना दिए इसको बोलते हैं स्ट्रक्चर ऑफ Carbon एटम। एक Carbon एटम का स्ट्रक्चर है ये। सीखेंगे नहीं इसको बनाना, अभी इसका यूज़ करेंगे, ठीक है। चलिए एक और आप बना के दिखाइए तब और अच्छे से समझ में आएगा। मान लीजिए हम यहाँ पे नाइट्रोजन का स्ट्रक्चर बनाना चाहते हैं, तो इसके लिए आपको सबसे पहले नाइट्रोजन का एटॉमिक नंबर पता होना चाहिए। तो अभी हम देखे थे कि नाइट्रोजन का एटॉमिक नंबर कितना है, सात, ठीक है, याद करके निकाले, सात है। इसका मतलब सबसे पहले बीच में न्यूक्लियस, ठीक है, उसके बाद आ जाता है पहला सेल। पहला सेल में कितना इलेक्ट्रॉन हो सकता है, दो ही इलेक्ट्रॉन हो सकता है, तो ये दो हमने यहाँ पे बना दिया। और उसके बाद के के बाद एल सेल आ गया, एल सेल में आठ इलेक्ट्रॉन हो सकता है, तो दो तो हमने पहले सेल में डाल दिया, बच गया कितना और इसमें पाँच इलेक्ट्रॉन अभी भी इसके पास बचा हुआ है, तो वो पांचों इलेक्ट्रॉन बाहर वाले सेल में आ जाएगा। एक दो तीन चार हो गया, पांचवा हम यहाँ डाल देते हैं, ठीक है। तो ये हमने बता बना दिया नाइट्रोजन का स्ट्रक्चर। तो बार बार इतना ना बनाना पड़े इसके लिए हम एक शॉर्टकट भी निकालते हैं। हम क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखते हैं।
इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, ये वर्ड को अच्छे से पहचान लीजिए, अभी बहुत यूज़ करने वाले हैं इसको, ठीक है। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है कि हम जो अलग-अलग सेल में जो electrons का नंबर है उसको रिप्रेजेंट करते हैं। पहले सेल में कितना इलेक्ट्रॉन है तो दो, तो आप यहाँ पे हम लिख देते हैं दो, कॉमा दे देते हैं फिर, ठीक है। दूसरे सेल में कितना इलेक्ट्रॉन है तो एक दो तीन चार पाँच इलेक्ट्रॉन, तो यहाँ पे हम पाँच दे देते हैं। तो इतना जो आप लिख दिए ब्रैकेट के अंदर टू कॉमा फाइव, इसी को हम लोग बोलते हैं इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ऑफ किसका लिखे आप ये, नाइट्रोजन का। तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ऑफ नाइट्रोजन है ये, समझे कि नहीं। चलिए अब आप मुझे क्लोरीन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिख के बताइए। तो आपको सबसे पहले सीरियली लिखना पड़ेगा हाइड्रोजन, हीलियम, लिथियम, ताकि आपको क्या मिल जाए, क्लोरीन का एटॉमिक नंबर मिल जाए। अब मुझे तो डायरेक्टली याद है क्लोरीन का एटॉमिक नंबर सत्रह होता है, ठीक है। तो अब इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले बीच में न्यूक्लियस होगा, ये हम आपको सिर्फ समझाने के लिए बता रहे हैं, ठीक है। ये न्यूक्लियस है, के सेल में कितना इलेक्ट्रॉन हो सकता है तो दो इलेक्ट्रॉन हो सकता है, दो हमने यहाँ पे दे दिया, तो पहले सेल में दो इलेक्ट्रॉन। दूसरे सेल में कितना इलेक्ट्रॉन हो सकता है तो मैक्सिमम आठ हो सकता है। दो निकलने के बाद भी अभी भी इसमें पंद्रह बचा हुआ था, तो आठ इलेक्ट्रॉन आप इसमें एकोमोडेट कीजिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, दूसरे सेल में आठ इलेक्ट्रॉन हो गया इसका, ठीक है। पंद्रह में से आठ निकल गया, अभी भी सात बचा है, तो एक और हमें और सेल बनाना पड़ेगा, तीसरा सेल। थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा बन रहा है लेकिन आप कॉन्सेप्ट समझने की कोशिश कीजिएगा, ठीक है। इस सेल में भी मैक्सिमम कितना इलेक्ट्रॉन हो सकता है, तीसरे सेल में आठ, तो इसके पास अभी सात इलेक्ट्रॉन है, तो सातों को यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट कर दीजिए, एक दो तीन चार पाँच छः और सात, समझे कि नहीं समझे। तो यहाँ पे हम दे देते हैं सात, तीसरे सेल में सात। तो ये जो आप लिखे हैं इसको क्या बोलेंगे, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ऑफ किसका, क्लोरीन। बात अगर आई समझे कि नहीं यहाँ तक समझे। चलिए अब ये जो सात है ना, अब ये सात में खास बात है। खास बात क्या है, खास बात ये है कि इस सात को हम बोलते हैं, ये स-, देखिए ये जो है ये आउटर मोस्ट सेल में electrons प्रेजेंट है, शब्द समझने की कोशिश कीजिएगा, ठीक है। आउटर मोस्ट सेल में कितना इलेक्ट्रॉन है तो आप बोलेंगे आउटर मोस्ट सेल में क्लोरीन का सात इलेक्ट्रॉन है। तो बार बार हम आउटर मोस्ट सेल ना बोल के साइंस के लैंग्वेज में हम क्या बोलते हैं इसको, हम इसको बोलते हैं वैलेंस electrons. कोई आपसे अगर आप डायरेक्ट पूछे कि बताओ क्लोरीन का वैलेंस electrons कितना है, तो आप कितना बोलेंगे कि बाहर वाले सेल में कितना इलेक्ट्रॉन है, सात, तो इसका वैलेंस electrons कितना है, सात है। बात अगर आई समझ रहे हैं कि नहीं, बहुत चीज़ हम आपको बताते चल रहे हैं। आप ये टर्म सबसे पहले जाने, उसके बाद हम दूसरा टर्म ये जान रहे हैं वैलेंस electrons, ठीक है। देखिए चलिए अब आप मुझे, अ, एलू, अ, सॉरी, ऑक्सीजन का आप मुझे वैलेंस electrons बता के दिखाइए। वैलेंस इलेक्ट्रॉन, तो सबसे पहले आप ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर पता करेंगे, कितना है एटॉमिक नंबर, तो मुझे डायरेक्टली याद है 8, ठीक है। आप उसे सीरियली लिख के निकाल लेंगे ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर, ठीक है। 8 है यानी इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कितना होगा, तो आप बोलेंगे पहले सेल में 2 इलेक्ट्रॉन होगा, उसके बाद दूसरे सेल में बच गया कितना, 6 इलेक्ट्रॉन, दूसरे में तो 8 आ सकता है, तो 6 हम यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं, ठीक है। तो वैलेंस electrons कितना है ऑक्सीजन का, तो आप बोलेंगे 6 है। यहाँ तक क्लियर है बात। चलिए इसके अलावा आप एक और चीज़ है, एक और टर्म है जिसको बोलते हैं वैलेंसी। वैलेंस electrons और वैलेंसी में क्या डिफरेंस है ये समझिए। देखिए कोई भी एलिमेंट जो है ना वो चाहता है कि नोबल गैस का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन अटेन कर ले। नोबल गैस का एक खास बात होता है कि इसका जो आउटर मोस्ट सेल में हमेशा, अ, 2 या फिर 8 इलेक्ट्रॉन होता है, इसका वैलेंस इलेक्ट्रॉन 2 या फिर 8 होता है। ये हमेशा खुश रहता है, ये सेटिस्फाइड रहता है। बात है समझ रहे हैं? जो नोबल गैस होता है ना, इसका आउटर मोस्ट सेल में यानी इसका जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन है नोबल गैस का, उसमें हमेशा कितना इलेक्ट्रॉन होता है, क्या तो 2 होता है, नहीं तो 8 होता है, ठीक है। तो सारा जो एलिमेंट है ना वो भी चाहते हैं कि इनका भी आउटर मोस्ट सेल में कितना इलेक्ट्रॉन आ जाए, क्या तो आ, 2 आ जाए, नहीं तो 8 आ जाए। अब देखिए यहाँ से समझिए, ये जो हाइड्रोजन है ना, हाइड्रोजन में तो सिर्फ एक ही इलेक्ट्रॉन है, एटॉमिक नंबर 1 है, तो इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में क्या हो गया, 1 हो गया। इसका वैलेंस electrons कितना है, तो आप बोलेंगे एक ही सेल ही है इसमें, तो आउटर मोस्ट सेल में एक ही इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है, तो वैलेंस electrons एक ही है। तो हाइड्रोजन का जो नियरेस्ट नोबल गैस है, ये जो ग्रुप आप देख रहे हैं, ये जो 18 नंबर जो ये ग्रुप है, ये पूरा, इसको ये सारा जो है यहाँ पे सब नोबल गैस है, ठीक है। ये सब खुश एलिमेंट्स है, ये रिएक्शन ही नहीं करते, ये लोग पहले से खुश है, ठीक है। तो ये, ये, ये इधर का जो सारा एलिमेंट्स है, ये सब, ये सब, ये सब चाहते हैं कि इनके जैसा बन पाए ये लोग, ठीक है। सब अपने नियरेस्ट एलिमेंट का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन अटेंड करने की कोशिश करते हैं, नियरेस्ट नोबल गैस का, ठीक है। तो हाइड्रोजन क्या चाहेगा, वो हीलियम का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन अटेन कर ले। तो हाइड्रोजन में पहले से एक इलेक्ट्रॉन है, हीलियम का अगर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखें तो इसमें इसका पास 2 ही इलेक्ट्रॉन है, एटॉमिक नंबर 2 है, मतलब 2 ही इलेक्ट्रॉन है। तो पहले सेल में 2 electrons आ गया, ठीक है। तो ये एक और इलेक्ट्रॉन लेके खुश हो जाएगा, समझ रहे हैं, एक तो पहले से है, ये चाहेगा हम भी हीलियम जैसा बन जाए, तो इसके पास कितना है, 2 है आउटर मोस्ट सेल में, तो ये चाहेगा कि मेरे पास एक और आ जाए तो मेरा भी आउटर मोस्ट सेल में 2 इलेक्ट्रॉन हो जाएगा और ये भी खुश हो जाएगा, ठीक है। तो हाइड्रोजन जो है उसके आउटर मोस्ट सेल में 2 इलेक्ट्रॉन होने से ये खुश हो जाता है, ठीक है। अगर हम यहाँ पे फ्लोरीन का बात करें तो फ्लोरीन का एटॉमिक नंबर है नौ, यानी इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगा दो कॉमा सात, ठीक है। वैलेंस electrons कितना है? सात। फ्लोरीन का नियरेस्ट नोबल गैस क्या है? नियॉन है। फ्लोरीन के सामने तो नियॉन है, तो फ्लोरीन चाहेगा कि हम नियॉन जैसा बन जाए। नियॉन का आउटर मोस्ट सेल में देखिए इसका दस है, यानी दो कॉमा आठ, आठ आउटर मोस्ट सेल में आठ इलेक्ट्रॉन है। तो ये फ्लोरीन चाहेगा कि मेरे भी आउटर मोस्ट सेल में कितना इलेक्ट्रॉन हो जाए? आठ हो जाए। तो ये एक लेके खुश हो जा रहा है, समझ रहे हैं ना। तो और यहाँ पे अगर हम मान लीजिए सोडियम का बात करें, सोडियम का एटॉमिक नंबर है ग्यारह, यानी इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कितना होगा? दो कॉमा आठ, दस इलेक्ट्रॉन हो गया और तीसरे सेल में एक इलेक्ट्रॉन, दो कॉमा आठ कॉमा एक, ठीक है। सोडियम का नियरेस्ट नोबल गैस क्या है? तो सोडियम के लिए ये जो नोबल गैस है आर्गन, ये काफ़ी दूर पड़ जाएगा। सोडियम के लिए नियरेस्ट क्या है? ये नियॉन ही है। तो इसका आउटर मोस्ट सेल में कितना है? आठ है। तो ये चाहेगा कि मेरे भी आउटर मोस्ट सेल में आठ हो जाए, ठीक है। उसके लिए क्या करेगा? एक इलेक्ट्रॉन को लूज कर देगा, एक एक, एक इलेक्ट्रॉन खो के ये खुश हो जाएगा, ठीक है। तो ये जो नंबर ऑफ electrons है ना, कि कितना गेन करके या फिर कितना लूज करके कोई इलेक्ट्रॉन खुश हो जा रहा है, कोई एलिमेंट खुश हो जा रहा है, इसी नंबर ऑफ electrons को क्या बोलते हैं? वैलेंसी बोलते हैं। नहीं समझे? एक बार क्वेश्चन पूछते हैं आपसे तब समझेंगे। देखिए ऑक्सीजन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बताइए, तो आप बोलेंगे दो कॉमा छः। इसका बाहर वाले सेल में कितना इलेक्ट्रॉन है? छः। तो आप बोलेंगे कि ये कितना लेके खुश हो जाएगा, तो आप बोलेंगे ये और दो लेगा तो खुश हो जाएगा, क्योंकि दो लेने से इसका बाहर सेल में आठ इलेक्ट्रॉन हो जाएगा। तो ये जो दो है ना, दो को ही क्या बोलते हैं? वैलेंसी बोलते हैं। आप समझे कि नहीं समझे? चलिए क्लोरीन का वैलेंसी बता के दिखाइए। तो आप बोलेंगे क्लोरीन का एटॉमिक नंबर सात सत्रह है, यानी दो कॉमा आठ कॉमा सात, ये हो गया इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। बाहर वाले सेल में सात इलेक्ट्रॉन है, ये एक और लेगा तो बाहर वाले सेल में आठ इलेक्ट्रॉन हो जाएगा, ये खुश हो जाएगा। तो एक लेने से ये खुश हो जा रहा है, तो एक जो है क्लोरीन का हो गया वैलेंसी। बात का गहराई समझे कि नहीं समझे? समझे। एक और क्वेश्चन का आंसर दे दीजिए, हम छोड़ देंगे, ठीक है। आप मुझे मैग्नीशियम का वैलेंसी बता के दिखाइए। तो आप बोलेंगे मैग्नीशियम सिंपल है, मैग्नीशियम का एटॉमिक नंबर है बारह, मतलब इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन दो कॉमा आठ कॉमा दो, ठीक है, बारह electrons हो गया। बाहर में दो इलेक्ट्रॉन है तो इससे काम नहीं चलेगा। इसका नियरेस्ट नोबल गैस क्या है? नियॉन, तो उसमें तो आठ इलेक्ट्रॉन है, वो चाहेगा कि इसका भी बाहर सेल में आठ हो जाए। तो ये छः इलेक्ट्रॉन लेने का ले, लेगा तो नहीं, छः से ईजी है कि ये क्या करे, दो को छोड़ दे, ठीक है। तो दो को ये छोड़ने से खुश हो जा रहा है, तो इसका बैलेंस ही हो गया दो। समझे कि नहीं? चलिए थोड़ा सा डाउट है, आप मुझे इसका बता दीजिए एल्यूमिनियम का। तो आप बोलेंगे एल्यूमिनियम का एटॉमिक नंबर कितना है? तेरह है कि नहीं? तेरह। तो इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगा दो कॉमा आठ कॉमा तीन, ये हो गया इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। इसका बाहर वाले सेल में आठ चाहिए, तो क्या करेगा ये, क्या तो पाँच ले सकता है या फिर तीन छोड़ सकता है। कौन सा इजी रहेगा इसके लिए? तीन छोड़ना इजी रहेगा, ठीक है, क्योंकि पाँच लेने से अच्छा तीन छोड़ दिया जाए। तो ये तीन छोड़ के खुश हो जा रहा है, तो इसका बैलेंस कितना हो गया? तीन हो गया। समझे कि नहीं समझे? चलिए आप मुझे Carbon का बता के दिखाइए।
अब आप मुझे लास्ट पोटेशियम का बता के दिखाइए। तो पोटेशियम का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन दो कमा आठ दस कमा आठ अठारह और एक उन्नीस, ठीक है। बाहर वाले सेल में एक है तो आठ या फिर दो, मतलब दो तो सिर्फ ये हाइड्रोजन ही करता है, ठीक है। आप सिर्फ आठ पे फोकस कीजिए फिलहाल। ये और मतलब क्या तो सात लेगा तो इसका बाहर वाले सेल में आठ हो पाएगा, या फिर क्या करेगा ये एक छोड़ देगा तो बाहर वाले सेल में आठ हो जाएगा अपने आप, ठीक है। तो ये क्या करेगा, एक छोड़ के खुश हो जा रहा है क्योंकि सात लेने से अच्छा एक छोड़ा जाए, तो एक छोड़ रहा है, इसका वैलेंसी हो गया एक। समझे कि नहीं समझे? चलिए एक लास्ट आपसे पूछते हैं, फॉस्फोरस का बता दीजिए बस। तो फॉस्फोरस का एटॉमिक नंबर है पंद्रह, मतलब इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन दो कॉमा आठ कॉमा पाँच। आप मुझे बताइए वैलेंस electrons कितना है इसका। तो वैलेंस इलेक्ट्रॉन मतलब आउटर मोस्ट सेल में कितना इलेक्ट्रॉन है, पाँच, तो वैलेंस इलेक्ट्रॉन हो गया पाँच। और अगर वैलेंसी कोई पूछे, वैलेंसी मतलब ये कितना ले के या फिर कितना छोड़ के खुश होगा, तो आप बोलेंगे क्या तो ये तीन ले सकता है या फिर पाँच छोड़ सकता है, कौन सा ईजी पड़ेगा? तीन लेना हमेशा ईजी पड़ेगा, तो ये इसका वैलेंसी हो गया तीन। समझे इतना? चलिए, तो इसीलिए आपको बोले कि आप ये पहला जो बीस एलिमेंट है आप इसको याद कर लीजिए, और जितना भी नॉलेज दिए उसके बेसिस पे हम आगे चैप्टर को कंटिन्यू करते हैं, ठीक है। चलिए, तो देखिए अब यहाँ पे हम पढ़ते हैं क्या क्या चीज़ लिखा हुआ है। सबसे पहले लिखा हुआ है atomic number of carbon is छः। अब ये लाइन क्लियर है। चलिए उसके बाद यहाँ पे लिखा है कि इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ऑफ Carbon आप बताइए। तो Carbon का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होगा, तो अब तो आप इजीली बता सकते हैं, छः इलेक्ट्रॉन है, इसका मतलब पहले वाले सेल में दो दो इलेक्ट्रॉन और दूसरे वाले सेल में चार इलेक्ट्रॉन, तो यही हो गया इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, ठीक है। फिर आगे आपसे पूछा है कि what would be the distribution of electrons in various shells of carbon. Shells में electrons का डिस्ट्रीब्यूशन कैसे होगा, तो इसी तरीके से होगा दो कॉमा चार, ठीक है। How many valence electrons will carbon have, carbon का वैलेंस electrons बताइए। तो आप बोलेंगे इसके बाहर वाले सेल में चार इलेक्ट्रॉन है, इसका वैलेंस electrons कितना हो गया, चार हो गया। चलिए हमने सभी सवाल का आंसर दे दिया। अब आगे देखिए, we know that reactivity of elements is explained as their tendency to attain a completely filled outer shell. कोई भी एलिमेंट जो है वो क्या चाहता है, उसका आउटर सेल जो है वो कंप्लीटली फिल रहे। कंप्लीटली फिल यानी उसके बाहर वाले सेल में दो इलेक्ट्रॉन रहे, नहीं तो आठ इलेक्ट्रॉन रहे। दो कौन चाहता है, सिर्फ हाइड्रोजन चाहता है कि उसमें बाहर वाले सेल में दो इलेक्ट्रॉन रहे, बाकी सब चाहते हैं कि उसके बाहर वाले सेल में आठ इलेक्ट्रॉन रहे, ठीक है। तो इसको बोलते हैं completely filled outer most shell, अगर आठ इलेक्ट्रॉन है तो, या फिर दो है तो, ठीक है, हाइड्रोजन के केस में। That is attain noble gas configuration, मतलब सब एलिमेंट क्या चाहते हैं कि नोबल गैस का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन अटेन कर ले, क्योंकि नोबल गैस का बाहर वाले सेल में क्या तो दो इलेक्-, दो इलेक्ट्रॉन होता है, नहीं तो आठ इलेक्ट्रॉन होता है। बात तो समझ रहे हैं आप? चलिए तो elements forming ionic compounds achieve this by either gaining or losing electrons from the outermost shell. और हमने लास्ट चैप्टर में देखा था कि वो एलिमेंट जो ionic compounds बनाते हैं वो इसको कैसे अचीव करते हैं, मतलब कंप्लीटली आउटर मोस्ट शेल कैसे लाते हैं, वो क्या तो electrons को गेन करते हैं, नहीं तो electrons लूज कर देते हैं अपने बाहर वाले सेल से और अपना आ, आ, जो आउटर मोस्ट सेल है उसको फिल कर लेते हैं, ठीक है। इस तरीके से ionic compounds का फॉर्मेशन होता है। चलिए अब Carbon के केस में देखते हैं। Carbon के केस में जो, अ, आउटर मोस्ट सेल है उसमें कितना electrons है, चार electrons है, ठीक है। इसलिए Carbon को क्या करना पड़ेगा खुश होने के लिए, क्या तो चार इलेक्ट्रॉन लेना पड़ेगा तब जाके बाहर वाले सेल में आठ इलेक्ट्रॉन होगा, नहीं तो Carbon को चार इलेक्ट्रॉन खोना पड़ेगा। खोने से क्या होगा, बाहर वाले सेल में दो इलेक्ट्रॉन हो जाएगा और Carbon खुश हो जाएगा, ठीक है। तो वही बात वही यहाँ पे लिखा है कि नीड्स टू गेन और lose four electrons to attain noble gas configuration, ठीक है। अब चलिए देखते हैं कि Carbon अगर, अ, चार इलेक्ट्रॉन गेन करता है तब क्या होता है। देखिए, अ, it if it were to gain or lose electrons, number one, देखिए it could gain four electrons forming C four minus anion. इसके बारे में हम आपको लास्ट चैप्टर में बता चुके हैं कि अगर कोई एलिमेंट है सी, इसमें कितना electrons है तो आप बोलेंगे छः इलेक्ट्रॉन है। और अगर कहीं लिखा हुआ है इसमें अगर मान लीजिए ये और चार इलेक्ट्रॉन ले लेता है, ठीक है, तो चार इलेक्ट्रॉन का एक्सेस हो गया इसके पास, तो हम लोग एक्सेस को ऐसे डिनोट करते हैं फोर माइनस करके, ठीक है। इसका मतलब अब इसके पास कितना इलेक्ट्रॉन है, पहले से छः था और चार है तो कितना हो गया, दस इलेक्ट्रॉन है इसके पास, ठीक है। कहीं अगर लिखा हुआ है सी फोर प्लस, अगर प्लस लिखा हुआ है मतलब इसके पास चार इलेक्ट्रॉन का कमी है, मतलब पहले से इसके पास छः इलेक्ट्रॉन था, अब ये चार इलेक्ट्रॉन का कमी है, इसका मतलब इसके पास अब दो इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। आप मुझे इसका मीनिंग बताइए। कहीं लिखा हुआ है ओ टू प्लस, इसमें कितना इलेक्ट्रॉन है बताइए, तो आप बोलेंगे इसके पास दो इलेक्ट्रॉन का कमी है, ठीक है। इसलिए ऑक्सीजन के पास पहले से आठ इलेक्ट्रॉन होता है और दो का कमी है, यानी इसके पास अब छः इलेक्ट्रॉन है टोटल, ठीक है। चलिए, ऐसे ओ टू प्लस होता नहीं है, ओ टू माइनस होता है। बताइए इसमें कितना इलेक्ट्रॉन होगा, तो आप बोलेंगे इसके पास, अ, पहले से आठ इलेक्ट्रॉन था, अब ये दो और एक्सेस है इसके पास, इसका मतलब इसके पास अब दस इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। चलिए आगे पढ़ते हैं कि अगर Carbon चार electrons अगर गेन कर लेता है, इसका मतलब ये क्या बनाएगा, सी फोर माइनस एनायन बनाएगा। ये नेगेटिव चार्ज है इसलिए इसको एनायन कहते हैं, ठीक है। लेकिन Carbon के न्यूक्लियस में प्रोटॉन्स कितना है, तो आप बोलेंगे अभी भी छः है। और हम आपको अभी थोड़ी देर पहले बताए थे कि प्रोटॉन का चार्ज होता है नेगेटिव और इलेक्ट्रॉन का चार्ज होता है ने-, तो वही यहाँ पे लिखा है कि अगर Carbon, Carbon जो है चार इलेक्ट्रॉन अगर गेन करता है तो वो क्या बना लेगा, सी फोर माइनस एनायन बना लेगा। नेगेटिव चार्ज है इसलिए हम इसको एनायन कहते हैं, ठीक है। तो जब चार इलेक्ट्रॉन गेन करेगा तब क्या होगा, देखिए इसका जो न्यूक्लियस है ना, न्यूक्लियस के अंदर क्या है, प्रोटॉन्स है, और इसमें छः ही प्रोटॉन है Carbon के अंदर, ठीक है। और प्रोटॉन का अभी आपको बताए थे कि प्रोटॉन का चार्ज क्या होता है, पॉजिटिव चार्ज होता है, इलेक्ट्रॉन का चार्ज नेगेटिव होता है, ठीक है। तो, तो इस तरीके से ये बैलेंस होता है। न्यूक्लियस के अंदर है पॉजिटिव चार्ज और बाहर सेल्स में इलेक्ट्रॉन्स है तो इसका होता है, अ, नेगेटिव चार्ज। तो ये पॉजिटिव नेगेटिव एक दूसरे को होल्ड करके एक बैलेंस बना के रखे हुए होते हैं। तो अगर ये Carbon जो है और चार इलेक्ट्रॉन ले लेगा, बाहर में और चार इलेक्ट्रॉन हो गया, टोटल दस इलेक्ट्रॉन हो गया, लेकिन प्रोटॉन तो अभी भी कितना है, छः ही है, तो छः पॉजिटिव चार्ज टोटल दस नेगेटिव चार्ज को बैलेंस नहीं कर पाएगा, ठीक है। It would be difficult for the nucleus with six proton to hold on ten electrons. बात अगर समझेगी नहीं ये लाइन। चलिए इसमें लिखा है कि वो छः न्यूक्लिय, छः प्रोटॉन वाले न्यूक्लियस के लिए दस इलेक्ट्रॉन को होल्ड करना मुश्किल हो जाएगा, ठीक है, that is four extra electron. इसीलिए Carbon जो है वो चार इलेक्ट्रॉन गेन नहीं करता है, ठीक है। तो क्या Carbon, अ, क्या Carbon छः इलेक्ट्रॉन लूज करेगा क्या, चलिए उसको भी देख लेते हैं। उसके बारे में लिखा है कि it could lose four electrons, और चार इलेक्ट्रॉन लूज करने के बाद वो क्या बना लेगा, सी फोर प्लस कैटायन बना लेगा। नेगेटिव चार्ज को एनायन कहते हैं, पॉजिटिव चार्ज को कैटायन कहते हैं, ठीक है। लेकिन it would require a large amount of energy to remove four electrons leaving behind a carbon cation with six proton in its nucleus holding on to just two electrons. New-, uh, nucleus के अंदर तो छः प्रोटॉन है, छः पॉजिटिव चार्ज है, ठीक है, और बाहर में पहले दो इलेक्ट्रॉन था और यहाँ पे चार था। जब आप ये चारों को हटा देंगे तो इस चारों को हटाने में काफ़ी ज़्यादा एनर्जी लगेगा, ठीक है, क्योंकि अब ये छः प्रोटॉन जो है सिर्फ दो इलेक्ट्रॉन को होल्ड करके रखा हुआ होगा, तो ये चार को हटाने में काफ़ी ज़्यादा एनर्जी लगेगा, इसलिए Carbon जो है वो चार इलेक्ट्रॉन लूज भी नहीं करता है। वही बात यहाँ पे लिखा है कि it would require a large amount of energy to remove four electrons, क्योंकि चार इलेक्ट्रॉन हटने का बाद अब सिर्फ, अ, छः प्रोटॉन जो है वो सिर्फ दो इलेक्ट्रॉन्स को होल्ड करके रखे हुए होंगे, तो इस चार इलेक्ट्रॉन को रिमूव करने में काफ़ी ज़्यादा एनर्जी लग जाएगा, इसीलिए Carbon जो है वो चार इलेक्ट्रॉन को लूज़ भी नहीं करता है। तो Carbon ना ही गेन कर पाता है ना ही लूज़ कर पाता है, समझे। इसके ऊपर एग्जाम में क्वेश्चन बन जाता है, ठीक है, कि रीजंस बताइए कि क्यों Carbon जो है, अ, चार इलेक्ट्रॉन गेन या फिर लूज नहीं करता है। तो ये दोनों रीज़न आप अच्छे से तैयार कर लेंगे, ठीक है। चलिए, तो Carbon इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन कैसे निकालता है, देखिए। तो carbon overcomes this problem by sharing its valence electrons. वो अपने वैलेंस इलेक्ट्रॉन यानी बाहर वाले जो इलेक्ट्रॉन्स है बाहर वाले सेल में, उसको शेयर कर लेता है दूसरे Carbon एटम के साथ। यहाँ पे एक Carbon है, ठीक है, और एक दूसरा Carbon एटम आता है, दोनों अपना इलेक्ट्रॉन्स को शेयर कर लेते हैं, ठीक है। इस तरीके से इस प्रॉब्लम को ओवरकम करता है। अब ये शेयरिंग कैसे होता है अभी डिस्कस करेंगे डिटेल में, ठीक है।
तो Carbon चाहे तो दूसरे Carbon एटम के साथ इलेक्ट्रॉन शेयर कर लेता है या फिर दूसरे एलिमेंट के एटम के साथ। Carbon है, मान लीजिए ऑक्सीजन के साथ इलेक्ट्रॉन शेयर कर लिया या फिर हाइड्रोजन के साथ इलेक्ट्रॉन शेयर कर लिया, तो दूसरे एटम के साथ भी या फिर Carbon के साथ भी इलेक्ट्रॉन शेयर कर सकता है ये Carbon, ठीक है। तो ये जो शेयरिंग है ना, इलेक्ट्रॉन का शेयरिंग, मतलब वैलेंस इलेक्ट्रॉन का जो शेयरिंग है, ऐसा नहीं कि सिर्फ Carbon ही करता है, सिर्फ Carbon ही नहीं, बाकी और भी कई सारे ऐसे एलिमेंट्स हैं जो मॉलिक्यूल्स बनाते हैं इलेक्ट्रॉन्स को शेयर करके, ठीक है। मॉलिक्यूल्स क्या है, देखिए कहीं अगर सिर्फ H लिखा हुआ है तो आप समझेंगे ये क्या है, एक हाइड्रोजन एटम है, और कहीं अगर H2 लिखा हुआ है तो ये एक मॉलिक्यूल है। हवा में अगर आपको कोई हाइड्रोजन गैस अगर कहीं मिलता है तो आपको कौन सा मिल रहा है, ये चीज़ मिल रहा है आपको हवा में H2 molecule, क्योंकि ये इंडिपेंडेंटली एग्जिस्ट कर सकता है, ठीक है। क्योंकि ये ये हाइड्रोजन क्या खुश है अकेले से, अकेले में ये खुश नहीं है इसकी, क्योंकि इसका आउटर मोस्ट सेल में एक ही इलेक्ट्रॉन है, लेकिन ये शेयरिंग करके एक मॉलिक्यूल बना चुका है, ये खुश है, ठीक है। तो ये हवा में ऐसे कर, ऐसे रूप में घूमता है। तो कहीं भी अगर अगर आपको हाइड्रोजन से सामना होता है तो आप किस हाइड्रोजन से मिल रहे हैं, इस हाइड्रोजन से मिल रहे हैं, एक हाइड्रोजन मॉलिक्यूल से मिल रहा है, इस बात को हमेशा याद रखिएगा, ठीक है। हम लोग जो ऑक्सीजन सांस ले रहे हैं वो ऑक्सीजन क्या है, एटम नहीं है, वो ऑक्सीजन एक मॉलिक्यूल है। हम लोग ऑक्सीजन हमेशा इस रूप में ले रहे हैं, ठीक है। तो O2 अगर लिखा हुआ है तो इसको मॉलिक्यूल कहेंगे, और सिर्फ O लिखा हुआ है तो इसको एटम कहेंगे, ठीक है। तो वही बात यहाँ पे लिखा है कि कई सारे एलिमेंट्स जो है वो मॉलिक्यूल्स बनाते हैं, कैसे, इलेक्ट्रॉन शेयरिंग करके। अभी हम इसको डिटेल में डिस्कस करेंगे कि कैसे मॉलिक्यूल्स का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। और वो इलेक्ट्रॉन्स जो शेयर होते हैं ना, वो दोनों ही एटम्स को बिलोंग करते हैं। मान लीजिए ये Carbon, ये Carbon और यहाँ पे इलेक्ट्रॉन शेयर हो गया दोनों में, तो ये जो शेयर इलेक्ट्रॉन है ये इस Carbon को भी बिलोंग करेंगे और इस Carbon को भी बिलोंग करेंगे, ठीक है। दोनों ही एटम्स को बिलोंग करेंगे, वही बात यहाँ पे लिखा है। और दोनों ही एटम इस तरीके से नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन को अटेन करते हैं। अब ये शेयरिंग कैसे होता है, तब से शेयरिंग शेयरिंग सुन रहे हैं, अभी हम इसको डिटेल में डिस्कस करते हैं। चलिए, तो इसको डिटेल में डिस्कस करने से पहले काफ़ी टाइम हो गया है, एक बार आप थोड़ा सा ब्रेक ले लीजिए, जितना भी अभी तक पढ़े उसको एक बार रिकैप कर लीजिए, उसके बाद हम आगे कंटिन्यू करते हैं, ठीक है। चलिए अब देखते हैं कि कैसे शेयरिंग करके मॉलिक्यूल्स का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। देखिए तो सबसे सिंपलेस्ट मॉलिक्यूल जो है जो इस तरीके से बनता है वो है हाइड्रोजन का मॉलिक्यूल। हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर वन है, ठीक है। इसका मतलब इसके के सेल में, सबसे पहले वाले सेल में एक इलेक्ट्रॉन होगा। इसको एक और इलेक्ट्रॉन चाहिए तो इसका के सेल जो है वो फिल हो जाएगा, ठीक है।
तो ये क्या करते हैं कि दो हाइड्रोजन एटम एक साथ आते हैं और अपने वैलेंस इलेक्ट्रॉन को शेयर कर लेते हैं और एक मॉलिक्यूल बनाते हैं हाइड्रोजन का, जिसको H2 बोलते हैं, ठीक है। इससे होता क्या है कि दोनों ही हाइड्रोजन एटम, हर एक जो हाइड्रोजन एटम है वो नियरेस्ट नोबल गैस का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन अटेन कर लेते हैं, ठीक है, ठीक है। नियरेस्ट नोबल गैस हीलियम है हाइड्रोजन का, तो ये, इसके बाहर वाला जो के सेल है उसमें दो इलेक्ट्रॉन हो जाता है, ठीक है। अब इसको रिप्रेजेंट कैसे करेंगे, देखिए एक हाइड्रोजन एटम हम यहाँ पे बनाते हैं, एक हाइड्रोजन एटम यहाँ बनाते हैं। फिर इसमें जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स है, याद रखिएगा सिर्फ वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स हम इस पिक्चर में दिखाएंगे, ठीक है। तो इस हाइड्रोजन का एक वैलेंस इलेक्ट्रॉन है तो इलेक्ट्रॉन को हम लोग क्रॉस से दिखा देते हैं, ठीक है। इस हाइड्रोजन का भी एक वैलेंस इलेक्ट्रॉन, तो एक क्रॉस से हम यहाँ पे दिखा दिए। ये हाइड्रोजन बोलेगा कि तुम अपना एक इलेक्ट्रॉन मेरे साथ शेयर कर लो, इस तरीके से ये हाइड्रोजन शेयर करके खुश हो गया, ठीक है। अब ये हाइड्रोजन बोलेगा मुझे भी तुम अपना एक हाइड्रोजन, एक इलेक्ट्रॉन जो है वो मेरे साथ शेयर कर लो और मैं भी खुश हो जाऊँगा, ठीक है। ये भी खुश हो गया। तो इस हाइड्रोजन का अगर बात करें तो इसके पास भी एक और दो इलेक्ट्रॉन हो गया। इस हाइड्रोजन का बात करें तो इसके पास भी एक और दो इलेक्ट्रॉन हो गया। तो इस तरीके से दोनों शेयर कर लेते हैं और दोनों ही अपना आउटर मोस्ट शेल फिल कर लेते हैं, ठीक है। तो इसको हम लोग बोलते हैं शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन, ठीक है। तो ये आप भी अभी कॉपी पेन लेके बैठिए और जैसे जैसे हम बनाते हैं वैसे वैसे आप भी बनाने का प्रैक्टिस करिए, ठीक है। जितना प्रैक्टिस करेंगे उतना आपके लिए ईजी बनेगा, क्योंकि ये सब देखने में ईजी लगता है, लेकिन डायरेक्ट आप एग्जाम टाइम में करने जाएंगे ना तो आप अटकेंगे, टफ लगेगा आपको। अभी से आप इसका बनाने का प्रैक्टिस बैठाइए, ठीक है।
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
हाँ, हम आपको क्या-क्या बात बताएं। सबसे पहले आप जो भी एलिमेंट है उसका सिंबल लिख दीजिए, हाइड्रोजन और हाइड्रोजन, ठीक है। फिर हम यहाँ पे क्या, क्या, क्या बनाते हैं, electrons बनाते हैं, वो भी कौन सा, वैलेंस इलेक्ट्रॉन जितना है उतना, ठीक है। तो हाइड्रोजन के केस में एक ही वैलेंस इलेक्ट्रॉन है तो इसको हम क्रॉस से भी बना सकते हैं या फिर क्रॉस के जगह हम चाहे तो ऐसे डॉट भी देख दे सकते हैं, ठीक है। और इस हाइड्रोजन का भी देखिए, ये भी हाइड्रोजन है, ये भी हाइड्रोजन है, तो दोनों की दोनों ही हम सेम टाइप का इलेक्ट्रॉन बैठाए, ठीक है। अगर मान लीजिए यहाँ पे एक हाइड्रोजन होता है और एक क्लोरीन होता है, तो इसका इलेक्ट्रॉन अगर हम डॉट से दिखा रहे हैं तो इसका इलेक्ट्रॉन हम क्रॉस से दिखाते हैं, ठीक है, अलग अलग सिंबल यूज़ करते हैं। लेकिन अगर दोनों ही सेम एटम है, ये भी हाइड्रोजन है, ये भी हाइड्रोजन है, तो जो हम यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं वही सिंबल हम यहाँ पे भी यूज़ कर देते हैं। क्रॉस यूज़ किए तो क्रॉस, डॉट यूज़ करते तो डॉट, ठीक है। फिर उसके बाद आप एग्जाम में पेंसिल से ऐसे करके सर्कल कर देंगे या फिर और इस हाइड्रोजन के लिए भी ऐसे करके सर्कल सर्कल कर देंगे। इस तरीके से शेयरिंग हो गया दोनों हाइड्रोजन एटम्स का, ठीक है। तो ये जो दो इलेक्ट्रॉन है ना, इस दोनों इलेक्ट्रॉन को क्या कहते हैं, शेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। इस शब्द पे ध्यान दीजिए, पेयर यानी दो इलेक्ट्रॉन्स का जोड़ा है यहाँ पे, ठीक है, इसलिए यहाँ पे कहा गया है शेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। और ये एक जो पेयर है, ये एक पेयर मिलके एक सिंगल covalent bond बनाते हैं बिटवीन टू हाइड्रोजन एटम्स, ठीक है। मतलब आप इसको चाहे तो देखिए ये हाइड्रोजन एक इलेक्ट्रॉन, ये हाइड्रोजन एक इलेक्ट्रॉन, ये इसके साथ शेयरिंग किया, ये इसके साथ शेयरिंग किया, ठीक है। आप चाहे तो आप इसको ऐसे भी डिनोट कर सकते हैं, ये हाइड्रोजन और ऐसे करके हम एक लाइन दिखा देते हैं। ये लाइन क्या डिनोट कर रहा है, सिंगल covalent bond दिखा रहा है दो हाइड्रोजन एटम के बीच में, ठीक है। वो यहाँ पे लिखा है कि a single covalent bond is also represented by a line between the two atoms. दो एटम्स के बीच में आप ऐसे करके एक लाइन ड्रॉ कर दीजिए, तो ये लाइन क्या दिखा रहा है, एक सिंगल, एक लाइन है तो सिंगल है covalent bond, ठीक है। चलिए, तो ये, ये जो आप डायग्राम बनाए ना, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर। ये टर्म आप देखिए, एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा कि हाइड्रोजन मॉलिक्यूल का इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर बना के दिखाइए, तो आपको यहाँ से लेके यहाँ तक बना देना है, ठीक है। सबसे मेन है ये चीज़। इलेक्ट्रॉन तो समझ ही गए, डॉट, क्योंकि हम इसका पे क्रॉस या फिर डॉट का सिंबल यूज़ कर रहे हैं, इसलिए यहाँ पर डॉट लिखा हुआ है स्ट्रक्चर, ठीक है। चलिए एक और बनाते हैं, प्रैक्टिस करते हैं और ईजी होगा। अब हम देखते हैं क्लोरीन मॉलिक्यूल का फॉर्मेशन, ठीक है। क्लोरीन का एटॉमिक नंबर है सत्रह, तो इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बताइए क्या होगा। तो आप अब, अब तक तो आप इसमें एक्सपर्ट हो गए हैं, आप बोलेंगे दो कॉमा आठ दस हो गया और तीसरे में सात इलेक्ट्रॉन, सत्रह इलेक्ट्रॉन हो गया इसका। उसका वैलेंसी बताइए क्या होगा, तो आप बोलेंगे ये एक लेके खुश हो जा रहा है तो वैलेंसी इसका एक है। अगर कोई आपसे पूछे कि वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स बताइए कि वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स कितना है, तो आप बोलेंगे बाहर वाले सेल में सात इलेक्ट्रॉन है, तो यही हो गया इसका वैलेंस इलेक्ट्रॉन, ठीक है। तो क्लोरीन जो है वो एक डाई एटॉमिक मॉलिक्यूल फॉर्म करता है सी एल टू। हाइड्रोजन भी जो एच टू बना रहा था इसमें भी कितना है, दो एटम है, हाइड्रोजन का दो एटम है, तो ये भी क्या है, एक डाई एटॉमिक मॉलिक्यूल है। उसी तरीके से क्लोरीन भी जब बनता है ना, तो दो क्लोरीन एटम मिलकर एक क्लोरीन का मॉलिक्यूल बनाते हैं। तो क्लोरीन भी दो एटम से मिल रहा है, तो क्लोरीन भी क्या है, डाई एटॉमिक मॉलिक्यूल है, ठीक है। Can you draw the electron dot structure for this molecule, तो चलिए बना के दिखा देते हैं क्लोरीन का इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर। क्लोरीन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन दो कॉमा आठ कॉमा सात, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले सोचने का तरीका क्या होगा, आपको एग्जाम में बोला गया कि क्लोरीन का आप इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर बनाइए, तो सबसे पहले आप सोचेंगे कि क्लोरीन का एटॉमिक नंबर क्या है। इसके लिए आपको अभी जो आपको बताया था पीरियोडिक टेबल, वो सीरियली याद होना चाहिए, ठीक है। तो क्लोरीन का एटॉमिक नंबर आप फाइंड आउट कर लेंगे सत्रह, ठीक है। इसके बाद आप इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखेंगे, वो होगा दो कॉमा आठ कॉमा सात, ये हो गया इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। अब आपको सिर्फ इसका वैलेंस इलेक्ट्रॉन जो है सात, इससे मतलब है, ठीक है। ये दोनों पे अभी ध्यान मत दीजिए। एक आपने यहाँ पे बना दिया क्लोरीन का एटम, एक आपने यहाँ पे बना दिया क्लोरीन का एटम, ठीक है। बाहर वाले सेल में सात इलेक्ट्रॉन है तो वो वही सात इलेक्ट्रॉन हमें यहाँ पे दिखाना है, ठीक है, ये दोनों नहीं दिखाना है। तो सात इलेक्ट्रॉन रिप्रेजेंट कीजिए, तो एक दो तीन चार पाँच छः और सात, ठीक है।
इस क्लोरीन का भी सात इलेक्ट्रॉन है, यहाँ पे हमने क्रॉस यूज़ किया तो यहाँ पे भी क्रॉस यूज़ करेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः और सात, ठीक है। कितना चाहिए इसको, एक लेके ये खुश हो जाएगा ना, तो ये क्या करेगा, क्लोरीन के पास, इसके पास ऑलरेडी सात है, एक जो है इलेक्ट्रॉन उसके साथ शेयर कर लेगा, एक इलेक्ट्रॉन, ठीक है। ये भी क्लोरीन बोलेगा कि तुम भी मुझे अपना एक इलेक्ट्रॉन दे दो और मैं भी ऐसे करके शेयर कर लेता हूँ, ठीक है। और ये जो है शेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन, ये क्या बनाएगा, एक बॉन्ड बनाएगा, ठीक है। तो ये क्लोरीन और ये बॉन्ड और ये क्लोरीन, ठीक है, इसको क्या बोलेंगे, covalent bond, समझे कि नहीं। और ये फाइनली दे देगा क्लोरीन का डायटोमिक मॉलिक्यूल या फिर सिंपली क्लोरीन मॉलिक्यूल दे देगा, ठीक है। चलिए, तो ये हमने देख लिया क्लोरीन का इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर। और यहाँ पे भी ये बात लिखा हुआ है कि देखिए, ये बात नोट कीजिएगा कि जब हम इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर बनाते हैं इस तरीके से या फिर इस तरीके से, तो इसमें हम सिर्फ वैलेंस इलेक्ट्रॉन को ही डिपिक्ट यानी दिखाते हैं, ठीक है, सारा इलेक्ट्रॉन्स नहीं दिखाते हैं। चलिए अब ऑक्सीजन का बनाने की कोशिश करते हैं। देखिए लिखा है कि in the case of oxygen we see the formation of double bond between two oxygen atoms. Oxygen के केस में ये एक ऑक्सीजन है, ये एक ऑक्सीजन है, दो ऑक्सीजन एटम है, दोनों के बीच में दो covalent bond देखने को मिलता है, ठीक है। अब ये कैसे बनता है, चलिए हम एक बार बना के ही देख लेते हैं कि ये कैसे होता है। देखिए ऑक्सीजन का सबसे पहले आप मुझे एटॉमिक नंबर बताइए, तो आप बोलेंगे आठ। आठ देखते ही आप इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिख लेंगे इसका दो कॉमा छः, मतलब बैलेंस इलेक्ट्रॉन छः है। तो ये एक ऑक्सीजन एटम, ये एक ऑक्सीजन एटम, इसका बाहर में हमने बना दिया छः इलेक्ट्रॉन्स, एक दो तीन चार पाँच छः। इसका भी बाहर में छः इलेक्ट्रॉन्स बना दीजिए, एक दो तीन चार पाँच छः। ये इसको और दो चाहिए तो खुश हो जाएगा, ठीक है। तो ये दो इलेक्ट्रॉन्स इससे ले लेगा, शेयर कर लेगा, ठीक है। और ये ऑक्सीजन भी इसका दो इलेक्ट्रॉन्स ऐसे करके शेयर कर लेगा। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि एक पेयर तो ये रहा, इसके लिए एक बॉन्ड, ठीक है, और एक पेयर ये रहा, इसके लिए एक बॉन्ड। तो डबल covalent bond यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है, समझे कि नहीं, वही बात वहाँ पे लिखा हुआ था। अब ये तो हम बना दिए, आपको काफ़ी ईजी लग रहा होगा, लेकिन इसमें बहुत चीज़ नोटिस करने वाला है, नोटिस करने वाला चीज़ है यहाँ पे। देखिए बहुत लोग क्या करेंगे कि जब जो प्रैक्टिस नहीं करते हैं वो छः वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स कैसे बना देंगे, एक दो तीन चार पाँच छः ऐसे बना देंगे, फिर एक दो तीन चार पाँच छः ऐसे बना देंगे। अब इस ऑक्सीजन को छः, छः तो है और दो चाहिए, अब दो कैसे शेयर करेंगे, वो क्या करेंगे ऐसे करके ऐसे डायग्राम बनाएंगे, फिर इसको भी और दो चाहिए ऐसे करके ऐसे बना देंगे, मतलब काफ़ी अनटाइडी सा और गंदा सा वर्क कर देंगे, ठीक है। तो ऐसा नहीं बनाना है आपको, जैसे हम बनाए थे कि आ-, आपको पहले से प्रैक्टिस करते करते इतना अंदाज़ा हो जाना चाहिए कि आपको दो इलेक्ट्रॉन शेयर करवाना है, एक दो तीन चार, तो वो दो इलेक्ट्रॉन्स इधर बनाइए आप, ठीक है, और इसका भी वो दो इलेक्ट्रॉन्स इधर बनाइए जो शेयर करना है, बाकी बचा हुआ तो आप कहीं भी दे सकते हैं, ठीक है, ताकि ऐसे करके आपको गोला बनाने में ईजी हो। बात अगर समझ रहे हैं कि नहीं, तो ये कैसे आपको पता चलेगा, प्रैक्टिस करते करते पता चलेगा, ठीक है। चलिए, तो ये हमने देख लिया ऑक्सीजन का डायटोमिक मॉलिक्यूल का फॉर्मेशन।
वही बात यहाँ पे सारा लिखा हुआ है, तो इसको हम नहीं पढ़ते हैं, आप समझ में आ ही गया है। आगे आप देखते हैं कि कैसे एक वाटर मॉलिक्यूल का फॉर्मेशन कैसे होता है वो देखते हैं। वाटर का फॉर्मूला क्या होता है, एच टू ओ, ठीक है। चलिए इसको बनाने की कोशिश करते हैं कि वाटर मॉलिक्यूल कैसे बनता है। एच टू ओ है, इससे बहुत चीज़ पता चलेगा, एक ऑक्सीजन है और दो हाइड्रोजन है, ठीक है। तो आप क्या कीजिए, बीच में ऑक्सीजन बनाइए और यहाँ पे एक हाइड्रोजन बना दीजिए, यहाँ पे एक हाइड्रोजन बना दीजिए। हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर होता है एक, मतलब इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन एक ही रहा। ऑक्सीजन का आठ होता है, यानी इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन दो कॉमा छः, ठीक है। तो इस हाइड्रोजन का एक एटम, एक इलेक्ट्रॉन हम यहाँ बना रहे हैं, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ बना रहे हैं, ठीक है। ऑक्सीजन का वैलेंस इलेक्ट्रॉन छः है, तो छः हमें दिखाना है। तो इस क्रॉस तो हम यहाँ यूज़ कर लिए, तो इसके लिए हम डॉट यूज़ कर लेते हैं, एक दो तीन चार पाँच और छः, ठीक है। ये हाइड्रोजन को एक चाहिए तो ये एक इलेक्ट्रॉन्स इस ऑक्सीजन से ऐसे करके ले लेगा, ठीक है। ये हाइड्रोजन भी एक इलेक्ट्रॉन ऐसे करके ऑक्सीजन से ले लेगा, दोनों हाइड्रोजन खुश। ऑक्सीजन के पास छः है बाहर वाले सेल में और इसको कितना चाहिए, दो चाहिए, तो एक इलेक्ट्रॉन ये इस हाइड्रोजन से लेगा और एक इलेक्ट्रॉन ये इस हाइड्रोजन से लेगा और इस तरीके से शेयरिंग कर लेगा, ठीक है। अगर हम इसे यहाँ पे बॉन्ड दिखाना चाहें तो बीच में ऑक्सीजन, यहाँ पे हाइड्रोजन, यहाँ पे हाइड्रोजन, यहाँ पे एक पेयर ऑफ electrons है तो यहाँ पे एक बॉन्ड हो गया, यहाँ पे एक पेयर ऑफ शेयर्ड electrons है तो यहाँ पे भी एक बॉन्ड हो गया। तो इस तरीके से बॉन्ड के रूप में दिखा सकते हैं। और ये फाइनली क्या बन गया, एच टू ओ मॉलिक्यूल बन गया। समझेगी नहीं तो इसको आप प्रैक्टिस कीजिएगा। देखिए हम यहाँ पे कैसे एक और एक दिखाए, तब जाके यहाँ पे इजीली गोला बनाना ईजी पड़ा हमें, ठीक है। तो ये सब चीज़ कैसे आएगा, प्रैक्टिस करते करते आएगा। चलिए तो यहाँ पे हम देख लिए वाटर मॉलिक्यूल का फॉर्मेशन। यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है कि does the molecule have single bond और डबल बॉन्ड। तो यहाँ पे हमने देखा कि सिंगल बॉन्ड है, हाइड्रोजन है एक सिंगल बॉन्ड ऑक्सीजन, फिर एक सिंगल बॉन्ड हाइड्रोजन, ठीक है। इस तो यहाँ पे सिंगल बॉन्ड देखने को मिल रहा है, आंसर होगा सिंगल बॉन्ड। चलिए अब हम देखते हैं नाइट्रोजन मॉलिक्यूल का फॉर्मेशन, ठीक है। नाइट्रोजन भी एक डाई एटॉमिक मॉलिक्यूल बनाता है। नाइट्रोजन का एटॉमिक नंबर सात, यानी इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कितना हो गया, चलिए बना के दिखाते हैं आपको। नाइट्रोजन का एटॉमिक नंबर सात, यानी इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो गया दो कॉमा पाँच, ठीक है। तो ये हो गया एक नाइट्रोजन, ये हो गया एक नाइट सॉरी ये हो गया एक नाइट्रोजन, ये हो गया एक नाइट्रोजन, दो कॉमा पाँच है इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। पाँच इलेक्ट्रॉन बनाना है, इसको तीन चाहिए, ठीक है। तो देखिए एक दो और एक दो तीन, इसको और तीन चाहिए ना, तो तीन इलेक्ट्रॉन हम इधर बना देंगे। बाकी दो इलेक्ट्रॉन आप कहीं भी बना लीजिए, इधर बनाइए या फिर इधर कहीं भी ऊपर नीचे बना लीजिए, कोई मतलब नहीं है उससे। बस ये तीन पे आपका फोकस होना चाहिए ताकि ये तीन जब शेयर करें तो ऐसे करके गोला इजीली बन जाए, ठीक है। ये भी नाइट्रोजन इधर से करके ऐसे करके शेयर कर लेगा, ठीक है, और इस तरीके से नाइट्रोजन मॉलिक्यूल बनेगा। तो इसको अगर हम बॉन्ड के रूप में दिखाएं तो ये नाइट्रोजन, ये नाइट्रोजन, ये एक पेयर तो एक बॉन्ड, ये एक पेयर तो और एक बॉन्ड, और ये एक पेयर तो और एक बॉन्ड। यहाँ पे ट्रिपल covalent bond हमें देखने को मिल रहा है दो नाइट्रोजन एट, एटम के बीच में, ठीक है। नाइट्रोजन मॉलिक्यूल का भी फॉर्मेशन हमने यहाँ पे देख लिया, ठीक है। चलिए अब हम देखते हैं अमोनिया का फॉर्मेशन। बहुत सारा है, प्रैक्टिस करते करते आएगा। अमोनिया का फॉर्मूला होता है एन एच थ्री, इसको आप याद कर लीजिए। तो एक बार हम आपको बना के दिखाते हैं कि अमोनिया का कैसे फॉर्मेशन होता है। देखिए एन एच थ्री मतलब एक नाइट्रोजन है और तीन हाइड्रोजन है, तो हमने यहाँ पे एक नाइट्रोजन बना दिया, एक हाइड्रोजन यहाँ बनाते हैं, एक हाइड्रोजन ऊपर बना लेते हैं और एक हाइड्रोजन ऐसे इधर बना लेते हैं, ठीक है। हाइड्रोजन का वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स एक, इसका भी एक, इसका भी एक। नाइट्रोजन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता है दो कॉमा पाँच, यानी दो, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पे, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पे, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पे और दो इलेक्ट्रॉन यहाँ पे, ठीक है। चलिए शेयर कर लेते हैं। ये हाइड्रोजन इसका एक लेके खुश, ये हाइड्रोजन इसका एक लेके खुश, ये हाइड्रोजन भी एक इलेक्ट्रॉन लेके खुश, तीनों हाइड्रोजन खुश। नाइट्रोजन बोलेगा कि तुम लोग भी अपना अपना एक एक मुझे दे दो, ये एक, ये एक और ये एक, तीन ले लिया, पाँच ऑलरेडी उसके पास था, तो इसका भी आठ हो गया वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है। बॉन्ड के रूप में अगर दिखाए तो ये नाइट्रोजन, ये एक बॉन्ड यहाँ पे बना, ये एक बॉन्ड यहाँ पे बना, ये एक बॉन्ड यहाँ पे बना, तो ये फाइनली क्या मिल गया हमें एन एच थ्री, इसको बोलते हैं अमोनिया मॉलिक्यूल। एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा कि इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बताइए, सॉरी इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर बताइए अमोनिया मॉलिक्यूल का, ठीक है। चलिए अमोनिया का भी देख लिया। अब लास्ट में एक है आ, मीथेन, मीथेन का देख लेते हैं। मीथेन का फॉर्मूला हम आपको बताए थे, वो टेबल में याद कर लेने। इधर जो ऊपर में हमने टेबल देखा था Carbon Compounds के फीचर पढ़ते वक्त, ये देखिए यहाँ पे मीथेन का जिक्र हुआ था, इसका फॉर्मूला है सी एच फोर। चलिए इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बनाते हैं, मतलब इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर बनाते हैं। सी एच फोर नाम से ही समझ में आ रहा है कि एक Carbon है और चार हाइड्रोजन है, तो बीच में एक Carbon, चार हाइड्रोजन को हम चारों दिशा में बना देते हैं, ठीक है। हाइड्रोजन का सबका एक एक वैलेंस इलेक्ट्रॉन है, तो एक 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 एक। Carbon का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन दो कॉमा चार, मतलब बाहर वाले सेल में चार इलेक्ट्रॉन होने, होना है, तो डॉट से दिखाते हैं एक दो तीन चार, ठीक है। ये हाइड्रोजन अपना एक लेके खुश, ये हाइड्रोजन भी अपना एक लेके खुश, ये भी एक लेके खुश और ये भी एक लेके खुश। Carbon को और चार चाहिए तो सब हाइड्रोजन से एक एक करके ये ले लेगा, ठीक है। इस तरीके से शेयरिंग हो जाएगा। अगर हम इसको बॉन्ड के रूप में दिखाना चाहें तो Carbon एक बॉन्ड हाइड्रोजन, एक बॉन्ड हाइड्रोजन, एक बॉन्ड हाइड्रोजन और यहाँ पे एक बॉन्ड हाइड्रोजन, ये बन गया सी एच फोर। समझे कि नहीं समझे यहाँ तक? चलिए।
अब हम मीथेन के बारे में दो चार बात और भी जान लेते हैं, इसके ऊपर क्वेश्चंस आता है। देखिए लिखा है, सबसे पहला बात मीथेन एक क्या है, आ, Carbon compound है, ठीक है। दूसरा बात यह है कि मीथेन को वाइडली यूज़ किया जाता है एज अ फ्यूल, ठीक है। और ये मेजर कंपोनेंट है बायोगैस और कंप्रेस्ड नेचुरल गैस का, मतलब बायोगैस और सीएनजी दोनों में ही आ, मीथेन का अमाउंट काफ़ी ज़्यादा रहता है। तो एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि आ, एक ऐसे कंपाउंड का इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर बनाइए जो कि एक मेजर कंपोनेंट है बायोगैस और सीएनजी का। तो आपको इससे समझ जाना है कि यहाँ पे मीथेन का बात हो रहा है और आपको मीथेन का इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर बना देना है, ठीक है। It is one of the simplest compounds formed by carbon, ठीक है। Carbon का ये सिंपलेस्ट कंपाउंड है, ये भी बात आप याद रखेंगे। मीथेन का फॉर्मूला यहाँ पे लिखा हुआ है सी एच फोर, ठीक है। तो Carbon Carbon का जो वैलेंसी है वो चार है, इसलिए Carbon टेट्रावैलेंट है क्योंकि इसके पास चार वैलेंस electrons है। वैलेंसी भी चार है और वैलेंस electrons भी चार है इसका। तो Carbon को क्या कहते हैं, टेट्रावैलेंट कहते हैं, समझे कि नहीं। चलिए इसके बाद ये शेयरिंग कर लेगा। और देखिए एक क्वेश्चन यहाँ पे ऐसे भी बनता है, आ, Carbon जो है, Carbon का एटॉमिक नंबर यहाँ पे छः है, इसका मतलब इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन दो दो कॉमा चार हुआ, ठीक है। अब ये जब शेयरिंग कर लेगा तो इसके बाहर वाले सेल में कितना इलेक्ट्रॉन हो जाएगा, आठ, दो कॉमा आठ। तो ये किसका, कौन सा नोबल गैस का ये इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन अटेन कर लिया, तो ये बात आपको यहाँ पे याद रखना पड़ेगा कि आ, Carbon जो है वो किसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ऑब्टेन करता है, नियॉन का, क्योंकि नियॉन का भी एटॉमिक नंबर है दस। तो Carbon जब शेयरिंग करके जब खुश होता है तो ये किसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ऑब्टेन करता है, नियॉन का। एग्जाम में इसके ऊपर क्वेश्चन बनता है, ठीक है। बस तो इतना ही मॉलिक्यूल्स का फॉर्मेशन हमें देखना था, मीथेन का भी हमने देख लिया, और भी एक दो है वो हम आगे बात करेंगे। फिलहाल आप आगे बढ़ने से पहले एक क्वेश्चन ट्राई कीजिए, ये देखिए इस क्वेश्चन का आंसर देने की कोशिश कीजिए। लिखा है कि the correct electron dot structure of a water molecule is, एक वाटर मॉलिक्यूल का कौन सा करेक्ट इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर है। पहला अगर ऑप्शन देखें ए, तो यहाँ पे हाइड्रोजन लिखा हुआ है, ऑक्सीजन और फिर हाइड्रोजन, कितना electrons है, तो ऊपर में दो, साइड में दो, चार और नीचे दो, छः। तो ये तो ऑक्सीजन का ही वैलेंस इलेक्ट्रॉन है, हाइड्रोजन का वैलेंस इलेक्ट्रॉन इन्होंने बनाया ही नहीं है, तो ये गलत हो गया। ऑप्शन नंबर अगर बी देखें तो हाइड्रोजन, हाइड्रोजन बीच में ऑक्सीजन है, electrons अगर काउंट करें तो एक दो तीन चार पाँच छः सात इलेक्ट्रॉन है, ऑक्सीजन का छः है और एक हाइड्रोजन का चलिए माना एक सात आया तो एक हाइड्रोजन का इलेक्ट्रॉन मिसिंग है यहाँ पे, तो ये भी गलत हो गया। ऑप्शन नंबर सी अगर देखें तो यहाँ पे ऑक्सीजन के आजू बाजू आठ electrons है, यानी छः electrons ऑक्सीजन का होगा और एक हाइड्रोजन का और एक दूसरे हाइड्रोजन का, तो ये सही तरीके से दिखाया गया। ऑप्शन नंबर सी जो है ये राइट हो जाएगा। डी जो है ये गलत है, क्यों? क्योंकि डी में हाइड्रोजन का एक वैलेंस इलेक्ट्रॉन तो ठीक है, दूसरा हाइड्रोजन का भी एक वैलेंस इलेक्ट्रॉन ठीक है, लेकिन ऑक्सीजन का सिर्फ एक एक दिखाया गया है। लेकिन हमें इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर में सारा वैलेंस इलेक्ट्रॉन दिखाना होता है, तो ऑक्सीजन का छः वैलेंस इलेक्ट्रॉन होता है, तो छः इलेक्ट्रॉन दिखाना चाहिए था यहाँ पे, इसलिए ऑप्शन नंबर डी गलत हो गया। यहाँ पे राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। और सी में भी अच्छा होता है कि ये लोग डॉट के जगह पे हाइड्रोजन का इलेक्ट्रॉन को क्रॉस से रिप्रेजेंट करते तो और भी ज़्यादा अच्छा होता, ठीक है। लेकिन खैर हम यहाँ पे क्वेश्चन के हिसाब से ऑप्शन नंबर सी टिक कर देंगे, ठीक है। तो इस तरीके से भी क्वेश्चन आता है, इसको भी आप ध्यान रखेंगे। चलिए आगे मूव करते हैं, चलिए आगे देखते हैं। आगे अब यहाँ पे covalent bond का डेफिनेशन लिखा हुआ है। तो ऐसे bond which are formed by sharing of an electron pair between two atoms are known as covalent bond. मतलब ऐसे बॉन्ड जो कैसे बनते हैं, इलेक्ट्रॉन पेयर को शेयर करके बनते हैं दो एटम्स के बीच में, ऐसे बॉन्ड को बोलते हैं covalent bond. लास्ट चैप्टर यानी चैप्टर नंबर थ्री में हमने पढ़ा था ionic bond के बारे में। ये बॉन्ड कैसे बनता है, इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर के जरिए बनता है, ठीक है। अभी डिफरेंस देखेंगे दोनों के बीच में, ठीक है। चलिए आगे देखें, अगला फीचर है कि covalently bonded molecules are seen to have strong bond within the molecule but intermolecular forces are weak. बहुत चीज़ इसमें बोला गया है, बोला है कि ऐसे मॉलिक्यूल्स जिसमें covalent bond पाया जाता है उनमें विद इन द मॉलिक्यूल तो बॉन्ड स्ट्रांग होता है। मतलब देखिए, मान लीजिए ये वाटर है, एक बॉन्ड यहाँ पे, एक बॉन्ड यहाँ पे, तो ये, ये एक वाटर मॉलिक्यूल है। तो विद इन द मॉलिक्यूल जो बॉन्ड होता है, एक ये एक मॉलिक्यूल के अंदर जो बॉन्ड है, ये वाला बॉन्ड और ये वाला बॉन्ड, ये दोनों बॉन्ड काफ़ी स्ट्रांग होता है, ठीक है। लेकिन इंटर मॉलिक्यूलर फोर्स, एक और यहाँ पे मॉलिक्यूल लेते हैं वाटर का एच टू ओ, एक और यहाँ पे मॉलिक्यूल लेते हैं वाटर का, एक और लेते हैं मॉलिक्यूल वाटर का, ठीक है। तो ये सब जो मॉलिक्यूल के बीच में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है ना, वो यहाँ पे बोला गया है इंटर मॉलिक्यूलर, मतलब दो मॉलिक्यूल्स के बीच में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है वो काफ़ी वीक है, ठीक है। ये बात समझे कि नहीं? इंटर मतलब with in the molecule, molecule के अंदर जो बॉन्ड है वो काफ़ी स्ट्रांग है, लेकिन इंटर मॉलिक्यूल अगर फोर्स का बात करें तो वो काफ़ी वीक है। थोड़ा सा ही हीट करने से ये टूट जाएगा और ये इजीली मेल्ट हो जाएगा और क्या हो जाएगा, बॉयल हो जाएगा, ठीक है। मेल्ट और बॉयल हो सकते हैं। तो वही बात आगे लिखा है, देखिए, लिखा है कि this give rise to low melting and boiling point of this compound, यानी covalent compound का मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट दोनों ही क्या होता है, लो होता है। याद रहेगा ये बात आपको। हमने आगे भी देखा था कि Carbon compound जो होते हैं, Carbon compounds में हमें पता है कैसा बॉन्ड होता है, covalent bond, ठीक है। तो यहाँ पे इनका मेल्टिंग पॉइंट, बॉइलिंग पॉइंट दोनों ही कम था, हमने स्टार्टिंग में ही देखा था। रीज़न अब समझ में आ रहा है आपको। चलिए इसके ऊपर एक क्वेश्चन बन जाता है कि क्यों covalent compound का मेल्टिंग पॉइंट, बॉइलिंग पॉइंट कम होता है। तो आपको ये जो जितना हम ग्रीन से अंडरलाइन किए हैं ये बात आपको लिखना पड़ेगा, ठीक है। चलिए फिर आगे देखिए, अगला पॉइंट ये है कि since electrons are shared between atoms and no charge particle, charge particles यानी आयंस आर फॉर्म्ड, क्यों चूँकि यहाँ पे electrons का शेयरिंग होता है इसलिए यहाँ पे कोई आयंस का फॉर्मेशन नहीं होता है, और आयंस का लेना देना सीधा किससे है, इलेक्ट्रिसिटी से है, ठीक है। सिंस यहाँ पे आयंस नहीं होते हैं इसलिए ये covalent compound जो होते हैं ना, ये पुअर कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होते हैं। बात वगैरह ही समझ रहे हैं। चलिए, तो ये हो गया अगला फीचर। इसके ऊपर भी क्वेश्चन आता है कि क्यों covalent compounds poor conductor of electricity होते हैं, तो यही बात यहाँ से यहाँ तक आपको लिखना पड़ेगा आंसर में, ठीक है। यहाँ पे इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर दिखाया गया है मीथेन का, समझे। अब यहाँ पे हम आगे बढ़ने से पहले एक डिफरेंस बिटवीन देख लेते हैं covalent compound और ionic compound के बीच में, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आता है ये। तो ये डिफरेंस ये रहा आपके सामने। पहला पॉइंट देखिए, इसमें लिखा है ionic compound में कि it is formed by transfer of electrons, समझ में आ गया। और कोवेलेंट के केस में it is formed by sharing of electrons, ठीक है। दूसरा पॉइंट में लिखा हुआ है it is formed between a metal and a non metal. Ionic compound एक मेटल और नॉन मेटल के बीच में ही बनता है, ठीक है। लेकिन covalent compound जो है ये दो नॉन मेटल के बीच में बनता है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये पॉइंट, ठीक है। इसके ऊपर अलग से क्वेश्चन भी बन सकता है दूसरा पॉइंट के ऊपर। तीसरा पॉइंट में लिखा है कि ionic compound का melting point boiling point high होता है और covalent compound का दोनों ही लो होता है। चौथा पॉइंट है ionic compound के केस में कि ये लोग गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होते हैं due to the formation of charge particles यानी आयंस, और covalent compound बैड यानी पुअर कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी होते हैं because of absence of charge particles, यहाँ पे आयंस का फॉर्मेशन नहीं होता है इसलिए ये लोग पुअर कंडक्टर है, ठीक है। तो ये चार पॉइंट का डिफरेंस आप तैयार रखें ionic compound और covalent compound के बीच में, ठीक है। चलिए आ, फिर आगे मूव करते हैं। आगे यहाँ पे एलोट्रोप्स ऑफ Carbon के बारे में बताया गया है और यहाँ पे एक ये एक येलो बॉक्स है और यहाँ पे लिखा हुआ है मोर टू नो। अब ये आपको पता होना चाहिए कि आपके CBSE के सिलेबस में जो Class 10 का सिलेबस है उसमें साफ-साफ लिखा हुआ है कि आपका एनसीईआरटी बुक में जितना भी ये मोर टू नो करके बॉक्स दिया हुआ है ये बस आपके नॉलेज के लिए ज़रूरी है। जो फाइनल जो बोर्ड एग्जाम होगा उसमें इस बॉक्स से क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा, ठीक है। तो बस हम जितना काम का बात है उतना ही तैयार करते हैं, एग्जाम के लिए ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन अगर आप कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम दे रहे हैं तब तो आपको तैयार करना ही है। देखिए लिखा हुआ है एलोट्रोप्स ऑफ Carbon का मतलब क्या होता है। देखिए Carbon जो एलिमेंट है ना ये नेचर में अलग-अलग फॉर्म्स में पाया जाता है, ठीक है, जिनका फिजिकल प्रॉपर्टी अलग-अलग होता है, वेरिंग होता है, ठीक है। तो यहाँ पे तीन Carbon एलोट्रोप्स के बारे में बताया गया है। सबसे पहला है डायमंड, दूसरा है ग्रेफाइट और तीसरा है बकमिंस्टर फुलरीन। ये तीनों का नाम तो आपको याद होना ही चाहिए, ठीक है।
तो इन तीनों का जो फिजिकल प्रॉपर्टी है ना वो डिफरेंट है, लेकिन सिंस ये तीनों Carbon ही से बना हुआ है, Carbon ही एलिमेंट है, तो इसका मतलब इन तीनों का केमिकल प्रॉपर्टी जो होगा वो सेम होगा। बात तक समझ रहे हैं? तो एलोट्रॉप्स का फिजिकल प्रॉपर्टी अलग-अलग होता है, वेरी करता है, लेकिन केमिकल प्रॉपर्टी सेम होता है, ठीक है। अब इसको हम एग्जाम्पल से समझते हैं। डायमंड और ग्रेफाइट, ये है डायमंड और ये है ग्रेफाइट, दोनों ही Carbon एटम से बने हुए हैं। डिफरेंस यहाँ पे आता है कि Carbon किस तरीके से अरेंज है यहाँ पे। डायमंड के केस में अगर हम देखें, ठीक है, in the case of diamond जो हर एक Carbon एटम है वो चार और दूसरे Carbon एटम के साथ एक थ्री डी स्ट्रक्चर बनाया हुआ है। देखिए ये Carbon एटम है, ये और एक दो तीन चार, चार अलग-अलग Carbon एटम के साथ एक थ्री डी स्ट्रक्चर बनाया हुआ है, ठीक है। इस तरीके से यहाँ पे Bonding पाया जाता है। लेकिन ग्रेफाइट के केस में एक Carbon एटम जो है वो तीन दूसरे Carbon एटम के साथ एक ही प्लेन में बॉन्ड बना के रखे हुए हैं। देखिए मान लीजिए ये Carbon एटम है, तो ये एक, ये हो गया दो, ये हो गया तीन, यहाँ पे एक Carbon एटम तीन ही Carbon एटम के साथ बॉन्ड बना के रखे हुए हैं, लेकिन यहाँ पे एक Carbon एटम चार Carbon एटम के साथ बॉन्ड बना के रखे हुए हैं, ठीक है। तो और एक बात ये भी याद रखिएगा, हमने अभी थोड़ी देर पहले यहाँ पे पढ़ा था कि Carbon जो है, Carbon का वैलेंसी चार है, तो मतलब Carbon टेट्रावैलेंट है। टेट्रावैलेंट है इसका मतलब क्या है कि Carbon जब भी बनाता है ना तो चार बॉन्ड बनाता है। ऐसा हमने मीथेन के केस में देखा था, याद है। यहाँ पे देखिए मीथेन का स्ट्रक्चर जो बनाया हुआ है, इसमें आप समझ सकते हैं कि Carbon हमेशा कितना बॉन्ड बनाता है, चार बॉन्ड बनाता है, क्योंकि इस Carbon के पास चार ही इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। वो कहीं से और बाहर से चार इलेक्ट्रॉन लेता है, शेयर करता है, तो हमेशा Carbon चार बॉन्ड बनाता है। तो इसको अब हम चैप्टर में क्या बोल के रखेंगे, Carbon के कितने हाथ है, चार हाथ है, ठीक है। आप समझिएगा कि Carbon टेट्रावेलेंट है। तो देखिए यहाँ पे तो Carbon का एक हाथ, दो हाथ, तीन हाथ, चार हाथ, और Carbon का चारों हाथों में कुछ ना कुछ होना चाहिए, तो चारों हाथ यहाँ पे भरा हुआ है, खुश है। लेकिन यहाँ पे जो Carbon एटम है वो उसका सिर्फ तीन ही हाथ फुलफिल दिख रहा है, तो एक और हाथ में क्या है, तो वो आपको समझना पड़ेगा कि दो हाथ मिलके यहाँ पे एक ही Carbon एटम को उठा रहे हैं, कहीं एक जगह पे डबल बॉन्ड होगा, ये एक सिंगल बॉन्ड, ये एक सिंगल बॉन्ड, और ये यहाँ पे कहीं डबल बॉन्ड होगा, ठीक है। वो यहाँ पे लिखा है कि ग्रेफाइट के केस में एक Carbon एटम तीन Carbon एटम के साथ बॉन्ड बना के रखे हुए होते हैं, और वन ऑफ this bond, इन तीनों में से कोई एक बॉन्ड एक डबल बॉन्ड होता है, ताकि Carbon का जो वैलेंसी है वो सेटिस्फाइड रहे, Carbon जो है चारों हाथ में कुछ ना कुछ पकड़ा रहे, ठीक है। चलिए आ, फिर this two different structure, diamond और ग्रेफाइट दोनों का ही फिजिकल प्रॉपर्टी काफ़ी डिफरेंट है, ठीक है, लेकिन केमिकल प्रॉपर्टी सेम है। फॉर एग्जांपल डायमंड का अगर बात करें, डायमंड का, तो डायमंड एक हार्डेस्ट सब्सटेंस है, लेकिन ग्रेफाइट जो है वो काफ़ी स्मूथ और स्लिपरी होता है। फिर ग्रेफाइट जो है ये एक अच्छा कंडक्टर है, कंडक्टर है इलेक्ट्रिसिटी का, ठीक है, unlike other non metals diamond उतना अच्छा इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट नहीं करता है, ठीक है। और एक तीसरा है बकमिंस्टर फुलरीन, ये भी एक एलोट्रॉप है Carbon का। बस आप इतना याद रखें, ज़्यादा डिटेल में नहीं जाते हैं।
फिर यहाँ पे ये भी बताया गया कि डायमंड को आप प्योर Carbon से खुद भी बना सकते हैं। बहुत हाई प्रेशर और बहुत हाई टेम्परेचर पर अगर प्योर Carbon को रखेंगे तो वो डायमंड बन जाता है, ठीक है। बस डिफरेंस यही है कि सिंथेटिक डायमंड जो होता है वो नेचुरल डायमंड से काफ़ी छोटा होता है, लेकिन बाकी दोनों का सारा प्रॉपर्टी सेम होता है, ठीक है। तो इतना ही बात आप ध्यान रखें, यहाँ से काफ़ी होगा। आगे यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस देख लेते हैं। देखिए सबसे पहला क्वेश्चन है कि what would be the electron dot structure of carbon dioxide which has the formula C O two. Carbon dioxide का इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर बनाने बोल रहे हैं, तो बना के दिखा देते हैं। सोचने का तरीका क्या होता है, यहाँ पे आप एलिमेंट्स आइडेंटिफाई कीजिए। एक है Carbon, Carbon का एटॉमिक नंबर छः होता है, यानी इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन दो कॉमा चार, ठीक है। ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर आठ होता है, यानी इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन दो कॉमा छः। अब इसका ये देखिए formula C O two, carbon एक है और ऑक्सीजन दो है, तो किस तरीके से बनाए, बीच में हम Carbon रखते हैं, एक साइड ऑक्सीजन और एक साइड ऑक्सीजन ऐसे रखते हैं, ठीक है। अब वैलेंस electrons बनाइए, Carbon का चार है तो एक, अब ये किस तरीके से बनाए देखिए, एक दो तीन चार, Carbon का चार वैलेंस इलेक्ट्रॉन हम बना दिए। अब ऑक्सीजन का छः बनाना है तो एक दो तीन चार पाँच छः, इस ऑक्सीजन का भी छः, तो एक दो तीन चार पाँच छः। अब ऐसे बनाने से सुविधा क्या हुआ कि हमें समझ में आ गया कि ऑक्सीजन के पास छः है, ये दो शेयर करने वाला है, इसलिए Carbon का दो जो है हम इधर साइड में बनाए, ठीक है। ये ऑक्सीजन खुश, ये ऑक्सीजन भी इससे ऐसे दो लेके खुश हो जाएगा। Carbon बोलेगा मुझे तो चार चाहिए, तो ये इससे दो लेगा और इससे दो लेगा, इस तरीके से शेयरिंग हो जाएगा, ठीक है। इसको अगर हम बॉन्ड के रूप में दिखाएं तो बताइए यहाँ पे कितना बॉन्ड देखने को मिलेगा, तो दो बॉन्ड, क्योंकि दो पेयर है, ये एक पेयर और ये एक पेयर, ठीक है, ऑक्सीजन और यहाँ पे डबल बॉन्ड ऑक्सीजन। फाइनली मिल गया सी ओ टू। एग्जाम में क्वेश्चन ऐसे भी पूछा जाता है, आपसे पूछ लेंगे कि Carbon डाइऑक्साइड में कितना covalent bond पाया जाता है, नंबर ऑफ covalent bonds बताओ, तो आपको ये काउंट कर लेना है, एक दो तीन चार, चार covalent bond होता है यहाँ पे, तो आंसर हो जाता है चार। इस तरीके से भी क्वेश्चन आता है, ठीक है। चलिए तो इसको आप प्रैक्टिस कर लेंगे। आज ये अगले क्वेश्चन नंबर टू पे, what would be the electron dot structure of a molecule of sulphur which is made up of eight atoms of sulphur. देखिए अब आपको सल्फर मॉलिक्यूल का इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर बनाना है। हमने ऑक्सीजन मॉलिक्यूल का देखा, हाइड्रोजन मॉलिक्यूल का देखा, नाइट्रोजन मॉलिक्यूल का देखा, ठीक है। ये सब क्या है, डाई एटॉमिक है, मतलब दो एटम्स ऑक्सीजन के मिलके बने हुए थे, ये भी दो एटम्स हाइड्रोजन के, इसमें दो एटम्स नाइट्रोजन के। लेकिन जो सल्फर मॉलिक्यूल आप बनाएंगे ना, सल्फर मॉलिक्यूल्स यूनिक है क्योंकि इसमें कितना एटम्स होता है, आठ एटम्स होता है, यानी आठ सल्फर आपको यहाँ पे बनाने हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात और आठ, ठीक है। फिर आ, सल्फर का ये देखना है एटॉमिक नंबर कितना है, तो सल्फर का एटॉमिक नंबर है सोलह, सोलह यानी इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो गया दो कॉमा आठ कॉमा छः, ठीक है। तो वैलेंस electrons छः सब में बनाना है, ठीक है। तो एक, दो, तीन, चार और पाँच और छः इस तरीके से बनाएंगे, ठीक है। इसका भी एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः, ठीक है। फिर इसका भी बना लेते हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। ऐसा हम एक और एक अलग क्यों दे रहे हैं, क्योंकि ये एक जो है इसके साथ शेयर होगा और ये एक इसके साथ शेयर होगा। बता देते हैं आपको, ये सल्फर के पास छः है, दो चाहिए इसको, इसका भी बना लेते हैं एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। इस सल्फर को नोटिस कीजिए, इस सल्फर का ये छः electrons, इसको और दो चाहिए, तो ये क्या करेगा, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से लेगा और एक इलेक्ट्रॉन यहाँ से लेगा, ऐसे करके ये शेयर कर लेगा, ठीक है। फिर इस सल्फर पे फोकस कीजिए, इसके पास पहले से ये छः है, एक पीछे वाले से और एक आगे वाले से ये शेयर करेगा, तो एक पीछे वाले से ऐसे लेगा, एक आगे वाले से ऐसे लेगा, ये शेयर कर लिया। फिर इस सल्फर का भी बना लेते हैं छः electrons. अब इस सल्फर को देखिए, इसके पास छः electrons ये रहा, दो चाहिए और, तो एक आगे वाले से और एक पीछे वाले से, इस तरीके से बनाता जाएगा, ये पूरा गोला हो जाएगा, ठीक है। आप ये पिक्चर देख लीजिए, फाइनल जब आप बनाएंगे तो आपको इस टाइप का मिलेगा, तो इसको आप प्रैक्टिस कर लीजिएगा जिस तरीके से हम बताएं, ठीक है। इधर हम बनाएंगे तो बहुत गंदा हो जाएगा। चलिए, तो ये हो गया। और एक जो कंपाउंड है इसका भी आप याद कर लीजिए। आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछेंगे कि Carbon एक, आ, Carbon जो है वो क्लोरीन के साथ कौन सा कंपाउंड बनाता है, तो आपको याद रखना है वो कंपाउंड है Carbon टेट्राक्लोराइड। Carbon टेट्राक्लोराइड नाम से ही समझ में आ रहा है, टेट्रा मतलब होता है चार, यानी Carbon और क्लोरीन है चार, सी सी एल फोर। तो Carbon टेट्राक्लोराइड का भी इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर बनाने का आप प्रैक्टिस कर लेंगे, ठीक है। स्ट्रक्चर आप समझ ही रहे हैं, फॉर्मूला देखेंगे कि सी है, क्लोरीन चार है, तो चारों दिशा में क्लोरीन बना दीजिए। उसके बाद वैलेंस इलेक्ट्रॉन बनाइए, क्लोरीन का वैलेंस इलेक्ट्रॉन सात होता है, तो एक इधर रखिए और बचा हुआ छः इधर दे दीजिए, ठीक है। फिर इसका भी एक इधर, बचा हुआ छः इधर, सात हो गया टोटल, एक इधर बचा हुआ छः इधर, फिर एक इधर और बचा हुआ छः इधर। Carbon का चार डॉट से रिप्रेजेंट कर दिए ताकि अलग-अलग दिखे थोड़ा। ये क्लोरीन एक लेके खुश, ये क्लोरीन भी एक लेके खुश, ये क्लोरीन भी एक लेके खुश और ये क्लोरीन भी एक लेके खुश। Carbon को सब चार चाहिए तो ये सबसे एक एक करके ले लेगा। इस तरीके से शेयरिंग हो जाएगा। अगर हम बॉन्ड के रूप में दिखाएं तो C bond C L bond C L bond C L और बॉन्ड सी एल। देख रहे हैं Carbon का चार हाथ, Carbon टेट्रावैलेंट है, ठीक है। इस तरीके से बना लेंगे। तो ये सी सी एल फोर भी आप प्रैक्टिस करके रखें, ये बहुत बार आता है एग्जाम में, ठीक है। चलिए, तो इसी के साथ ये जो हमारा पहला टॉपिक था bonding in carbon covalent bond, ये खत्म हुआ। काफ़ी बड़ा टॉपिक था, उम्मीद करते हैं आपको काफ़ी चीज़ इसमें सीखने को भी मिला होगा। थोड़ा टाइम लिए लेकिन काफ़ी मजबूती के साथ हम लोग इसको कवर किए। चलिए अब आगे आगे आ जाते हैं। अगला टॉपिक है वर्सटाइल नेचर ऑफ Carbon, और उम्मीद करते हैं आप थक भी गए होंगे, तो एक छोटा सा ब्रेक ले लीजिए आप, उसके बाद हम इस टॉपिक को कवर करते हैं, ठीक है।
अब चलिए अगले टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। अगला हमारा टॉपिक है वर्साटाइल नेचर ऑफ Carbon, ठीक है। देखते हैं इसमें क्या लिखा है। अभी तक हमने क्या-क्या देख लिया है, फॉर्मेशन ऑफ covalent bond देख लिया है by sharing of electrons in various elements and compounds, ठीक है, कैसे बनता है वो हम देख लिए। वी हैव सीन एक हमने सिंपल Carbon compound, कौन सा है सिंपल Carbon compound, मीथेन, इसका स्ट्रक्चर भी हम बना के देख लिए, ठीक है। और चैप्टर के स्टार्टिंग में ही यानी Introduction पार्ट में हमने देखा कि हमारे आसपास कई सारे ऐसे चीज़ हैं जो Carbon बेस्ड है, जिसमें Carbon पाया जाता है, ठीक है। इनफैक्ट हमारा खुद का शरीर जो है वो भी एक क्या है, Carbon compound से बना हुआ है। तो, अ, जो अगर नंबर्स के रूप में बात करें तो नंबर्स ऑफ Carbon compounds जो कि केमिस्ट को पता है आज के डेट में, वो कितना है, मिलियंस में है, ठीक है। तो ये कई बाकी जो दूसरे एलिमेंट है उससे कई ज़्यादा नंबर्स में Carbon compounds पाया जाता है, ठीक है। तो ऐसा क्या रीज़न है Carbon में कि Carbon इतना सारा कंपाउंड इतना सारा चीज़ों में पाया जाता है? तो इसके लिए दो फैक्टर नोटिस किया गया है। Two factors noticed in case of carbon are, ठीक है। दो रीज़न है जिस वजह से Carbon इतना सारा कंपाउंड बनाता है। पहला रीज़न ये है, देखिए पहला रीज़न है कैटिनेशन। अगर एक शब्द में बोले समझते हैं, देखिए लिखा है कि carbon has a unique ability to form bonds with other atoms of carbon giving rise to large molecules. This property is called catenation. Carbon के पास एक खास एबिलिटी है कि वो क्या कर सकता है, बॉन्ड बना सकता है बाकी दूसरे Carbon एटम के साथ, ठीक है, और इस तरीके से वो काफ़ी ज़्यादा मॉलिक्यूल्स बना देता है। हमें पता है Carbon का कितना हाथ है, चार हाथ है। तो ये अगर हाथ है, मान लीजिए इसमें एक दूसरा Carbon पकड़ लिया, फिर इस Carbon का और चार हाथ, मतलब एक हाथ तो पहले से फिल है, तीन हाथ और खाली है, तो इस अगले हाथ में एक और Carbon पकड़ लिया, फिर एक और Carbon पकड़ लिया, चाहे तो यहाँ पे भी Carbon पकड़ सकता है, यहाँ पे भी Carbon पकड़ सकता है, ठीक है। तो इसी प्रॉपर्टी को क्या बोलते हैं, कैटिनेशन कहते हैं, कि Carbon अलग-अलग Carbon एटम्स के साथ बहुत बड़ा-बड़ा, अ, मॉलिक्यूल्स बना सकता है, ठीक है। तो वही लिखा है कि Carbon के पास एक खास एबिलिटी है कि वो बॉन्ड बनाता है दूसरे Carbon एटम्स के साथ, इससे वो लार्ज मॉलिक्यूल्स फॉर्म करता है। इसी प्रॉपर्टी को क्या बोलते हैं, कैटिनेशन। समझे कि नहीं? सिंपल शब्द में आप इतना समझिए कि Carbon जो है या तो दो Carbon एटम का भी मो-, अ, एक कंपाउंड बना सकता है, या फिर तीन Carbon एटम का भी एक कंपाउंड बना सकता है, या फिर चार Carbon एटम का भी कंपाउंड बना सकता है, ठीक है। ये कितना भी लंबा चेन्स बना सकता है। तो ये जो Carbon एटम है वो आप दूसरे Carbon एटम के साथ बॉन्ड फॉर्म कर रहा है, इसी प्रॉपर्टी को क्या बोलते हैं, कैटिनेशन बोलते हैं। इतना समझे कि नहीं? देखिए फिर आगे लिखा है this compound may have long chains of carbon या फिर ब्रांच्ड चेन्स ऑफ carbon या फिर इवन रिंग्स के रूप में भी हो सकता है। अब ये जो तीन वर्ड आप यहाँ पे देख पा रहे हैं लिखा हुआ है, एक है चेन्स और एक है ब्रांचेस और एक है यहाँ पे रिंग्स। ये एक अलग से टॉपिक ही आगे डिस्कस किया हुआ है, ठीक है। अभी हम थोड़ी देर में हम इसको स्टडी करेंगे, इसको मीनिंग क्या है वो समझते हैं। Carbon जो है वो दूसरे Carbon एटम के साथ बॉन्ड बना सकता है, जिसको कैटिनेशन कहते हैं। अब ये जो मॉलिक Compounds है इनका ये क्या तो एक चेन के रूप में हो सकते हैं। अगर ये ऐसे ही सीधा गया तो इसको क्या बोलेंगे, चेन कहेंगे, ठीक है। लेकिन अगर ये सीधा जाते जाते ऐसे करके इधर एक Carbon इधर एक Carbon ऐसे करके ऐसे हो गया स्ट्रक्चर, तो ये क्या हो गया यहाँ पे ब्रांच हो गया। तो ये Compounds का जो स्ट्रक्चर है वो ब्रांच चेन के रूप में भी हो सकता है, इसको बोलते हैं ब्रांच चेन, ठीक है। या फिर ये Carbon एटम जो है वो रिंग्स के रूप में भी अरेंज हो सकते हैं, मतलब ये Carbon एटम, ये Carbon, ये Carbon, ये Carbon, ठीक है, फिर ये Carbon और ये Carbon, ठीक है। तो इस तरीके से ये रिंग के रूप में भी अरेंज हो सकते हैं। तो वही बात यहाँ पे लिखा है कि क्या तो ये Carbon Compound चेन्स बना सकते हैं या फिर ब्रांच चेन्स के रूप में हो सकते हैं या फिर रिंग्स के रूप में हो सकते हैं। समझे कि नहीं बात यहाँ तक? चलिए, in addition carbon atoms may be linked by single, double और ट्रिपल बॉन्ड। इसके अलावा एक बात ये भी हो सकता है कि दो Carbon एटम्स एक दूसरे से क्या तो एक बॉन्ड से जुड़ सकते हैं या फिर दो Carbon एटम्स अपने दोनों के बीच में डबल बॉन्ड बना ले या फिर दो carbon atoms triple covalent bond से भी जुड़ सकते हैं, ठीक है कि नहीं? ठीक है, मतलब दो Carbon एटम्स के बीच में सिंगल बॉन्ड भी हो सकता है, डबल बॉन्ड भी हो सकता है, ट्रिपल बॉन्ड भी हो सकता है, ठीक है। तो अगर, अगर दो Carbon एटम्स के बीच में ओनली सिंगल बॉन्ड है तो वो क-, वो जो भी कंपाउंड अगर बना रहा है तो वो कंपाउंड को बोलते हैं सैचुरेटेड कंपाउंड। और अगर कोई Carbon, कोई ऐसा कंपाउंड है, ठीक है, जिसमें दो Carbon के बीच में डबल या फिर ट्रिपल बॉन्ड पाया जाता है तो वैसे Carbon कंपाउंड को क्या कहेंगे, अनसैचुरेटेड कंपाउंड। समझे कि नहीं समझे? एक बार फिर से पढ़ते हैं, देखिए। Compounds of carbon which are linked by only single bond between the carbon atoms are called saturated compound. ये मान लीजिए एक Carbon कंपाउंड है, ठीक है, चार Carbon वाला, इसमें सारा Carbon एटम्स के बीच में एक सिंगल बॉन्ड ही है, तो ऐसा कंपाउंड को बोलते हैं सैचुरेटेड कंपाउंड, जिसमें दो Carbon एटम्स के बीच में सिर्फ सिंगल बॉन्ड प्रेजेंट हो, ठीक है। और अगर मान लीजिए कोई इस तरीके से बनाता है, यहाँ पे हम देख रहे हैं कि ये Carbon कंपाउंड है लेकिन इसमें दो Carbon एटम्स के बीच में यहाँ पे एक डबल बॉन्ड पाया जा रहा है, तो इसका मतलब ये कंपाउंड जो है ये अनसैचुरेटेड कंपाउंड है। तो यहाँ पे लिखा है देखिए, compounds of carbon having double या फिर ट्रिपल बॉन्ड, ये डबल की जगह अगर ट्रिपल भी होता तो ऐसे Carbon Compounds को क्या कहते हैं, अनसैचुरेटेड कंपाउंड कहते हैं। तो compounds of carbon having double और triple bond between their carbon atoms, याद रखिएगा Carbon एटम्स के बीच में ही अगर डबल और ट्रिपल बॉन्ड है तो ही हम इसको क्या कहेंगे, अनसैचुरेटेड कंपाउंड, और इसको सैचुरेटेड अगर दो Carbon एटम्स के बीच में सिंगल बॉन्ड है तो। समझेगी नहीं? चलिए आप मुझे सोच के बताइए ये कौन सा कंपाउंड है।
सैचुरेटेड है कि अनसैचुरेटेड है, तो आप बोलेंगे इसमें सब में सिंगल बॉन्ड है, तो आप बोलेंगे ये सैचुरेटेड कंपाउंड है। अब आप मुझे बोल के दिखाइए ये कौन सा कंपाउंड है, तो आप बोलेंगे इसमें डबल बॉन्ड एक जगह प्रेजेंट हो गया, मतलब ये क्या है, एक अनसैचुरेटेड कंपाउंड है, ठीक है। चलिए, तो इन दोनों का डेफिनेशन आप तैयार कर लेंगे, इसको अभी हम और भी स्टडी करेंगे, फिलहाल अभी सिर्फ डेफिनेशन देखें, अभी और भी इसका प्रॉपर्टी स्टडी करने वाले हैं आगे। तो Carbon जिस हद तक कैटिनेशन करता है ना, उतना और कोई भी एलिमेंट, नो अदर एलिमेंट इस हद तक कैटिनेशन नहीं करता है। मतलब Carbon जितना लंबा लंबा चेन्स बना सकता है खुद ही, अ, मतलब दूसरे दूसरे Carbon एटम के साथ बॉन्डिंग कर करके, उतना लंबा लंबा चेन्स और कोई भी एलिमेंट नहीं बना सकता है। एक एलिमेंट है जो सोचा कि हम Carbon को टक्कर देंगे, वो एलिमेंट है सिलिकॉन, ठीक है। सिलिकॉन जो है वो हाइड्रोजन के साथ, अ, Compounds फॉर्म करता है, जिसका चेंज जो है वो सात या फिर आठ एटम्स तक जाता है, ठीक है। लेकिन उसके बाद ये जाके ये जो कंपाउंड जो बनता है वो काफ़ी ज़्यादा रिएक्टिव हो जाता है और उसके बाद और ज़्यादा मतलब ये बॉन्ड फॉर्म नहीं कर पाता है, ठीक है। लेकिन अगर Carbon का बात करें तो Carbon Carbon जो बॉन्ड है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, इसीलिए वो Carbon स्टेबल भी है। Carbon दस Carbon एटम का भी चेन बना सकता है, ठीक है, काफ़ी लंबा चेन भी बना सकता है। लेकिन सिलिकॉन जो है वो देखिए, अ, सात या फिर आठ एटम्स तक मैक्स जाता है मैक्सिमम, उसके बाद रुक जाता है। लेकिन Carbon जो है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग बॉन्ड बनाता है, इसलिए काफ़ी स्टेबल है। Carbon काफ़ी लंबा लंबा, अ, कार-, Carbon Compounds बनाता है, ठीक है। तो वही बात यहाँ पे लिखा है कि कैटिनेशन जो है जिस हद तक Carbon करता है उतना कोई नहीं कर सकता है। Carbon के सामने थोड़ा सिलिकॉन आता है, लेकिन सिलिकॉन भी इसको टक्कर नहीं दे पाया। सिलिकॉन का लिमिटेशन आप समझ ही गए कि ये मैक्सिमम सात से आठ एटम तक ही कंपाउंड बना सकता है, मतलब सात आठ एटम तक ही बॉन्डिंग कर पाएगा, उसके बाद नहीं कर पाएगा ये, ठीक है। चलिए, this gives us the large number of compounds with many carbon atoms link to each other, ठीक है। अब इसके ऊपर एक क्वेश्चन आता है, क्वेश्चन इस तरीके से आएगा, देखिए लिखा है कि catenation is the ability of an atom to form bonds with other atoms of the same element. Catenation का डेफिनेशन लिखा हुआ है ये, ठीक है, आप, आप भी ये तैयार कर सकते हैं। तो it is exhibited by both carbon and silicon. Carbon भी कैटिनेशन दिखाता है, सिलिकॉन भी कैटिनेशन दिखाता है, ठीक है। तो compare the ability of catenation of the two, two elements, give reason. तो आप दोनों को कंपेयर कीजिए कि कौन कैटिनेशन ज़्यादा करता है और रीजन बताइए। तो Carbon यहाँ पे कैटिनेशन ज़्यादा एग्जिबिट करता है, ठीक है। Carbon जो है ये जो प्रॉपर्टी है कैटिनेशन का उसको ज़्यादा एग्जिबिट करता है, क्यों? क्योंकि यहाँ पे रीजन आप यहाँ से यहाँ तक दे देंगे, ठीक है। सिलिकॉन जो कंपाउंड बनाता है सात से आठ एटम तक, वो काफ़ी ज़्यादा रिएक्टिव हो जाता है और ये काफ़ी अनस्टेबल होता है, इससे आगे वो और कंपाउंड नहीं बना सकता है। लेकिन एक Carbon Carbon bond काफ़ी स्ट्रांग होता है, इसलिए ये काफ़ी स्टेबल कंपाउंड फॉर्म करता है, ठीक है। बस इतना बात जो ग्रीन अंडरलाइन की है वो इसका आंसर में दे देना है। चलिए, तो मेन टॉपिक हमारा क्या चल रहा था कि Carbon इतना सारा Compounds कैसे बना लेता है। तो दो रीज़न हम देखने वाले थे, तो उसमें से एक रीज़न हम देख चुके हैं। पहला रीज़न है कैटिनेशन। Carbon कैटिनेशन प्रॉपर्टी दिखाता है, मतलब वो कितना भी Compounds, कितना भी बड़ा चेन बना सकता है, ठीक है, या फिर ब्रांच चेन या फिर रिंग्स बना सकता है। इस वजह से Carbon इतना सारा कंपाउंड फॉर्म करता है। तो पहला रीज़न हो गया कैटिनेशन। अब आते हैं दूसरे रीज़न पे। दूसरा रीज़न है, इसको अगर हम एक शब्द में बोले तो वो है टेट्रावैलेंसी। टेट्रावैलेंसी नाम से भी समझ में आ रहा है, चार वैलेंसी होना, ठीक है। सिंस Carbon के पास वैलेंसी है चार का, तो it is capable of bonding with चार अदर एटम्स ऑफ Carbon. तो Carbon के पास कितना हाथ है? चार हाथ है। तो ये चारों हाथ में क्या कर सकता है? Carbon एटम्स को पकड़ सकता है, या फिर atoms of some other monovalent element, या फिर ऐसे एलिमेंट को पकड़ सकता है जिसका वैलेंसी एक हो, ठीक है। Carbon के जगह पे ये चाहे तो यहाँ पे क्लोरीन भी पकड़ सकता है, ठीक है, कुछ भी पकड़ सकता है। देखिए Compounds of carbon are formed with, carbon जो है वो ऑक्सीजन के साथ Bonding करता है, हाइड्रोजन के साथ, नाइट्रोजन, सल्फर, क्लोरीन और भी बहुत सारे एलिमेंट के साथ करता है, और अलग-अलग Compounds बनाता है अलग-अलग प्रॉपर्टीज़ के साथ। ये प्रॉपर्टीज़ क्या होगा डिपेंड करेगा कि Carbon किसके साथ बॉन्ड बनाया हुआ है, ठीक है। तो इसको हम लोग बोलते हैं टेट्रावैलेंसी। तो ये, तो ये Carbon का देखिए चार हाथ होने का वजह से Carbon इतना ज़्यादा कंपाउंड बना लेता है। Carbon अगर यहाँ पे दूसरे Carbon को पकड़ लिया तो और तीन हाथ खुल गया, ये अगर और एक Carbon को पकड़ लिया तो और तीन हाथ खुल गया, फिर अगर यहाँ पे Carbon लगा तो और तीन हाथ, यहाँ पे Carbon लगा तो और तीन हाथ, ठीक है। तो टेट्रावैलेंसी का वजह से Carbon बहुत ज़्यादा कंपाउंड बना लेता है। ये हो गया दूसरा रीज़न, ठीक है। चलिए फिर आगे यहाँ पे देखते हैं आगे क्या लिखा है। The bonds that carbon forms with other elements are very strong, making these compounds exceptionally stable. Carbon जो है ना वो इन सब एलिमेंट के साथ जो बॉन्ड बनाता है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग बॉन्ड बनाता है, और बॉन्ड जितना स्ट्रॉन्ग होगा वो कंपाउंड उतना ही ज़्यादा स्टेबल होगा, ठीक है। तो रीज़न क्या है, Carbon क्यों इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बॉन्ड बना पाता है, तो उसका रीज़न यहाँ पे लिखा है, देखिए। One reason for the formation of strong bonds by carbon is its small size. Carbon इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बॉन्ड इसलिए बना पाता है क्योंकि Carbon का जो साइज जो है ना वो स्मॉल है, ठीक है। इससे फ़ायदा ये मिलता है कि जो Carbon का जो न्यूक्लियस है जिसके अंदर न्यूट्रॉन और प्रोटॉन है, प्रोटॉन जिसमें पॉजिटिव चार्ज है, वो शेयर्ड पेयर ऑफ electrons को, electrons यानी जिसमें नेगेटिव चार्ज है, तो ये जो न्यूक्लियस है ये electrons यानी शेयर्ड पेयर ऑफ electrons को काफ़ी स्ट्रांगली होल्ड ऑन करके रख पाता है, ठीक है। The bonds formed by elements having bigger atoms are much bigger. लेकिन वही अगर इसका साइज अगर बड़ा होता तो उस केस में न्यूक्लियस का, अ, बाहर वाले सेल के साथ दूरी काफ़ी ज़्यादा हो जाता, तो यहाँ पे उतना स्ट्रॉन्ग तरीके से इसको होल्ड ऑन करके नहीं रख पाता। लेकिन Carbon का साइज सिंस छोटा है तो यहाँ पे न्यूक्लियस और शेयर्ड पेयर के electrons के बीच में दूरी कम है, इसलिए ये फोर्स ऑफ अट्रैक्शन काफ़ी स्ट्रॉन्ग है यहाँ पे, तो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बॉन्ड बनता है और ज़्यादा स्टेबल कंपाउंड बनता है। बात अगर ही समझ रहे, तो वही बात यहाँ पे लिखा है। तो बस इतना ही चीज़ आपको तैयार करना है। एग्जाम में क्वेश्चन आएगा कि क्यों Carbon इतना सारा कंपाउंड बनाता है? तो पहला रीज़न दो मार्क्स का आएगा ये, ठीक है। तो पहला रीज़न आप एक वर्ड में देंगे कैटिनेशन और दूसरा रीज़न आप एक वर्ड में देंगे टेट्रावैलेंसी, ठीक है। यहाँ पे भी लिखा हुआ है, ये देखिए इधर पे लिखा हुआ है कि टेट्रावैलेंसी और कैटिनेशन, ठीक है, ये दो कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स है Carbon का, जिसके कारण लार्ज नंबर ऑफ Compounds देखने को मिलता है, ठीक है। और अंदर से कैसा कैसा क्वेश्चन बनेगा वो भी आपको बता दिए। Carbon इतना स्ट्रॉन्ग बॉन्ड क्यों बनाता है उसका रीज़न भी ये आप देख लिए, इसके ऊपर भी क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। चलिए फिर सैचुरेटेड कंपाउंड अनसैचुरेटेड कंपाउंड क्या होता है वो भी देख लिए। अगर दो Carbon एटम्स के बीच में अगर सिंगल बॉन्ड है तो सैचुरेटेड में आएगा, और अगर दोनों के बीच में डबल बॉन्ड या फिर ट्रिपल बॉन्ड है तो वो अनसैचुरेटेड में आएगा, ठीक है। चलिए इतना चीज़ हमने देखा। फिर मोर टू नो में यहाँ पे ऑर्गेनिक कंपाउंड बताया गया है। ऑर्गेनिक Compounds वो Compounds होते हैं जो नेचुरल सब्सटेंस से एक्सट्रैक्ट किए गए हो, ठीक है, जिसमें मतलब नेचर का कोई रोल हो, ठीक है। लेकिन पहली बार फ्रेडरिच वोलर ने 1828 में यूरिया को प्रिपेयर कर दिया था आ, मतलब इसमें लैब में, ठीक है। तो और यूरिया क्या है, एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है। तो पहले ये माना जाता था कि जो ऑर्गेनिक कंपाउंड है वो नेचर का फोर्स से ही बन सकता है, लेकिन इन्होंने सबसे पहली बार इस बात को गलत साबित कर दिया। 1828 में इन्होंने सबसे पहली बार ऑर्गेनिक कंपाउंड लैब में बना दिया, ठीक है। तो Chemistry में एक ब्रांच है जिसको बोलते हैं ऑर्गेनिक Chemistry. तो इसमें ऑर्गेनिक Chemistry में हम क्या पढ़ते हैं, Carbon Compounds के बारे में पढ़ रहे होते हैं, except carbides, oxides of carbon, carbonate और हाइड्रोजन कार्बोनेट, इन सबको छोड़ के बाकी जितने भी Carbon Compounds हैं वो सब हम लोग ऑर्गेनिक Chemistry में स्टडी करते हैं, ठीक है। तो उतना बस एक्स्ट्रा नॉलेज था ये, आगे मूव कर जाते हैं। अगला टॉपिक है हमारा ये saturated and unsaturated carbon compounds. Meaning तो आप समझ ही लिए, अगर दो Carbon एटम्स के बीच में सिंगल बॉन्ड है तो उसको सैचुरेटेड कहते हैं, और अगर दो के बीच में डबल बॉन्ड या फिर ट्रिपल बॉन्ड है तो उसको अनसैचुरेटेड Carbon कंपाउंड कहते हैं, ठीक है। अब इसको हम यहाँ पे डिटेल में स्टडी करेंगे। देखिए बोला है कि we have already seen the structure of methane. Methane का स्ट्रक्चर तो हम देख चुके हैं, फॉर्मूला बताइए मीथेन का। तो अगर आप सी एच फोर बोल रहे हैं तो आप बिल्कुल राइट है, ठीक है। देखिए आप अगर पहले याद कर लिए होते तो कितना ईजी पड़ता है। चलिए अब हम मीथेन जैसा ही एक और कंपाउंड है जिसको बोलते हैं इथेन, ठीक
ये भगवान क्या जुल्म है।
है। इसका अब हम स्ट्रक्चर बनाने का कोशिश करते हैं। मीथेन का फॉर्मूला था सी एच फोर, इथेन का फॉर्मूला होता है सी टू एच सिक्स। अब काफ़ी बच्चे यहाँ पे घबरा जाएंगे कि इतना सारा फॉर्मूला कैसे याद करेंगे, ठीक है। तो अभी थोड़ा सा पेशेंस रखिए, इन सब का एक मैथमेटिकल फॉर्मूला है, अभी हम आपको दे देंगे, ठीक है। तब आप कितना भी बड़ा फॉर्मूला खुद से बना पाएंगे, ठीक है। अभी आप सिर्फ याद कीजिए कि मीथेन का फॉर्मूला सी एच फोर, इथेन का सी टू एच सिक्स। अभी हम आपको तरीका बता देंगे, ठीक है, इतना याद नहीं, नहीं करना पड़ेगा आपको। तो चलिए सी टू एच सिक्स का हम स्ट्रक्चर बनाने की कोशिश करते हैं।
तो स्ट्रक्चर बनाने का एक तरीका होता है, देखिए in order to arrive at the structure of simple carbon compounds, पहला स्टेप ये होता है कि आप Carbon एटम्स को सिंगल बॉन्ड के साथ जोड़ दीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे सी टू दिख रहा है, मतलब दो Carbon एटम है, तो हमने दो यहाँ पे ऐसे ऐसे लिख लिया और दोनों के बीच में एक सिंगल बॉन्ड हमने बना दिया, ठीक है। उसके बाद then use the hydrogen atoms to satisfy the remaining valencies of carbon. Carbon का वैलेंसी यानी चार होता है, तो एक हाथ तो यहाँ पे ऑलरेडी फुलफिल्ड है, एक हाथ यहाँ पे, एक हाथ यहाँ पे, एक हाथ यहाँ पे, चार हाथ। इस Carbon का भी चार हाथ होना है, तो एक हाथ तो यहाँ पे बना दिए, दूसरा हाथ, तीसरा हाथ, चौथा हाथ, ठीक है। तो बोला गया है जो रिमेनिंग वैलेंसी है, यानी जो बाकी जो जितना खाली हाथ है, उन सब खाली हाथ में आप हाइड्रोजन पकड़ा दीजिए Carbon को। तो ये खाली हाथ में भी हाइड्रोजन दे दिए, ये खाली हाथ में भी हाइड्रोजन दे दिए, इसमें भी हाइड्रोजन, इसमें भी हाइड्रोजन, इसमें भी हाइड्रोजन और इसमें भी हाइड्रोजन। तो हाइड्रोजन आप फिल कर दिए, मतलब Carbon को आप सेटिस्फाई कर दिए, ठीक है। इस तरीके से आपको क्या मिल गया, इथेन का स्ट्रक्चर आप बना दिए, समझेगी नहीं? चलिए, तो ये देख रहे हैं, एक बार फिर से अगर हम रिकैप करें तो अगर आपको इथेन का स्ट्रक्चर बनाना है, इथेन का फॉर्मूला सी टू एच सिक्स होता है, इसका अगर स्ट्रक्चर बनाना है तो आप क्या करेंगे, दो Carbon है तो आप दो Carbon ऐसे बनाइए, दोनों के बीच में सिंगल बॉन्ड दीजिए, फिर बचा हुआ जो वैलेंसी है उसको आप हाइड्रोजन से सेटिस्फाई कर दीजिए, ठीक है। तो हाइड्रोजन कितना है यहाँ पे, छः है, तो एक दो तीन चार पाँच छः हाइड्रोजन बनाई दिए, दो Carbon बनाई दिए, बस यही हो गया स्ट्रक्चर इथेन का, समझे। चलिए फिर यहाँ पे इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर बनाया गया है इथेन का, ये भी इजी है बनाना। आ, दो Carbon है, छः हाइड्रोजन है, तो दो Carbon यहाँ पे बनाया गया और हाइड्रोजन तीन यहाँ। स्ट्रक्चर देखिए, structure, structure electron dot structure बनाने से पहले हम क्या करते हैं, सबसे पहले ऐसा स्ट्रक्चर बना लेते हैं, इसको देख के हम ये बनाएंगे तो ईजी पड़ेगा। तो इस तरीके से ही हम यहाँ पे पहले लिख लिए, उसके बाद आप electrons बनाना शुरू कर दीजिए। पहले इस तरीके से हम यहाँ पे लिख लेंगे, उसके बाद electrons बनाना शुरू करेंगे। ये हाइड्रोजन का एक इलेक्ट्रॉन, सब हाइड्रोजन में एक एक इलेक्ट्रॉन पकड़ा दीजिए और Carbon में चार electrons दे दीजिए, इसका भी एक दो तीन चार, ठीक है। अब बस बॉन्डिंग करना शुरू कीजिए, गोला, ये एक, ये एक, फिर ये एक, ये एक, ये एक। Carbon को खुश होना है तो Carbon इससे तीन लेगा और इस Carbon से एक चार, ठीक है। फिर ये Carbon को खुश होना है तो इससे एक लेगा और ये हाइड्रोजन से सबसे एक एक, इस तरीके से बॉन्डिंग शेयरिंग करके ये ऐसा बनाएगा, ठीक है। तो ये इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर भी तैयार रखेंगे और ये सिंपल स्ट्रक्चर भी तैयार रखेंगे। इसके ऊपर एक ऐसा क्वेश्चन भी बनता है कि पूछेंगे कि बताओ इथेन में, इथेन में कितना covalent bond होता है। तो covalent bonds का अगर नंबर्स पूछे तो आपको क्या करना है, सीधा ये ऐसा स्ट्रक्चर बनाना है और यहाँ पे काउंट कर लेना है कितना बॉन्ड है। तो एक दो तीन चार पाँच छः सात बॉन्ड है, तो सात हो जाएगा आंसर, ठीक है। चलिए एक और प्रैक्टिस करते हैं तो और अच्छे से क्लियर होगा। अब हम कोशिश करते हैं प्रोपेन का स्ट्रक्चर बनाने का, ठीक है। मीथेन का हम देख लिए, फॉर्मूला बोलिए मीथेन का, तो आप बोलेंगे सी एच फोर। इथेन का बोलिए, इथेन का फॉर्मूला तो सी टू एच सिक्स। अभी हम देख रहे हैं प्रोपेन, ठीक है। घबराइएगा नहीं, थोड़ा सा पेशेंस रखिएगा, अभी थोड़ी देर में सारा क्लियर हो जाएगा। प्रोपेन का फॉर्मूला होता है सी थ्री एच एट, ठीक है, सी थ्री एच एट इसका फॉर्मूला होता है। चलिए इसका स्ट्रक्चर बनाने की कोशिश करते हैं। तीन Carbon है तो हम सबसे पहले तीन Carbon यहाँ पे बना लेते हैं, एक दो तीन, ठीक है, सिंगल बॉन्ड से लिंक कर दिए। और बचा हुआ Carbon को कैसे सेटिस्फाई करना होता है वैलेंसी को, हाइड्रोजन फिल कर दीजिए इसमें। तो इस Carbon के लिए एक दो तीन, ये Carbon पूरा खुश। ये Carbon को अगर देखें तो एक हाथ ऑलरेडी यहाँ पे है, एक हाथ ऑलरेडी यहाँ पे है, दो हाथ सिर्फ बनाना है हमें, तो एक हाथ ऊपर एक हाथ नीचे दे देते हैं, हाइड्रोजन और हाइड्रोजन, ठीक है, ये भी खुश। इस Carbon का अगर बात करें तो एक हाथ इसका बना हुआ है ऑलरेडी, बचा हुआ है तीन हाथ बना देते हैं और तीनों में हाइड्रोजन पकड़ा देते हैं, ठीक है, ये स्ट्रक्चर बन गया। अब एक बार हाइड्रोजन काउंट कर लीजिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ हाइड्रोजन है, तीन Carbon है, ये पूरा पूरी सही डायग्राम है आपका, ठीक है। चलिए तो तीन का हमने देख लिया, और इसका अगर इलेक्ट्रॉन डॉट बनाने बोलते हैं तो वो भी बना ही लेते हैं। मीथेन का हम देख लिए, इथेन का देख लिए, प्रोपेन का देख लिए। अब आगे किसका देखना है देखिए। और ये, अ, मीथेन, इथेन, प्रोपेन तीनों में ही हम देख रहे थे कि कार्बन्स के बीच में सिंगल बॉन्ड है, तो इसको क्या बोलते हैं, सैचुरेटेड Compounds बोलेंगे, ठीक है। मीथेन जिसमें एक ही Carbon था, इसको भी क्या बोलते हैं, सैचुरेटेड कंपाउंड ही बोलेंगे, इसको आप याद रखेंगे, ठीक है। इसका एक फीचर होता है कि ऐसे compounds normally are not very reactive, ज़्यादा रिएक्टिव नहीं होते हैं। आगे चल के हम डिफरेंस बिटवीन देख रहे होंगे सैचुरेटेड और अनसैचुरेटेड Carbon Compounds के बीच में, तो उसमें हम ये एक पॉइंट ज़रूर लिखेंगे कि जो सैचुरेटेड Compounds होते हैं ना, ये ज़्यादा रिएक्टिव नहीं होते हैं, इस पॉइंट को आप याद रखिएगा, ठीक है। अब अगला यहाँ पे जो कंपाउंड दिया गया है वो है इथीन, ठीक है, जिसका फॉर्मूला होता है सी टू एच फोर। लेकिन इसका स्ट्रक्चर जानने से पहले चलिए थोड़ा सा आपका दिमाग हल्का करते हैं, पहले बेसिक कॉन्सेप्ट जान लेते हैं ताकि आपको इतना फॉर्मूला याद ना करना पड़े, ठीक है।
अभी मजा आएगा ना भिड़ो।
ये देखिए, आप यहाँ पे एक चार्ट देख सकते हैं, इसमें सबसे पहले ऊपर में लिखा हुआ है हाइड्रोकार्बन्स। हाइड्रोकार्बन्स का मीनिंग क्या होता है, ऐसा Carbon compound जो सिर्फ, ऐसा कंपाउंड जो सिर्फ Carbon और हाइड्रोजन से बना हुआ है उसको हाइड्रोकार्बन कहते हैं, ठीक है। मतलब ऐसा कोई भी कंपाउंड जिसमें सिर्फ Carbon और हाइड्रोजन हो उसको क्या बोलेंगे, हाइड्रोकार्बन। एग्जाम्पल्स अभी हमने देखा मीथेन जिसका फॉर्मूला होता है C H four, ethane C two H six, ठीक है, ये सब क्या है, हाइड्रोकार्बन है। प्रोपेन जो हो गया सी थ्री एच एट, ये सब है हाइड्रोकार्बन्स जिसमें सिर्फ Carbon और हाइड्रोजन है। समझे यहाँ तक? चलिए अब हाइड्रोकार्बन्स जो होते हैं वो दो टाइप के होते हैं। एक होता है ओपन चेन Compounds जिसको एलिफेटिक कहते हैं, आप सिर्फ ओपन चेन पर भी दिमाग लगाइए, ठीक है। और दूसरा होता है क्लोज्ड चेन Compounds, ठीक है। ओपन चेन्स दो टाइप का होता है, एक होता है सैचुरेटेड और एक होता है अनसैचुरेटेड। अब सैचुरेटेड अनसैचुरेटेड का मीनिंग तो आपको पता है। सैचुरेटेड मतलब अगर दो Carbon एटम्स के बीच में अगर सिंगल बॉन्ड प्रेजेंट है तो वो सैचुरेटेड होगा, और अगर दो Carbon एटम्स के बीच में अगर डबल बॉन्ड है या फिर दो-, अ, दोनों के बीच में अगर ट्रिपल बॉन्ड है तो वो अनसैचुरेटेड कैटेगरी में आएगा, ठीक है। अब जो सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स होता है ना, उनको हम लोग एक वर्ड में क्या बोलते हैं, अल्केन्स कहते हैं। ये वर्ड आप याद कर लीजिए। जब भी आप अल्केन सुने तो आप समझ जाइए कि अल्केन्स का मतलब सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स का बात हो रहा है, ठीक है। और अनसैचुरेटेड दो टाइप का हो गया, एक हो गया अल्कीन, ठीक है, और दूसरा हो गया अल्काइन। अगर दो Carbon एटम के बीच में अगर डबल बॉन्ड प्रेजेंट है तो उसको कहते हैं अल्कीन, और अगर दो Carbon एटम के बीच में ट्रिपल बॉन्ड प्रेजेंट है, ठीक है, तो उसको क्या बोलेंगे, अल्काइन बोलेंगे। बात क्लियर है यहाँ तक? चलिए इतना बात तो जाने। अब कुछ फॉर्मूला देख लेते हैं। अल्केन्स का जो जनरल फार्मूला होता है वो होता है C N H two N plus two. Alkenes का general formula C N H two N और इसका general formula C N H two N minus two. अब ये सब क्या है, देखिए एन के जगह पे आप नंबर्स पुट करना स्टार्ट कीजिए, नेचुरल नंबर्स। अगर हम एन के जगह पे यहाँ पे वन डालें तो सी वन, वन हम लोग लिखते नहीं है, ठीक है, सिर्फ सी लिखेंगे। सी एन के जगह पे क्या डाल रहे हैं, वन, तो यहाँ पे भी वन डाल दीजिए, तो टू इंटू वन टू ही रहा, अब प्लस टू फोर हो गया, तो सी एच फोर, समझ रहे हैं? ये एक बन गया एक पहला अल्केन, ठीक है। वही अगर हम यहाँ पे एन इक्वल टू अगर हम टू डालें, अब फॉर्मूला क्या हो जाएगा, तो सी टू हो जाएगा ये, और एच इसमें टू डाल के कैलकुलेट कीजिए तो टू टू जा फोर और प्लस टू सिक्स, ये बन गया इथेन का फॉर्मूला, है कि नहीं। ये किसका फॉर्मूला बन गया, ये बन गया मीथेन का फॉर्मूला, समझे। चलिए, मतलब आपको सिंपली देखिए इसका एक स्ट्रक्चर आप पता कीजिए, इसका, इसका आप पहले समझिए तब आप, आप खुद से कर पाएंगे। देखिए अगर हम यहाँ पे, अब देखिए यहाँ पे दो Carbon के बीच में क्या होता है, एक डबल बॉन्ड होना पड़ता है, तो कम से कम इसमें दो Carbon तो चाहिए ना, इसलिए हम यहाँ पे एन इक्वल टू वन नहीं डालते हैं अल्कीन के केस में। सिमिलरली अल्काइन के केस में भी ट्रिपल बॉन्ड होने के लिए कम से कम दो Carbon तो होना ही पड़ेगा, तो यहाँ पे जो एन का शुरुआत है वो टू से होता है, ठीक है। लेकिन इसमें हम एन इक्वल टू वन भी पुट कर पा रहे थे अल्केन के केस में। अल्कीन और अल्काइन के केस में एन इक्वल टू टू से स्टार्ट होगा ये, ठीक है। तो अगर हम इसमें टू डालते हैं तो सी टू हो जाएगा और एच फोर, ये बन गया इथीन का फॉर्मूला। और इसमें अगर टू डालते हैं तो सी टू एच टू, ये बन गया इथाइन का फॉर्मूला। अब ये सब हम नाम कैसे बोल रहे हैं, इथाइन और इथीन, इसको समझिए। देखिए आपको क्या करना है, ये चार्ट याद कर लेना है। नंबर ऑफ carbon एटम्स के बेसिस पे कुछ रूट वर्ड होता है। अगर नंबर ऑफ carbon एटम्स वन है तो उसका नाम मेथ से शुरू होगा, ठीक है। अगर number of carbon atoms two है तो उसका नाम एथ से शुरू होगा, थ्री है तो प्रॉप, फोर है तो ब्यूट, फाइव है तो पेंट, सिक्स है तो हेक्स, ठीक है। उसी तरह से सेवन एट नाइन टेन का हेप्ट ऑक्ट नॉन डेक। तो ये चार्ट आपको पूरा याद कर लेना है, ठीक है। अब, अब अगर ये याद हो गया, अब आप इजीली नाम बोल पाएंगे। देखिए, एक तरफ है अल्केन, एक तरफ है अल्कीन और तीसरा है अल्काइन, है कि नहीं। इसका फॉर्मूला है सी एन एच। देखिए पहले हम इसका लिखते हैं तब आपके लिए याद करना इजी होगा। बीच वाले का याद करना इजी है, C N H two N, मतलब जो भी यहाँ पे है उसका यहाँ पे डबल है, ठीक है, दो गुना। और इसके पहले वाले में है सी एन एच, दुगना तो करना ही है और उसमें प्लस टू कर देना है, ठीक है। और इसका फॉर्मूला अगर देखें तो सी एन एच दुगना करके टू माइनस कर देना है इसके केस में, ठीक है। तो एन इक्वल टू अगर हम वन पुट करते हैं यहाँ पे तो सी वन नहीं लिखते हैं, सी एच फोर हो गया ये, ठीक है। इसमें तो एन इक्वल टू टू से स्टार्ट करना पड़ेगा, तो सी, तो इसका नाम क्या हो जाएगा, देखिए इसका नाम अगर हम लिखना चाहिए, लिखना चाहे तो एक carbon एटम है यहाँ पे, तो एक से इसका नाम होगा मेथ, ठीक है, मेथ हो गया। और इसका जो लास्ट में है ए एन ई, वो सफिक्स यहाँ पे लगा दीजिए, तो मीथेन हो गया इसका पूरा नाम। उसी तरीके से अगर हम यहाँ पे टू डालें इस फॉर्मूले में तो क्या हो जाएगा, सी टू एच सिक्स हो जाएगा, ठीक है। कैलकुलेट करना तो आपको आता ही है। तो इसका नाम अगर लिखना चाहिए तो क्या होगा, हम देख रहे हैं कि carbon एटम्स टू है यहाँ पे, टू के लिए नाम शुरू होता है एच से, तो ई टी एच हम लिखेंगे, और ये अल्केन है तो ए एन ई लगा देंगे, ठीक है। चलिए इसका बता के दिखाइए, अगर हम एन इक्वल टू टू डालें यहाँ पे तो सी टू और एच फोर हो जाएगा, ठीक है। इसका नाम बताइए तो आप बोलेंगे ये दो carbon एटम है तो एच से तो शुरू होना ही है, इतना तो श्योर है, ई टी एच, और लास्ट में जो लगाना है सफिक्स वो हम इसका लास्ट का वर्ड लगा देंगे ईन, इथीन, ठीक है। इसका बताइए, अगर हम एन इक्वल टू टू डालें तो सी टू और टू टू ज़ा फोर माइनस टू टू, तो एच टू ये बन, इसका नाम क्या होगा, तो दो carbon एटम है तो एच तो होगा ही, ई टी एच, और इसका लास्ट में आइन है तो इथाइन हो जाएगा इसका नाम। समझे कि नहीं समझे? तो फिलहाल आप अभी अपने दिमाग में ऐसा चीज़ बैठाइए कि अल्केन और अल्कीन और अल्काइन, इसको आप देखते ही पहचान ले। देखिए कहीं अगर लिखा हुआ है सी थ्री एच सिक्स, सिर्फ इतना देख के बताइए कि यह अल्केन है कि अल्कीन है कि अल्काइन है, कौन सा है। तो आप इस यहाँ पे कैलकुलेट कीजिए, यहाँ पे डबल कर, सी डबल किया हुआ है ये, ठीक है। तो डबल किस में होता है, सिंपली अल्कीन में होता है, तो ये क्या है, अल्कीन है, ठीक है। इसका अगर नाम लिखना है तो थ्री है, तो थ्री है मतलब प्रॉप, और लास्ट में लगाना है ई एन ई, प्रोपीन हो जाएगा इसका नाम। बात अगर समझ रहे? चलिए आप मुझे इसका बताइए, सी थ्री और एच फोर। चलिए इसका बताइए। तो आप यहाँ पे देख रहे हैं कि थ्री का डबल होता है छः और छः में माइनस टू किया गया है तभी तो फोर आएगा, तो डबल करके माइनस टू इसके केस में हम करते हैं, है कि नहीं। तो ये अल्काइन है और इसका अगर नाम लिखना चाहे तो क्या लिखेंगे, प्रॉप, तीन Carbon है उसलिए प्रॉप, और लास्ट में वाई एन ई लगा देंगे, प्रोपाइन हो जाएगा इसका नाम। बात अगर आई समझे? चलिए एक आप मुझे और करके दिखा दीजिए। कहीं अगर लिखा हुआ है मान लीजिए सी फाइव और एच ट्वेल्व, सबसे पहले आप मुझे बताइए अल्केन, अल्कीन, अल्काइन कौन सा है ये? तो आप बोलेंगे पाँच का डबल होता है दस, दस में दो ऐड किया हुआ है, प्लस टू है, मतलब ये अल्केन वाला है, समझे, अल्केन है। अब अगर पाँच है तो पाँच से पेंट तो लिखेंगे ही हम, P E N T pent, और अल्केन है तो लास्ट में ए एन ई, पेंटेन हो गया इसका नाम, समझे कि नहीं। चलिए तो इसी के बेसिस पे यहाँ पे एक पूरा, तो ये पूरा आपको याद कर लेना है ये चार्ट, ठीक है, कि नंबर ऑफ Carbon एटम्स कितना कितना होगा तो नाम रूट वर्ड क्या होगा, ठीक है। उसी के बेसिस पे यहाँ पे आप देख सकते हैं तीनों का पाँच Carbon एटम्स तक यहाँ पे चार्ट बनाया हुआ है। अल्केन का पाँच, अल्कीन वन तो होता नहीं है इसमें, दूसरे से स्टार्ट हुआ ये, और अल्काइन भी दूसरे से स्टार्ट हुआ, ठीक है। सबका नाम आप देख सकते हैं यहाँ पे। तो ये आपको समझ में आ गया। चलिए इसके ऊपर हम एक क्वेश्चन देते हैं, एक क्वेश्चन देते हैं, आप इसका आंसर देने की कोशिश कीजिएगा। एक है सी एच फोर, एक है सी टू एच फोर, फिर एक है सी टू एच सिक्स, फिर एक है सी थ्री एच फोर, फिर एक है सी थ्री एच सिक्स। आप इस सब में कैटेगराइज कीजिए कि कौन अल्केन है, कौन अल्कीन है, कौन अल्काइन है। तो आप यहाँ पे देख रहे हैं वन, वन का डबल टू, टू में प्लस टू किया हुआ है, तो ये हो गया अल्केन, नाम हो गया मीथेन, ठीक है। ये बताइए, तो ये देख रहे हैं टू का डबल फोर, सिर्फ डबल है तो ये है अल्कीन, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ डबल होता है। इसका नाम अगर दे, देना चाहे तो टू है तो हो गया इथीन, ठीक है। C two H six double करके प्लस टू किया हुआ है, बताइए आप ही बताइए, ये प्लस टू है मतलब ये अल्केन है, नाम लिखना चाहे तो एथ हो जाएगा और अल्केन है तो एन, एथेन, ठीक है। इसका बताइए थ्री का डबल छः, छः में माइनस टू किया हुआ है, मतलब ये अल्काइन वाला है, तो इसका नाम हो जाएगा प्रॉप और वाई एन ई लगा देंगे, प्रोपाइन, ठीक है। इसका बताइए सिर्फ डबल किया हुआ है तो प्रॉप और ये डबल वाला है ईन, प्रोपीन, समझे कि नहीं। तो इस तरीके से ये पूरा चार्ट आप तैयार कर लेंगे, ठीक है। इसके ऐसा भी क्वेश्चन आता है कि कौन सा, ऐसा चार ऑप्शन दे देंगे, बोलेंगे कि कौन सा अल्कीन आइडेंटिफाई करो, तो आपको इस फॉर्मूले का हेल्प से आइडेंटिफाई करना है, ठीक है। चलिए इतना बात आप ध्यान रखेंगे।
अब वापस आते हैं टेक्स्ट बुक पे। तो अब आपको क्लियर हो जाएगा यहाँ पे जो आप ये अलग अलग वर्ड देख रहे थे, सबसे पहले मीथेन था, ठीक है, इसका फॉर्मूला आप इजीली निकाल सकते हैं, इथेन था, फॉर्मूला इजीली निकाल सकते हैं। अभी हमने एक नया वर्ड देखा था इथीन, ठीक है, तो इथीन मान लीजिए कि आपको फॉर्मूला पता नहीं है, इथीन का फॉर्मूला आप खुद से अब लिख पाएंगे। एथ है मतलब दो Carbon एटम है सी टू, और इन लगा हुआ है, इसका मतलब ये अल्कीन है, यानी जो हाइड्रोजन होगा वो कितना होगा, सिर्फ डबल होगा, ठीक है, सी टू एच फोर। तो वही सी टू एच फोर यहाँ पे फॉर्मूले के रूप में लिखा हुआ था। और इस फॉर्मूले से एक बात ये भी क्लियर हो रहा है कि सिर्फ यहाँ पे डबल है, इसका मतलब ये अल्कीन है, और इसका मतलब इसमें यहाँ पे दो Carbon एटम के बीच में डबल बॉन्ड होगा। बात अगर समझ रहे हैं। चलिए अब इसका हम स्ट्रक्चर बनाते हैं, अब इजी पड़ेगा हमारे लिए। इथीन का स्ट्रक्चर बनाते हैं, तो दो Carbon है तो हम यहाँ पे दो Carbon दे देते हैं सबसे पहले, और इन है यानी डबल बॉन्ड होना है, ये अल्कीन है, ठीक है। अब काउंट कीजिए, Carbon का चार हाथ होता है तो दो हाथ तो ऑलरेडी यहाँ पे इंगेज है और दो हाथ बचा हुआ है तो दोनों को यहाँ बना देते हैं। इस Carbon का भी दो हाथ ऑलरेडी इंगेज है तो और दो हाथ हम यहाँ बना देते हैं, और खाली हाथ में क्या पकड़ा दीजिए आप, हाइड्रोजन पकड़ा दीजिए। तो ये जो आप बना दिए यही हो गया, अ, इथीन का स्ट्रक्चर। और अगर इसका इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर बनाने बोलते हैं तो वो भी आप इजीली बना लेंगे। इधर Carbon Carbon और इसका आप यहाँ पे इलेक्ट्रॉन देना शुरू कीजिए। यहाँ पे दो बॉन्ड है, आप समझ जाइए कि यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन, यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन शेयर हुआ होगा, ठीक है। यहाँ से भी दो इलेक्ट्रॉन होना चाहिए। तो एक दो तीन हो गया, चौथा आप यहाँ पे दे दीजिए, इसका भी यहाँ पे दे देते हैं, ठीक है। और हाइड्रोजन बनाना है तो यहाँ पे एक हाइड्रोजन और यहाँ पे बॉन्ड है तो एक हाइड्रोजन का यहाँ पे होगा न्यू, अ, इलेक्ट्रॉन, ये हाइड्रोजन इसका यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन, ये हाइड्रोजन इसका यहाँ पे और ये हाइड्रोजन यहाँ पे। बस अब शेयरिंग करवा दीजिए। अ, हाइड्रोजन ऐसे शेयर कर लेगा, हाइड्रोजन खुश, और Carbon को खुश होने के लिए देखिए ये हाइड्रोजन से एक लेगा, इस हाइड्रोजन से एक लेगा और इस Carbon से दो, Carbon खुश, और ये Carbon भी इस हाइड्रोजन का एक, इस Carbon का दो और इस हाइड्रोजन का एक, ऐसे लेके Carbon भी खुश। तो इस तरीके से इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर बना देंगे इथीन का। समझे, एग्जाम में आता है ये क्वेश्चन। चलिए तो ये हम पढ़ लिए, आगे मूव करते हैं। एक और यहाँ, यहाँ पे भी ये लोग बना के रखे हुए हैं, देखिए इथीन का स्ट्रक्चर। एक और यहाँ पे हाइड्रोकार्बन देखते हैं जो कि है इथाइन। मान लीजिए ये फॉर्मूला आपको पता नहीं है, फॉर्मूला खुद से लिखने की कोशिश कीजिए। एथ है मतलब दो Carbon है, आइन है मतलब ये अल्काइन सीरीज है, यानी यहाँ पे डबल करके टू माइनस होगा, तो दो का डबल चार, उनमें से दो घटा दीजिए तो दो, ये हो गया इसका formula C two H two. तो सी टू एच टू दिया हुआ है, ठीक है। इसका स्ट्रक्चर बनाना है तो दो Carbon एटम हम बना दिए, आइन है, फॉर्मूले से भी समझ में आ रहा है, इसका मतलब इसका में ट्रिपल बॉन्ड होगा। तो इस Carbon का तीन हाथ इंगेज है तो एक हाथ में आप हाइड्रोजन पकड़ा दीजिए, इसका भी एक हाथ में हाइड्रोजन पकड़ा दीजिए, बस यही हो गया स्ट्रक्चर इथाइन का। इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर बनाना है तो बना लेंगे इजीली। देखिए ये Carbon, ये Carbon, ट्रिपल बॉन्ड है तो यहाँ पे तीन इलेक्ट्रॉन देते हैं, यहाँ पे भी तीन देते हैं और एक यहाँ दे देते हैं, एक यहाँ दे देते हैं। हाइड्रोजन इसके साथ शेयर कर लेगा, यहाँ पे भी हाइड्रोजन इसके साथ शेयर कर लेगा। बस ये शेयरिंग हुआ, ये शेयरिंग हुआ, ये Carbon इसका एक लेगा और इसका तीन लेगा और ये Carbon भी इसका तीन लेगा और इसका एक लेगा। इस तरीके से हो गया इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर इथाइन का। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ये कई बार आ चुका है आपके बोर्ड एग्जाम में। डायरेक्ट पूछते हैं कि draw the electron dot structure of ethyne and also draw its structure formula. तो स्ट्रक्चर भी बनाना है, स्ट्रक्चर मतलब ऐसा वाला structure, triple bond C H, ये भी बनाना है स्ट्रक्चर भी और इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर भी बनाना है। तो कर लेंगे आप दोनों काम। चलिए यही लिखा है। फिर यहाँ पे ऐसे भी पूछते हैं कि इथाइन में कितना covalent bond है। तो इथाइन का आप सबसे पहले स्ट्रक्चर बनाएंगे और इसमें बॉन्ड काउंट कर लीजिए। तो एक बॉन्ड, एक दो तीन हो गया चार और एक पाँच, टोटल पाँच covalent bond होता है इथाइन में। इस तरीके का भी क्वेश्चन आता है नंबर ऑफ बॉन्ड्स के ऊपर। चलिए तो वही बात यहाँ पे लिखा है कि ऐसे Carbon Compound जिसमें डबल या फिर ट्रिपल बॉन्ड होता है उसको अनसैचुरेटेड Carbon Compounds बोलते हैं। ये बात तो हम बहुत बार पढ़ चुके हैं। और ये अनसैचुरेटेड Carbon Compound जो होते हैं ना, ये ज़्यादा रिएक्टिव होते हैं than the saturated carbon compounds. ये बात भी हम पहले देख चुके हैं। यहाँ पे देखे थे हम कि सैचुरेटेड Compounds ज़्यादा रिएक्टिव नहीं होते हैं। तो आगे चल के जब हम डिफरेंस बिटवीन लिख रहे होंगे सैचुरेटेड और अनसैचुरेटेड में, तो उसमें हम एक पॉइंट इसके बारे में ज़रूर लिखेंगे कि ये कम रिएक्टिव होते हैं और ये ज़्यादा रिएक्टिव होते हैं। ठीक है, चलिए तो इतना बात जाने और इसी के साथ ये टॉपिक जो है हमारा एंड हो गया। अब हम आ जाते हैं अगले टॉपिक पे। अगला टॉपिक है ये चेन्स, ब्रांचेस और रिंग्स। देखिए इस टॉपिक में स्टार्टिंग का जो पार्ट है ये हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। यहाँ पे अल्केन सीरीज़ को दिखाया गया कि नंबर ऑफ Carbon एटम्स बढ़ रहा है, उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पे नाम लिखा हुआ है, फॉर्मूला लिखा हुआ है, ये तो आप इजीली डिराइव कर लिए। और स्ट्रक्चर बनाना भी आपके लिए तो अब बाएं हाथ का खेल हो गया है। ठीक है, बशर्ते आपको भी अभी कॉपी पेन लेके बैठना है और हम जैसे जैसे स्ट्रक्चर बना रहे हैं वैसे वैसे बना बना के प्रैक्टिस भी करना है। सिर्फ वीडियो देखेंगे तो काम नहीं चलेगा। ठीक है, चलिए आगे अब हम एक स्पेशल टर्म के बारे में बात करेंगे, आइसोमर। वो क्या होता है, देखिए एग्जाम्पल लेते हैं ब्यूटेन का। ब्यूटेन नाम से ही बताइए इसका फॉर्मूला क्या होगा। तो ब्यूट हम देख रहे हैं यानी चार Carbon है यहाँ पे, ठीक है, और ए एन ई मतलब ये अल्केन है, यानी Carbon हाइड्रोजन का जो एटम्स है इसका डबल करके प्लस टू करना है, तो चार का डबल आठ, आठ प्लस दो दस, ये हो गया इसका फॉर्मूला। ठीक है, अगर हम ब्यूटेन का स्ट्रक्चर बनाना चाहे तो चार Carbon होगा, एक दो तीन चार। ठीक है, अब कोई बच्चा क्या किया कि चार Carbon को ऐसे बना दिया, एक दो तीन चार, एक चेन के रूप में बना दिया और एक ब्रांच चेन के रूप में बना दिया, यहाँ पे ब्रांच कर दिया वो बच्चा, ठीक है। तो कौन सा सही है? तो हम बोल सकते हैं दोनों ही सही है, कोई गलत नहीं है, ठीक है, दोनों ही सही है। और इसके बाद इसमें हाइड्रोजन फिल कर देंगे। और एक चीज़ ये भी है कि मान लीजिए इसमें आप, आप अभी तक हाइड्रोजन फिल नहीं किए, सिर्फ Carbon बनाए हैं, तो ऐसे स्ट्रक्चर को बोलते हैं स्केलेटन स्ट्रक्चर, ठीक है। सिर्फ आपने हड्डी मतलब फ्रेमवर्क तैयार किया है, पूरा बॉडी फुल फिल नहीं किया है। बॉडी बनाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, हाइड्रोजन फिल करना पड़ेगा। बस ये टर्म याद रखिएगा, इसको बोलते हैं Carbon स्केलेटन। ये दो Carbon स्केलेटन है, ठीक है। ये देखिए हाइड्रोजन फिल करने के बाद इसमें जब हाइड्रोजन फिल कर देंगे, फिल करने का तरीका आपको पता ही है, इस Carbon का दो एक हाथ है तो और तीन हाथ में ये रहा, एक दो तीन हाइड्रोजन पकड़ा दीजिए। इस Carbon के लिए दो हाथ ऑलरेडी है तो बचा हुआ दो हाथ में हाइड्रोजन पकड़ा दीजिए, ऐसे करके सारा फिल कर लेंगे। यहाँ पे भी इसका तीन, इस Carbon का एक दो तीन हाथ इंगेज है तो एक हाथ में सिर्फ हाइड्रोजन पकड़ा दीजिए, ये रहा, एक में सिर्फ हाइड्रोजन पकड़ा है। इस Carbon का एक ऑलरेडी इंगेज है तो और तीन में हाइड्रोजन ऐसे पकड़ा दीजिए, ठीक है, इस तरीके से बना लेंगे। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि ये दोनों जो Carbon Compounds है दोनों का फॉर्मूला सेम है, दोनों का ही formula C four H ten है, इसका भी formula C four H ten है, लेकिन दोनों का अगर हम स्ट्रक्चर बना रहे हैं तो स्ट्रक्चर अलग-अलग बन रहा है। तो इसको क्या बोलते हैं, देखिए यहाँ पे लिखा है कि we see that both this structure have same formula, दोनों ही स्ट्रक्चर का फॉर्मूला सेम है सी फोर एच टेन। तो, अ, देखिए सच Compounds, ऐसे Compounds जिनका मॉलिक्यूलर फार्मूला, ये जो सी फोर एच टेन लिख रहे हैं इसको बोलते हैं मॉलिक्यूलर फार्मूला, ठीक है। ऐसे Compound जिनका मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम हो यानी आइडेंटिकल हो लेकिन स्ट्रक्चर अलग-अलग हो, स्ट्रक्चर डिफरेंट हो, ऐसे कंपाउंड को बोलते हैं structural isomers. Very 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 important, ठीक है। मतलब मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम लेकिन स्ट्रक्चर अलग-अलग अगर बन रहा है तो इसको बोलते हैं स्ट्रक्चरल आइसोमर्स, ठीक है। इसके ऊपर एक क्वेश्चन बनता है डायरेक्ट, आपसे पूछेंगे कि how many structural isomers are possible for butane, butane का कितना आइसोमर पॉसिबल है। तो ब्यूटेन को हम देख रहे हैं कि हम दो तरीके से बना सकते हैं, तो ब्यूटेन का कितना आइसोमर है तो दो आइसोमर है, ठीक है। एग्जाम में पेंटेन का पूछ सकते हैं तो आपको एग्जाम में ऐसे करके बना बना के देखना पड़ेगा कि कितना स्ट्रक्चर बन रहा है। और एक बात ये भी याद रखिए, फॉर एग्जाम्पल देखिए, आ, अगर ब्यूटेन का ही बनाना चाहे तो एक, एक स्ट्रक्चर तो ये है, एक स्ट्रक्चर अभी हमने बना दिया ऐसे करके, ठीक है। कोई बच्चा क्या कर रहा है कि इसका ऐसे बना रहा है, एक दो इधर पे ब्रांच कर दे रहा है सी, तो क्या ये और ये अलग माना जाएगा क्या? नहीं, हम लोग इसको केमिस्ट्री में अलग नहीं मानते, दोनों को सेम माना जाएगा, ठीक है। ये स्ट्रक्चर और ये स्ट्रक्चर सेम है, क्योंकि लास्ट इधर से, इधर से अगर हम देखें तो ये ऐसा ही स्ट्रक्चर मिलेगा, तो दोनों सेम है, दोनों डिफरेंट नहीं है, तो दो ही सिर्फ काउंट होगा, ठीक है। फिर कोई बच्चा बोलेगा कि ऐसे बना दिया सी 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 सी, तो ये भी एक सीधा ही चेन है, ये इसी टाइप का चेन बन गया ये, ठीक है। इसको भी अलग नहीं मानेंगे, इसको इसी तरीके का मानेंगे, ठीक है। तो अल्टीमेटली ब्यूटेन का दो ही स्ट्रक्चर होता है। चलिए आगे देखिए, तो अभी तक हमने देख लिया कि Carbon चेन्स क्या तो स्ट्रेट हो सकते हैं या फिर ब्रांच भी हो सकते हैं। तो स्ट्रेट चेन और ब्रांच चेन के अलावा कुछ Compounds में देखा गया है कि Carbon एटम्स जो है वो रिंग के रूप में अरेंज है। फॉर एग्जांपल साइक्लोहेक्सेन को अगर हम देखें, साइक्लोहेक्सेन में हेक्स है, मतलब समझ में आ रहा है कि छः Carbon है, सी सिक्स है, ठीक है। और साइक्लो वर्ड से समझ में आ रहा है कि ये रिंग के रूप में अरेंज होगा। तो आप छः Carbon, एक दो तीन चार पाँच छः, छः Carbon को ऐसे रिंग के रूप में बना लेंगे, ठीक है। अब बारी आया हाइड्रोजन को सजाने का, तो इस Carbon का दो हाथ ऑलरेडी इंगेज है यहाँ पे, तो दो हाथ में आप हाइड्रोजन पकड़ा दीजिए इस तरीके से। सिमिलरली इसका भी दो हाथ में आप हाइड्रोजन पकड़ा दीजिए, ऐसे करके पूरा हम हाइड्रोजन फिल कर लेंगे इस तरीके से। इसको क्या बोलेंगे, इसका नाम साइक्लोहेक्सेन। और इस, लेकिन इसका अगर आप, अ, फॉर्मूला देखें तो C six H twelve फॉर्मूले के हिसाब से अगर हम जाएँ तो ये आ जाएगा अल्कीन के कैटेगरी में। अ, ये हम पहले भी वीडियो बना चुके हैं चैप्टर के ऊपर, तो उसमें काफ़ी बच्चों ने ये कमेंट करके पूछा था कि इसका फॉर्मूला तो अल्कीन का है, तो फिर भी हम इसको अल्केन क्यों बोलते हैं, क्योंकि यहाँ पे साइक्लो लगा हुआ है। साइक्लो के केस में वो जो फॉर्मूला होता है जनरल अल्केन अल्कीन अल्काइन वाला, वो फॉलो नहीं होता है, ठीक है। इस बात को आप याद रखें, साइक्लो वर्ड है तो आप इस नाम से फॉलो करके जाएंगे, ठीक है। ये अल्केन है, समझे, सिंगल बॉन्ड ही होगा सब में। आगे देखिए, तो एग्जाम में ऐसे भी क्वेश्चन आ सकता है। तो देखिए ये सैचुरेटेड है कि अनसैचुरेटेड, तो आप बोलेंगे इसमें सिर्फ सिंगल बॉन्ड है, तो ये हो जाएगा सैचुरेटेड, ठीक है। आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछेंगे कि give an example of saturated ring, तो आपको लिखना पड़ेगा साइक्लोहेक्सेन, ठीक है, एक सैचुरेटेड रिंग है। आगे देखिए, स्ट्रेट चेन, ब्रांच चेन और साइक्लिक Carbon Compounds, ये सभी सैचुरेटेड भी हो सकते हैं और अनसैचुरेटेड भी हो सकते हैं। अभी हम यहाँ पे देखें, ये एक, अ, सैचुरेटेड क्या था, रिंग था, ठीक है। अब एक हम एग्जांपल देखते हैं, ऐसा रिंग जो अनसैचुरेटेड है, उसका एग्जांपल है बेंजीन। बेंजीन का फॉर्मूला होता है C six H six, very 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 important, ये एक नाम आप अच्छे से याद करके रखिए, ये भी और साइक्लोहेक्सेन भी जो हमने ऊपर में पढ़ा, ठीक है। बेंजीन के केस में क्या होता है कि छः Carbon एटम होते हैं, एक, देखिए इसको बनाने का तरीका होता है, आप दो Carbon एटम ऊपर दीजिए, तीसरा इधर पे, फिर दो नीचे दीजिए और छठा यहाँ पे, ठीक है। अब एक में सिंगल बॉन्ड, एक में डबल बॉन्ड, फिर एक में सिंगल बॉन्ड, एक में डबल बॉन्ड, एक में सिंगल बॉन्ड, एक में डबल बॉन्ड, इस तरीके से हम स्ट्रक्चर बनाते हैं। और सब Carbon का तीन हाथ ऑलरेडी इंगेज है, तो एक एक सब में एक एक हाथ में हाइड्रोजन पकड़ा दीजिए। तो ये जो आप बना दिए ना, ये हो गया बेंजीन का स्ट्रक्चर। ये स्पेशल इसलिए है क्योंकि ये डबल बॉन्ड है यहाँ पे, इसका मतलब ये है अनसैचुरेटेड, अनसैचुरेटेड और ऊपर से ये रिंग के रूप में अरेंज है तो अनसैचुरेटेड रिंग। ये क्वेश्चन आ चुका है CBSE 2018 का जो बोर्ड एग्जाम था फाइनल, उसमें पूछा गया था कि give an example of, uh, unsaturated ring, और उसका स्ट्रक्चर भी बनाने बोले थे। तो आपको लिखना था बेंजीन और ऐसा स्ट्रक्चर बना देना था आपको, ठीक है। इसलिए आप इसको अच्छे से याद करके रखेंगे, ये फिर आ सकता है। तो, अ, ये हो गया अनसैचुरेटेड रिंग और ये हो, हो गया सैचुरेटेड रिंग का एग्जाम्पल साइक्लोहेक्सेन।
तो फाइनली यहाँ पे कंक्लूजन के रूप में ये लिखा है कि carbon compounds which contain only carbon and hydrogen are called hydrocarbons. कुछ याद आ रहा है हाइड्रोकार्बन्स? अभी आपको एक चार्ट दिखाए थे, यहाँ पे उसका डेफिनेशन लिखा हुआ है हाइड्रोकार्बन्स का। इसमें ऐसे Carbon compound जिसमें सिर्फ Carbon और हाइड्रोजन हो उसको हाइड्रोकार्बन कहेंगे, ठीक है, क्लियर है ये बात। फिर अगला पॉइंट देखिए, अमॉन्ग दिस, ये हाइड्रोकार्बन में से जो सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स होते हैं यानी अल्केन्स, उसको अल्केन्स कहा जाता है, ठीक है, समझ ही गए। और जो अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स होते हैं, आ, जिसमें एक या फिर एक से ज़्यादा डबल बॉन्ड हो, अगर अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन में अगर डबल बॉन्ड है तो उसको अल्कीन कहेंगे, और अगर ट्रिपल बॉन्ड है तो उसको अल्काइन कहेंगे। ये बात हम पहले ही जान चुके हैं, वही बात यहाँ पे छोटे से समराइज करके लिखा हुआ है, ठीक है। तो अगर आप सिर्फ इसको पढ़ते तो उतना क्लियर नहीं हो पाता, लेकिन जिस तरीके से हम समझाए हैं वो चार्ट वगैरह दिखा के, टेबल दिखा के, आपको अच्छे से दिमाग में बैठ गया होगा, ठीक है। चलिए, तो आप इसको अच्छे से प्रिपेयर कीजिएगा। अब चलिए स्टार्ट करते हैं अगला टॉपिक। अगला टॉपिक है ये will you buy me, will you be my friend. इसमें हम फंक्शनल ग्रुप के बारे में पढ़ेंगे। फंक्शनल ग्रुप क्या होता है क्या नहीं होता है, चलिए समझते हैं, लाइन में लाइन आते हैं। लिखा है कि Carbon जो है वो एक काफ़ी फ्रेंडली एलिमेंट है, मतलब ये किसी के साथ भी दोस्ती कर लेता है, ठीक है। अभी तक हमने ऐसे ही compounds देख रखे हैं जिसमें सिर्फ Carbon और हाइड्रोजन होता है, मतलब इन दोनों का दोस्ती तो काफ़ी अच्छा है। लेकिन ऐसा नहीं है कि Carbon जो है सिर्फ हाइड्रोजन के साथ ही कंपाउंड फॉर्म करता है, ठीक है। Carbon जो है वो और भी कई सारे अदर एलिमेंट के साथ बॉन्ड बनाता है, ठीक है। जैसे कि हैलोजेंस हो गया, हैलोजेंस क्या होता है अभी समझेंगे। ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, सल्फर, इन सब के साथ Carbon जो है वो बॉन्ड फॉर्म करता है, ठीक है। हैलोजेंस क्या होता है, चलिए एक बार आपको पीरियोडिक टेबल में दिखा देते हैं। ये देखिए, ये है हमारा पीरियोडिक टेबल। आपको हम बता रखे हैं जो ये जो लास्ट ग्रुप है, ये पूरा ग्रुप 18, इसको हम क्या बोलते हैं, नोबल गैस, ठीक है। और ये जो ग्रुप 17 है ना, इसमें जो भी एलिमेंट है, फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, इन सबको क्या बोलते हैं, हैलोजेंस बोलते हैं। इस बात को आप याद रखिएगा, ठीक है। तो Carbon इन हैलोजेंस के साथ भी क्या करता है, बॉन्ड फॉर्म करता है, ठीक है। वही बात वहाँ पे लिखा हुआ था। फिर आगे लिखा हुआ है कि, uh, in a hydrocarbon chain one or more hydrogens can be replaced by these elements such that the valency of carbon remain satisfied. तो हाइड्रोकार्बन चेन जैसा कि हम अभी देखे थे, C H four, methane, ethane, C two H six, फिर C three, C three H eight, propane, ठीक है। तो ये जो हाइड्रोकार्बन चेन है इसमें हम क्या कर सकते हैं, एक या फिर एक से ज़्यादा हाइड्रोजन को हटा के इनमें से कोई सा भी एलिमेंट डाल सकते हैं। बस शर्त ये होना चाहिए कि Carbon का जो वैलेंसी है, यानी Carbon का जो चार हाथ है, वो सेटिस्फाई होना चाहिए, मतलब Carbon, Carbon का चारों हाथों में कुछ ना कुछ होना चाहिए, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे हम चाहे तो, अ, सी एच फोर है तो सी एच थ्री करके एक हाइड्रोजन हटा के हम क्या कर सकते हैं, क्लोरीन लगा सकते हैं, ये एक हैलोजन लगा दिए, ठीक है। फिर इसी में हम अगले वाले, अ, जो Carbon compound है इसमें हम क्या कर सकते हैं, एक हाइड्रोजन हटा के कुछ और लगा सकते हैं। जैसे कि अगर यहाँ पे सी टू एच सिक्स है तो हम इसको सी टू एच फाइव करते हैं, एक हाइड्रोजन हटा दिए और उस एक हाइड्रोजन का बदले में हम चाहे तो यहाँ पे ये ब्रोमीन लगा सकते हैं, ठीक है। तो ये भी एक Carbon compound बन गया, वही यहाँ बात यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। तो in such compound the element replacing hydrogen is referred to as hetero atom, ये टर्म आप पहचानिए। तो ऐसे कंपाउंड में जो एलिमेंट हाइड्रोजन को रिप्लेस कर रहा है, इस केस में क्लोरीन रिप्लेस कर रहा है हाइड्रोजन को, तो क्लोरीन को क्या कहेंगे, हेट्रो एटम। इस केस में ब्रोमीन को कहेंगे हेट्रो एटम, ठीक है। फिर इसी में लिखा है कि जो हेट्रो एटम्स है ना, ये कुछ ग्रुप के रूप में भी हो सकता है। अभी तक तो हम देखें ये सिर्फ एक ही एलिमेंट था, ये दो तीन एलिमेंट से मिलकर भी बन सकता है। फॉर एग्जाम्पल ये देखिए, ये ओ एच, इसमें ऑक्सीजन भी है हाइड्रोजन भी है, लेकिन ये पूरा ही एक ग्रुप है, ठीक है। तो हम चाहे तो इस केस में क्या कर सकते हैं, सी एच थ्री कर सकते हैं और एक हाइड्रोजन जो हटा उसके बदले में हम क्या लगा सकते हैं, ये ओ एच लगा सकते हैं, ठीक है। ऐसे ग्रुप के रूप में भी हो सकता है। उसी तरीके से यहाँ पे सी टू एच फाइव एक हाइड्रोजन जो हटा उसके बदले में ओ एच कर सकते हैं, ठीक है। तो ये जो हेट्रो एटम्स है और हेट्रो एटम्स और ग्रुप्स, समझे ये दोनों वर्ड कंटेनिंग दीज, तो these hetero atoms and the group containing these conferred specific properties to the compound regardless of the length and nature of the carbon chain and hence are called functional group. तो इसी हेट्रो एटम और ग्रुप को कहते हैं फंक्शनल ग्रुप। इनमें खास बात यह है कि ये जिस भी कंपाउंड में लगते हैं उस पर अपना गुण दे देते हैं। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे हम देख रहे हैं कि ये, अ, मीथेन में भी ओ एच लग गया, इथेन में भी ओ एच लग गया। तो ये ओ एच, अ, का ग्रुप क्या है, क्लास क्या है, अल्कोहल है ये, मतलब ये भी एक अल्कोहल बन गया और ये भी एक अल्कोहल बन गया। भले ही Carbon चेन कितना भी बड़ा हो, बस ये ओ एच लगते ही ये ओ एच अपने साथ क्या प्रॉपर्टी लाया, अल्कोहल वाला प्रॉपर्टी लेके आया, ठीक है, और ये पूरा को अल्कोहल बना दिया। वही बात यहाँ पे लिखा है कि ये जो हेट्रो एटम है और जो ग्रुप है ये क्या कर देता है, दे कन्फर्म मतलब देना, ठीक है, स्पेसिफिक प्रॉपर्टी दे देता है उस कंपाउंड को, भले ही उसका लेंथ कितना भी हो, रिगार्डलेस ऑफ द लेंथ, ठीक है, एक Carbon हो, दो Carbon हो, तीन Carbon हो, कोई मतलब नहीं है, ये, अ, ग्रुप लगते ही या फिर हेट्रो एटम लगते ही उसको अपना प्रॉपर्टी दे देता है। इसीलिए ये, अ, ग्रुप को या फिर हेट्रो एटम को क्या कहते हैं, फंक्शनल ग्रुप कहते हैं। बात अगर ये समझ रहे हैं कि नहीं, तो यहाँ पे तीन वर्ड आपके माइंड में अच्छे से बैठना चाहिए कि कोई भी हाइड्रोकार्बन में हाइड्रोजन को रिप्लेस करके हम क्या तो हेट्रो एटम या फिर ग्रुप लगा सकते हैं, और ये हेट्रो एटम ग्रुप का खास बात यह है कि ये अपना प्रॉपर्टी उस Carbon compound को दे देता है, लेंथ मैटर नहीं करता है Carbon चेन का, ठीक है, Carbon एटम्स कितना भी हो। इसीलिए इसी हेट्रो एटम और ग्रुप को क्या कहते हैं, फंक्शनल ग्रुप कहते हैं। समझे यहाँ तक? चलिए, तो यहाँ पे कुछ फंक्शनल ग्रुप का नाम दिया हुआ है, पाँच है टोटल, आपको याद कर लेना है। सबसे पहला है हैलोजेंस का ग्रुप, क्लोरीन ब्रोमीन आप लगा सकते हैं, और ये सब, ये चार जो है ये सबसे इंपॉर्टेंट है।
अगर ओ एच कहीं लगा हुआ है तो वो अल्कोहल वाला ग्रुप हो जाता है। अगर कहीं पे ऐसे C double bond O H, इसको सिंपली हम बॉन्ड सी एच ओ में रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है, जब स्ट्रक्चर बनाएंगे तब ये अल्डिहाइड वाला ग्रुप हो गया। फिर अगर बीच में कहीं पे सी ओ है और इधर इधर बॉन्ड है, पूरा बड़ा रूप ये है इसका, छोटा रूप ये है, तो ये कीटोन वाला ग्रुप हो गया। और अगर कहीं पे सी और ऐसे डबल बॉन्ड ओ और यहाँ पे ओ एच है, शॉर्ट में इसको bond C double O H अगर लिख देते हैं तो ये है कार्बोक्सिलिक एसिड वाला ग्रुप, ठीक है, एसिड वाला प्रॉपर्टी उस पूरे चेन में आ जाएगा, ठीक है। तो आप इसका शॉर्ट फॉर्म भी अपने बुक में नोट करके रख लीजिए, आगे हम इसका यूज़ करेंगे, ठीक है। इस टेबल पे हम दोबारा आएंगे, इसका भी बहुत यूज़ है। फिलहाल आप सिर्फ इतना याद कर लीजिए कि ये सब क्या है, फंक्शनल ग्रुप का एग्जाम्पल है, ये उसका फॉर्मूला है, ये उसका नेम है, ठीक है। चलिए, तो ये हमने समझ लिया फंक्शनल ग्रुप, इसका डेफिनेशन आप तैयार करेंगे, एग्जाम्पल्स ये सब है। अगला टॉपिक है होमोलोगस सीरीज, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए होमोलोगस सीरीज क्या होता है, इसको समझने से पहले पहले लाइन बाय लाइन आते हैं, तब ज़्यादा कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। You have seen that carbon atoms can be linked together to form chains of varying length. Carbon atoms आप आपस में लिंक हो जाते हैं और चेन्स बनाते हैं कितने भी लेंथ के, ये बात हमने देख लिया, ठीक है। ये चेन्स ब्रांच के रूप में भी हो सकता है, रिंग्स के रूप में भी हो सकता है, वो भी हमने देखा। इन एडिशन, इसके अलावा हाइड्रोजन एटम और other atoms on this carbon chains can be replaced by any of the functional group. हम जा-, जानते हैं कि हाइड्रोजन एटम को हम रिप्लेस कर सकते हैं किसी भी फंक्शनल ग्रुप से, फंक्शनल ग्रुप जो कि हमने अभी ऊपर में देखा, ठीक है। ये जो फंक्शनल ग्रुप है इसका प्रेजेंस डिसाइड करता है कि उसका प्रॉपर्टी क्या होगा। जैसे कि अगर ओ एच वाला अगर किसी में लग जा रहा है तो वो सारा जो कंपाउंड है उसमें अल्कोहल वाला प्रॉपर्टी आ जाएगा, ठीक है। रिगार्डलेस कार्बन चेन का लेंथ कितना है वो मैटर नहीं करता है, बस किसी में अगर ओ एच लगा हुआ है आप समझ जाइएगा कि वो अल्कोहल है। तो वही बात यहाँ पे लिखा है कि फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे देखिए, ये अगर हम, अ, अल्केन का अगर हम यहाँ पे सीरीज़ बनाएं तो ये हो गया methane C two, C H four, C two H six ये हो गया ethane, C three H eight ये हो गया propane, C four H ten ये हो गया ब्यूटेन, ठीक है। ऐसे करके और भी जाएगा ये। अगर हम यहाँ पे एक हाइड्रोजन रिप्लेस करके अल्कोहल वाला अगर हम फंक्शनल ग्रुप लगा दें तो C H three O H, ठीक है, ये इसका नाम भी लिखना सीखेंगे अभी नोमेनक्लेचर में। इसका हो जाएगा formula C two H five और एक हाइड्रोजन जो हटा उसके बदले में ओ एच, इसका हो जाएगा सी थ्री और एच सेवन और यहाँ पे ओ एच, ठीक है। इसका क्या हो जाएगा बताइए, तो सी फोर एच नाइन और ओ एच, ठीक है। तो ये सब में हम देख रहे हैं कि लेंथ कितना भी हो वो मैटर नहीं करता है, बस सब में ओ एच दिख रहा है, मतलब ये जो सारा जो ये जो सीरीज़ बना ये क्या है, अ, अल्कोहल वाला सीरीज़ हो गया, ठीक है। वो यहाँ पे लिखा है कि केमिकल प्रॉपर्टीज़ इन चारों का ही, और भी बहुत सारा यहाँ पे बनते जाएगा ये पूरा चेन, ठीक है। तो इन सब, इन सब का जो केमिकल प्रॉपर्टी है वो सेम होगा, ठीक है, क्योंकि सब में क्या है ओ एच है, सब में अल्कोहल का जो भी केमिकल प्रॉपर्टी है वो सब सेम प्रॉपर्टी शो करेंगे, ठीक है।
तो ऐसे ही सीरीज ऑफ कंपाउंड को जिसमें सेम फंक्शनल ग्रुप प्रेजेंट होता है, ऐसे ही सीरीज को क्या बोलते हैं, होमोलोगस सीरीज बोलते हैं। बात अगर आई समझे? तो यहाँ पे लिखा है a series of compound in which same functional group substitute for hydrogen. Hydrogen को, हाइड्रोजन के बदले सेम फंक्शनल ग्रुप अगर आ रहा है तो ऐसे सीरीज ऑफ कंपाउंड को क्या कहते हैं, होमोलोगस सीरीज कहते हैं। तो एग्जाम में क्वेश्चन आता है डायरेक्ट कि define homologous series of carbon compound, तो आपको ये डेफिनेशन यहाँ से यहाँ तक तैयार कर लेना है। इसका एग्जाम्पल भी पूछेंगे तो एग्जाम्पल आप ये याद कर सकते हैं या फिर ऐसे भी खुद से भी बना सकते हैं। हम तो यहाँ पे ओ एस करके बनाए, आप चाहते तो ये अल्डिहाइड वाला, कीटोन वाला या फिर कार्बोक्सिलिक एसिड वाला किसी का भी बना सकते थे। फॉर एग्जांपल अगर हम इसका बनाना चाहें तो इसको शॉर्ट में सी एच ओ लिखते हैं, है ना। तो सी एच फोर होता है मीथेन, इसको अगर हम इस फॉर्म में लिखना चाहें तो क्या हो जाएगा, सी एच थ्री और यहाँ पे लग जाएगा सी एच ओ, ठीक है। फिर सी टू एच सिक्स ये होता है अगला Carbon हाइड्रोकार्बन, इसका अगर हम इस रूप में फॉर्मूला बनाना चाहें तो क्या हो जाएगा, सी टू एच फाइव और सी एच ओ, इस तरीके से बन जाएगा, ठीक है। ये सबका नाम क्या होता है, नाम पे अभी आएंगे थोड़ी देर में। बस ये जो आप सीरीज़ बना रहे हैं ये क्या बन रहा है आपका, होमोलोगस सीरीज़ बन रहा है। और हमने जो आगे देखा था अल्केन, अल्कीन और अल्काइन, जैसे कि C H four, C two H six, फिर सी, फिर यहाँ पे लिखेंगे सी थ्री एच एट, ऐसे करके ये चलता जाएगा। अल्कीन के केस में सी टू और आपका एच फोर, फिर सी थ्री एच सिक्स, सिर्फ डबल कर रहे हैं, सी फोर और एच एट, ये भी एक सीरीज़ बन रहा है। तो ये सब सीरीज़ भी क्या है, एक होमोलोगस सीरीज़ है, ठीक है। ये भी एक क्या है, होमोलोगस सीरीज़ है। तो होमोलोगस सीरीज़ का अगर एग्जाम्पल पूछते हैं तो आप ये भी एग्जाम्पल दे सकते हैं, ठीक है। इसका फंक्शनल ग्रुप क्या है, डबल बॉन्ड है इसका फंक्शनल ग्रुप, इसका फंक्शनल ग्रुप क्या है, सिंगल बॉन्ड, ठीक है। और अल्काइन वाले का केस भी हम बना सकते हैं, वाई एन ई वाले का, सी टू एच टू, फिर सी थ्री और एच फोर, ठीक है। ऐसे करके और भी बनाएंगे सी फोर और एच सिक्स। तो ये भी जो आपको सीरीज़ मिल रहा है ये भी क्या है, एक होमोलोगस सीरीज़ है जिसमें फंक्शनल ग्रुप क्या है, ट्रिपल बॉन्ड है। बात अगर आई समझे? चलिए, तो इसके ऊपर भी एक क्वेश्चन आता है, आपसे पूछेंगे कि name the third member of alkene, alkane series, alkane का तीसरा मेंबर बताइए। तो अल्केन समझ में आ रहा है, इसका तीसरा यानी सी थ्री होगा और ये थ्री देख के हम एच बता सकेंगे कितना होगा, डबल करके प्लस टू करना है यानी सिक्स प्लस टू एट, ये हो गया third member of alkane series. उसी तरीके से बोल सकते हैं कि second member of alcohol series बताइए, तो अल्कोहल का सेकंड मेंबर क्या होगा, फर्स्ट मेंबर ये है तो सेकंड मेंबर ये हो जाएगा, ठीक है, C two H five O H. इस तरीके से क्वेश्चन आता है। आगे मूव करते हैं, होमोलोगस सीरीज हम समझ लिए, अब कुछ प्रॉपर्टी देखिए।
अगर हम दो सक्सेसिव कंपाउंड के बीच में होमोलोगस सीरीज का दो सक्सेसिव कंपाउंड के बीच में अगर डिफरेंस बा-, का बात करें, दोनों का फॉर्मूला में डिफरेंस क्या है, तो आप बोलेंगे यहाँ पे एक Carbon है, यहाँ पे दो Carbon है, तो एक Carbon का डिफरेंस हो गया, हाइड्रोजन यहाँ पे तीन है, यहाँ पे पाँच है, तो हाइड्रोजन दो का डिफरेंस हो गया, बाकी ओ एच, ओ एच तो दोनों में सेम है। तो सी एच टू यूनिट का डिफरेंस होता है किसी भी दो, अ, successive compound of homologous series में, ठीक है। उसी तरीके से अगर हम इन दोनों का बीच में भी अगर डिफरेंस देखें, ये दो अगल बगल वाले कंपाउंड है, यानी ये दोनों क्या है, सक्सेसिव कंपाउंड है, तो इन दोनों का अगर फॉर्मूले में डिफरेंस का बात करें तो सी दो है यहाँ पे, यहाँ पे Carbon तीन है, तो एक Carbon हो गया, हाइड्रोजन यहाँ पे पाँच है और यहाँ पे सात है, तो हाइड्रोजन दो हो गया, बाकी ओ एच ओ एच तो दोनों में सेम है, तो सी एच टू यूनिट हर बार हम अगर डिफरेंस निकाल लें किसी भी होमोलोगस सीरीज के दो सक्सेसिव कंपाउंड में, तो वो हमेशा सी एच टू यूनिट आता है। तो ये एक प्रॉपर्टी है होमोलोगस सीरीज का, ये बात आप याद रखेंगे, ठीक है। देखिए ये देखिए अल्केन सीरीज यहाँ पे लिखा हुआ है सी एच फोर और सी टू एच सिक्स, ये दो सक्सेसिव कंपाउंड है, दोनों का डिफरेंस अगर बात करें फॉर्मूले में तो सी एच टू यूनिट है। उसी तरीके से इन दोनों का भी डिफरेंस का बात करें तो सी एच टू यूनिट, ठीक है। चलिए ये पहला प्रॉपर्टी आप याद रखेंगे, किसी भी दो, अ, सक्सेसिव कंपाउंड होमोलोगस सीरीज का अगर आप निकालें डिफरेंस फॉर्मूले का तो वो हमेशा सी एच टू आएगा, वेरी इंपॉर्टेंट। फिर अगला प्रॉपर्टी है मॉलिकुलर मास को लेके। अगर हम किसी भी दो सक्सेसिव कंपाउंड का मॉलिकुलर मास का डिफरेंस निकालें तो वो हमेशा कितना आएगा, देखिए इसी फॉर्मूले से निकाल सकते हैं। Carbon का मॉलिकुलर मास जो होता है वो होता है ट्वेल्व यूनिट प्लस और हाइड्रोजन का एक, तो हाइड्रोजन यहाँ पे दो है तो दो इंटू एक, यानी ये कितना आ गया ट्वेल्व प्लस टू, यानी fourteen unit atomic mass unit, ठीक है। इतना का डिफरेंस होता है मॉलिकुलर वेट में किसी भी दो सक्सेसिव कंपाउंड के बीच में। आप इन दोनों का भी इसका पूरा वजन निकाल लीजिए, इसका पूरा वजन निकाल लीजिए और दोनों को माइनस कीजिए तो हमेशा कितना आएगा, वो फोर्टीन यूनिट ही आएगा। तो ये अगला प्रॉपर्टी हो गया, अ, होमोलोगस सीरीज का, ठीक है। ये दो प्रॉपर्टी आप याद करेंगे, अभी हम आपको लिखवा देंगे, ठीक है। फिर आगे देखिए, आगे यहाँ पे लिखा हुआ है general formula for alkene is C N H two N, जहाँ पे एन टू से स्टार्ट होता है, ये बात तो हम पहले ही पढ़ चुके हैं। चलिए आगे मूव करते हैं, अगला प्रॉपर्टी यहाँ पे लिखा हुआ है, as the molecular mass increases in any homologous series a gradation in physical property is seen. अब होमोलोगस सीरीज देखिए, सी एच थ्री ओ एच, फिर C two H five O H, फिर सी थ्री और एच सेवन ओ एच। ये जो, अ, होमोलोगस सीरीज है इसमें देखिए मॉलिकुलर मास बढ़ते जा रहा है, जैसे जैसे हम नीचे जाएंगे इसका वजन निकालेंगे ज़्यादा आएगा, इसमें नंबर ऑफ एटम्स सबका ज़्यादा है तो इसमें भी मास ज़्यादा आएगा, इसका मास और भी ज़्यादा आएगा। तो जैसे जैसे मॉलिकुलर मास बढ़ता है ना किसी भी होमोलोगस सीरीज में, उसी तरीके से फिजिकल प्रॉपर्टी में भी एक बढ़ाव देखने को मिलता है हमें। देखिए कैसे, this is because the melting point and boiling point increase with increasing molecular mass. जैसे जैसे हम मास नीचे जा रहे हैं वैसे वैसे मास बढ़ रहा है, मॉलिकुलर मास, तो इनका मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट भी इंक्रीज होता है, ठीक है।
उसी तरीके से अगला दूसरा अगर फिजिकल प्रॉपर्टी की बात करें, जैसे कि सॉल्युबिलिटी हो गया in a particular solvent, also show a similar gradation. उसी तरीके से, अ, सॉल्युबिलिटी भी बढ़ता है, ठीक है। नीचे, जैसे नीचे जाएंगे वो ज़्यादा, ये ज़्यादा सॉल्युबल होगा, ये कम सॉल्युबल होगा, यहाँ पे भी ग्रेडेशन देखने को मिल रहा है, ठीक है। लेकिन जो केमिकल प्रॉपर्टी की अगर बात करें, केमिकल प्रॉपर्टी डिपेंड करता है इस फंक्शनल ग्रुप पे, ओ एच पे। तब सिंस फंक्शनल ग्रुप सब में सेम है तो केमिकल प्रॉपर्टी भी इन सारा ही एलिमेंट्स, अ, जो कंपाउंड है इन सारा का केमिकल प्रॉपर्टी सेम होगा, ठीक है। वही बात यहाँ पे लिखा है कि a chemical property which is determined solely by the functional group. Chemical property सिर्फ फंक्शनल ग्रुप पे ही डिपेंड करता है, तो केमिकल प्रॉपर्टी सिमिलर रहता है किसी भी होमोलोगस सीरीज में। आप C H three O H का केमिकल प्रॉपर्टी का बात कीजिए या फिर C two H five O H का केमिकल प्रॉपर्टी का बात कीजिए, दोनों सेम होगा क्योंकि दोनों में फंक्शनल ग्रुप सेम है, ठीक है। चलिए, तो ये होमोलोगस सीरीज का अगला प्रॉपर्टी है कि, आ, बढ़ते हुए मॉलिक्यूलर मास के साथ फिजिकल प्रॉपर्टी भी ग्रेड बढ़ता है, ठीक है, और केमिकल प्रॉपर्टी जो है वो सेम रहता है क्योंकि केमिकल प्रॉपर्टी डिपेंड करता है फंक्शनल ग्रुप पे, समझे। चलिए, तो एक बार हम समराइज करते हैं टोटल हमने क्या-क्या प्रॉपर्टी जाना होमोलोगस सीरीज़ का। सबसे पहला होमोलोगस सीरीज़ का आप ये डेफिनेशन और ये एग्जाम्पल तैयार करेंगे। एग्जाम्पल आप अपने तरीके से भी बना सकते हैं, अभी आपको सिखा भी दिए कैसे बनाना है, ठीक है। और आगे हम, अ, कैरेक्टरिस्टिक्स पे मूव करने से पहले एक टर्म जानते हैं जिसको बोलते हैं homologues, H O M O L O G U E S. एक वर्ड होता है होमोलोगस सीरीज, होमोलोगस सीरीज ये पूरे को बोल देंगे होमोलोगस सीरीज, ठीक है। और इसमें जो हर एक जो मेंबर है ना, इसको हम हर एक मेंबर को क्या बोलते हैं, होमोलॉग्स कहते हैं। ये एक होमोलॉग हो गया, ये एक होमोलॉग हो गया, ये एक होमोलॉग हो गया, ठीक है। चलिए अब आ जाते हैं कैरेक्टरिस्टिक्स पे, कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ होमोलोगस सीरीज। सबसे पहला कैरेक्टरिस्टिक ये होगा कि it has the same functional group. किसी भी होमोलोगस सीरीज में फंक्शनल ग्रुप सेम होता है, ठीक है। दूसरा प्रॉपर्टी ये है कि the members of a homologous series, जिसको होमोलॉग्स कहते हैं, हैव सिमिलर केमिकल प्रॉपर्टी। सारा होमोलॉग्स का केमिकल प्रॉपर्टी सेम रहेगा क्योंकि फंक्शनल ग्रुप सेम है, ठीक है। तीसरा प्रॉपर्टी ये होगा कि the members of a homologous series that is homologues show a gradation in physical property with increase in molecular mass. जैसे जैसे मॉलिक्यूलर मास बढ़ता है वैसे वैसे फिजिकल प्रॉपर्टी में ग्रेडेशन देखने को मिलता है। फिर चौथा प्रॉपर्टी ये होगा कि, आ, formula of two successive homologues differed by C H two unit. दो होमोलॉग्स के बीच में डिफरेंस क्या होता है, दो सक्सेसिव होमोलॉग के बीच में सी एच टू यूनिट का डिफरेंस होता है, ठीक है। और फ-, पांचवा प्रॉपर्टी हो जाएगा कि difference in molecular mass between two successive homologues is 14 unit, atomic mass unit, ठीक है। मॉलिक्यूलर मास का डिफरेंस 14 यूनिट होता है। तो ये पांच प्रॉपर्टी आप याद रखेंगे होमोलॉग्स, होमोलोगस सीरीज के बारे में, ठीक है। और इस चैप्टर से जितना भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर है, अगर आपको एक जगह पे चाहिए तो आपको पता ही है कहाँ पे जाना है। आप सीधा मेरे वेबसाइट पे जाएंगे W W W W W dot C B S E web dot com पे क्लास टेन वाले सेक्शन पे जाएंगे और वहाँ पे चैप्टर के नेम पे क्लिक करेंगे और आपको सारा क्वेश्चन आंसर एक जगह पे मिल जाएगा, ठीक है। तो वीडियो पूरा देखने के बाद आप उस क्वेश्चन आंसर को ज़रूर एक बार देखें, आपको काफ़ी हेल्प मिलेगा। लेकिन उससे पहले आप वीडियो को अच्छे से समझ लीजिए तो आपको वो क्वेश्चन प्रिपेयर करने में ईजी पड़ेगा, ठीक है। चलिए, तो फंक्शनल ग्रुप हमने समझ लिया, प्रॉपर्टी देख लिया, सारा चीज़ खत्म हुआ। अब आ जाते हैं सबसे मेन टॉपिक पे जहाँ से क्वेश्चन बहुत ज़्यादा बनता है, वो है ये नोमेनक्लेचर ऑफ Carbon Compounds। और ये टॉपिक स्टार्ट करने से पहले उम्मीद करते हैं आप भी थोड़ा थक गए होंगे, हम भी थोड़ा थक गए हैं। एक थोड़ा सा ब्रेक लेते हैं, ब्रेक लेने के बाद फुल एनर्जी के साथ इस टॉपिक को स्टार्ट करते हैं, ठीक है। चलिए एक ब्रेक ले लीजिए। अब आइए अगला टॉपिक स्टार्ट करते हैं। अगला टॉपिक है हमारा नोमेनक्लेचर ऑफ Carbon Compounds, ठीक है। नोमेनक्लेचर मतलब होता है नामकरण। Carbon हमें पता है बहुत सारा Compounds बनाता है, तो सबका नामकरण करने का कुछ रूल्स होता है। एक यूनियन है जिसको बोलते हैं I U P A C, International Union of Pure and Applied Chemistry। इन्होंने कुछ रूल्स बना रखे हैं जिस रूल्स को फॉलो करके हम Carbon Compounds का क्या करते हैं, नेमिंग करते हैं, ठीक है, ताकि पूरा वर्ल्ड में मतलब एक कंपाउंड का नेम एक जैसा रहे, ठीक है। तो ये कुछ रूल्स के बेसिस पे हम यहाँ पे नाम आ, देना शुरू, नाम देना सीखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे काफ़ी शॉर्टकट में ये चीज़ को यहाँ पे निपटा दिया गया है, ठीक है। तो इसको हम थोड़ा डिटेल में सीख रहे होंगे। चलिए हम आपको पहले थोड़ा कुछ बेसिक जानकारी देते हैं। ये देखिए लिखा हुआ है, the I U P A C name of any organic compound consist of three part. कोई भी नेम का तीन पार्ट होता है I U P A C name का। एक होता है रूट वर्ड, दूसरा होता है प्रीफिक्स, तीसरा होता है सफिक्स। रूट वर्ड जैसा कि नाम से ही समझ में आ रहा है, ये बीच में अरेंज होता है। प्रीफिक्स ये रूट वर्ड के पहले लगता है, नाम से ही समझ में आ रहा है, और सफिक्स रूट वर्ड के बाद में आता है। ये तीनों पार्ट को जब हम कंबाइन करते हैं तो हमें finally I U P A C name मिल जाता है, ठीक है। तो ये तो हुआ बेसिक बात कि बीच में रूट वर्ड होगा, उससे पहले क्या होगा, प्रीफिक्स होगा, और उसके बाद क्या होगा, सफिक्स होगा। ये तीनों को मिला के एक नेम बन जाएगा, ठीक है। इतना बात समझे। चलिए अब आगे मूव करते हैं। और अगर आपने पहले से हल्का फुल्का I U P A C naming सीख रखा है तो वो जानकारी को फिलहाल के लिए भूल जाइए आप, ठीक है। जैसे हम बता रहे हैं वैसे समझने की कोशिश कीजिए। आप पहले क्या सीखे क्या नहीं सीखे, अभी थोड़ी देर के लिए उसको रेस्ट दीजिए। अभी सोचिए कि आपको कुछ भी नहीं आता है, जितना हम बता रहे हैं सिर्फ उतना ही सीखिए, ठीक है। उससे ईजी होगा सीखने में आपको। चलिए फिर आगे देखिए, आगे यहाँ पे आपको तीन टेबल दिख रहा होगा। एक टेबल ये है, ये प्रीफिक्स का टेबल है, एक टेबल ये है रूट वर्ड का टेबल, इसको हम पहले ही देख चुके हैं। और अगला टेबल है ये फंक्शनल ग्रुप का टेबल, इसको एनसीईआरटी बुक में भी दिया हुआ था। देखिए रूट वर्ड तो पता है कि अगर एक Carbon एटम हुआ तो नाम उसका मेथ से शुरू हो जाएगा, दो हुआ तो एथ, तीन हुआ तो प्रॉप, ऐसे चलता जाएगा ये, ठीक है। ये तो क्लियर है। बात करते हैं प्रीफिक्स के बारे में।
प्रेफिक्स क्या रिप्रेजेंट करता है? ये सब्सटीट्यूएंट रिप्रेजेंट करता है जो कि पेरेंट चेन में प्रेजेंट होता है। सब्सटीट्यूएंट क्या होता है? देखिए, हमें पता है कि ये जो हाइड्रोकार्बन है सी एच फोर, यहाँ पे हम एक हाइड्रोजन हटा के कुछ और लगा सकते हैं, क्या तो कोई दूसरा एलिमेंट लगा सकते हैं या फिर कोई ग्रुप ऑफ एटम्स लगा सकते हैं इस तरीके से, ठीक है। तो वो जो एलिमेंट या फिर ग्रुप ऑफ एटम्स आप लगा रहे हैं उसी एलिमेंट या फिर ग्रुप ऑफ एटम्स को सब्सटीट्यूएंट कहते हैं, ठीक है। वही बात यहाँ पे लिखा है, ठीक है। तो अगर कोई हाइड्रोजन को हट के कोई चीज़ आ रहा है, मान लीजिए फ्लोरीन आ रहा है तो उसका नाम फ्लोरो से शुरू हो जाएगा। अगर एक हाइड्रोजन को हटा के अगर हम क्लोरीन ला रहे हैं तो क्लोरो से शुरू हो जाएगा, वो बात यहाँ पे बताया गया है। तो ये सब आप याद कर लेंगे कि अगर कहीं भी अगर Carbon compound में एफ दिखा तो फ्लोरो नाम होगा, सी एल क्लोरीन दिखा तो क्लोरो नाम होगा, बी आर दिखा तो ब्रोमो, आई दिखा तो आयोडो, एन एच टू दिखा तो अमीनो, ठीक है। ये जनरली उतना नहीं दिखता है, ज़्यादा दिखता है ये चीज़, ये ऊपर का ये तीन जो हो गया ये इंपॉर्टेंट है, और नीचे का ये सी एच थ्री जो ग्रुप है ये मिथाइल इसका नाम देंगे, ठीक है। और अगर C H two C H three दोनों है तो इथाइल से इसका नाम देंगे, ठीक है। तो ये इसको आप अच्छे से याद कर लीजिए, इसका भी हम यूज़ करेंगे। तो ये हो जाएगा प्रीफिक्स। अभी यूज़ कैसे करेंगे तो आपको और अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है, जब वो बताएंगे। अब आ जाते हैं सफिक्स पे। देखिए सफिक्स भी दो टाइप का होता है, एक होता है प्राइमरी सफिक्स और दूसरा होता है सेकेंडरी सफिक्स। प्राइमरी सफिक्स हम देते हैं नेचर ऑफ बॉन्ड के बेसिस में। अगर दो Carbon के बीच में सिंगल बॉन्ड है तो ए एन ई आएगा, अगर डबल बॉन्ड है तो क्या आएगा E N E, triple bond है तो वाई एन ई आ जाएगा, ठीक है, रूट वर्ड के बाद ये चीज़ हुआ। और दूसरा होता है सेकेंडरी सफिक्स, ये फंक्शनल ग्रुप के बेसिस पे दिया जाता है। अगर किसी भी Carbon चेन में ओ एच अगर फंक्शनल ग्रुप है, ठीक है, तो उसका नाम हम ओ एल कर देते हैं, ई हटा के। अभी बताएंगे, अगर अल्डिहाइड है सी एच ओ कहीं दिख रहा है तो ए एल देंगे, सी ओ कहीं पे दिख रहा है बीच में, ठीक है, तो ओ एन ई वहाँ पे नाम देंगे, सफिक्स मतलब इससे एंड करेंगे। और कहीं पे अगर सी डबल ओ एच दिख रहा है तो ओइक एसिड इससे एंड करेंगे, ठीक है। चलिए अब इसको यूज़ कैसे करेंगे वो देखेंगे तो और अच्छे से क्लियर होगा। उससे पहले कुछ रूल्स देख लिया जाए I U P A C nomenclature का। सबसे पहले आपको क्या करना है, rule number one, identify the longest chain of carbon atoms to get the parent name यानी रूट वर्ड। सबसे पहले अगर आपको कोई Carbon compound दिखता है तो आप उसका सबसे लंबा चेन को आइडेंटिफाई कीजिए ताकि आपको रूट वर्ड मिल जाए। मतलब आप उसमें नंबर ऑफ Carbon एटम्स पता कीजिए ताकि आप एथ है कि प्रॉप है कि ब्यूट है कौन सा है वो पता चल जाए आपको, ठीक है। उसके बाद लॉन्गेस्ट चेन आइडेंटिफाई करने के बाद आप क्या कीजिए, नंबरिंग करना स्टार्ट कीजिए उस चेन को, ठीक है। और नंबरिंग इस तरीके से कीजिए कि मान लीजिए जहाँ पे फंक्शनल ग्रुप या फिर जो सब्सटीट्यूएंट है या फिर डबल बॉन्ड या फिर ट्रिपल बॉन्ड है, वहाँ से हमेशा नंबरिंग स्टार्ट करेंगे हम, ठीक है। अब ये लाइन का मीनिंग अभी आपको उतना शायद क्लियर नहीं होगा, जब करेंगे तब आपको और अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। और जब आप नंबरिंग करते हैं तो उन नंबर्स को क्या करते हैं, लोकेंट नंबर्स कहते हैं, ठीक है।
फिर अगला केस है अल्कीन्स, ये आपको अभी समझ में नहीं आएगा, जब हम करेंगे तभी बताएंगे। चलिए आगे करके दिखाते हैं आपको, तब आपको फिर से ये रूल्स पे आएंगे हम, ठीक है। देखिए ये आपको एक Carbon compound दिया हुआ है, आपको इसका नोमेनक्लेचर नाम लिखना है, ठीक है। तो आप सबसे पहले क्या करेंगे, जो सबसे लंबा Carbon चेन है उसको आइडेंटिफाई करेंगे। तो ये पूरा एक चेन है यहाँ से यहाँ तक, तो चेन हमारा आइडेंटिफाई हो गया। आइडेंटिफाई करने के बाद हम क्या करेंगे, नंबरिंग करेंगे, रूल टू, ठीक है। नंबरिंग कैसे करते हैं, तो देखिए ये पहला Carbon है तो इसको एक, इसका दो, इसको तीन, इसको चार, इसको पाँच, ये सब नंबर्स को क्या कहते हैं, लोकेंट नंबर्स। बात क्लियर है यहाँ तक। नंबरिंग कर दिए, नंबरिंग करने से पाँच हमें दिखा, पाँच से हमें समझ में आ गया कि रूट वर्ड जो है वो पेंट होने वाला है, ठीक है। प्रेफिक्स हमें लगाना है, इससे पहले ये रूट वर्ड हो गया ना, रूट वर्ड, रूट वर्ड से पहले आता है प्रेफिक्स। प्रेफिक्स के लिए यहाँ पे कोई है क्या, सब्स्टिट्यूएंट है क्या, कोई फ्लोरो, फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन या फिर कहीं पे इथाइल ग्रुप, मिथाइल ग्रुप या फिर इथाइल ग्रुप कहीं दिख रहा है, नहीं दिख रहा है, ठीक है। तो प्रेफिक्स तो इसमें नहीं होगा कुछ भी, पेंट से ही नाम स्टार्ट होगा। और अब बात बारी आया सफिक्स का। सफिक्स अभी आपको बताए थे कि दो टाइप का होता है, प्राइमरी सफिक्स और secondary suffix. Primary suffix nature of bond के बेसिस पे दिया जाता है। यहाँ पे बॉन्ड कौन सा है, तो आप बोलेंगे हर जगह सिंगल बॉन्ड है, तो प्राइमरी सफिक्स क्या होगा यहाँ पे, ए एन ई होगा, ठीक है। तो आप बस पेंट में ए एन ई लगा दीजिए। और दूसरा सफिक्स होता है सेकेंडरी सफिक्स, जो कि दिया जाता है फंक्शनल ग्रुप के बेसिस पे। कोई फंक्शनल ग्रुप है क्या इसमें, नहीं है, तो सेकेंडरी सफिक्स यहाँ पे नहीं होगा, तो इसका नाम सिंपली हो जाएगा पेंट एन, पेंटेन, समझे कि नहीं। चलिए तो अब आपको उम्मीद करते हैं ये रूल्स क्लियर हुआ होगा। देखिए यहाँ पे लिखा है कि आइडेंटिफाई द लॉन्गेस्ट चेन, वो हमने आइडेंटिफाई किया, उसके बाद नंबरिंग किया, और नंबरिंग इस टाइप से किया कि जहाँ पे सब्स्टिट्यूएंट और फंक्शनल ग्रुप हो वहाँ से नंबरिंग करना स्टार्ट करते हैं। अब अभी जो हम एग्जांपल लिए थे उसमें कोई सब्स्टिट्यूएंट भी नहीं था, फंक्शनल ग्रुप भी नहीं था, इसलिए हमें ये चीज़ का महत्व समझ में नहीं आया, ठीक है। अभी जब हम करेंगे तो और एग्जाम्पल देखेंगे तो उसमें इसका इंपॉर्टेंस समझ में आएगा, ठीक है। चलिए एक एग्जाम्पल और आपको करके दिखाते हैं। इसका नंबरिंग करना स्टार्ट कर, इसका नाम दीजिए, ठीक है, कैसे देंगे देखिए। सबसे पहले रूल वन क्या बोलता है, आपको लॉन्गेस्ट चेन आइडेंटिफाई करना है, लॉन्गेस्ट चेन, ठीक है। तो अगर हम यहाँ से नंबरिंग करें तो एक दो तीन चार पाँच Carbon का चेन बन रहा है, ठीक है। और अगर हम यहाँ से नंबरिंग करें एक दो, क्योंकि ये भी तो एक चेन है ना, ठीक है, ऐसे भी हम देख सकते हैं चेन को। यहाँ से नंबरिंग करें तो एक दो तीन चार पाँच, ये भी पाँच का ही बन रहा है। अगर हम यहाँ से नंबरिंग करें, ये भी एक चेन है, ठीक है, तो एक दो तीन, तो ये तो लॉन्गेस्ट चेन नहीं हुआ, हमें ऑलरेडी पाँच का चेन मिल चुका है, ठीक है। तो क्या तो हम ऐसे ले सकते हैं या फिर सिंपली, सिंप्लिसिटी के लिए हम सीधा ही सीधा ही नोमेनक्लेचर कर देते हैं, ठीक है, क्योंकि दोनों में ही पाँच Carbon एटम आ रहा है। तो नंबरिंग करते हैं एक दो तीन चार पाँच, तो रूट वर्ड हमें यहाँ पे मिल गया पेंट, ठीक है, यहाँ तक। चलिए पेंट के बाद अब हम देखेंगे सफिक्स यहाँ पे क्या आना चाहिए। तो सफिक्स यहाँ पे हमें दिख रहा है ये चीज़, ठीक है, मिथाइल, याद है आपको यहाँ पे अभी हम डिस्कस किए थे इस टेबल में, ये जो सफिक्स है, ये जो मिथाइल है, ये हमें दिख रहा था, दिख रहा था अभी, ठीक है। तो इसको अब, अब आपके मन में ये डाउट आ सकता है कि यहाँ पे भी तो हमें सी एच थ्री दिख रहा था, तो इसको हम क्यों नहीं लिए प्रीफिक्स के रूप में, ठीक है। तो ये क्या था कि ये लॉन्गेस्ट चेन का ही पार्ट था, वन टू थ्री फोर फाइव, ये चेन में ही आ जा रहा है, तो इसको हम प्रीफिक्स के रूप में काउंट नहीं करेंगे। लेकिन इस केस में क्या हो रहा है कि वो चेन से हट के आ रहा है। देखिए ये एक दो तीन चार पाँच, ये चेन तो हमारा सिर्फ इतना ही है ना, चेन में अलग से ये लग रहा है, ठीक है, इसलिए इसको हम प्रीफिक्स के रूप में देख रहे हैं। लेकिन पिछला वाला एग्जाम्पल में क्या था कि ये चेन में ही आ रहा था, इसलिए हम इसको अलग से नहीं देखे, ये चेन में ही काउंट हो गया, ठीक है। चलिए इसका नाम पे कर, आ, नामकरण करते हैं, एक दो तीन चार पाँच, तो रूट वर्ड हमें मिल रहा है पेंट, ठीक है। प्रीफिक्स लगाना है तो प्रीफिक्स का हम इसका देख लिए, इसका नाम है मिथाइल, ठीक है। मिथाइल तो लिखिए, मिथाइल पेंट हो गया। अब मिथाइल भी कौ-, कौन सा मिथाइल कितने नंबर पे ये प्रेजेंट है, तो ये दूसरे नंबर पे प्रेजेंट है, तो इसका नाम हो जाएगा टू मिथाइल, समझे, टू मिथाइल पेंट। और सफिक्स लगाना है तो सफिक्स लगता है, सफिक्स होता है दो टाइप का, प्राइमरी सफिक्स और सेकेंडरी सफिक्स। प्राइमरी सफिक्स मतलब नेचर ऑफ बॉन्ड के बेसिस पे, बताइए सिंगल बॉन्ड है हर जगह यहाँ पे, तो प्राइमरी सफिक्स हो जाएगा पेंटेन, ठीक है। और सेकेंडरी सफिक्स होता है फंक्शनल ग्रुप के बेसिस पे, फंक्शनल ग्रुप यहाँ पे है ही नहीं तो सेकेंडरी सफिक्स कुछ नहीं हुआ, तो इसका नाम हो गया टू मिथाइल पेंटेन। समझ में आया कि नहीं आया ये बात? अभी और एग्जाम्पल करेंगे तो और अच्छे से क्लियर होगा। अब कोई बच्चा, अब मान लीजिए यहाँ पे नोमेनक्लेचर इधर से कर दिया, वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है, तो उस केस में यहाँ पे क्या हो जाता, ये जो मिथाइल ग्रुप है ये चौथे नंबर पर प्रेजेंट है, तो ये हो जाता फोर मिथाइल। अब यहाँ पे एक ही कंपाउंड का दो नाम तो हो नहीं सकता है, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, ये वही रूल वहाँ पे लिखा हुआ था कि आपको नंबरिंग उस दिशा में करना है जहाँ पे ये सबसे पास हो, ठीक है। आप यहीं से स्टार्ट करिए नंबरिंग, क्यों? क्योंकि यहाँ से ये जो सब्स्टिट्यूएंट था ये क्लोज, मतलब काफ़ी करीब था। जहाँ पे सब्स्टिट्यूएंट होता है, जहाँ पे डबल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड सबसे करीब हो, या फिर जहाँ पे फंक्शनल ग्रुप सबसे करीब हो, वहीं से हम नंबरिंग स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो इस साइड में ये करीब पड़ रहा था इसलिए हम यहाँ से नंबरिंग स्टार्ट किए। अगर यही सी एच थ्री यहाँ ना होके अगर यहाँ हो रहा होता तो हम नंबरिंग इस साइड से करते, वन टू थ्री, ठीक है। चलिए, तो उम्मीद करते हैं अब आपको क्लियर हो रहा होगा। वापस आते हैं रूल टू पे। वही बात यहाँ पे लिखा हुआ था कि बिगिन कीजिएगा वहीं पे जहाँ पे सब्स्टिट्यूएंट या फिर फंक्शनल ग्रुप लगा हुआ हो, ठीक है, वहीं से नंबरिंग करना स्टार्ट कीजिएगा। क्लियर है रूल टू? ठीक, चलिए आगे बताया है रूल थ्री कि अल्कीन्स और अल्काइन के केस में आप डबल, इसको हमसे लिख करके ही दिखा देते हैं, पढ़ेंगे तो आपको समझ में नहीं आएगा। ये एग्जाम्पल हमने देख लिया, दूसरा भी हमने देख लिया, तीसरा। सबसे पहले यहाँ पे आप लॉन्गेस्ट, रूल वन क्या बोलता है, लॉन्गेस्ट चेन आइडेंटिफाई कीजिए। लॉन्गेस्ट चेन अगर हम यहाँ से काउंट करें तो एक दो तीन चार पाँच छः, छः का बन रहा है चेन। लेकिन हमें पता है कि चेन हम ऐसे भी देख सकते हैं, ये कितना नंबर का चेन बन रहा है, तो एक दो तीन चार पाँच छः सात, हाँ ये हमें मिला लॉन्गेस्ट चेन। हमें सीधा नहीं लेना है जब, बल्कि ऐसे लेना है, ठीक है, ये चेन हमें देखना है। चलिए तो ये हमें मिली, और ऐसे देखेंगे तो ये तो चार ही Carbon का चेन बन रहा है, एक दो तीन चार, तो ये तो लॉन्गेस्ट चेन नहीं हुआ, लॉन्गेस्ट चेन हमारा ऐसे हुआ। तो अब इसका नंबरिंग कर दीजिए, तो नंबरिंग एक दो तीन चार पाँच छः सात ऐसे करके हम नंबरिंग कर दिए। अब किसी के मन में ये डाउट आएगा कि नंबरिंग इधर से क्यों नहीं किए, one two three four five six करके सिक्स सेवन इधर से नंबरिंग क्यों नहीं किए, तो इसलिए क्योंकि यहाँ पे जो ये हमें सब्स्टिट्यूएंट दिख रहा है वो इधर से सबसे करीब पड़ रहा है, क्लोजेस्ट पड़ रहा है, ठीक है, इसलिए हम नंबरिंग इस दिशा से किए one two three four five six seven. बात का गहराई समझ रहे हैं यहाँ तक? चलिए सेवन हो गया, इसका मतलब हमें यहाँ पे रूट वर्ड मिल रहा है hept, H E P T hept, ठीक है। अब बारी है प्रेफिक्स लगाने का। प्रेफिक्स इस सब्स्टिट्यूएंट के बेसिस पे लगेगा। इसका क्या नाम है, तो मिथाइल। कितने नंबर पे प्रेजेंट है ये मिथाइल, तो आप बोलेंगे तीसरे Carbon में ये लगा हुआ है, तो थ्री मिथाइल हेप्ट। और बारी है अब सफिक्स लगाने का, वो नेचर ऑफ बॉन्ड के बेसिस पे लगता है, तो हर जगह सिंगल बॉन्ड दिख रहा है तो हेप्टेन। फंक्शनल ग्रुप कोई है क्या, नहीं है, तो यहाँ पे और कोई सफिक्स और नहीं होगा, तो थ्री मिथाइल हेप्टेन ये हो गया इसका I U P A C name. समझे कि नहीं कैसे हम नेमिंग किए। चलिए एक और एग्जांपल देखते हैं और अच्छे से क्लियर होगा। इसका नेमिंग करते हैं। सबसे पहले रूल वन क्या बोलता है, आप लॉन्गेस्ट चेन आइडेंटिफाई कीजिए, तो ये तो सीधा एक ही चेन दिया हुआ है, लॉन्गेस्ट चेन आइडेंटिफाई हो गया। रूल टू बोलता है कि आप इसका नंबरिंग कीजिए। नंबरिंग कहाँ से करेंगे, वहीं से बिगिन कीजिए जहाँ से सब्स्टिट्यूएंट पास हो, या फिर डबल बॉन्ड या फिर ट्रिपल बॉन्ड पास पड़े, या फिर कोई फंक्शनल ग्रुप पास पड़े। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं यहाँ पे डबल बॉन्ड है, तो नंबरिंग हम इस दिशा से करेंगे क्योंकि यहाँ से ये डबल बॉन्ड पास पड़ेगा। बात अगर यही समझ रहे हैं, तो ये one two three four five इधर से नंबरिंग कर दिए। इधर से करेंगे नंबरिंग तो गलत हो जाएगा, ठीक है। चलिए नंबरिंग करने के बाद हमें रूट वर्ड मिल गया, यहाँ पे पाँच Carbon है तो पेंट, ये हमें रूट वर्ड मिल गया। अब बारी है यहाँ पे क्या लगाने का, प्रेफिक्स लगाने का। अब यहाँ पे हमें कोई सब्स्टिट्यूएंट दिख नहीं रहा है तो प्रेफिक्स यहाँ पे कुछ होगा नहीं। अब बारी है सफिक्स लगाने का। सफिक्स लगता है नेचर ऑफ बॉन्ड के बेसिस पे, तो नेचर ऑफ बॉन्ड यहाँ पे हमें डबल बॉन्ड दिख रहा है तो नेचर ऑफ बॉन्ड होगा, उसके बेसिस पे सफिक्स हो गया ईन।
ठीक है। अब यहाँ पे कुछ और भी आपको डालना है। ये जो बॉन्ड है वो किस Carbon पे प्रेजेंट है, तो वन और टू के बीच में प्रेजेंट है ना, तो वन और टू में से जो लोएस्ट नंबर है वन, वो हम लिखेंगे यहाँ पे। तो पेंट एक्स डैश यहाँ पे वन और फिर डैश इन, मतलब पेंट और एक नंबर पे है इन, डबल बॉन्ड। इस तरीके से नेमिंग कर देंगे हम इसका। अब यहाँ पे बहुत सारे लोग क्या करते हैं, इसको एक अलग तरीके से भी लिखते हैं। वो क्या करते हैं, बीच में वन ना देके आगे में वन दे देते हैं, वन पेंटीन, इस तरीके से लिखते हैं। तो ये भी राइट है, ठीक है। आप कहीं भी अगर देखें पेंट वन इन कोई लिखा है या फिर वन पेंटीन लिखा है, दोनों का मीनिंग एक ही है, आपका मर्जी है, आप चाहे तो ऐसे लिखे या फिर ऐसे लिखे, दोनों ही करेक्ट है, ठीक है। चलिए, तो ये एग्जाम्पल बहुत इंपॉर्टेंट है, इस टाइप का बोर्ड एग्जाम में आता है नेमिंग करने के लिए। एक बार आपके बोर्ड एग्जाम में, CBSE का बोर्ड एग्जाम में पूछा गया था ये क्वेश्चन, आपको दिया हुआ था C H three bond C H two, फिर बॉन्ड सी एच, फिर इधर डबल बॉन्ड था और इधर था सी एच टू, और बोले थे इसका I U P S C name लिख के दिखाओ। तो अब तो आपको आता है कैसे लिखेंगे। सबसे पहले आप रूल वन फॉलो करेंगे, लॉन्गेस्ट चेन आइडेंटिफाई कीजिए, तो यहाँ पे यही हो गया लॉन्गेस्ट चेन, ठीक है। रूल टू बोलता है कि आप नंबरिंग कीजिए। नंबरिंग कहाँ से करेंगे, जहाँ से सब्सटीट्यूएंट या फिर डबल बॉन्ड या फिर ट्रिपल बॉन्ड या फिर फंक्शनल ग्रुप ये पास पड़े, तो ये इस साइड से अगर नंबरिंग करेंगे तो ये पास पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ से नंबरिंग कर देते हैं one two three four. Numbering करने के बाद फोर मिल गया तो हमें यहाँ पे रूट वर्ड मिल रहा है ब्यूट, ठीक है। और प्रेफिक्स तो कुछ होगा नहीं, सफिक्स अगर हमें लगाना है तो वो होगा नेचर ऑफ बॉन्ड के बेसिस पे। डबल बॉन्ड है तो इन होगा, और कहाँ पे डबल बॉन्ड, वन और टू के बीच में, तो इसका जो लोएस्ट नंबर है वन, वो हम यहाँ पे दे देंगे, ब्यूट वन इन, ये हो गया इसका I U P S C name. आप क्या तो ऐसे लिखें या फिर वन ब्यूटीन, आप ऐसे भी लिख सकते हैं, ये भी राइट होगा। बात अगर आई समझ रहे हैं। चलिए एक और एग्जाम्पल ट्राई कीजिए और अच्छे से क्लियर होगा। इसका नेमिंग करते हैं। रूल वन लॉन्गेस्ट चेन दिख गया हमें डायरेक्ट। रूल टू नंबरिंग करना है। नंबरिंग इधर से करे कि इधर से करे, तो यहाँ पे हमें एक फंक्शनल ग्रुप दिख रहा है ओ एच, समझ रहे हैं? तो नंबरिंग हमें इस दिशा से करना पड़ेगा। तो यहाँ पे एक पहला Carbon, ये दूसरा Carbon, ये तीसरा Carbon. रूट वर्ड हमें यहाँ पे मिल गया प्रॉप, ठीक है, तीन Carbon से प्रॉप आ गया। अब चाहिए प्रेफिक्स, कोई सब्स्टिट्यूएंट है यहाँ पे नहीं है तो प्रेफिक्स कुछ होगा नहीं। अब हमें लगाना है सफिक्स। सफिक्स के लिए नेचर ऑफ बॉन्ड के बेसिस पे देखिए जो है सिंगल बॉन्ड है यहाँ पे, तो ये क्या हो जाएगा प्रोपेन। अब यहाँ पे चीज़ नोटिस करने वाला है, देखिए P R O P A N E. अब जैसे ही यह फंक्शनल ग्रुप आता है ना, तो हम ये लास्ट का ई लेटर जो है उसको हटा देते हैं, प्रोपेन तक जाएंगे और ये लास्ट जो ओ एच है उसके बदले में हम क्या डालेंगे, ओ एल, प्रोपानॉल। अब ये ओ एल कहाँ से पता चला, तो इसके लिए वो ये टेबल में लिखा हुआ था, ये देखिए यहाँ पे जो आप ये टेबल देख रहे हैं, ये देखिए, अगर फंक्शनल ग्रुप ये है तो सफिक्स हम ओ एल यूज़ करेंगे। अगर functional group bond C H O है तो फंक्शनल तो सफिक्स यूज़ होगा ए एल, ठीक है। ऐसा कोई फंक्शनल ग्रुप है तो ओ एन ई और C double O H functional group है तो ओइक एसिड, ठीक है। तो यहाँ से हम ओ एल यूज़ कर रहे हैं। तो ये तीनों ही टेबल आपको अच्छे से याद होना चाहिए, समझ रहे हैं कि नहीं समझ रहे हैं? चलिए तो वापस आते हैं, फिर से इसका नंबरिंग करते हैं। वन टू थ्री, तीन Carbon के बेसिस पे नाम हुआ प्रॉप, और यहाँ पे हमें एक ओ एच दिख रहा है, और nature of bond primary suffix पहले लगा दीजिए नेचर ऑफ बॉन्ड के बेसिस पे, तो प्रोपेन। ई नहीं लिखेंगे क्योंकि यहाँ पे एक फंक्शनल ग्रुप है, इसलिए हम यहाँ पे ई हटा के क्या करेंगे, ओ एल करेंगे। अगर यहाँ पे ओ एच ना हो के सी एच ओ होता अगर, तो ओ एल ना लिख के हम क्या लिख रहे होते हैं, ए एल लिख रहे होते हैं। ई सब में हटेगा, ठीक है। जैसे ही फंक्शनल ग्रुप आ जाता है वैसे ही नाम का जो ई है, ठीक है, वो हट जाता है। ई तो सब में होगा, या फिर ई ई एन ई हो, या फिर वाई एन ई हो, या फिर ए एन ई हो, ई तो सब केस में आता है ना। तो फंक्शनल ग्रुप अगर होता है कभी भी तो ये ई को हम हटा देते हैं, लास्ट वाले ई को, और ए एल लगा देते हैं फंक्शनल ग्रुप के बेसिस पे। A L, O L, oic acid जो भी होगा वो लगा देंगे, ठीक है, या फिर ओ एन ई। चलिए तो फाइनल अगर हम इसका नाम देना चाहें तो कैसे देंगे, तो नंबरिंग वन टू थ्री किए तो रूट वन मिल गया prop, nature of bond single bond है तो ए एन ई तो नहीं लिखेंगे, ई के बदले में हम इसका ओ एल लिखेंगे, ठीक है। अब ये भी कहाँ पे प्रेजेंट है, तो पहले नंबर Carbon पे प्रेजेंट है, तो हम प्रोपेन वन ऑल ऐसे दे देंगे, ठीक है, ये हो जाएगा इसका नाम। इसको आप चाहे तो सिंपली कैसे भी लिख सकते हैं, one propanol, P R O P A N O L, ऐसे भी लिख सकते हैं, ऐसे भी लिख सकते हैं, दोनों ही सही है। या फिर बहुत जगह सिंपली इसको प्रोपानॉल भी सीधा लिखा जाता है, क्योंकि प्रोपानॉल लिखने से भी क्लियर है कि इसमें एक ही ओ एच है। जब लंबा चेन होता है तब ये नंबरिंग करना ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, इतना छोटा चेन में वन हम कभी-कभी अवॉइड भी कर देते हैं, ठीक है। चलिए एक और एग्जांपल देखिए, इसका नेमिंग कीजिए, इसका कैसे होगा। रूल वन, लॉन्गेस्ट चेन यही है। रूल टू, नंबरिंग करना है, नंबरिंग उस दिशा से करेंगे जहाँ पे कोई फंक्शनल ग्रुप है, तो यहाँ पे हमें फंक्शनल ग्रुप दिख रहा है डायरेक्ट, तो इस दिशा से नंबरिंग करेंगे। तो इतना छोटा है तो इसका नंबरिंग वन टू, ठीक है। इससे पता चल गया इसका रूट वर्ड है eth, E T H. Nature of bond समझ में आ रहा है, सिंगल बॉन्ड है तो इथेन, ई तो नहीं होगा, ई के बदले हम क्या डालेंगे, इसका suffix, C double O S का सफिक्स क्या होता है, तो उस टेबल से हमें दिख रहा है ओइक एसिड, इथेनोइक एसिड इसका नाम हो जाएगा, ठीक है, यही हो जाएगा इसका आंसर। चलिए इसका ट्राई कीजिए, इसमें भी हमें फंक्शनल ग्रुप दिख रहा है सी एच ओ, अब नेमिंग कीजिए तो इसका नंबरिंग वन टू हो गया, टू से पता चल गया एथ, ठीक है। Nature of bond single bond ही है तो इथेन, ई तो नहीं लिखेंगे लास्ट में, ई के बदले में इसका सफिक्स लगाएंगे आल, इथेनॉल हो जाएगा इस ना, इसका नाम, समझेगी नहीं। चलिए ऐसा ही एक हम क्वेश्चन आपको देते हैं, आप इसका नेमिंग कीजिए, ये आपका बोर्ड एग्जाम में आ चुका है। C H three, C H two, C H O, इसका नेमिंग करके दिखाइए। तो आप बोलेंगे सिंपल है, यहाँ से हम नंबरिंग करते हैं वन टू थ्री, तो प्रॉप पता चल गया, prop nature of bond single है तो प्रोपेन, ई नहीं लिखते हैं लास्ट में, ई के बदले में इसका सफिक्स आल, प्रोपानाल हो जाएगा इसका नाम, ठीक है। चलिए इसका न, इसका नेमिंग कीजिए। अब यहाँ पे सबसे पहले आप फंक्शनल ग्रुप आइडेंटिफाई कीजिए, तो आप बोलेंगे फंक्शनल ग्रुप बीच में सी ओ दिख रहा है तो यही फंक्शनल ग्रुप है, ठीक है। नंबरिंग करना है हमें, rule one nature longest chain तो यही हुआ, ठीक है। नंबरिंग करना है रूल टू के हिसाब से, तो इधर से नंबरिंग करें कि इधर से करें, तो इधर से करेंगे तो ये फंक्शनल ग्रुप पास पड़ेगा, तो इधर से हम नंबरिंग करेंगे, ठीक है। वन टू थ्री फोर, तो फोर से पता चल गया ब्यूट हो जाएगा इसका रूट वर्ड, ठीक है। नेचर ऑफ बॉन्ड सिंगल है तो ब्यूटेन, यहाँ तक ई नहीं लिख रहे हैं, ठीक है। इसके बेसिस पे सफिक्स क्या आएगा, टेबल देख के अगर आप बोले तो आप बोलेंगे ओन आ जाएगा इसका सफिक्स, ठीक है, ब्यूटानोन। और ये कितने नंबर पे प्रेजेंट है फंक्शनल ग्रुप, तो दूसरे नंबर पे है, तो आगे आप यहाँ पे टू ब्यूटानोन लगा दीजिए। आप चाहे तो ऐसे लिख सकते थे या फिर आप इसको ब्यूट ब्यूटेन तक जाते फिर टू और ओ एन ई ऐसे भी लिख सकते थे, ठीक है। चलिए फिर एक और एग्जांपल ट्राई करते हैं और अच्छे से क्लियर होगा। ये देखिए इसका नाम बताइए क्या होगा। आ, सबसे पहले लॉन्गेस्ट चेन, तो यही हो गया लॉन्गेस्ट चेन। नंबरिंग करना है तो नंबरिंग के लिए हमें यहाँ पे एक सब्स्टिट्यूएंट सी एल दिख रहा है, तो इधर से नंबरिंग करना स्टार्ट करेंगे वन टू थ्री फोर, ठीक है। तो फोर से पता चल गया इसका रूट वर्ड ब्यूट होगा, ठीक है। नेचर ऑफ बॉन्ड सिंगल है तो ब्यूटेन, ठीक है। कोई फंक्शनल ग्रुप नहीं है तो इसलिए हम यहाँ पे ई लिख दिए, ठीक है। अब बारी है इसका प्रेफिक्स लगाने का, तो प्रेफिक्स हमें यहाँ पे दिख रहा है सी एल, सी एल का नाम क्या होता है, क्लोरो, ठीक है, C H L O R O, उस टेबल से हम लिख रहे हैं देख के, ठीक है। तो क्लोरो हो गया, और वो भी ये जो क्लोरीन है वो किस Carbon में अटैच्ड है, वन में, ठीक है। तो वन क्लोरो ब्यूटेन ये इसका नाम हो जाएगा, समझे कि नहीं। चलिए अगर यही क्लोरीन मान लीजिए ये ऐसा दिया होता है C H three C H और इधर दे देते हैं सी एल और इधर देते हैं सी एच टू और इधर सी एच थ्री, ठीक है। मान लीजिए अब इस तरीके से दिया हुआ है, इसका नेमिंग कैसे होगा, तो आप बोलेंगे लॉन्गेस्ट चेन तो यही है, नंबरिंग करना है तो इधर से नंबरिंग करें कि इधर से करें, तो आप बोलेंगे इधर से करेंगे तो ये जो सब्स्टिट्यूएंट है ये करीब पड़ेगा, तो वन टू थ्री फोर इधर से नंबरिंग किए, फोर से पता चल रहा है ब्यूट, सिंगल बॉन्ड है तो ब्यूटेन, प्रेफिक्स डालने का बारी आया अब, तो सी एल के लिए प्रेफिक्स होता है क्लोरो, उस टेबल में हम याद कर चुके हैं, ठीक है। और क्लोरीन कितना नंबर पर प्रेजेंट है, दूसरे Carbon पर प्रेजेंट है, तो टू क्लोरो, टू क्लोरोब्यूटेन ये इसका नाम हो जाएगा I U P A C name. समझे इतना? चलिए अब आपको काफ़ी हद तक क्लियर हुआ होगा।
इतना अगर आप कर लेते हैं तो आप तो सारा चीज़ कर पाएंगे क्लास टेन लेवल तक। अभी भी बहुत एडवांस चीज़ भी है इसमें, वो आपको क्लास इलेवन ट्वेल्व में सीखने को मिलेगा। टेन तक इतना चीज़ सफिशिएंट है, ठीक है। क्वेश्चंस का तो एंड नहीं है। ये देखिए, write the structural formula of, अब देखिए नाम आपको दिया है, अब बोलेंगे स्ट्रक्चर बना के दिखाओ। अभी तक क्या हो रहा था, स्ट्रक्चर दे रहे थे और आपको नाम लिखना होता था। अब नाम दे रहे हैं, स्ट्रक्चर लिखना है आपको, बनाना है। चलिए बनाने की कोशिश करते हैं। प्रोपानोल, ओ एल से समझ में आ रहा है। देखिए नाम स्ट्रक्चर कैसे बनाते हैं। प्रॉप है, तीन Carbon आप बना दीजिए, एक दो तीन। ए एन से भी समझ में आ रहा है सिंगल बॉन्ड होगा, ठीक है। फिर ओ एल लिखा हुआ है तो अल्कोहल एक फंक्शनल ग्रुप होगा, तो बॉन्ड ओ एच आप इसमें लगा दीजिए, ठीक है। बस सारा काम हो गया। अब बचा हुआ जो भी खाली हाथ है उसमें हाइड्रोजन फिल कीजिए। इस Carbon का एक हाथ ऑलरेडी इंगेज्ड है, तीन हाथ खाली है, तो उस तीनों हाथ में आप ऐसे ऐसे करके एच लगा दीजिए, ठीक है। फिर इस Carbon का दो हाथ है तो एक हाथ में हाइड्रोजन और एक हाथ में हाइड्रोजन। इस Carbon का भी दो हाथ है तो और एक हाथ में हाइड्रोजन और एक हाथ में हाइड्रोजन पकड़ा दीजिए। यही बन गया स्ट्रक्चर प्रोपानोल का। इतना ही काम करना है, ठीक है। चलिए इस क्वेश्चन को ट्राई कीजिए। प्रोपानोइक एसिड, समझ में आ रहा है कुछ? प्रॉप है तो तीन Carbon हम बना दिए, ए एन से समझ में आ रहा है सिंगल बॉन्ड होगा, ठीक है। ओइक एसिड है तो यहाँ पे हम ओइक एसिड का फंक्शनल ग्रुप लगा देते हैं, double bond O O H, C double O H, ठीक है। अब बचा हुआ खाली हाथों में आप हाइड्रोजन फिल कीजिए, एक दो तीन एच एच एच, फिर इसका एक दो एच और एच, इस Carbon का भी एक दो एच और एच, इस Carbon का एक दो तीन चार हाथ ऑलरेडी इंगेज है, उसमें एच नहीं लगेगा। यही हो गया इसका स्ट्रक्चर, ठीक है। और तीसरा है क्लोरोप्रोपेन, समझ में आ रहा है? प्रॉप है तो एक दो तीन, एन है सिंगल बॉन्ड है, ठीक है। क्लोरो है तो क्लोरीन कहीं पे लगाना है, तो आप चाहे तो क्लोरीन यहाँ लगा दीजिए, यहाँ लगा दीजिए, तीन ही Carbon है, ठीक है। तो आप यहाँ से भी नंबरिंग करेंगे, यहाँ से भी नंबरिंग करेंगे तो एक ही आएगा। तो हम क्या करते हैं, C bond C bond C, चलिए आगे लगा देते हैं, इधर लगा देते हैं क्लोरो, ठीक है। और बचा हुआ खाली हाथ में आप हाइड्रोजन भर दीजिए। तो समझे कि नहीं? अगर इस टाइप का क्वेश्चन भी आए तो आप कर लेंगे, नाम देख के स्ट्रक्चर कैसे बनाया जाता है। चलिए ये भी हो गया। आगे देखते हैं आगे क्या है। आगे यहाँ पे हम एक टेबल दे रखे हैं, यहाँ पे कुछ कंपाउंड, Carbon Compounds का नाम दिया हुआ है। ये बस आप एक रेफरेंस के लिए देख सकते हैं, बाकी आपको यहाँ से कुछ याद नहीं करना है, ठीक है। चलिए अब आप वापस आते हैं एनसीईआरटी टेक्स्ट बुक पे। यहाँ पे जितना भी हम क्वेश्चन दिए थे इसको आप एक अलग से कॉपी में नोट डाउन करके रख लेंगे, ठीक है। ये आपको बाद में रिवाइज करने में हेल्प करेगा काफ़ी।
इसका नाम कैसे किए और ये सब क्वेश्चंस आप अच्छे से एक नोट्स बना के रख लीजिए, ठीक है। चलिए, तो ये देखिए हम वापस आ गए हैं एनसीईआरटी टेक्स्ट बुक पे। यहाँ पे जो रूल्स है वो काफ़ी शॉर्टकट तरीके से निपटा दिया गया है, पढ़ते तो ज़्यादा समझ में आता नहीं बस। और एक यहाँ पे एक टेबल दे दिए और कुछ कुछ नाम यहाँ पे किए हैं, ठीक है। चलिए कुछ क्वेश्चंस कर लेते हैं यहाँ पे। और इस टेबल में जितना भी यहाँ पे जो स्ट्रक्चर दिया हुआ है ये सब का नाम आप खुद से भी इजीली लिख सकते हैं, ठीक है। चलिए यहाँ पे आप क्वेश्चंस कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन है ये, how many structural isomers can you draw for pentane. Pentane का कितना आइसोमर्स आप बना सकते हैं? तो पेंटेन में चार, सॉरी पाँच Carbon होता है। तो चलिए बनाने की कोशिश करते हैं। ये हो गया पहला स्ट्रक्चर, स्केलेटन स्ट्रक्चर, हाइड्रोजन तो फिल कर ही लेंगे। दूसरा स्ट्रक्चर अगर हम बनाना चाहें तो कैसा बनेगा, एक दो तीन चार, चौथा में क्या करते हैं कि यहाँ से ब्रांच कर देते हैं, ये एक सी और ये एक सी, ये हो गया दूसरा स्ट्रक्चर, ठीक है। तीसरा स्ट्रक्चर हम बनाना चाहे, एक दो तीन, हम एक यहाँ सी लगा देते हैं, एक यहाँ सी लगा देते हैं, हो गया पाँच Carbon. ये तीन स्ट्रक्चर। और अगर हम कोई बनाए तो बाकी बनाएंगे तो सब एक ही जैसा बन जाएगा, पहले का तीन जैसा ही, ठीक है। तो इसका तीन आइसोमर्स पॉसिबल है, ठीक है। और स्ट्रक्चर ऐसा रहेगा, हाइड्रोजन फिल करना है तो देखिए इसका एक हाथ ऑलरेडी इंगेज्ड है, आप क्या तो तीन हाथ बना के ऐसे करके हाइड्रोजन दिखाए, या फिर आप सिंपली शॉर्टकट भी कर सकते हैं। सिंपली हम क्या करते हैं कि हम यहाँ पे एच थ्री लिख दे, लिख देते हैं, ठीक है। इस Carbon का दो हाथ है ऑलरेडी इंगेज्ड, तो हम क्या करेंगे एच टू, तो सी एच टू यहाँ पे डाल देंगे, इसका भी एच टू, इसका भी एच टू, इसका एक हाथ ही इंगेज है तो इसमें हम एच थ्री डालेंगे, ठीक है। इसमें कितना डाले बोलिए, तो आप बोलेंगे एच थ्री डाल दीजिए। इस Carbon का दो हाथ है तो दो खाली है तो दो एच, ठीक है। इस Carbon का एक दो तीन हो गया तो एक एच खाली है तो एक हाथ खाली है तो उसमें एच, इसका एच थ्री, इस Carbon का एक ही है तो एच थ्री, ठीक है। इस तरीके से भी हाइड्रोजन फिल करते हैं हम। इसका फिल करके बताइए तो आप बोलेंगे इस Carbon का एक ही हाथ दिख रहा है तो एच थ्री लगाइए, इस Carbon का एक ही दिख रहा है तो एच थ्री लगाइए, इसमें भी एच थ्री, इसमें भी एच थ्री क्योंकि एक ही दिख रहा है। इस Carbon का चारों हाथ इंगेज है तो इसमें एक भी एच नहीं लगेगा, बस ये इस तरीके से फिल कर देंगे हम, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन देखिए, लिखा है कि what are the two properties of carbon which lead to the huge number of carbon compounds we see around us. Carbon का कौन सा वो दो प्रॉपर्टी है जिसके कारण इतना सारा कंपाउंड वो बनाता है? तो वही पहला प्रॉपर्टी क्या है, कैटिनेशन, और दूसरा प्रॉपर्टी है टेट्रावैलेंसी। बस यही दो आपको लिख देना है, ठीक है। Three, what will be the formula and electron dot structure of cyclopentane. Cyclopentane का फॉर्मूला भी बताना है, इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर भी बताना है। तो साइक्लो है, साइक्लो के केस में हम जनरल फार्मूला से तो नहीं निकाल सकते हैं, ठीक है, अल्केन का। हम क्या करते हैं, पहले इसका स्ट्रक्चर बना लेते हैं। पेंट है तो पाँच Carbon होगा, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है। और एन है यानी सब में सिंगल बॉन्ड होगा, अब है हाइड्रोजन फिल करने का बारी, तो इस Carbon का दो हाथ है तो दो हाथ में हाइड्रोजन हाइड्रोजन, उसी तरीके से इसका भी दो हाथ में हाइड्रोजन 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 हाइड्रोजन, इसका भी हाइड्रोजन हाइड्रोजन, इसका भी हाइड्रोजन हाइड्रोजन। फार्मूला लिखना है तो सी फाइव है, हाइड्रोजन कितना है काउंट कर लीजिए तो दस है, सी फाइव एच टेन, ये हो गया इसका फार्मूला। अब बारी है इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर बनाने का, तो इसको देख के हम इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर बना सकते हैं। Carbon है, जहाँ जहाँ पे बॉन्ड है वहाँ वहाँ पे electrons होगा, ठीक है। तो यहाँ पे एक Carbon का इलेक्ट्रॉन, यहाँ पे एक, यहाँ पे एक, यहाँ पे एक होना है, तो उसी तरीके से हम इधर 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 दे देते हैं, ठीक है। फिर वैसे ही एक और Carbon, एक और Carbon, एक और Carbon और एक और Carbon, सबका दे दीजिए उसी तरीके से। इधर बनाएंगे तो काफ़ी गंदा हो जाएगा, देखिए, ठीक है। बॉन्ड के हिसाब से हम देते जाएंगे। फिर अब हाइड्रोजन देना है, इधर एक हाइड्रोजन है तो इधर हाइड्रोजन और हाइड्रोजन का ये इलेक्ट्रॉन दिखा दीजिए, इधर हाइड्रोजन है तो इधर हाइड्रोजन एक इलेक्ट्रॉन, ठीक है। फिर इधर, इधर एक हाइड्रोजन है तो उसके लिए यहाँ पे और एक इलेक्ट्रॉन, ताकि आप ऐसे करके शेयरिंग करेंगे ये हाइड्रोजन फुलफिल होगा। Carbon का जब शेयरिंग करवाएंगे तो इसका एक इलेक्ट्रॉन, इस हाइड्रोजन का एक इलेक्ट्रॉन, इस Carbon का एक इलेक्ट्रॉन और इस Carbon का एक इलेक्ट्रॉन, चार ऐसे करके वो शेयर कर लेगा, ठीक है। इसी तरीके से सबका कर लेंगे, समझे। आप ये इमेज देख लीजिए, फाइनल जब बनाएंगे तो इस तरीके से आपको आंसर मिलेगा। चलिए तो ये आप पे छोड़ते हैं, ये आप कर लीजिएगा। आगे मूव करते हैं अगले क्वेश्चन पे, नंबर फोर लिखा है कि draw the structure for the following compound. Structure draw करना है इथेनोइक एसिड, बताइए तो कर लेंगे इजीली। एथ है तो दो Carbon, और देखिए इथेनोइक एसिड है यहाँ पे। अब ये ज़रा सोचने वाला बात है, इथेनोइक एसिड इसका जो फंक्शनल ग्रुप होता है ना सी डबल ओ एच होता है, तो एक Carbon तो इधर ही आ जाता है, ठीक है। तो ये जो एक Carbon है यही मतलब डबल ओ एच वाला है, ठीक है। तो इसको जब हम स्ट्रक्चर बनाएंगे तो एक Carbon ऐसे दिए, एक carbon C double O H, यहाँ पे डबल ओ एच ऐसे ना लिख के हम क्या करते हैं थोड़ा खोल के बनाते हैं, क्योंकि हमें स्ट्रक्चर बनाने बोला है, ठीक है। तो डबल बॉन्ड ओ फिर बॉन्ड ओ एच ऐसे बना देंगे, ठीक है। और हाइड्रोजन फिल करना है तो बचा हुआ तीन हाथ में आप हाइड्रोजन फिल कर दीजिए। बस यही हो गया स्ट्रक्चर इथेनोइक एसिड का। अब आप सोच रहे होंगे कि ये कैसे पता चले कि कहाँ पे कैसे बनेगा, तो इसके लिए तो टेबल यहाँ पे दिया ही हुआ था ना, ये जो फंक्शनल ग्रुप का टेबल हम यहाँ पे देखे थे ये रहा। इस टेबल से आप रेफरेंस ले सकते हैं कि ऐसा स्ट्रक्चर होता है, ऐसा स्ट्रक्चर होता है, ऐसा स्ट्रक्चर होता है और ऐसा स्ट्रक्चर होता है। या फिर हम आपको जो टेबल दिए थे सफिक्स वाला उसमें भी बनाया बताया हुआ था, ठीक है। चलिए फिर नेक्स्ट है हमें ब्रोमोपेंटेन का स्ट्रक्चर बनाना है। तो पेंट है पाँच Carbon, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है। एन है, सिंगल बॉन्ड है, ब्रोमो लिखा हुआ है, आगे कुछ नंबरिंग नहीं है तो हम वन मान के चलते हैं, पहले वाले Carbon में हम ब्रोमीन लगा देते हैं, ठीक है। ये हो गया ब्रोमोपेंटेन, और बचा हुआ में सब में आप हाइड्रोजन फिल कर दीजिए बॉन्ड काउंट कर करके, बस कर लेंगे इतना काम। चलिए फिर इसी में इस एक स्टार लगा हुआ है और स्टार लगा के नीचे पूछे हुए हैं कि are structural isomers possible for bromopentane, क्या इस ब्रोमोपेंटेन को आप अलग स्ट्रक्चर से भी बना सकते हैं? तो बिल्कुल बना सकते हैं। अभी जो हम एक स्ट्रक्चर बनाए हैं पहला वाला, वो हम क्या किए हैं, एक दो तीन चार पाँच दिए और यहाँ पे ब्रोमीन लगा दिए। हम इसको दूसरे तरीके से ऐसे बना सकते हैं, एक दो तीन चार पाँच, ब्रोमीन आप दूसरे नंबर पर लगा दीजिए, ये हो गया एक आइसोमर। फिर तीसरा स्ट्रक्चर आप बना सकते हैं, एक दो तीन चार पाँच, आप ब्रोमीन को तीसरे नंबर पर लगा दीजिए। और जब आप चौथे बनाने जाएंगे ना कि एक दो तीन चार पाँच, और आप चौथे नंबर पर अगर आप ब्रोमीन लगाने जाएंगे तो न, उस केस में क्या होगा, नंबरिंग इधर से हमें करना पड़ेगा, तो वन टू ये अल्टीमेटली दूसरा नंबर वाला ही काउंट होगा, ठीक है। मतलब ये स्ट्रक्चर से सेम हो जाएगा ये, तो ये दोनों एकदम सेम हो जाएगा, इसलिए हम इसको नहीं बनाएंगे, ठीक है, यही अलग होगा। तो तीन आइसोमर्स हम बना सकते हैं ब्रोमोपेंटेन का, समझे इतना। चलिए अगला है ब्यूटानॉन। ब्यूटानॉन का स्ट्रक्चर करना है तो ओ एन ई है, इसका होता है सी डबल बॉन्ड ओ और ऐसे करके होता है, मतलब ये जो सी ओ है ये बीच में आएगा। तो देखिए एक दो तीन चार, चार Carbon हम दे दिए और एक कहीं पे आप सी ओ दे दीजिए, ठीक है, बीच में, क्योंकि एंड में तो आ नहीं सकता, क्योंकि यहाँ पे भी बॉन्ड है यहाँ पे भी बॉन्ड है, इसे समझ में आ रहा है कि क्या तो इसमें लगेगा नहीं तो इसमें लगेगा, इन दोनों में तो लग नहीं सकता है, ठीक है। तो चार Carbon, एक दो तीन चार, इसमें हम दे देते हैं ओ, आप चाहते तो इसमें भी दे सकते थे, ठीक है। और बस आप हाइड्रोजन फिल कर दीजिए, एक दो तीन, एच एच और एच, इसमें भी एक एच और यहाँ पे एच, इसका चार हाथ ऑलरेडी फिल्ड है, इसका तीन हाथ में एच, ठीक है इतना। चलिए लास्ट है चौथा नंबर हेक्सानाल, आल से समझ में आ गया कि इसमें functional group C H O होगा। तो देखिए हेक्स है तो छः Carbon, एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है, और आल है तो क्या करते हैं डबल बॉन्ड ओ और यहाँ पे एच दे देते हैं, सी एच ओ, ठीक है, इसको खोल के बना दिए यहाँ पे। अब बस बचा हुआ हमें हाइड्रोजन फिल कर लेना है, वो तो कर ही लेंगे आप। चलिए तो ये हो गया क्वेश्चन नंबर फोर, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था, उम्मीद करते हैं आपको यहाँ पे काफ़ी कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ होगा। बस आपको यही सब प्रैक्टिस करना है, एग्जाम में यही सब क्वेश्चन आ सकता है और आ जाता है। Number five, how do you name the following, इसका नेम करना है। चलिए कुछ नहीं बोला है तो I U P S C name हम कर, कर देंगे।
यहाँ पे हमें दिख रहा है एक सब्स्टिट्यूएंट, नंबरिंग कर देते हैं यहाँ से वन और टू, ठीक है। दो Carbon है तो एथ हो गया, सिंगल बॉन्ड दिख रहे हैं तो इथेन हो गया, ई लिखे कि नहीं लिखे, फंक्शनल ग्रुप नहीं है तो हम यहाँ पे ई लिख देते हैं, ठीक है, इथेन। प्रेफिक्स लगाने का बारी है अब, प्रेफिक्स लगाने के लिए हमें यहाँ पे ब्रोमो दिख रहा है तो ब्रोमो इथेन। ब्रोमीन भी कितने नंबर पर प्रेजेंट है तो पहले नंबर पे है, तो वन ब्रोमो इथेन भी आप लिख सकते हैं या फिर सिंपली ब्रोमो इथेन भी लिख सकते हैं, वो आपका मर्जी है, ठीक है। दूसरा ये देखिए, इसका नेमिंग कीजिए, एक ही Carbon है यहाँ पे तो रूट वर्ड हो गया मेथ। फंक्शनल ग्रुप हमें यहाँ पे दिख रहा है डबल बॉन्ड ओ और एच, तो ए एन तो लगेगा ही, ई नहीं लिखेंगे, यहाँ पे आल हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे सी एच ओ जो है वो फंक्शनल ग्रुप है, ठीक है, मिथेनॉल, ये हो जाएगा इसका आंसर। ये क्वेश्चन देखिए, इसका नेमिंग कीजिए, तो ये, ये हो गया लॉन्गेस्ट चेन, यहाँ से नंबरिंग करेंगे क्योंकि यहाँ से ये ट्रिपल बॉन्ड पास पड़ेगा, one two three four five six, तो सिक्स से आ गया, क्या नाम हो जाएगा इसका, हेक्स। ट्रिपल बॉन्ड है तो वाई एन ई हेक्साइन होगा, और ये वन और टू के बीच में प्रेजेंट है तो वन छोटा है तो, अ, dash one dash, hex one yne ऐसे भी लिख सकते हैं, या फिर दूसरा तरीका क्या है इसका, वन हेक्साइन ऐसे भी लिख सकते हैं, तो जो मर्जी, दोनों ही राइट होगा, ठीक है। चलिए, तो इसका आंसर ये हो जाएगा। चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं अपना नेक्स्ट टॉपिक। नेक्स्ट टॉपिक है chemical properties of carbon compounds, ठीक है। छोटा सा इजी सा टॉपिक है लेकिन काफ़ी इंपॉर्टेंट एग्जाम के लिए, ठीक है। बहुत सारा क्वेश्चंस बनता है इस टॉपिक से। चलिए आराम आराम से स्टडी करते हैं। तो इस टॉपिक में हमें चार टाइप के रिएक्शंस पढ़ने हैं। सबसे पहला रिएक्शन है कॉम्बिनेशन रिएक्शन। देखिए लिखा हुआ है Carbon अपने सभी एलोट्रोपिक फॉर्म्स में क्या होता है कि ऑक्सीजन, कंबशन का मतलब होता है मतलब किसी चीज़ का जलना, ठीक है। तो Carbon जो है वो ऑक्सीजन में बर्न करता है और क्या फॉर्म करता है, Carbon डाइऑक्साइड रिलीज करता है with the release of heat and light. Carbon dioxide तो बनता ही है, साथ ही साथ बहुत ज़्यादा हीट भी रिलीज होता है और लाइट भी रिलीज होता है, ठीक है। तो पहला बात यहाँ पे जाने कि Carbon जब जलता है, यानी प-, Carbon का जब कंबशन होता है ऑक्सीजन में, हमेशा कंबशन के लिए क्या चाहिए होता है, ऑक्सीजन चाहिए होता है, ठीक है। तो क्या प्रोडक्ट मिलता है, Carbon डाइऑक्साइड मिलता है, ये तो मिलेगा ही मिलेगा, इसके साथ साथ हीट और लाइट भी रिलीज होता है, ठीक है। चलिए फिर अगला लाइन देखते हैं। इसमें लिखा है कि most carbon compounds also release a large amount of heat and light on burning.
सिर्फ Carbon जो है वो जल के Carbon डाइऑक्साइड हीट और लाइट तो रिलीज़ करता ही है, लेकिन ज़्यादातर जो Carbon Compounds है वो भी, इनको भी जब जलाया जाता है तो ये भी लार्ज अमाउंट ऑफ हीट और लाइट रिलीज़ करते हैं, ठीक है, ऑन बर्निंग। बस इतना सा लाइन के ऊपर एक बहुत ही अच्छा क्वेश्चन बन जाता है। आपसे एग्जाम में पूछेंगे कि why are carbon and its compounds used as fuels for most applications. Carbon और उसके कंपाउंड को क्यों हम लोग फ्यूल्स की तरह यूज़ करते हैं, तो रीज़न यही है क्योंकि Carbon और उसके जो कंपाउंड है वो ऑक्सीजन में बर्न करते हैं और Carbon डाइऑक्साइड गैस रिलीज़ करते हैं और साथ ही साथ लार्ज अमाउंट ऑफ हीट और लाइट रिलीज़ करते हैं, ठीक है। इसीलिए हम इसे एज अ फ्यूल यूज़ करते हैं, क्योंकि फ्यूल में हमें क्या चाहिए, जितना ज़्यादा हीट रिलीज़ हो उतना अच्छा हम फ्यूल मानते हैं, तो Carbon उसमें खरा उतरता है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन अगर आता है तो इसका आंसर आपको यहाँ से यहाँ तक लिख देना है, समझे कि नहीं, और इसके साथ ये इक्वेशंस भी डाल देंगे तो और भी अच्छा रहेगा। चलिए, ये जो कंबशन है, तो कंबशन एक क्या है, एक टाइप का ऑक्सीडेशन रिएक्शन है। ऑक्सीडेशन रिएक्शन मतलब इसमें ऑक्सीजन का एडिशन होता है, प्लस ऑक्सीजन होता है Carbon में, ठीक है। देखिए आप एग्जांपल से समझिए, देखिए यहाँ पे हमने एक Carbon लिया और उसमें, अ, उसका जब कंबशन करेंगे मतलब वो ऑक्सीजन को यूज़ करके जलेगा, इसका मतलब ये एक ऑक्सीडेशन रिएक्शन है। और जो प्रोडक्ट बन रहा है उसमें देखिए पहले था Carbon, अब इसमें ऑक्सीजन जुड़ गया, Carbon डाइऑक्साइड हो गया, तो ऑक्सीजन जुड़ रहा है इसलिए इसको हम क्या कहते हैं, ऑक्सीडेशन रिएक्शन कहते हैं। तो Carbon डाइऑक्साइड तो बन ही रहा है, इसके साथ साथ हीट और लाइट भी रिलीज हो रहा है, ठीक है। दूसरा आप मुझे ये पहचान के बताइए ये कौन सा कंपाउंड है, तो आप बोलेंगे सी एच फोर, इसको तो बहुत अच्छे से जानते हैं, इसको बोलते हैं मीथेन, ठीक है। तो मीथेन को जब ऑक्सीजन में बर्न करते हैं तो Carbon डाइऑक्साइड बनता है, प्लस वाटर वेपर के रूप में ये रिलीज़ हो जाता है, और प्लस हीट और लाइट तो सब हर बार रिलीज़ होगा, ठीक है। तीसरा है ये, इसका नाम क्या होगा, तो दो Carbon compound है तो एथ, और यहाँ पे ओ एच है और सिंगल बॉन्ड है तो इथेनॉल, इथेनॉल है ये, ठीक है। ये भी ऑक्सीजन में इसको जब बर्न करते हैं, इथेनॉल को सिंपली हम लोग अल्कोहल भी कहते हैं, ठीक है, मोस्ट कॉमन अल्कोहल, ठीक है। इसको जब ऑक्सीजन में बर्न करेंगे तो Carbon डाइऑक्साइड और वाटर वेपर तो रिलीज होगा ही, साथ में लार्ज अमाउंट ऑफ हीट और लाइट रिलीज होगा। तो आपको यहाँ पे बोला गया है कि जो लेटर टू रिएक्शन है, ये जो बाद वाला दो रिएक्शन है, इसको आप बैलेंस करके दिखाइए। चलिए बैलेंसिंग कर लेते हैं। इसमें हम देख रहे हैं कि एक Carbon है, एक Carbon है, हाइड्रोजन यहाँ पे चार है, हाइड्रोजन यहाँ पे दो है, तो इस दो को चार कैसे बनाएंगे, हम यहाँ पे टू लगा देंगे, ठीक है। हाइड्रोजन चार हो गया, ऑक्सीजन यहाँ पे है दो, इधर इस साइड है दो और दो चार, तो इसको चार बनाने के लिए हम यहाँ पे टू लगा देंगे। बस इस तरीके से ये बैलेंस हो गया। तीसरा आप ट्राई कीजिए बैलेंस करने का। देखिए अब चलिए इस इक्वेशन को बैलेंस करके देखते हैं। यहाँ पे हम देख रहे हैं कि Carbon कितना है, एक दो, यहाँ पे Carbon है एक, तो इसको दो लगा दीजिए, Carbon बैलेंस हो गया, ठीक है। अब क्या बैलेंस करना है, हाइड्रोजन। हाइड्रोजन यहाँ पे देखिए कितना है, तीन और दो पाँच और एक छः हाइड्रोजन है। इसको छः बनाने के लिए यहाँ पे हम तीन लगा देते हैं, तो थ्री टू ज़ा सिक्स हो जाएगा, हाइड्रोजन भी बैलेंस। अब है ऑक्सीजन बैलेंस करने का बारी।
ऑक्सीजन इस साइड में अगर हम देखें तो टू टू ज़ा फोर, फोर हो गया और थ्री, सेवन ऑक्सीजन है यहाँ पे टोटल। यहाँ पे एक ऑलरेडी है तो यहाँ पे अगर हम तीन लगा दें तो सिक्स और एक सेवन हो जाएगा। तो इस तरीके से ये बैलेंस हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब आगे यहाँ पे एक एक्टिविटी डिस्कस किया गया है। इस एक्टिविटी में बोला गया है कि आप कुछ Carbon Compounds लीजिए। तीन Carbon compound लेने को कहा गया है। एक है नेप्थलीन, दूसरा है कैम्फर यानी कपूर, तीसरा है अल्कोहल, ठीक है। और तीनों को लेने के बाद बर्न कीजिए अलग-अलग, और बर्न करने के बाद नेचर ऑफ फ्लेम, वो किस टाइप का आग से जलता है उसको आप ऑब्जर्व कीजिए। और ये भी नोट कीजिए कि कोई स्मोक, ठीक है, काले रंग का जो धुआँ होता है आग फ्लेम में, वो निकलता है कि नहीं, वो ऑब्जर्व कीजिए, ठीक है। तो आप ऑब्जर्व करेंगे कि जब आप इस नेप्थलीन को बर्न करते हैं तो ये येलो फ्लेम से जलता है, येलो, और साथ ही साथ ऊपर में जो जिसको हम लोग हिंदी में करीखा बोलते हैं, येलो सूटी फ्लेम इसको इंग्लिश में कहते हैं, ठीक है। आप इस पिक्चर में देख सकते हैं, यहाँ से आपको अच्छे से समझ में आएगा। इस टाइप का फ्लेम से जलेगा ये, ठीक है, और ब्लैक ब्लैक सूट मतलब स्मोक निकलेगा। नेप्थलीन ऐसे जलता है, कैम्फर भी उसी टाइप से जलता है, लेकिन जब आप अल्कोहल को बर्न करेंगे ना तो ये काफ़ी क्लीन फ्लेम है। क्लीन फ्लेम बोलने का मतलब ये लगभग ब्लू कलर के फ्लेम से जलता है और कोई भी स्मोक का फॉर्मेशन यहाँ पे नहीं होता है, इसलिए इसको क्या बोलते हैं, क्लीन फ्लेम बोलते हैं, ठीक है। चलिए, तो ये एक्टिविटी पढ़ने के बाद हमें कुछ यहाँ पे बात पता चलेगा। ये देखिए, ये जो नेप्थलीन होता है ना और ये जो कैम्फर होता है, ये दोनों क्या है, अनसैचुरेटेड Carbon compound है। तो जब भी हम अनसैचुरेटेड Carbon Compounds को जब बर्न करते हैं तो ये हमेशा येलो फ्लेम के साथ जलते हैं with lots of black smoke, ठीक है। यहाँ पे स्मोक भी निकलता है। लेकिन ये जो अल्कोहल था ना, ये क्या है, एक सैचुरेटेड Carbon compound है। तो जब भी सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन को हम बर्न करते हैं तो ये काफ़ी क्लीन फ्लेम के साथ जलते हैं। बात गहराई समझ रहे हैं? तो आगे चल के जब हम डिफरेंस बिटवीन लिख रहे होंगे सैचुरेटेड और अनसैचुरेटेड में, तो उसके लिए हमें एक और पॉइंट मिल गया कि ये जो सैचुरेटेड होता है ये काफ़ी क्लीन ब्लू फ्लेम के साथ जलता है, और जो अनसैचुरेटेड Carbon compound होते हैं ये yellow flame with lots of smoke के साथ जलता है। समझे कि नहीं समझे ये पॉइंट? चलिए फिर आगे यहाँ पे एक और एक्टिविटी है, एक्टिविटी 4.4। इसमें बोला गया है कि आप एक बंसन बर्नर को जलाइए। आप इस पिक्चर में देख सक-, देख सकते हैं, इसको बंसन बर्नर कहते हैं, ठीक है। आप यहाँ पे एयर होल को एडजस्ट करके अलग-अलग टाइप का फ्लेम्स ऑब्टेन कर सकते हैं। होता क्या है, बंसन बर्नर्स नहीं तो आप सिंपल आप, नॉर्मल जो आपके घर में एलपीजी जो चूल्हा है गैस, आप उसका, उसका रेफरेंस से भी आप इसको समझ सकते हैं, ठीक है। क्या होता है कि आप नोटिस करेंगे कि जब आप एलपीजी को काफ़ी कम आंच पे जलाएंगे तो वहाँ पे ब्लू फ्लेम निकलता है, ये तो आप देखे ही होंगे अपने किचन में, ठीक है। लेकिन जैसे जैसे आप उसका मतलब आंच बढ़ा देते हैं, जब ज़्यादा गैस निकालते हैं तो आप पाएंगे कि वो येलो फ्लेम से जलने लगता है।
है कि नहीं? ये चीज़ आप नोटिस करते होंगे। तो देखिए ये जो एलपीजी है ये भी काफ़ी क्लीन फ्लेम है, वो यहाँ पे लिखा है however limiting the supply of air results in incomplete combustion of even saturated hydrocarbons. Saturated hydrocarbons का नेचर क्या है कि ये जनरली क्लीन फ्लेम के साथ जलते हैं, लेकिन अगर आप एयर को कंट्रोल करना शुरू कर दें, अगर एयर कम दे यहाँ पे, तो ये भी क्लीन फ्लेम से नहीं जल के ये भी आ, सूटी फ्लेम, ये भी स्मोक प्रोड्यूस करना शुरू कर देंगे और ये भी येलो फ्लेम के साथ जलने लगेंगे, समझे? चलिए अब आगे लिखा है, देखिए आगे यहाँ पे लिखा है द गैस या फिर केरोसिन स्टोव जो घर में यूज़ करते हैं हम लोग, वहाँ पे इनलेट्स होता है हवा का आने के लिए, ताकि sufficient amount of oxygen rich air जो है वो अवेलेबल हो उस उस Carbon compound को, और वो काफ़ी क्लीन फ्लेम, ब्लू फ्लेम के साथ जले, ठीक है। और अगर आप खाना बनाते बनाते नोटिस करते हैं कि आपके जो कुकिंग वेसल्स है उसके जो बॉटम पार्ट है अगर उसमें आ, काला रंग का अगर लेयर जमा हुआ है, ठीक है, जिसको हम लोग करीखा बोलते हैं, ठीक है, तो इसका मतलब है कि जो आपका जो चूल्हा है उसमें जो एयर होल्स है वो ब्लॉक्ड है, सफिशिएंट अमाउंट ऑफ एयर नहीं आ रहा है, ठीक है। एयर का कम सप्लाई का वजह से जितना जो गैस निकल रहा है वो पूरा जल नहीं पा रहा है और इनकम्प्लीट कंबशन हो रहा है, और वहाँ पे आपको येलो फ्लेम देखने को मिलेगा और स्मोक मतलब सूटी जो सूट जो होता है करीखा वो जम जाएगा इस बर्तन पे, ठीक है। और यहाँ पे आपका फ्यूल का वेस्टेज हो रहा है। तो आप हमेशा आप इस बात को याद रखिए कि जब भी आप ब्लू फ्लेम कहीं पे निकल रहा है तो वो काफ़ी अच्छे तरीके से वहाँ पे कंबशन हो रहा है, कंप्लीट कंबशन से वो जल रहा है, ठीक है। और अगर कहीं पे येलो फ्लेम देखने को मिल रहा है इसका मतलब गैस ज़्यादा निकल रहा है, ठीक है, और उतना एयर अवेलेबल नहीं है, उसलिए वो येलो फ्लेम से जल रहा है, वहाँ पे फ्यूल वेस्टेज हो रहा है इस केस में, और यहाँ पे अच्छा यूटिलाइजेशन हो रहा है फ्यूल का, समझे इतना। चलिए इसके ऊपर भी क्वेश्चन आता है, ठीक है, कि अगर आप कुकिंग वेसल्स में ब्लैक, उसका बॉटम पार्ट जो अगर है वो ब्लैक है तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यही है कि फ्यूल वेस्ट हो रहा है वहाँ पे, ठीक है। इस तरह लाइन को ध्यान रखेंगे आप। फिर आगे यहाँ पे बोला गया है कुछ फ्यूल्स है जैसे कि कोल और पेट्रोलियम, इसमें सम अमाउंट ऑफ नाइट्रोजन और सल्फर भी पाया जाता है। तो जब हम इस कोल पेट्रोलियम को जब बर्न करते हैं, कंबशन करते हैं, तो इससे क्या होता है कि नाइट्रोजन ऑक्साइड्स और सल्फर ऑक्साइड्स का फॉर्मेशन होता है, जो कि काफ़ी मेजर पॉल्यूटेंट है इन्वायरमेंट के लिए। बस इतना बात यहाँ पे बताया गया है, समझिए ये टॉपिक। चलिए आगे यहाँ पे डू you know में कुछ बोला गया है कि why do substances burn with और विदाउट फ्लेम। आप अगर कोयले को देखे होंगे, कोयले कोयला अगर जलता है तो क्या उसमें फ्लेम निकलता है क्या, आग निकलता है क्या? तो नहीं निकलता है, ठीक है। तो ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है, फ्लेम जो है, आग जो है वो तभी निकलेगा जब कोई गैसियस सब्सटेंस बर्न हो। जब हम वुड या फिर चारकोल को जब आग लगाते हैं तो उसमें जो वोलेटाइल सब्सटेंस होता है जो उड़ता है हवा में, ठीक है, एवापोरेट होके, वो वेपराइज हो जाता है और बर्न होता है फ्लेम के साथ, ठीक है।
समझे इतना? इन द बिगिनिंग जैसे ही वो वोलेटाइल सब्सटेंस का अमाउंट खत्म हो जाता है तब ये वुड जो है वो सिर्फ मतलब आप इस पिक्चर में देख सकते हैं इस टाइप से जलेगा वो, वहाँ पे कोई आग देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। चलिए इतना ही बात यहाँ पे बताया है और तो कुछ नहीं। फिर अगला जो इस येलो बॉक्स है इसमें बताया गया है कि कोल और पेट्रोलियम का फॉर्मेशन कैसे होता है। तो एक बार पढ़ते हैं, ध्यान से सुनिएगा आप। लिखा है कि coal and petroleum have been formed from biomass, जो प्लांट्स और जो एनिमल्स है, ठीक है, उससे कोल और पेट्रोलियम का फॉर्मेशन हुआ है। जब ये बायोमास को वेरियस बायोलॉजिकल और जियोलॉजिकल प्रोसेस से सब्जेक्ट करते हैं, जब इसको इसमें डालते हैं, ठीक है, इनमें जब बायोलॉजिकल और बहुत सारा जियोलॉजिकल प्रोसेस से ये बायोमास जब गुजरता है तब कोल और पेट्रोलियम का फॉर्मेशन होता है। कैसे, चलिए समझते हैं। Coal is the remains of tree, ferns and other plants that lived millions of years ago. तो ये जो ट्रीज, फर्न्स और अदर प्लांट्स होते हैं जो कई मिलियन ऑफ ईयर्स अगो पहले जिंदा थे, उसी से कोयला बना हुआ है। They were crushed into the earth perhaps by earthquake और वोल्केनिक इरप्शंस। हो सकता है कभी भूकंप आया हो या फिर कभी वोल्केनो, वोल्केनिक इरप्शन हुआ हो, तब ये सब ट्री, फर्न्स और अदर प्लांट जो थे ये उसके नीचे दब गए हो। तो they were pressed down by layers of earth and rock, ठीक है, इस सब के नीचे ये सब चीज़, ये ट्री, फर्न्स और अदर प्लांट्स नीचे दब गए। इसी को ट्री फर्न्स को ही क्या बोलते हैं, बायोमास कहते हैं, ठीक है। तो उसके बाद क्या हुआ, they slowly decayed into coal. तो वही ट्रीज फर्न्स जो थे ये सब धीरे धीरे सड़ते सड़ते कोल में कन्वर्ट हो गए। तो कोल इस तरीके से बनता है। बात करें पेट्रोलियम का फॉर्मेशन तो वो ऐसे होता है, देखिए ऑयल और गैस जो है वो रिमेन्स है मिलियंस ऑफ टाइनी प्लांट्स और एनिमल्स का जो सी में पाए जाते थे, ठीक है। जब ये बहुत सारे प्लांट और एनिमल्स जब मर गए तो इनका जो बॉडी है वो सी बेड में दब गया, ठीक है, और जो मिट्टी होता है उससे कवर हो गया, ठीक है। तो बैक्टीरिया इस मरे हुए चीज़ों पे एक्ट किया और इसको कन्वर्ट कर दिया ऑयल्स और गैस में काफ़ी हाई प्रेशर में, ठीक है, क्योंकि एक तो सी है, पानी का प्रेशर तो है, ऊपर से सिल्ट है, मिट्टी है, उसका भी प्रेशर है ही, तो काफ़ी हाई प्रेशर में बैक्टीरिया उसको ऑयल और गैस में कन्वर्ट कर देता है, ठीक है। तो मीनवाइल द सिल्ट और ये जो मिट्टी है जिससे ये, अ, प्लांट्स और एनिमल्स कवर थे, ये मिट्टी धीरे धीरे कंप्रेस होते होते ये मिट्टी कन्वर्ट हो जाता है रॉक में, ठीक है। तो ऑयल और गैस जो है वो इसी रॉक में अंदर, अ, चले जाते हैं, ठीक है, porous part of the rock and got trapped like water in sponge. जैसे कि आप एक स्पॉन्ज देखे होंगे, मान लीजिए किसी स्पॉन्ज में कोई स्पॉन्ज जो है बहुत सारा पानी सोखा हुआ है, ठीक है, जैसे हम स्पॉन्ज को प्रेस करते हैं तो वो पानी निकलता है, उसी तरीके से ये रॉक्स भी होते हैं, ये रॉक्स में काफ़ी ज़्यादा अमाउंट ऑफ ऑयल और गैस पाए जाते हैं, ठीक है। बस इतना ही बात यहाँ पे लिखा हुआ है। तो इतना ही चीज़ आपको प्रिपेयर करना है इस टॉपिक से जितना हम अंडरलाइन किए। क्वेश्चन बहुत वैरायटी का बन सकता है इस टॉपिक से। अ, यहाँ पे अभी हम डिस्कस नहीं करते क्योंकि वीडियो बहुत बड़ा हो जाएगा। अगर आपको इस चैप्टर का जितना भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स है सब अगर एक जगह पे चाहिए तो आपको पता ही है, आपको मेरे वेबसाइट पर जाना है, W W W dot C B S E guidance web dot com पर जाएंगे, Class 10 वाले सेक्शन पे क्लिक करेंगे और वहाँ पे आपको एक जगह पे, अ, सारा क्वेश्चन आंसर्स मिल जाएगा, ठीक है, इस चैप्टर का।
तो वीडियो को देखने के बाद आप क्वेश्चन आंसर्स को देख लीजिएगा, ठीक है। हम लिंक, लिंक दे देंगे डिस्क्रिप्शन में, वीडियो खत्म हो जाए तब उस क्वेश्चन आंसर को आप प्रिपेयर कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए, तो ये हमने कवर कर लिया कंबशन क्या होता है, एडवांटेज क्या है, कुछ रिएक्शंस, इतना आपको प्रिपेयर करना है। और क्लीन फ्लेम, फिर क्या होता है, फ्लेम के कलर से क्या चीज़ पता चलता है, वो चीज़ हमने यहाँ पे देखा। अब आ जाते हैं दूसरे टाइप ऑफ रिएक्शन पे, जो कि है ऑक्सीडेशन। ऑक्सीडेशन का मीनिंग हम आपको बता ही चुके हैं, ठीक है। लिखा है कि आ, हमने फर्स्ट चैप्टर में पढ़ रखा है ऑक्सीडेशन के बारे में, ठीक है। Carbon compounds can be easily oxidised on combustion. अभी हमने पिछले रिएक्शन में देखा था कि जब कंबशन होता है तो Carbon Compounds का ऑक्सीडेशन हो जाता है, मतलब उसमें ऑक्सीजन जुड़ जाता है और Carbon डाइऑक्साइड का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। तो ये ऑक्सीडेशन रिएक्शन तो है ही, इसके अलावा एक और ऑक्सीडेशन रिएक्शन होता है जिसमें क्या होता है कि अल्कोहल्स जो है वो कन्वर्ट हो जाते हैं कार्बोक्सिलिक एसिड में। अल्कोहल का फंक्शनल ग्रुप बताइए तो आप बोलेंगे बॉन्ड ओ एच, कार्बोक्सिलिक एसिड का फंक्शनल ग्रुप बताइए तो आप बोलेंगे bond C double O H. यही तो होता है, अभी हमने याद किया था। चलिए एक यहाँ पे रिएक्शन देखिए, इसी एक्टिविटी के ऊपर ये रिएक्शन है। ये रिएक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। छोटा सा दिख रहा है लेकिन इतना क्वेश्चन आता है इससे कि आप अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते हैं। इसमें बोला गया है कि आप ये लीजिए, ये है इथेनॉल, इसको आप अच्छे से याद कर लीजिए, ठीक है। इथेनॉल बहुत इंपॉर्टेंट है, आप बहुत बार रिपीट होगा, अभी हम डिटेल में इसको पढ़ने भी वाले हैं इथेनॉल को अलग से। तो इस रिएक्शन में होता क्या है कि आप इथेनॉल ले लीजिए, ठीक है, और उसमें अल्कलाइन पोटेशियम परमैंगनेट, इसका नाम क्या है, पोटेशियम, यहाँ पे लिखा है पोटेशियम परमैंगनेट, ठीक है, इसको डाल के हीट कीजिए। और अगर आपके पास पोटेशियम परमैंगनेट नहीं है तो आप क्या लीजिए, एसिडिफाइड पोटेशियम डाइक्रोमेट, काफ़ी बड़ा सा फॉर्मूला है और इसका नाम भी बड़ा है, इसको आप याद कर लेंगे अच्छे से, ठीक है। तो अगर आप इस इथेनॉल में अल्कलाइन यानी बेसिक पोटेशियम परमैंगनेट डाल दीजिए या फिर एसिडिफाइड पोटेशियम डाइक्रोमेट डाल के अगर हीट करते हैं तो ये जो अल्कोहल यानी इथेनॉल जो है ये कन्वर्ट हो जाएगा आपका एसिड में। इसको बोलते हैं हम इथेनॉइक एसिड, ठीक है। दो Carbon है तो इथेनॉइक एसिड, और ये फंक्शनल ग्रुप है तो इसका नाम हो जाएगा इथेनॉइक एसिड में कन्वर्ट हो जाएगा ये, ठीक है। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि इसमें एक ही ऑक्सीजन था और इसमें रिएक्शन होने के बाद दो ऑक्सीजन आ गया, मतलब ये यहाँ से यहाँ पे क्या हो गया, ऑक्सीडाइज हो गया, ठीक है। तो we see that some substances are capable of adding oxygen to others. तो इसमें ऑक्सीजन ऐड करवाया कौन, तो यही पोटेशियम परमैंगनेट या फिर ये पोटेशियम डाइक्रोमेट, इसी का हेल्प से इसमें ऑक्सीजन ऐड हुआ है। तो, तो ये जो पोटेशियम परमैंगनेट या फिर पोटेशियम जो डाइक्रोमेट है ये ऑक्सीजन ऐड करने में हेल्प कर रहे हैं, तो इसीलिए इसको हम क्या बोलते हैं, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट बोलते हैं। समझे कि नहीं समझे? एक बार फिर से पढ़ते हैं, आप ध्यान से समझिएगा। लिखा है कि कुछ सब्सटेंसेस हैं जिनमें ये कैपेसिटी होता है कि वो दूसरों में ऑक्सीजन ऐड करवा देते हैं, तो ऐसे ही सब्सटेंस को क्या बोलते हैं, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कहते हैं। इस रिएक्शन में अल्कलाइन पोटेशियम परमैंगनेट या फिर एसिडिफाइड पोटेशियम डाइक्रोमेट ये ऑक्सीडाइज कर रहे हैं अल्कोहल्स को एसिड में, ठीक है। ऑक्सीडाइज कर रहे हैं मतलब ऑक्सीजन को ऐड कर रहे हैं टू द स्टार्टिंग मटेरियल, इसमें ऐड कर रहे हैं, इसीलिए इसको क्या कहा जाएगा, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कहा जाएगा, ठीक है। चलिए इसको आप ध्यान रखेंगे। यहाँ पे आप ये भी नोटिस करेंगे, यहाँ पे हम ये क्या लिख के रखें तो इसको बोलते हैं मॉलिकुलर फार्मूला। क्वेश्चन आएगा कि एग्जाम में इस टाइप से एक स्टेटमेंट आता है कि अ कंपाउंड एक्स है, ठीक है, जिसका मॉलिकुलर फार्मूला है C two H six O, तो आप ये देखते ही पहचान जाएंगे आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग कि ये यहाँ पे किसका बात किया जा रहा है, इथेनॉल का बात किया जा रहा है, क्योंकि सी टू है यहाँ पे तो सी टू एच यहाँ पे टोटल काउंट करेंगे तो छः है और एक ऑक्सीजन, तो C two H six O ethanol का मॉलिकुलर फार्मूला है और ये इथेनॉइक एसिड का मॉलिकुलर फार्मूला है सी टू, ठीक है, एच अगर काउंट करें तो फोर और ऑक्सीजन दो, ठीक है। तो ये दोनों फार्मूला आप ध्यान रखेंगे। इसके ऊपर एक क्वेश्चन हम आपको बोलते हैं, आप देखिए कितना अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन आएगा इस टाइप से कि a compound has molecular formula C two H six O, ठीक है, it can be used as a fuel, इसको हम एज अ फ्यूल भी यूज़ कर सकते हैं। Identify the name of the compound, तो नेम ऑफ द कंपाउंड क्या हो जाएगा, तो ये अब हमारा इथेनॉल है, ठीक है। फिर आगे इसमें लिखा हुआ है and a functional group present in it, इस कंपाउंड में फंक्शनल ग्रुप भी पता कीजिए कौन सा फंक्शनल ग्रुप है, तो इसमें फंक्शनल ग्रुप कौन सा है, ओ एच, ठीक है, बॉन्ड ओ एच यानी अल्कोहल है इसका फंक्शनल ग्रुप। फिर write the reaction involve in the conversion of this compound into ethanoic acid, ये कंपाउंड जो है इथेनॉइक एसिड में जब कन्वर्ट होता है तो उसके लिए एक रिएक्शन भी लिखिए, तो आपको ये वाला रिएक्शन लिखना है, समझे कि नहीं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है और एग्जाम में अगर आप इसको प्रिपेयर नहीं किए तो आपको अच्छा खासा कंफ्यूज भी कर देगा। आप ये दोनों फॉर्मूला को अच्छे से दिमाग में रखेंगे, ठीक है। चलिए आगे मूव कर जाते हैं। हमने दो रिएक्शन कवर कर लिया, कंबशन और ऑक्सीडेशन। आते हैं तीसरे रिएक्शन पे, ये है एडिशन रिएक्शन। ये तो और भी इंपॉर्टेंट, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट, ठीक है। इसमें लिखा है कि अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन जो होते हैं ना, वो क्या करते हैं, ऑक्सीजन को, हाइड्रोजन को ऐड कर लेते हैं। हाइड्रोजन को ऐड करके क्या किसमें कन्वर्ट हो जाते हैं, सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स में कन्वर्ट हो जाते हैं in the presence of catalyst, जैसे कि पैलेडियम और निकल। सबसे पहले आप ये कैटलिस्ट वर्ड समझिए, उसके बाद हम इस लाइन पर वापस आएंगे, ठीक है। कैटलिस्ट क्या होता है, तो कैटलिस्ट ऐसे सब्सटेंस होते हैं जो किसी रिएक्शन को होने में या फिर प्रोसीड होने में हेल्प करते हैं at a different rate without the reaction itself being affected. मान लीजिए कोई यहाँ पे केमिकल रिएक्शन है A plus B gives C plus D, ये रिएक्शन हो रहा है। अब इस रिएक्शन का अगर आपको स्पीड बढ़ाना है तो आप क्या करेंगे, कैटलिस्ट का यूज़ करेंगे, क्योंकि कैटलिस्ट क्या है, ऐसा सब्सटेंस है कि बिना रिएक्शन में पार्टिसिपेट किए, ठीक है, बिना रिएक्शन को अफेक्ट किए ये रिएक्शन का रेट जो है, रेट जो है वो इंक्रीज कर देता है, ठीक है। तो ऐसे सब्सटेंस को कैटलिस्ट बोलते हैं, समझे कि नहीं समझे? देखिए, तो catalyst are substances that causes a reaction to occur at a different rate without the reaction being affected. समझे इतना? चलिए अब वापस पहले लाइन पे आते हैं। इसमें लिखा है कि जो अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स है ना, वो किसमें कन्वर्ट हो जाते हैं, सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स में कन्वर्ट हो जाते हैं। कन्वर्ट होने के लिए क्या चाहिए, उसमें हाइड्रोजन ऐड होना चाहिए। तो ये अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स सैचुरेटेड में कैसे कन्वर्ट होते हैं, अगर हम कुछ कैटलिस्ट का यूज़ करें तब। कुछ कैटलिस्ट जैसे कि पैलेडियम हो गया और निकल हो गया, अगर हम आ, इन सब कैटलिस्ट का यूज़ करेंगे तो ये अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स सैचुरेटेड में कन्वर्ट हो जाएगा। आप यहाँ पे एक एग्जांपल देखिए, ये रिएक्शन देखिए, ये दो Carbon के बीच में यहाँ पे डबल बॉन्ड है, इसका मतलब ये है एक अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन, ठीक है। यहाँ पे आर आर लिखा हुआ है, मतलब आर कुछ भी होगा, कोई Carbon हो सकता है या फिर हाइड्रोजन हो सकता है, जो भी हो, ठीक है। यहाँ पे हम निकल कैटलिस्ट का यूज़ कर रहे हैं, आप निकल के बजाय पैलेडियम भी यूज़ कर सकते थे, और प्लस हाइड्रोजन यहाँ पे ऐड होगा, ठीक है। तो ये जो डबल बॉन्ड है ये सिंगल बॉन्ड में कन्वर्ट हो जाएगा। जैसे ही डबल बॉन्ड से सिंगल बॉन्ड हुआ, हम समझ गए ये अब क्या बन गया है, सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन बन गया है, ठीक है। और इसका एक हाथ खोले हैं तो इस Carbon का एक एक हाथ बढ़ गया, तो उस एक एक हाथ में क्या आ जाएगा, हाइड्रोजन आ जाएगा, यही दो हाइड्रोजन यहाँ पे ऐड हो गया, ठीक है। तो यही रिएक्शन के बारे में यहाँ पे बोला गया है, एडिशन रिएक्शन, ठीक है। देखिए इस रिएक्शन का बहुत यूज़ है। रिएक्शन का यूज़ ये है, देखिए, this reaction is commonly use in hydrogenation of vegetable oils using a nickel catalyst. जो वेजिटेबल ऑयल्स होता है, देखिए वेजिटेबल ऑयल्स जनरली क्या होते हैं, अनसैचुरेटेड Carbon चेन्स होते हैं। तो वेजिटेबल्स ऑयल को सैचुरेट जब करते हैं, यानी जब उसका हाइड्रोजनेशन करते हैं, तब इसी रिएक्शन का यूज़ होता है, ठीक है। एग्जाम में क्वेश्चन पूछेंगे industrial application of addition reaction, तो आपको ये लाइन यहाँ से यहाँ तक लिखना है, ठीक है। इंडस्ट्रीज़ में हम इस रिएक्शन का यूज़ करके वेजिटेबल ऑयल्स को हाइड्रोजनेट करते हैं। हाइड्रोजनेट करना मतलब हाइड्रोजन को ऐड करना, ठीक है। एग्जाम में इसका डेफिनेशन आता है अलग से कि डिफाइन हाइड्रोजनेशन रिएक्शन, तो इसका डेफिनेशन अब यहाँ लिख रखे हैं, the addition of hydrogen to an unsaturated hydrocarbon to get a saturated hydrocarbon in the presence of nickel और palladium as catalyst is called hydrogenation. कितना अच्छा डेफिनेशन है ये, समझे इसका मतलब, सिंपल लैंग्वेज में समझ में आ ही गया होगा। तो जब हम वेजिटेबल ऑयल्स, जो कि वेजिटेबल ऑयल्स क्या होते हैं, अनसैचुरेटेड होते हैं, इसको जब हम हाइड्रोजनेट करते हैं तो इसी रिएक्शन का यूज़ करते हैं निकल कैटलिस्ट का हेल्प से। तो एग्जाम में डायरेक्ट आता है कि इसका एडिशन रिएक्शन का इंडस्ट्रियल एप्लीकेशन बताइए, एकदम एग्जैक्ट यही वर्ड यूज़ करेंगे, इंडस्ट्रियल एप्लीकेशन। तो आपको ये लाइन लिखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार आ चुका है ये क्वेश्चन। चलिए अब यहाँ पे हमें दो चीज़ समझना होगा, एक तरफ है वेजिटेबल ऑयल्स और दूसरा तरफ है आपका एनिमल फैट्स, ठीक है। इसका नेचर जो होता है वो जनरली, अ, लिक्विड होता है, फिजिकल नेचर, और इसका फिजिकल प्रॉपर्टी होता है सॉलिड, ठीक है, S O L I D, solid. और वेजिटेबल ऑयल जो होते हैं ये अनसैचुरेटेड होते हैं और एनिमल फैट जो होते हैं ये होते हैं सैचुरेटेड, ठीक है। और देखिए वेजिटेबल ऑयल्स को हेल्दी माना जाता है, यानी अनसैचुरेटेड जो फैट है वो इसको हेल्दी मानेंगे, और जो एनिमल फैट है इसको अनहेल्दी माना जाता है, ठीक है, अनहेल्दी। इतना पॉइंट आप याद रखेंगे दोनों के बीच में। चलिए अब आगे पढ़ते हैं, अब आगे और अच्छा लगेगा आपको। देखिए आगे लिखा है कि vegetable oils generally have long unsaturated carbon chain, समझ में आ गया, जबकि एनिमल फैट्स दूसरी तरफ सैचुरेटेड Carbon चेन्स में होते हैं, ठीक है। आपने कई बार एडवर्टीजमेंट भी देखा होगा ये बोलते हुए कि, अ, वेजिटेबल ऑयल जो होते हैं वो हेल्दी होते हैं। तो एनिमल फैट्स जो होते हैं वो जनरली सैचुरेटेड फैटी एसिड होते हैं जो कि हेल्थ के लिए हार्मफुल होता है, अभी आपको बताएँ, ठीक है। तो oils containing unsaturated fatty acid should be chosen for cooking. तो ऐसा ही ऑयल्स हम लोग कुकिंग के, कुकिंग के लिए इस्तेमाल करना चाहिए जिसमें क्या हो, अनसैचुरेटेड फैटी एसिड हो, ठीक है, जो शरीर के लिए हेल्दी होता है। समझे इतना? चलिए, तो ये बात आप ध्यान रखेंगे। इतना छोटा सा टॉपिक है लेकिन क्वेश्चन बहुत टाइप से आता है। चलिए एक क्वेश्चन, अ, आपको देते हैं इस टॉपिक के ऊपर। एक बड़ा सा क्वेश्चन इस टाइप से आएगा कि name the functional group of organic compound that can be hydrogenated. ये पहला पार्ट है। तो कौन हाइड्रोजनेट होता है? ये ऐसा कंपाउंड हाइड्रोजनेट होता है, मतलब अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन हाइड्रोजनेट होता है। तो इसमें फंक्शनल ग्रुप कौन सा है? तो इसका फंक्शनल ग्रुप हो जाएगा अनसैचुरेटेड, मतलब क्या तो अल्कीन्स होगा, क्या तो अल्कीन्स होगा, नहीं, एंड अल्काइंस। तो यही फंक्शनल ग्रुप है जो क्या होते हैं, हाइड्रोजनेशन रिएक्शन अंडरगो होते हैं, ठीक है। चलिए फिर इसी क्वेश्चन में आगे ऐड किया हुआ है कि with the help of suitable example explain the process of hydrogenation mentioning the conditions of the reaction. आप हाइड्रोजनेशन रिएक्शन को एक्सप्लेन कीजिए एक, एक एग्जाम्पल से, तो आपको पूरा यहाँ से लेके, अ, यहाँ तक लिखना पड़ेगा, ठीक है। फिर इसी क्वेश्चन में एक और पार्ट है ऐड किए हैं कि name any one natural source of organic compound that can be hydrogenated. ऐसा कौन सा ऑर्गेनिक कंपाउंड है नेचुरल सोर्स वाला जो हाइड्रोजनेट हो जाता है? तो वेजिटेबल ऑयल्स जो है ये हाइड्रोजनेट हो जाता है, क्योंकि वेजिटेबल ऑयल्स अनसैचुरेटेड है, ये हाइड्रोजनेशन रिएक्शन अंडरगो होगा, समझे। तो इस क्वेश्चन का ऐसा क्वेश्चन आता है आपके एग्जाम में, इसको आप तैयार करेंगे, ठीक है।
फिर इसी टॉपिक के ऊपर एक क्वेश्चन ऐसे भी बनता है कि which type of organic compounds undergo addition reaction. तो कैसे organic compounds under, uh, addition reaction undergo होते हैं, तो आपका हो जाएगा अल्कीन्स और अल्काइंस, ये दोनों यानी अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन जो है ये एडिशन रिएक्शन अंडरगो होते हैं, ठीक है। फिर इसी क्वेश्चन में ऐड करेंगे कि mention the industrial application of addition reaction, इसका इंडस्ट्रियल एप्लीकेशन बताइए, तो इंडस्ट्रियल एप्लीकेशन के लिए आपको ये लाइन लिखना है, ठीक है। फिर हाइड्रोजनेशन का डेफिनेशन भी पूछेंगे आपसे, तो ये आपको यहाँ से यहाँ तक लिखना है। देखिए कितना छोटा सा टॉपिक है लेकिन क्वेश्चंस कितना वैरायटी का आता है। चलिए तो ये आप अच्छे से प्रिपेयर करेंगे। अब हम आगे मूव करते हैं। आगे हमारा एक लास्ट टॉपिक है जो कि है सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। देखिए जो सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स होते हैं ना, हमें पहले ही पता है ये उतना रिएक्टिव नहीं होते हैं, ये अनरिएक्टिव होते हैं और इनर्ट होते हैं in the presence of most reagents. किसी के साथ भी आप इसको रिएक्शन करवाइए उतना रिएक्शन करता नहीं है ये, ठीक है। हाउएवर लेकिन अगर आप इसको सनलाइट के प्रेजेंस में क्लोरीन के साथ अगर रिएक्ट करवाए ना, तो तब ये रिएक्शन कर लेते हैं। Chlorine is added to hydrocarbons in a very fast reaction, तब ये रिएक्शन काफ़ी तेज़ी से होता है। क्लोरीन जो है वो हाइड्रोजन को रिप्लेस कर देता है, इसी को बोलते हैं सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, क्योंकि यहाँ पे एक टाइप ऑफ एटम को दूसरा एटम रिप्लेस कर रहा है। आप इस रिएक्शन में देखिए, ये है मीथेन सी एच फोर, इसमें क्लोरीन ऐड हो रहा है in the presence of sunlight, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट कंडीशन है। तो यहाँ पे कितना हाइड्रोजन था, चार। अब देखिए सी एच थ्री, एक हाइड्रोजन कम गया और उसके बदले में क्या आ गया, क्लोरीन आ गया। तो क्लोरीन जो है क्या कर रहा है, हाइड्रोजन को सब्स्टिट्यूट कर रहा है, इसलिए इसको सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन कहते हैं। समझे ये बात। चलिए तो यहाँ पे ये फॉर्मेशन हो रहा है। तो इसके ऊपर एक अच्छा सा एमसीक्यू बन जाता है, ऐसे करके आपको क्वेश्चन देंगे कि chlorine react with saturated hydrocarbons at room temperature in the dash. चार ऑप्शन दिए हैं, तो क्लोरीन कब रिएक्ट करता है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, प्रेजेंस ऑफ सनलाइट पे, ठीक है। चलिए तो ये आप पूरा तैयार करेंगे। फिर अगला, अ, यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस दिया गया है, इसको देख लेते हैं। तो पहला क्वेश्चन में बोला गया है कि why is the conversion of ethanol to ethanoic acid and oxidation reaction. ये रिएक्शन एक ऑक्सीडेशन रिएक्शन क्यों है, क्योंकि इसमें ऑक्सीजन ऐड हो रहा है, ठीक है। और ऑक्सीजन कैसे ऐड हो रहा है, in the presence, uh, in the presence of acidified potassium dichromate या फिर अल्कलाइन पोटेशियम, अ, परमैंगनेट, ठीक है। इसके प्रेजेंस में ये ऑक्सीडेशन रिएक्शन होता है। चलिए दूसरा क्वेश्चन इसमें बोला है कि a mixture of oxygen and ethyne is burn for welding, can you tell why a mixture of ethyne and air is not used. Welding के लिए हम इथाइन और ऑक्सीजन को साथ में बर्न करते हैं, ठीक है, तब वेल्डिंग करते हैं। तो हम क्यों इथाइन और ऑक्सीजन के बदले इथाइन प्लस एयर क्यों नहीं लेते हैं? तो यही रीज़न होगा कि देखिए इथाइन को जब सफिशिएंट अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन मिलेगा तो इथाइन का कंप्लीट कंबशन होगा और ये ब्लू फ्लेम के साथ फुल एफिशिएंसी के साथ जलेगा। अगर हम इथाइन को एयर के साथ बर्न करेंगे तो एयर में तो सिर्फ ऑक्सीजन नहीं है ना, नाइट्रोजन भी है, Carbon डाइऑक्साइड भी है, बहुत सारा गैसेस है। तो यहाँ पे उतना इफिशिएंटली इसको ऑक्सीजन नहीं मिल पाएगा, क्योंकि जलने, जलने के लिए, बर्निंग के लिए हमें मेन क्या चाहिए, ऑक्सीजन चाहिए, बाकी गैसेस का कोई यहाँ पे रोल है नहीं।
तो जितना ज़्यादा ऑक्सीजन देंगे उतना अच्छा से कंबशन हो पाएगा। इसीलिए हम वेल्डिंग के लिए क्या यूज़ करते हैं, इथाइन प्लस ऑक्सीजन यूज़ करते हैं, ना कि इथाइन प्लस एयर, क्योंकि एयर में बाकी गैसेस भी है, वो रिएक्शन का एफिशिएंसी को कम कर देते हैं। बात अगर आई समझे? चलिए, तो इतना चीज़ आपको इस टॉपिक से प्रिपेयर करना है। अब हम आ जाते हैं दूसरे टॉपिक पे। दूसरा टॉपिक है, इसमें हमें दो compounds के बारे में स्टडी करना है, एक है इथेनॉल और एक है इथेनॉइक एसिड। लेकिन उसके पहले आपको पता ही है क्या करना है, एक छोटा सा ब्रेक ले लेते हैं, उसके बाद हम इस टॉपिक को कंटिन्यू करते हैं, ठीक है। तो आइए अब स्टार्ट करते हैं अगले टॉपिक को। इसमें हमें पढ़ना है सम इंपॉर्टेंट Carbon Compounds। इसमें हम इथेनॉल और इथेनोइक एसिड, ये दो Carbon compound को स्टडी करेंगे, ठीक है। इनका physical property, chemical property detail में स्टडी कर रहे होंगे, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। थोड़ा ध्यान से सुनिएगा क्योंकि इसके ऊपर क्वेश्चंस बहुत अच्छे लेवल के बनते हैं। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं इथेनॉल से। तो देखिए प्रॉपर्टीज़ ऑफ इथेनॉल। इथेनॉल का अगर फॉर्मूला देखना चाहे तो वो कैसा होता है, तो वो होता है आपका सी टू एच फाइव, वो होता है C two H five O H. ये हो गया शॉर्ट फॉर्म। अगर इसी को एक्सपैंड करें तो इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं कि पहले होगा सी एच थ्री, फिर बॉन्ड सी एच टू, फिर ओ एच, या फिर बिना बॉन्ड का भी लिख देते हैं हम लोग C H three C H two O H. ये तीनों ही चीज़ क्या है, इथेनॉल है। आपको तीनों ही दिमाग में रखना है, ठीक है। ये वाला भी दिमाग में रखिए और ये वाला भी दिमाग में रखिए। चलिए इसका कुछ प्रॉपर्टीज़ देखते हैं। सबसे पहला इसका प्रॉपर्टी है कि ये लिक्विड होता है रूम टेम्परेचर पे। रूम टेम्परेचर मतलब रूम का टेम्परेचर अप्रॉक्स 34 डिग्री सेल्सियस के आसपास होता है। तो इस टेम्परेचर पे इथेनॉल जो है वो क्या होता है, लिक्विड होता है, ठीक है। चलिए फिर आगे देखिए, uh, ethanol is commonly called alcohol and is and is the active ingredient of all alcoholic drinks. Ethanol को ही हम लोग आम लैंग्वेज में अल्कोहल कहते हैं, ठीक है। जब भी हम अल्कोहल कह रहे हैं तो उसका मतलब क्या है, इथेनॉल है। और इथेनॉल लगभग सभी टाइप के जो अल्कोहलिक ड्रिंक है उसमें पाया जाता है, ठीक है। In addition because it is a good solvent, ethanol काफ़ी अच्छा सॉल्वेंट है। सॉल्वेंट का मीनिंग पता है आपको, मतलब इसमें आप कोई भी चीज़ आस-, आसानी से घोल सकते हैं, ठीक है। It is used, it is also used in medicines such as tincture iodine, cough syrup and many tonics. तो इसको मे-, दवाइयों में भी यूज़ किया जाता है। टिंचर आयोडीन, कफ सिरप तो आप पिए ही होंगे, और पीने के बाद आप महसूस किए होंगे कि काफ़ी नींद आता है आपको। क्यों? क्योंकि उसमें क्या होता है, इथेनॉल होता है, ठीक है। कई सारे जो टॉनिक्स होते हैं, आ, उसमें भी इथेनॉल यूज़ किया जाता है, ठीक है।
तो इथेनॉल का यहाँ पे दो यूज़ आप याद रखेंगे। नंबर वन ये अच्छा सॉल्वेंट है, नंबर टू मेडिसिन में यूज़ होता है, ये सब मेडिसिन में, ठीक है। इसके अलावा इथेनॉल जो है वो सॉल्यूबल इन वाटर है इन ऑल प्रोपोर्शन। मतलब आप मान लीजिए यहाँ पे आधा गिलास पानी लेते हैं, उसमें आप कितना भी इथेनॉल जो है उसको यहाँ पे डिजॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। वो यहाँ पे लिखा है इन ऑल प्रोपोर्शन, कितना भी पानी कितना भी इथेनॉल एक साथ डिजॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। Consumption of small quantities of dilute ethanol causes drunkenness. अगर आप थोड़ा सा भी इथेनॉल पी लेते हैं थोड़े क्वांटिटी में भी तो आप क्या हो जाएंगे, मदहोश हो जाएंगे। फिर आगे देखिए, इवन दो, तो ये जो है अल्कोहल ड्रिंक करना का प्रैक्टिस जो है इसको काफ़ी कंडेम किया जाता है, बुरा बोला जाता है, लेकिन काफ़ी लोग इसको पीते हैं, ठीक है। चलिए फिर आगे देखते हैं। However, intake of even a small quantity of pure ethanol called absolute alcohol can be lethal. जो आप डाइल्यूट अल्कोहल है उसको आप थोड़ा थोड़ा पियेंगे तो आप मदहोश तो हो ही जाएंगे, लेकिन आप डाइल्यूट अल्कोहल के जगह पे अगर प्योर इथेनॉल अगर पी लेते हैं, जिसको एब्सोल्यूट अल्कोहल कहते हैं, ये अगर थोड़ा सा भी अमाउंट पी लेते हैं ना तो ये आपके लिए घातक हो सकता है, आपका डेथ भी हो सकता है वहाँ पे, ठीक है। चलिए, और also long term consumption of alcohol leads to many health problem, ये तो सबको पता ही है। तो ये सब हो गया कुछ फिजिकल प्रॉपर्टी इथेनॉल के बारे में जो जो हम अंडरलाइन किए हैं, इतना बात आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। क्वेश्चंस कैसा बनेगा अभी हम बताएंगे थोड़ी देर में। और इथेनॉल का जो स्मेल होता है ये याद रखिएगा, इसका स्मेल होता है स्वीट स्मेल, प्लीजेंट स्मेल, इस, इसको हम यूज़ करेंगे, ठीक है, स्वीट स्मेल या फिर बोल सकते हैं प्लीजेंट स्मेल। चलिए अब हम आ जाते हैं रिएक्शंस ऑफ इथेनॉल पे, ठीक है। यहाँ पे हमें दो रिएक्शंस पढ़ना है इथेनॉल का। पहला है रिएक्शन विथ सोडियम और दूसरा है reaction with unsaturated, reaction to give unsaturated hydrocarbon. देखते हैं पहले वाले को देखते हैं, ये हमारा क्या है पहचानिए इसको, तो C H three C H two O H, ये हमारा इथेनॉल है। इसको हम रिएक्ट करवा रहे हैं किसके साथ, सोडियम के साथ, ठीक है। तो हमें एक क्या मिल रहा है, एक सोडियम इथॉक्साइड मिल रहा है हमें, ठीक है। इसका फॉर्मूला आप याद कर लेंगे, C H three C H two O, ये एच जो था ये एच हट के ये एन आ गया यहाँ पे, ठीक है, एन, और ये जो एच था ये अलग से हाइड्रोजन के रूप में सेपरेट हो गया। हाइड्रोजन को हम पहले भी पढ़ चुके हैं, हाइड्रोजन को कैसे आइडेंटिफाई करते हैं, तो हाइड्रोजन, हाइड्रोजन के पास अगर हम कोई फ्लेम या फिर बर्निंग कैंडल लाते हैं तो हाइड्रोजन कैसे जलेगा, पॉप साउंड के साथ जलेगा, ठीक है। इस बात को आप याद रखेंगे, इसका बहुत, इसके ऊपर बहुत क्वेश्चन बनता है इस चैप्टर से भी, ठीक है। चलिए, तो रिएक्शन विद सोडियम आपको तैयार कर लेना है यहाँ पे कि सोडियम के साथ जब भी रिएक्ट होता है तो यहाँ पे जो H है वो हट जाता है, उसके बदले में N आ जाता है, और इसका नाम क्या हो जाएगा, सोडियम, क्योंकि यहाँ पे Na है, इथॉक्साइड, ठीक है। और ये जो हाइड्रोजन है वो अलग से हाइड्रोजन गैस के रूप में सेपरेट हो जाएगा, ठीक है।
तो अल्कोहल्स जो है वो रिएक्ट करते हैं सोडियम के साथ with leading to evolution of hydrogen और एक हाइड्रोजन गैस निकालते हैं, ठीक है। विथ इथेनॉल, जो दूसरा प्रोडक्ट इथेनॉल का अगर हम ले तो दूसरा प्रोडक्ट यहाँ पे जो मिलता है उसका नाम क्या है, सोडियम एथॉक्साइड। ये नाम आप याद रखेंगे, हाँ, डायरेक्ट क्वेश्चन बनेगा एग्जाम में कि जब हम इथेनॉल को सोडियम के साथ रिएक्ट करते हैं तो कौन सा प्रोडक्ट बनता है, तो आपको लिखना पड़ेगा सोडियम एथॉक्साइड। उसका फॉर्मूला भी पूछ सकते हैं तो फॉर्मूला आप ये याद रखेंगे, ठीक है। और जहाँ जहाँ तक जहाँ तक रहा बैलेंसिंग का बात, तो देखिए यहाँ तक तो सब ठीक था, यहाँ से सीधा एच हट रहा है तो उसके बदले में एन ए आ गया, लेकिन ये एच सिर्फ एच के रूप में तो नहीं रह सकता, आपको पहले भी बता चुके हैं, ये मॉलिक्यूल बनेगा, एच टू बनेगा, ठीक है, इसलिए हमें यहाँ पे एच टू लिखना पड़ा। अब जैसे ही हम यहाँ पे एच टू लिखे ना, इसका बैलेंसिंग गड़बड़ा गया और ये टू का वजह से हमें यहाँ पे टू लगाना पड़ा और यहाँ पे टू लगाने का वजह से हमें यहाँ टू लगाना पड़ा और यहाँ टू लगाने से सोडियम भी टू हो गया, मतलब यहाँ पे भी टू लगाना पड़ा, ठीक है। इस तरीके से ये बैलेंस हो गया। तो ये आपका मर्जी है, आप एग्जाम में बैलेंस कीजिए या फिर इतना इसको प्रैक्टिस कीजिए कि आपको अच्छे से याद ही हो जाए। एग्जाम में बैलेंस करने जाएंगे तो आपसे गड़बड़ी हो सकता है क्योंकि उतना प्रेशर होता है। चलिए, तो ये पहला रिएक्शन इथेनॉल का याद रखेंगे सोडियम के साथ, बहुत इंपॉर्टेंट। ये जो टॉपिक हम पढ़ रहे हैं ना, इथेनॉल और इथेनॉइक एसिड, इसमें टोटल हमें पांच रिएक्शंस तैयार करना है, ठीक है। दो रिएक्शन है इथेनॉल का और तीन रिएक्शन है इथेनॉइक एसिड का। ये पांचों रिएक्शन इतना इंपॉर्टेंट है और इतना कंफ्यूज करेगा आपको एग्जाम में कि आप सोच भी नहीं सकते हैं, ठीक है। तो इसको थोड़ा ध्यान से पढ़िएगा। चलिए, अभी तक तो क्लियर है सोडियम के साथ रिएक्शन। अगला है reactions to give unsaturated hydrocarbons. देखिए, अगर हम इथेनॉल को हीट करेंगे, कितना टेम्परेचर पे, 443 केल्विन, 443 केल्विन पे अगर हीट करें with excess concentrated sulphuric acid लेके, तो क्या होगा, इथेनॉल डिहाइड्रेट हो जाएगा और इथेनॉल से जब पानी निकल जाएगा तो क्या मिलेगा, इथीन बनेगा। देखिए C H three C H two O H, पहचान गए इसको, ये फॉर्मूला तो आपको अच्छे से याद होना चाहिए एकदम, ठीक है। ये हमारा है इथेनॉल, इसको हम हीट कर रहे हैं किसको लेके, किसके साथ, तो hot concentrated sulphuric acid, hot है मतलब हीट कर रहे हैं, कॉन्सेंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड लेके हीट कर रहे हैं, ठीक है। तो इससे क्या होता है, डिहाइड्रेशन हो जाता है, ये वर्ड पे ध्यान दीजिए। डिहाइड्रेशन हो जाना मतलब पानी का हट जाना, तो यहाँ से पानी हटेगा मतलब एक तो ओ हट गया और एच हट गया और एक एच हटेगा, यहाँ से एक एच हट जाएगा, ठीक है। तो सी एच टू बचेगा यहाँ पे क्योंकि एक एच हट गया, और यहाँ पे सी एच टू है और दोनों Carbon का बैलेंस सेटिस्फाई करने के लिए यहाँ पे डबल बॉन्ड आ जाएगा, और ये जो ये ये एच और ये ओ और यहाँ का एच, तो ये एच टू ओ यहाँ पे सेपरेट हो गया, तो पानी अलग हट गया यहाँ पे, तो बोल सकते हैं ये जो इथेनॉल था ये डिहाइड्रेट होके क्या बन गया, इसका नाम क्या होगा बताइए, इसका नाम तो आप बोलेंगे दो Carbon है तो एथ और डबल बॉन्ड है तो ईन, एथीन है इसका नाम, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट।
डायरेक्ट क्वेश्चन बनता है इसके ऊपर, आपसे पूछ लेंगे कि how is ethene prepared from ethanol, तो इथीन कैसे बनता है इथेनॉल से, तो आपको ये पूरा यहाँ से यहाँ तक लिखना पड़ेगा और ये इक्वेशन तो मस्ट है, ठीक है, ये आपको भी लिखना पड़ेगा, ठीक है। फिर, आ, इसी में ये सल्फ्यूरिक एसिड जो हम यहाँ पे यूज़ किए हैं, इसका काम क्या है, ये डिहाइड्रेशन करवाता है, पानी रिमूव करने में हेल्प करता है इससे, ठीक है। तो ये यहाँ पे लिखा है the concentrated sulphuric acid can be regarded as a dehydrating agent which removes water from the ethanol. यहाँ पे कंसनट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड क्या है, डिहाइड्रेटिंग एजेंट है, पानी रिमूव करने में हेल्प करता है। तो देखिए ये इतना छोटा सा टॉपिक, इसके ऊपर एक क्वेश्चन आएगा इस तरीके से कि how is ethe-, ethene prepared from ethanol, तो वो तो आप लिख ही लेंगे यहाँ से यहाँ तक। फिर give the reaction involve in it, reaction भी पूछ रहे हैं तो रिएक्शन लिख देंगे यहाँ से यहाँ तक। फिर what is the role of sulphuric acid in this reaction, sulphuric acid का रोल क्या है, तो it act as a dehydrating agent, ठीक है, which removes water from ethanol, इतना लिख देना है आपको। चलिए तो ये दो रिएक्शन हमने कवर कर लिया इथेनॉल का, इसी के साथ इथेनॉल खत्म हो जाता है। और यहाँ पे कुछ डू you know में कुछ अच्छा अच्छा बात बताया गया है जिसके बारे में आपको पता होना चाहिए। देखिए अल्कोहल्स कैसे अफेक्ट करता है लिविंग बींग्स को। जब भी, अ, इथेनॉल हम कंज्यूम करते हैं तो इससे हमारा मेटाबॉलिक प्रोसेस जो है वो स्लो हो जाता है और हमारा ब्रेन का एक पार्ट है सेंट्रल नर्वस सिस्टम, वो भी मतलब सुस्त पड़ जाता है, ठीक है। इससे हम, अ, कु-, ठीक से कोऑर्डिनेट नहीं कर पाते, अपने हाथ पैरों को ठीक से मूव नहीं कर पाते हैं, मेंटल कन्फ्यूजन होता है, ड्राउजीनेस होता है, ठीक है, कोई आप, आपके अंदर ज़्यादा एनर्जी नहीं रहेगा, आप लो फील करेंगे, ठीक है, मतलब आपका पूरा बॉडी जो है वो रिलैक्स हो जाता है। और इसी फीलिंग के लिए ना लोग क्या करते हैं, मतलब दारू पीते हैं, ठीक है, ताकि सारा टेंशन ख़त्म हो जाए। तो इतना समझे आप। अब देखिए यहाँ पे हम देख रहे थे, अ, C two H five O H, ये क्या है, इथेनॉल है, क्योंकि यहाँ पे दो Carbon है इसलिए इथेनॉल इसका नाम पड़ रहा है, ठीक है। अगर कहीं पे लिखा हुआ है C H three O H तो बता सकते हैं इसका नाम क्या होगा, तो आप बोलेंगे यहाँ पे एक ही Carbon है तो इसका नाम हो जाएगा मेथनॉल, मेथ एन ऑल, ठीक है। अब ये मेथनॉल इथेनॉल के तुलना में काफ़ी खतरनाक है। देखिए यहाँ पे लिखा है अनलाइक इथेनॉल, अगर आप मिथेनॉल का काफ़ी थोड़ा सा क्वांटिटी भी ले लेते हैं ना तो आपका क्या हो सकता है, मौत हो सकता है। क्यों? क्योंकि जब भी आप मेथनॉल, जैसे ही आप मे-, अ, मिथेनॉल लेंगे मतलब पिएंगे तो लीवर में जाके ये मेथनॉल जो है कन्वर्ट होके क्या बन जाएगा, मेथनॉल बन जाएगा, एक एल्डिहाइड बन जाएगा। और मेथनॉल क्या करता है, अ, सेल्स का जो कंपोनेंट है, सेल के अंदर आपको पता है बहुत सारा चीज़ होता है, न्यूक्लियस और बाकी सेल ऑर्गेनेलिस, माइटोकॉन्ड्रिया, ठीक है, साइटो, साइटोप्लाज्म, ये जो पूरा है प्रोटोप्लाज्म इसको बोलते हैं, ठीक है। तो सेल के अंदर जो जितना भी कंपोनेंट है उसके साथ मेथनॉल रिएक्ट करता है और उसको कोagulate मतलब जमा देता है। जैसे कि आप जैसे एग अंडा फ्राई करते हैं तो कैसे जम जाता है, अंडा भी तो एक सेल है, वैसे ही आपका सेल को भी जमा देता है ये मेथनॉल, ठीक है।
In much the same way an egg is coagulated by cooking, समझ गए। तो methanol, methanol affects the optic nerve causing blindness, और मेथनॉल साथ ही साथ आपके ऑप्टिक नर्व को भी अफेक्ट करता है जिससे आप अंधे हो जाते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से मेथनॉल जो है आप थोड़ा सा भी क्वांटिटी लेंगे तो आपके लिए मौत का कारण बन सकता है ये, ठीक है। चलिए इसके ऊपर भी एक क्वेश्चन बन जाता है, आपसे पूछेंगे कि intake of small quantity of methanol can be lethal, comment. तो आपको ये पूरा बात यहाँ से यहाँ तक लिखना पड़ेगा कि कैसे मेथनॉल डेंजरस हो सकता है। मेथनॉल हमारे लीवर में जाके किस में कन्वर्ट हो जाएगा, मेथनॉल में, ठीक है। इस रिएक्शन को ऑक्सीडेशन कहेंगे। मेथनॉल जो है वो सेल कंपोनेंट के साथ रिएक्ट करता है और उसको कोआगुलेट कर देता है पूरा प्रोटोप्लाज्म को। प्रोटोप्लाज्म मतलब सेल के अंदर जितना भी चीज़ है, न्यूक्लियस, साइटोप्लाज्म, सेल ऑर्गेनेलिस, ठीक है, ये सब कोआगुलेट कर देगा और हमारा डेथ हो जाएगा, ठीक है। और मेथनॉल जो है ऑप्टिक नर्व को भी इफेक्ट करता है जिससे हम ब्लाइंड हो जाते हैं। चलिए फिर आगे इथेनॉल के बारे में एक और अच्छा बात बताया गया है। देखिए इथेनॉल हमें पता है काफ़ी अच्छा क्या है, सॉल्वेंट है, मतलब इसमें हम बहुत सारा चीज़ घोल सकते हैं। तो इसको इंडस्ट्री में यूज़ किया जाता है इंडस्ट्रियल सॉल्वेंट की तरह, ठीक है। अब इसका मिसयूज़ को प्रिवेंट करने के लिए, क्योंकि लोगों को अगर इथेनॉल फ्री में मिलने लगा तो ये लोग पीना स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। तो लोग इसको पी ना पाए इसीलिए इथेनॉल को क्या किया जाता है, अनफिट फॉर ड्रिंकिंग बनाया जाता है। कैसे? By adding poisonous substance like methanol in it. क्या करते हैं कि इस इथेनॉल में जहर मिला दिया जाता है, जैसे कि मेथनॉल, इस इथेनॉल में मेथनॉल मिला देंगे तो ये अनफिट हो जाएगा पीने के लिए, लोग इसको पी नहीं पाएंगे। अब, अब मान लीजिए किसी को पता नहीं है कि कहीं पे ये रखा हुआ है, यहाँ पे किसी को पता नहीं है कि ये अनफिट है, इसमें, इसमें मेथनॉल भी मिला हुआ है, ये बात मान लीजिए किसी को पता नहीं है, और कोई अगर गलती से पी ले तब भी तो मौत हो सकता है। तो इस ऐसा सिचुएशन को बचाने के लिए क्या किया जाता है, उसमें डाइस ऐड, कलर ऐड किया जाता है ताकि इस अल्कोहल का कलर क्या हो जाए, ब्लू हो जाए और लोग इसको ईजिली आइडेंटिफाई कर ले, ठीक है, और लोग इसको ना पिए, समझे। तो ऐसे अल्कोहल को बोलते हैं डीनेचर्ड अल्कोहल। मतलब डीनेचर्ड अल्कोहल ऐसा, अ, अ, अल्कोहल है जिसमें इथेनॉल होता है, जिसको अनफिट फॉर ड्रिंकिंग बनाया गया है by adding poisonous substance like methanol, ठीक है। और इसमें डाइज ऐड किया जाता है ताकि इसका कलर ब्लू रहे, ताकि लोग इसको ईजिली आइडेंटिफाई कर लें। ऐसे अल्कोहल को क्या कहते हैं, डीनेचर्ड अल्कोहल, समझे कि नहीं। अगर एमसीक्यू बनता है इसके ऊपर तो कर लेंगे आप। चलिए ये हो गया। फिर एक और है यहाँ पे मोर टू नो में, अल्कोहल को आजकल हम लोग एज अ फ्यूल यूज़ कर रहे हैं। देखिए शुगर केन जूस से क्या बनता है, मोलासेस बनता है, और इसी मोलासेस को फर्मेंट करके ब्रेक डाउन करके क्या बनाया जाता है, अल्कोहल यानी इथेनॉल बनाया जाता है, ठीक है। तो कुछ कंट्रीज़ जो है वो क्या कर रही हैं, अल्कोहल को पेट्रोल में मिला के यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। क्यों? क्योंकि अल्कोहल जो है हमें पता है ये एक, अ, सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन है, मतलब सैचुरेटेड Carbon compound है, जो कि काफ़ी एक क्लीन फ्यूल है, ठीक है, जो सिर्फ Carbon डाइऑक्साइड और वाटर रिलीज करता है बर्निंग में। लेकिन हमें पता है पेट्रोल में नाइट्रोजन भी होता है, सल्फर भी होता है, हमने अभी, अभी थोड़ी देर पहले पढ़ा था, जो अगर जलता है तो नाइट्रोजन ऑक्साइड, सल्फर ऑक्साइड्स जो कि मेजर पॉल्यूटेंट है वो रिलीज़ होता है। अगर हम इस पेट्रोल में अल्कोहल मिलाएंगे तो जो फ्यूल है वो थोड़ा क्लीन होगा, ठीक है। चलिए, तो ये बात भी आप ध्यान रखेंगे। तो इतना ही बात हमें तैयार करना है इथेनॉल से। एक बार अगर हम रिकैप करें तो सबसे पहले हम यहाँ पे देखें फिजिकल प्रॉपर्टीज़ बहुत सारा है इसका। ये है लिक्विड होता है रूम टेम्परेचर पे, अल्कोहलिक ड्रिंक का एक्टिव इंग्रेडिएंट है, इसका यूज़ देखें हम, ये सॉल्यूबल है वाटर में सभी प्रोपोर्शन में, ठीक है। और इसका जो ज़्यादा कंजम्पशन अगर आप करेंगे तो आप मदहोश हो जाएंगे, और अगर एब्सोल्यूट अल्कोहल यानी प्योर इथेनॉल अगर आप लेते हैं तो इसका थोड़ा थोड़ा सा भी क्वांटिटी आपके लिए घातक हो सकता है। फिर दो रिएक्शन हम देखें, रिएक्शन विद सोडियम तो क्या बनता है, सोडियम एथॉक्साइड और हाइड्रोजन गैस, जो कि पॉप साउंड के साथ जलता है, ठीक है। और दूसरा हमने रिएक्शन देखा कि कैसे इथेनॉल जो है आ, वो एक इथीन में कन्वर्ट होता है, कंसनट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड जो है वो इसको डिहाइड्रेट कर देता है और ये इथीन में कन्वर्ट हो जाता है, मतलब एक अल्कोहल अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन में चेंज हो रहा है यहाँ पे। ये रिएक्शन बहुत इंपॉर्टेंट, इसके ऊपर क्वेश्चन भी हमने देखा, याद रहेगा इतना बात। चलिए, और ये जो भी एरो के ऊपर जो ये लिखा रहता है ना, इसका रोल आप याद रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट होता है। कंसनट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड का रोल पूछ सकते हैं। फिर पीछे भी जो हमने यहाँ पे पढ़ा था, यहाँ पे निकल का रोल या फिर पैलेडियम का रोल क्या है, ये इसको क्यों यूज़ कर रहे हैं, तो एज अ कैटलिस्ट यूज़ कर रहे हैं, ये बात आपको याद होना चाहिए। फिर यहाँ पे हम अल्कलाइन पोटेशियम परमैंगनेट या फिर एसिडिफाइड पोटेशियम डाइक्रोमेट यूज़ किए थे, इसका रोल क्या है ये भी एग्जाम में पूछते हैं। तो इस ये ये सब क्या है, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, ये याद रखेंगे, ठीक है। इसलिए हम सब में यहाँ पे स्टार लगा रखे हैं, ब्लू दो स्टार है, इसका रोल आप याद रखेंगे, ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, इसका रोल आप याद रखेंगे, ये है कैटलिस्ट। फिर अभी जो हमने देखा कॉन्सेंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड, यहाँ पे इसका रोल क्या है, डिहाइड्रेटिंग एजेंट है ये, ठीक है। चलिए, और ये साथ उसके साथ साथ आप ये भी याद रखेंगे मॉलिक्यूलर फार्मूला, ये है इथेनॉल का molecular formula C two H six O और ये है इथेनॉइक एसिड। अब हम इसी को स्टडी करने वाले, इसका मॉलिक्यूलर फार्मूला है ये। आइडेंटिफाई कैसे करेंगे, देखिए इसमें दो ओ होता है, सी डबल ओ, तो इसलिए यहाँ पे ओ टू है, लेकिन इसमें एक ही ओ होता है इसलिए लास्ट में सिर्फ ओ है, ठीक है। तो C two H six O ये हो गया इथेनॉल का मॉलिक्यूलर फार्मूला, और C two H four O two ये हो गया इथेनॉइक एसिड का। चलिए अभी बताएंगे इसके ऊपर एक क्वेश्चन, तब आपको और क्लियर होगा। उससे पहले हम इसको स्टडी कर लेते हैं इथेनॉइक एसिड को, ठीक है। देखिए ये रहा properties of ethanoic acid. Formula अगर बात करें तो इसका फॉर्मूला क्या होगा, तो C H three C double O H, ये फॉर्मूला है इसका। अच्छे से आप दिमाग में बैठा लीजिए, जब भी ये देखें तो आपके दिमाग में आना चाहिए इथेनोइक एसिड, ठीक है। मॉलिक्यूलर फॉर्मूला क्या होगा बताइए, तो आप बोलेंगे C two H four O, O कितना, टू, ठीक है। तो देखिए सबसे पहला बात इसके बारे में लिखा हुआ है कि ethanoic acid is commonly called acetic acid, इसका कॉमन नेम है एसिटिक एसिड, ये भी आप अच्छे से याद कर लीजिए, ठीक है। And belong to a group of acid called carboxylic acids का ग्रुप में ये बिलोंग करता है, ठीक है, पहला बात। दूसरा, five to eight percent solution of acetic acid in water is called vinegar. मतलब अगर आप यहाँ पे सौ ग्राम अगर पानी लेते हैं तो उसमें पाँच ग्राम से आठ ग्राम तक अगर आप एसिटिक एसिड यानी इथेनोइक एसिड अगर आप उसमें मिला दें तो ये जो आपको सॉल्यूशन मिला इसको क्या बोलेंगे, विनेगर कहेंगे, समझे। और विनेगर का यूज़ कैसे किया जाता है, तो इसको एज अ प्रिजर्वेटिव यूज़ किया जाता है पिकल्स के लिए, अचार ख़राब ना हो जाए उसको बचाने के लिए हम विनेगर डाल देते हैं, तो एज अ प्रिजर्वेटिव इसको यूज़ किया जाता है, याद रखेंगे ये बात। चलिए एग्जाम में एक नंबर के लिए क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि विनेगर कैसे बनता है, तो ये परसेंटेज याद करना बहुत ज़रूरी है। Five to eight percent solution of acetic acid, वो भी किस में, वाटर में, ठीक है। चलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, इथेनोइक एसिड को एसिटिक एसिड भी कहते हैं। फिर आगे देखिए, the melting point of pure ethanoic acid is 293 kelvin, इतना पे मेल्ट हो जाता है, काफ़ी कम है। And it often freezes during winter. फिर आगे लिखा है the melting point of pure ethanoic acid, pure ethanoic acid का मेल्टिंग पॉइंट है 290 केल्विन, ठीक है। And hence it often freezes during winter in cold climate. तो ठंड के टाइम में ये जम जाता है, जैसे नारियल तेल होता है ठंड के टाइम पे जम जाता है, वैसे ये भी विंटर्स के टाइम में जम जाता है, ठीक है, फ्रीज हो जाता है। This give rise to its name glacial acetic acid, इसीलिए इसको एसिटिक एसिड को हम कभी-कभी ग्लेशियल एसिटिक एसिड भी कहते हैं, क्योंकि ये विंटर्स के टाइम में क्या हो जाता है, फ्रीज हो जाता है। चलिए फिर आगे इसमें लिखा है the group of organic compounds called carboxylic acid are obviously characterised by acidic nature. चूँकि इसके नाम में ही एसिड लगा हुआ है तो इसका नेचर क्या होगा, एसिडिक होगा। एसिडिक नेचर है इसका मतलब ये ब्लू लिटमस पेपर को किस में कन्वर्ट कर देगा, रेड में कन्वर्ट कर देगा। याद है कि नहीं, चैप्टर टू में हम पढ़े हैं इसको डिटेल में। चलिए अब एसिड जो होता है, देखिए जो हमने चैप्टर टू में पढ़ा था जो एसिड्स के बारे में, जैसे कि एच सी एल हो गया, हाइड्रोक्लोरिक एसिड, सल्फ्यूरिक एसिड सबसे खतरनाक, फिर nitric acid H N O three, ये सब जो एसिड्स है ना इसको हम लोग बोलते हैं मिनरल एसिड्स।
और अभी जो हम एसिड पढ़ रहे हैं इथेनोइक एसिड, वो क्या है, एक कार्बोक्सिलिक एसिड है। अब मिनरल एसिड कार्बोक्सिलिक एसिड में डिफरेंस क्या है, तो ये मिनरल एसिड काफ़ी स्ट्रॉन्ग एसिड होते हैं, ठीक है। स्ट्रॉन्ग एसिड इसलिए होते हैं क्योंकि ये कम्प्लीटली आयोनाइज हो जाते हैं, ठीक है, आयंस में पूरा ब्रेक हो जाते हैं। लेकिन ये कार्बोक्सिलिक एसिड पूरा आयंस में कन्वर्ट नहीं होते हैं, ये पार्शियली आयोनाइज होते हैं, इसलिए इसको वीक एसिड कहते हैं कार्बोक्सिलिक एसिड को। तो डिफरेंस समझे मिनरल एसिड और कार्बोक्सिलिक एसिड में। मिनरल एसिड क्या है, स्ट्रॉन्ग एसिड है, क्यों? क्योंकि ये कम्प्लीटली आयोनाइज होते हैं। कार्बोक्सिलिक एसिड वीक एसिड है, क्यों? क्योंकि ये पार्शियली आयोनाइज होते हैं। बस इतना बात याद रखेंगे आप, क्वेश्चन बनता है इसके ऊपर, ठीक है। चलिए आगे अब अब देख लेते हैं reactions, reactions of ethanoic acid. बताइए कितना रिएक्शन पढ़ना है हमें, तो यहाँ पे हमें तीन रिएक्शन पढ़ना है। सबसे पहला रिएक्शन है स्टेरिफिकेशन रिएक्शन, इसका नाम ही है स्टेरिफिकेशन, देखते हैं क्या होता है। स्टेरिफिकेशन रिएक्शन से ईस्टर्स का फॉर्मेशन होता है। Esters are most commonly formed by the reaction of acid and an alcohol. Acid जिसके बारे में अभी हम पढ़ ही रहे हैं, कौन सा एसिड हम पढ़ रहे हैं बताइए, तो आप बोलेंगे इथेनोइक एसिड, जिसका फॉर्मूला क्या है, C H three C double O H, ठीक है। और अल्कोहल अभी हम थोड़ी देर पहले पढ़े, कौन सा अल्कोहल पढ़े अभी, तो आप बोलेंगे इथेनॉल के बारे में पढ़े, जिसका फॉर्मूला क्या होता है, तो C two H five O H, या फिर बड़े रूप में इसको लिखना चाहे तो कैसे लिखेंगे, C H three C H two O H, ठीक है। ये हम बार बार क्यों रिपीट कर रहे हैं, ताकि आपको अच्छे से दिमाग में बैठ जाए, थोड़ा ध्यान से आप सुनिएगा इसको, ठीक है। तो जब भी एक एसिड और एक अल्कोहल का रिएक्शन होता है तो क्या बनता है, ईस्टर्स बनता है, ठीक है। देखिए तो इथेनोइक एसिड जो है वो रिएक्ट करेगा किसके साथ, एब्सोल्यूट इथेनॉल के साथ, in the presence of acid catalyst. यहाँ पे भी एक रिएक्शन में कंडीशन है कि आपको एक एसिड यूज़ करना पड़ेगा जो कि एज अ कैटलिस्ट की तरह काम करेगा। कैटलिस्ट याद है कि भूल गए, कैटलिस्ट एक ऐसा सब्सटेंस होता है जो रिएक्शन के रेट को बढ़ा देता है विदाउट अफेक्टिंग द रिएक्शन, बिना रिएक्शन में पार्टिसिपेट किए वो रिएक्शन का रेट को चेंज करता है, ठीक है। ऐसे सब्सटेंस को कैटलिस्ट कहते हैं। तो ये जो रिएक्शन है ना इथेनोइक एसिड और इथेनॉल का, ये हो पाता है तभी जब हम एक एसिड कैटलिस्ट को यूज़ करें, ठीक है। तो देखिए रिएक्शन कैसे होता है यहाँ पे, ये यहाँ पे है C H three C double O H और यहाँ पे है C H three C H two O H. तो होता क्या है कि C H three C double O यहाँ तक तो रहेगा, C H three C double O, समझ रहे हैं यहाँ तक। अब ये जो हाइड्रोजन है ये लास्ट वाला हाइड्रोजन हट जाएगा, लास्ट वाला हाइड्रोजन ये ओ एच के साथ आ जाएगा, तो क्या बन जाएगा, एच टू ओ बन के सेपरेट हो गया। और यहाँ पे जो एक आधा पार्ट मिल गया सी एच थ्री और सी एच टू, वो यहाँ पे लग जाएगा C H two C H three, समझे कि नहीं। तो ये पूरा का नाम क्या हो गया, इसका नाम आप याद रखेंगे इथाइल इथेनोएट, समझे। चलिए एक बार आप इसको खुद से लिखने की कोशिश कीजिए, ऊपर जो अभी हम रिएक्शन देखा स्टेरिफिकेशन रिएक्शन, उसको खुद से लिखते हैं। देखिए इसमें होता है सबसे पहले इथेनोइक एसिड, तो C H three C double O H, ये हमने ले लिया इथेनोइक एसिड। फिर इसमें क्या ऐड करेंगे, तो ऐड करेंगे हम इथेनॉल। इथेनॉल का फॉर्मूला क्या होगा, तो C H three C H two O H, है कि नहीं। यहाँ पे रिएक्शन होगा। अब रिएक्शन में देखिए सिंबल्स ऐसा यूज़ किया हुआ था, यानी रिवर्सिबल रिएक्शन था ये। अब ये ऐसा क्यों है इसके ऊपर थोड़ी देर में आएंगे, फिलहाल आप जो मेन बात है उस पर ध्यान दीजिए। यहाँ पे कौन क्या चीज़ यूज़ कर रहे हैं हम यहाँ पे, तो आप बोलेंगे एक एसिड यूज़ कर रहे हैं एज अ कैटलिस्ट, ठीक है। रिएक्शन किस टाइप से होगा, हमेशा ये लास्ट वाला एच हटता है, ठीक है। तो इतना तो होगा ही C H three C double O. तो क्या तो हम यहाँ पे, अ, C H three C double O लिख दें, या फिर अब जैसा बुक में लिखा हुआ था स्ट्रक्चर बना के, हम चाहे तो वैसा भी लिख सकते हैं स्ट्रक्चर बना के कि C H three C H three ऐसे लिखते हैं, और यहाँ बॉन्ड सी, फिर, अ, डबल बॉन्ड ओ, और फिर यहाँ पे एक ओ देते हैं, और यहाँ पे क्या लगेगा, यहाँ पे इतना वाला पार्ट लगेगा। अब सी एच टू कम हाइड्रोजन वाला यहाँ पे आएगा, C H two C H three, ये यहाँ पे हो जाएगा प्लस, और ये जो ओ एच है और या ये एच, ये मिलकर क्या बना देगा यहाँ पे एच टू ओ बना देगा। और ये पार्ट को आप यहाँ पे सजा दीजिए C H two C H three, ठीक है। इसका नाम क्या बोले थे, इथाइल एथोक्साइड, ठीक है। उम्मीद करते हैं आपको ये रिएक्शन अच्छे से क्लियर हुआ होगा और अच्छे से याद भी हो गया होगा, ठीक है। बशर्ते अगर आप अभी कॉपी पेन लेके बैठे हो और अभी साथ में इसको प्रैक्टिस कर लिए हो तो और अच्छे से दिमाग में बैठा होगा, ठीक है। इसका जनरल नाम तो है ईस्टर, लेकिन इसका जो मेन नाम है, केमिकल नाम, वो क्या हो जाएगा, इथाइल एथो इथेनोएट। जैसे इसको अल्कोहल बोलते हैं वैसे ही इसको ईस्टर बोलते हैं, लेकिन इसका खास नाम क्या है, इथेनॉल है। तो इसका भी खास नाम क्या हो गया, ईस्टर, सॉरी इथाइल इथेनोएट हो गया। इसका नाम याद रखेंगे, ठीक है। अब ये क्वेश्चन बोलेंगे जिसमें इसका यूज़ पड़ेगा। अब हम इसका कुछ फीचर्स देख लेते हैं, ये ईस्टर का फीचर क्या है, और इस बात पे भी आएंगे कि यहाँ पे ऐसा सिंबल क्यों यूज़ किया है, उसके बारे में भी आएंगे, ठीक है। देखिए ईस्टर जो होते हैं वो स्वीट स्मेलिंग सब्सटेंस होते हैं, ठीक है। काफ़ी इसका, अ, फ्रूटी स्मेल होता है, ये वर्ड याद रखिएगा आप। फल जैसा मीठा मीठा सेंट करता है ये। तो इसका यूज़ किया जाता है परफ्यूम्स बनाने में और फ्लेवरिंग एजेंट्स की तरह भी यूज़ किया जाता है। किसी चीज़ में फ्लेवर डालना है तो हम ईस्टर्स का यूज़ करते हैं, ठीक है। फिर आगे लिखा है कि on treating with sodium hydroxide which is an alkali, sodium hydroxide है, ये बेस होता है, ठीक है। तो ये जो ईस्टर है ना, ये क-, वापस कन्वर्ट हो जाएगा अल्कोहल में and sodium salt of carboxylic acid में। अब ये क्या क्या बोल दिया आपको समझ में नहीं आया होगा। इस बस इस रिएक्शन को सैपोनिफिकेशन कहते हैं, क्योंकि इस रिएक्शन का यूज़ करके सोप बनता है। चलिए वापस फिर से आते हैं।
लिखा है कि ये जो ईस्टर बना है ना, अगर आप इस ईस्टर को, इस ईस्टर का शॉर्ट फॉर्म क्या होगा, तो सी एच थ्री, ये जो सी डबल ओ खोला हुआ है इसलिए भयंकर लग रहा है, इसको हम शॉर्ट में सी डबल ओ लिख देते हैं, और इसको अगर शॉर्ट में हम लिखना चाहें तो सी टू एच फाइव, ठीक है, C H three C C H two है, इसको सी टू एच फाइव लिख दिए। ये जो ईस्टर है ना, अगर हम इस ईस्टर को सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ अगर रिएक्ट करवा दे, ट्रीट कर दे, सोडियम हाइड्रोक्साइड का फॉर्मूला बोलिए तो एन ए ओ एच, ठीक है, अगर हम इसके साथ रिएक्ट कर, कर दे तो ये जो ईस्टर है किस में कन्वर्ट हो जाएगा, अल्कोहल में कन्वर्ट हो जाएगा, मतलब वापस हमें ये जो इथेनॉल है ये मिल जाएगा, C H, C, C H three C H two O H, ये वापस हमें मिल जाएगा, और इसके साथ साथ एक sodium salt of carboxylic acid भी मिलेगा, ठीक है, plus sodium salt of carboxylic acid C H three C double O N A ये मिलेगा, ठीक है। तो इसी रिएक्शन को हम क्या कहते हैं, सैपोनिफिकेशन कहते हैं, क्योंकि इस रिएक्शन का यूज़ करके क्या बनता है, साबुन बनता है। चलिए इसको एक बार इस रिएक्शन को हम यहाँ पे देख लेते हैं नीचे। ये पहचानिए ये क्या चीज़ है, तो ये तो वही है जो अभी हम ऊपर देख रहे थे, इथाइल इथेनॉइड, इसी को शॉर्ट में करके यहाँ पे ऐसा लिखा हुआ है C H three C double O C two H five, ठीक है। इसको अगर हम सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ अगर ट्रीट करें तो ये वापस किस में कन्वर्ट हो जाएगा, उस अल्कोहल में कन्वर्ट हो जाएगा, इथेनॉल में, C two H five O H, और साथ ही साथ क्या मिलेगा, एक sodium salt of carboxylic acid. यहाँ तक तो कार्बोक्सिलिक एसिड था, अब एच हट के सोडियम आ गया, तो इसलिए इसको क्या बोलते हैं, sodium salt of carboxylic acid, ठीक है। ये, ये तो हो गया मतलब जनरल नाम। अगर इसका मेन नाम पे बात करें तो उसका मेन नाम है सोडियम एसीटेट या फिर सोडियम इथेनोएट, ठीक है, इसका मतलब पर्सनल नाम, ठीक है। चलिए, तो इस रिएक्शन को क्या बोलते हैं, यहाँ से यहाँ तक को सैपोनिफिकेशन। ये जो आपको मिला ना, यही चीज़ क्या है, सोप की तरह काम करता है। सोप, सोप और डिटर्जेंट अभी एक अलग से टॉपिक है, उसमें हम स्टडी करेंगे, ठीक है। तो एक बार फिर से पढ़ते हैं, देखिए, on treating with sodium hydroxide the ester is converted back to alcohol. Ester वापस किस में कन्वर्ट हो जाएगा, अल्कोहल में, और एक sodium salt of carboxylic acid मिलेगा। यही जो sodium salt of carboxylic acid है ना, यही सोप की तरह काम करता है, इसीलिए इस रिएक्शन को क्या कहते हैं, सैपोनिफिकेशन कहते हैं, मतलब इसमें सोप का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। सैपोनिफिकेशन का हिंदी जानते हैं क्या होता है, इसको हम लोग हिंदी में बोलते हैं साबुनीकरण, ठीक है। और सोप्स आर सोडियम या फिर potassium salts of long chain carboxylic acid. देखिए ये जो, ये तो काफ़ी एक छोटा सा मॉलिक्यूल आपको मिला, सोप का काफ़ी छोटा मॉलिक्यूल है, लेकिन जो सोप होता है असली में वो क्या होता है, सोडियम सॉल्ट ही होता है, लेकिन लंबा चेन होता है उसमें। यहाँ पे आगे में बहुत सारा हाइड्रोकार्बन लगा होगा, उसके बाद ये ऐसा ये लास्ट में स्ट्रक्चर मिलेगा। इस लाइन पे हम वापस आएंगे जब हम सोप पढ़ रहे होंगे तब, ठीक है। चलिए, फिलहाल आप इतना बात याद रखिए, स्टरीफिकेशन रिएक्शन में क्या होता है, तो इथेनोइक एसिड और अल्कोहल रिएक्ट करते हैं और ईस्टर का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। यहाँ पे एसिड एक कैटलिस्ट की तरह यूज़ किया जाता है। ये जो ईस्टर है ये काफ़ी स्वीट स्मेलिंग होता है, इसलिए इसका दो यूज़ है, परफ्यूम्स में और फ्लेवरिंग एजेंट की तरह यूज़ किया जाता है, ठीक है। फिर हम देखें कि इसी ईस्टर को अगर हम आ, वापस सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ अगर हम रिएक्ट करवा देते हैं तो ये ईस्टर किस में कन्वर्ट हो जाएगा, अल्कोहल में कन्वर्ट हो जाएगा और एक मिलेगा sodium salt of carboxylic acid, जिसका नाम क्या है, सोडियम एसीटेट या फिर सोडियम इथेनोएट। आप ये भी बोल सकते हैं, ये भी बोल सकते हैं इसका नाम, ठीक है। और जनरल नाम क्या है, sodium salt of carboxylic acid. ये आपको अच्छे से बिठा लेना है ये अपने दिमाग में, ठीक है। Sodium salt of carboxylic acid, जब भी आप ये सुने तो आपके दिमाग में इसका इमेज बनना चाहिए। सोडियम सॉल्ट है पूरा कार्बोक्सिलिक एसिड का पार्ट है, इसलिए sodium salt of carboxylic acid, ठीक है। और इसका पर्टिकुलर नेम अगर बोले तो सोडियम इथेनोइट या फिर सोडियम एसीटेट। चलिए, तो स्टेरिफिकेशन क्लियर, सैपोनिफिकेशन भी क्लियर। एग्जाम में इसका डेफिनेशन भी पूछ सकते हैं कि डिफाइन सैपोनिफिकेशन, तो आपको ये पूरा बात यहाँ से यहाँ तक लिखना पड़ेगा, ठीक है। चलिए, स्टेरिफिकेशन का भी डेफिनेशन पूछ सकते हैं, तो स्टेरिफिकेशन का डेफिनेशन आप पूरा यहाँ से यहाँ तक लिखेंगे। एग्जाम्पल देने बोलेंगे तो ये आप रिएक्शन लिख देंगे। चलिए आ जाते हैं आप दूसरे रिएक्शन पे। दूसरा रिएक्शन है रिएक्शन विथ अ बेस। तो देखिए ये जो अभी हम पढ़ रहे हैं, ये अभी कौन सा कंपाउंड पढ़ रहे हैं, तो आप बोलेंगे इथेनोइक एसिड, जिसका फॉर्मूला होता है C H three C double O H. ये क्या है, एक एसिड है। इसका जब हम रिएक्शन करवाएंगे बेस के साथ, तो कुछ याद आ रहा है आपको, चैप्टर नंबर टू में हमने पढ़ा था कि एसिड और बेस जब रिएक्ट करते हैं तो क्या मिलता है, सॉल्ट प्लस वाटर मिलता है। और इस रिएक्शन को क्या बोलते हैं बोलिए, तो आप बोलेंगे न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन इसको बोलते हैं, ठीक है। तो वैसा ही केस यहाँ पे हो रहा है। ये देखिए, ठीक मिनरल एसिड की तरह इथेनोइक एसिड भी जो है वो बेस के साथ रिएक्ट करता है और एक सॉल्ट और वाटर का फॉर्मेशन देता है, ठीक है। जो सॉल्ट बनता है उसका नाम फिर से यही सेम सॉल्ट यहाँ पे भी बनता है। ये देखिए, ये है acid C H three C double O H ethanoic acid, ये है base N A O H. Reaction हुआ और हमें एक सॉल्ट मिला। इसको जनरल नाम क्या बोलेंगे, तो आप बोलेंगे sodium salt of carboxylic acid, ठीक है। और पर्टिकुलर नेम हो गया सोडियम इथेनोइट। तो सॉल्ट प्लस वाटर हमें मिल रहा है। समझ गए, ये रिएक्शन इजी है। चलिए अब आ जाते हैं तीसरे रिएक्शन पे। तीसरा रिएक्शन है अब हम आ जाते हैं तीसरे रिएक्शन पे। तीसरा रिएक्शन है reaction with carbonates and hydrogen carbonates. देखिए इसमें लिखा है कि अगर आप इथेनोइक एसिड को कार्बोनेट के साथ या फिर हाइड्रोजन कार्बोनेट के साथ अगर रिएक्ट करें तो आपको क्या मिलेगा, एक सॉल्ट मिलेगा प्लस Carbon डाइऑक्साइड गैस मिलेगा प्लस वाटर मिलेगा। और जो सॉल्ट जो नॉर्मली प्रोड्यूस होता है उसको क्या कहते हैं, सोडियम एसीटेट। वही फिर से देख रहे हैं कितना बार रिपीट हो रहा है, ये देखिए सोडियम एसीटेट। तो यहाँ पे हमने सबसे पहले ले लिया इथेनोइक एसिड क्योंकि हम इसी के बारे में पढ़ ही रहे हैं। इसके साथ अगर आप कार्बोनेट लेते हैं जैसे कि सोडियम कार्बोनेट, और दूसरे रिएक्शन में हम हाइड्रोजन कार्बोनेट ले रहे हैं सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट, तो रिएक्शन होगा, एक सॉल्ट बनेगा, यही सेम सॉल्ट यहाँ पे भी बन रहा है। सॉल्ट का नाम क्या है, सोडियम एसीटेट, प्लस वाटर दोनों में ही है, प्लस Carbon डाइऑक्साइड गैस दोनों में ही रिलीज होगा। इस Carbon डाइऑक्साइड गैस का फीचर क्या क्या है, तो सबसे पहला फीचर है कि यहाँ पे इफरविसेंस, बहुत सारा वाटर बबल्स देखने को मिलेगा, ठीक है। इफरविसेंस ये प्रोड्यूस करता है, E F F E R V E S C E N C E, इस प्रॉपर्टी को बोलते हैं, ठीक है। और साथ ही साथ अगर हम इस Carbon डाइऑक्साइड गैस को अगर फ्रेशली प्रिपेयर्ड लाइम वाटर से अगर हम पास कर दें तो ये Carbon डाइऑक्साइड इस लाइम वाटर को क्या कर देगा, वाइट कर देगा, मिल्की कर देगा, लाइम वाटर टर्न्स मिल्की, ठीक है। ये, ये दो फीचर है इस गैस का, तो इसको भी आप ध्यान रखेंगे। चलिए, तो ये पूरा चीज़ हमने कवर कर लिया पांच टाइप का रिएक्शन को। क्लियर है यहाँ तक? चलिए अब कुछ क्वेश्चंस देखते हैं। एग्जाम में एक क्वेश्चन बनता है डिफरेंस बिटवीन पे, आपसे इथेनॉल और इथेनॉइक एसिड का डिफरेंस पूछेंगे, इथेनॉल और ये इथेनॉइक एसिड का। तो देखिए डिफरेंस हम इस तरीके से लिख सकते हैं, एक तरफ है इथेनॉल और एक तरफ है इथेनॉइक एसिड। पहला डिफरेंस तो हम ये लिखेंगे कि इसका स्मेल कैसा होता है, तो इथेनॉल का स्मेल काफ़ी स्वीट स्मेल होता है, प्लीजेंट स्मेल होता है, ठीक है। और इसका जो स्मेल होता है वो काफ़ी पंजेंट विनेगर जैसा स्मेल होता है, क्योंकि इससे विनेगर बनता है तो इसका स्मेल विनेगर जैसा होता है, ठीक है, विनेगर लाइक स्मेल। फिर दूसरा डिफरेंस हम ये लिख सकते हैं लिटमस पेपर के बेसिस पे, ये तो अल्कोहल है तो ये लिटमस पेपर पे कोई एक्शन नहीं करता है, तो no action in litmus paper. लेकिन इथेनॉइक एसिड है ये, तो ये ब्लू लिटमस को क्या कर देगा, ब्लू लिटमस को रेड कर देगा ये, ठीक है। फिर तीसरा डिफरेंस लिख सकते हैं रिएक्शन के बेसिस पे, अगर हम इसको हाइड्रोजन कार्बोनेट के साथ जैसे कि N A H C O three इसके साथ अगर हम रिएक्ट करवाएँ इथेनॉल को, मतलब C two H five O H, C two H five O H plus carbonate, तो ये क्या होगा, नो रिएक्शन, यहाँ पे कोई रिएक्शन ही नहीं होगा।
लेकिन यहाँ पे अगर आप इथेनोइक एसिड को C H three C double O H को अगर रिएक्ट करवाए सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट के साथ, अभी इसका रिएक्शन देखें तो क्या बनता है बताइए। तो C H three C double O इतना तो रहेगा ही, और N A sodium salt of carboxylic acid यानी सोडियम एसीटेट बनेगा, प्लस वाटर और प्लस कार्बन डाइऑक्साइड गैस, इतना चीज़ आपको देखने को मिलेगा। ब्रिस्क इफरविसेंस आपको देखने को मिलेगा, बबल्स का फॉर्मेशन आप देख पाएंगे, ठीक है। तो ये तीन पॉइंट का डिफरेंस आप तैयार कर लेंगे दोनों के बीच में। बात क्लियर है यहाँ तक? चलिए फिर आ, एक क्वेश्चन ऐसे बन सकता है कि इसके बेसिस पे, इस रिएक्शन के बेसिस पे एक क्वेश्चन बनेगा, रिएक्शन विद सोडियम इथेनॉल का। आपसे बोलेंगे कि a gas is evolved when ethanol react with sodium, name the gas and write balance equation. तो जब इथेनॉल सोडियम के साथ रिएक्ट करता है तो कौन सा गैस इवॉल्व होता है? तो हाइड्रोजन गैस, ठीक है। और पूरा इक्वेशन भी लिखना है तो आपको ये पूरा लिख देना है, ठीक है। चलिए फिर एक बड़ा सा क्वेश्चन अब इस टाइप से बनेगा, देखिए आपसे बोलेंगे कि a compound X is formed by the reaction of a carboxylic acid C two H four O two, समझ रहे हैं, C two H four O two ये है इथेनोइक एसिड हमारा, and an alcohol in presence of few drops of H two S O four. लिखा है कि अगर हम कार्बोक्सिलिक एसिड और अल्कोहल को रिएक्ट करते हैं तो एक कंपाउंड एक्स बनता है, और ये रिएक्शन एक एसिड है H two S O four उसके प्रेजेंस में हो रहा है। तो इतना ही बात से आप रिएक्शन क्या पता कर सकते हैं, अल्कोहल और एसिड का रिएक्शन कौन सा रिएक्शन है? तो आप बोलेंगे हाँ ये तो हमारा स्टरिफिकेशन रिएक्शन है, क्योंकि इसी में जो है एसिड और अल्कोहल दोनों साथ में रिएक्ट करते हैं। तो समझ गए यहाँ पे a compound X is formed, मतलब ये एक्स, ये एक्स जो कंपाउंड जो फॉर्म हो रहा है वो क्या चीज़ है, तो इथाइल इथेनॉइड है वो, ठीक है। फिर आगे लिखा है the alcohol on oxidation with alkaline K M N O four, ये जो अल्कोहल आप ले रहे हैं यानी ये वाला इथेनॉल, इसका जब आप ऑक्सीडेशन कर देते हैं किसके प्रेजेंस में, अल्कलाइन पोटेशियम परमैंगनेट के साथ, followed by acidification, give the same carboxylic acid as use in the reaction. तो जब आप इस अल्कोहल का ऑक्सीडेशन करते हैं तो वापस आपको कार्बोक्सिलिक एसिड मिल जाता है। अब ये लाइन से कौन सा रिएक्शन है पता कर सकते हैं आप। तो यहाँ पे बात किया जा रहा है इस रिएक्शन के बारे में कि ये जो अल्कोहल है वापस एसिड में कन्वर्ट हो जाता है अगर हम इसको अल्कलाइन पोटेशियम परमैंगनेट के साथ रिएक्ट करवाए तो, ठीक है। तो give the names and structure of carboxylic acid, तो यहाँ पे कौन सा कार्बोक्सिलिक एसिड है, तो आप बोलेंगे इथेनोइक एसिड है। फिर बी में पूछा है अल्कोहल को आइडेंटिफाई कीजिए, तो अल्कोहल कौन सा है, तो ये हमारा इथेनॉल है। कंपाउंड एक्स, वो एक्स कौन सा है, तो सोडियम, सॉरी क्या है वो, इथाइल इथेनॉइट है। फिर ऑल्सो राइट द रिएक्शन, तो ये, ये रिएक्शन आपको लिखना है एक, और एक आपको वो स्टरिफिकेशन वाला रिएक्शन लिख देना है।
समझे? तो अगर ये क्वेश्चन अगर आप अच्छे से प्रिपेयर कर लेते हैं तो इससे टफ लेवल का क्वेश्चन तो नहीं आएगा। आप इस क्वेश्चन में का वैल्यू ही समझ सकते हैं कि कितना चीज़ इसमें इन्वॉल्व किया गया है। तो ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आप कहीं पर लिख के रख लीजिएगा। एग्जाम टाइम में जब रिवाइज करेंगे तो इस एक क्वेश्चन से आपका काफ़ी सारा डाउट क्लियर होगा, ठीक है। चलिए अब आइए कुछ क्वेश्चंस देख लेते हैं जो यहाँ पे दिया हुआ है। पहला क्वेश्चन में बोला गया है कि how would you distinguish experimentally between an alcohol और कार्बोक्सिलिक एसिड, इन दोनों में कैसे डिफ्रेंशिएट करेंगे। तो आपको इसी रिएक्शन के बारे में लिखना है कि जब हम अल्कोहल को सोडियम बाइकार्बोनेट या फिर सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट के साथ रिएक्ट करवाते हैं तो कोई रिएक्शन नहीं होता है, लेकिन जब हम कार्बोक्सिलिक एसिड को आ, सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट के साथ रिएक्ट करवाते हैं तो ऐसा ऐसा कंप ऐसा ऐसा कंपाउंड बनता है और यहाँ पे हमें इफरविसेंस देखने को मिलता है, ठीक है। चलिए दूसरा क्वेश्चन है कि what are oxidising agent. Oxidising agent का डेफिनेशन पूछ रहे हैं, तो ये तो हम पहले ही देख चुके हैं, यहाँ पे दिया हुआ था, मतलब ऐसे एजेंट जो ऑक्सीजन ऐड करवाए उसी को ऑक्सीडाइजिंग के एजेंट कहते हैं। बस आपको ये लाइन यहाँ से यहाँ तक लिख देना है। तो ऐसे सब्सटेंस जो कैपेबल हो of adding oxygen to others, तो ऐसे सब्सटेंस को ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कहते हैं। बात क्लियर है? एग्जाम्पल पूछेंगे तो आप ये भी लिख सकते हैं। चलिए तो बस इतना ही चीज़ आपको प्रिपेयर करना है इस टॉपिक से। अब हम आ जाते हैं इस चैप्टर के आखिरी टॉपिक पे, सोप्स एंड डिटर्जेंट्स पे, ठीक है। लेकिन इसको स्टार्ट करने से पहले उम्मीद करते हैं आप भी थक गए होंगे, हम भी थोड़ा थक गए, थोड़ा ब्रेक लेते हैं, उसके बाद हम इस टॉपिक को एनर्जी के साथ थोड़ा ख़त्म करते हैं, ठीक है। चलिए अब चलिए स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर का आखिरी टॉपिक जो कि है सोप्स एंड डिटर्जेंट्स। सोप्स के बारे में कुछ बात हम पिछले टॉपिक में जान चुके हैं, चलिए एक बार पहले उसको रिकैप करते हैं फिर आगे मूव करते हैं। हमने यहाँ पे एक रिएक्शन पढ़ा था सैपोनिफिकेशन, जिसमें सोप बनता है, ठीक है। ये सोप बन कैसे रहा था, हम देखे थे कि अगर हम इथेनोइक एसिड में को एक बेस के साथ रिएक्ट करवाते तो हमें यहाँ पे एक सोप मिल रहा था, ठीक है। ये पूरा पूरी सोप नहीं है, सोप होता क्या है, यहाँ पे लिखा हुआ था कि सोप जो साबुन जो होता है वो क्या होता है, सोडियम या फिर पोटेशियम सॉल्ट, डिपेंड करेगा कि आप यहाँ पे कौन सा बेस यूज़ कर रहे हैं, of long chain carboxylic acid, ठीक है। ये तो काफ़ी छोटा चेन है, जो सोप होता है वो लंबा चेन वाला कार्बोक्सिलिक एसिड का सोडियम सॉल्ट होता है या फिर पोटेशियम सॉल्ट होता है। मतलब देखिए अगर आप सोप का स्ट्रक्चर बनाना चाहें, यहाँ पे जो हम देख रहे हैं इसमें सिर्फ क्या है, सी एच थ्री है और C double O N A है, ऐसा है। ये काफ़ी छोटा चेन है, हमें तो लॉन्ग चेन चाहिए, तो लॉन्ग चेन होता कैसे उसको समझिए। ऐसे एक यहाँ पे सी एच थ्री होगा, फिर यहाँ पे बॉन्ड, फिर सी एच टू, फिर बॉन्ड सी एच टू, फिर बॉन्ड सी एच टू। देख रहे हैं ये कितना लंबा चेन जा रहा है।
तो फिर बॉन्ड, फिर सी एच टू, ऐसे करके बहुत लंबा चेन है, ऐसे करके रिपीट होते होते फाइनली लास्ट में एक यहाँ पे मिलेगा सी डबल बॉन्ड ओ, ठीक है, इसको बना रहे हैं, फिर एक बॉन्ड ओ और यहाँ पे एन ए, समझे कि नहीं। तो ये एक जो आप डायग्राम देख रहे हैं इसको क्या बोलते हैं, यहाँ से यहाँ तक को एक सोप मॉलिक्यूल बोलते हैं। ये वर्ड पे ध्यान दीजिए, ये एक सोप का मॉलिक्यूल है, ऐसा बहुत सारा मॉलिक्यूल मिलके एक सोप बनता है, ठीक है, साबुन बनता है। यहाँ पे जो आप यहाँ से लेके यहाँ तक का स्ट्रक्चर देख रहे हैं, यहाँ तक का, इसको, इसमें सिर्फ Carbon और हाइड्रोजन है, तो इसको हम लोग Carbon चेन कह देते हैं या फिर सिंपली हाइड्रोकार्बन चेन बोल देते हैं। ये बात समझे। और यहाँ से यहाँ तक का जो पार्ट है, चूँकि यहाँ पे देखिए आयंस का फॉर्मेशन होता है, ये नेगेटिव होगा और ये पॉजिटिव होगा, यहाँ पे आयंस का फॉर्मेशन होता है, इसलिए हम इसको आयनिक पार्ट कहते हैं। इतना समझे ये बात। चलिए फिर एक और फीचर है, ये जो आयनिक पार्ट होता है ये पानी को लव करता है, यानी ये क्या है, हाइड्रोफिलिक। फिलिक का मतलब होता है लव, ठीक है। और ये जो Carbon चेन है या फिर हाइड्रोकार्बन चेन है, ये पानी को हेट करता है, पानी से दूर भागता है ये, ठीक है। तो इसको हम लोग बोलते हैं हाइड्रोफोबिक। फोबिया मतलब किसी चीज़ के प्रति डर, तो ये पानी से डरता है ये हाइड्रोकार्बन पार्ट, और ये जो आयनिक पार्ट है ये पानी को लव करता है, पानी से अट्रैक्ट होता है। समझे इतना बात? इसको आप याद करेंगे और अपने बुक में भी आप ये इसको बना के रख लीजिए, रिवाइज करते वक्त काम देगा, ठीक है। तो एक सोप मॉलिक्यूल जब हम बनाते हैं तो C H three bond C H two, फिर बॉन्ड सी एच टू, फिर बॉन्ड सी एच टू, ऐसे करके ये बहुत लंबा जाता है, बहुत लंबा जाता है, और लास्ट में हमें आयनिक पार्ट मिल रहा होता है सी डबल बॉन्ड ओ, यहाँ पे O N A, N A हो गया पॉजिटिव और ये पूरा जो है ये नेगेटिव पार्ट, ठीक है। इसको आयनिक पार्ट, इसको Carbon चेन या फिर हाइड्रोकार्बन चेन कहते हैं, ठीक है। इतना बात जाने। अब बार बार हम इतना झंझट करके सोप मॉलिक्यूल नहीं बनाएंगे, अब से हम सिंपली इसका डायग्राम कैसे बनाएंगे, ये पूरा को हम ऐसे एक जिगजैग लाइन से दिखा देंगे, ठीक है। और ये आयनिक पार्ट को यहाँ से लेके यहाँ तक को, ठीक है, सी डबल ओ को हम एक ऐसे करके गोला से दिखा देंगे, समझे कि नहीं समझे। और यहाँ पे एन ए प्लस तो है। तो अब से हम सोप मॉलिक्यूल का डायग्राम कुछ इस तरीके से बना रहे होंगे। इसका मीनिंग आप समझ रहे हैं, यहाँ पे सी एच थ्री है, यहाँ पे C H two, C H two, C H two, C H two ऐसे चलते जा रहा है, और इसमें क्या है, सी डबल ओ है, ठीक है। इतना क्लियर है बात। चलिए आ, फिर एक आप एक और बात नोटिस कीजिए, यहाँ पे जो एन ए ओ एच है ये क्या है, एक काफ़ी स्ट्रॉन्ग बेस है, हमने चैप्टर नंबर टू में पढ़ रखा है। तो इस स्ट्रॉन्ग बेस का वजह से ये जो यहाँ पे सॉल्ट बन रहा है, sodium salt of carboxylic acid, इसका नेचर भी क्या हो जाता है, बेसिक हो जाता है। इस वर्ड को आप याद रखेंगे कि सोप्स का नेचर क्या होता है, बेसिक। इसको आप कहीं लिख कर रख लीजिए, ठीक है। इसके ऊपर क्वेश्चन बन जाएगा कि सोप को अगर लिटमस पेपर में टेस्ट करेंगे तो कैसा इफेक्ट मिलेगा। तो ब्लू लिटमस पे तो कोई, ब्लू लिटमस को, को कोई चेंज नहीं कर पाएगा, no effect on blue litmus paper. लेकिन अगर रेड लिटमस लाएंगे तो ये सोप जो है उस रेड लिटमस को किस में चेंज कर देगा, ब्लू में, ठीक है। इस बात को आप याद रखेंगे क्योंकि सोप्स का नेचर क्या होता है, बेसिक होता है। बेसिक क्यों होता है समझे, क्योंकि ये इसको बनाने, बनाने के वक्त स्ट्रॉन्ग बेस का यूज़ किया जाता है, ठीक है, इसलिए इसका, इसका नेचर बेसिक है, ठीक है। चलिए, तो दो बात हमने जाना, एक है सोप मॉलिक्यूल का स्ट्रक्चर कुछ इस प्रकार से होता है। यहाँ पे हम एक एंड बनाते हैं गोला पार्ट, और फिर यहाँ पे एन ए, ये प्लस है, ये हो गया एक सोप मॉलिक्यूल। और दूसरा हमने जाना कि सोप का जो नेचर होता है वो बेसिक होता है, समझे ये दो बात। चलिए अब आगे कंटिन्यू करते हैं। यहाँ पे एक एक्टिविटी बोला गया है, बोला गया है कि आप दो टेस्ट ट्यूब लीजिए और दोनों में 10 मिलीलीटर पानी ले, ले लीजिए, ठीक है। फिर दोनों में एक बूंद, ये एक टेस्ट ट्यूब है, ये एक टेस्ट ट्यूब है, दोनों में आपने 10 मिलीलीटर पानी लिया और दोनों में एक बूंद ऑयल डाल दीजिए, ठीक है। फिर इसका, इसका नाम है ए, इसका नाम है बी। टेस्ट ट्यूब बी में आप क्या कीजिए, कुछ ड्रॉप्स ऑफ सोप सॉल्यूशन, साबुन का सॉल्यूशन जो है इसमें डाल दीजिए कुछ ड्रॉप्स, ठीक है। उसके बाद शेक कीजिए दोनों टेस्ट ट्यूब को कुछ टाइम तक, ठीक है। और देखिए कि क्या शेक करने का बाद जो ऑयल और वाटर का जो लेयर है वो क्या सेपरेट हो जाता है दोनों ही टेस्ट ट्यूब में। ऑयल और वाटर हम जानते हैं मिक्स नहीं होता है, तो शेक करने का बाद क्या ये दोनों लेयर सेपरेट हो रहे हैं, तो आप पाएंगे कि जो टेस्ट ट्यूब ए है यहाँ पे तो ईजिली सेपरेट हो गए, शेक करने का बाद ऑयल ऊपर आ जाएगा और पानी नीचे रहेगा, ठीक है। लेकिन टेस्ट ट्यूब बी में उतना जल्दी से दोनों सेपरेट नहीं हो पाते हैं, कुछ देर छोड़ने का बाद जो ऑयल और वाटर का जो लेयर है वो सेपरेट होता है, ठीक है। ये हमने यहाँ पे ऑब्जर्व किया। अब आगे यहाँ पे पढ़ते हैं, देखिए तो इसी एक्टिविटी से हमें समझ में आ रहा है कि सोप जो है वो कैसे क्लीन करता है। देखिए ज़्यादातर जो कीटाणु होते हैं, जो डर्ट होते हैं, वो ऑयली नेचर के होते हैं। वेरी इंपॉर्टेंट लाइन है ये, ये बात आपको याद रखना है कि जो मैल होता है उसका नेचर क्या होता है, ऑयली होता है, ठीक है। और हमें पता है कि ऑयल जो है वो वाटर से डिजॉल्व नहीं होता है, वाटर में डिजॉल्व नहीं होता है। इसका मतलब अगर आपके कपड़े में कुछ गंदा लगा हुआ है, सिर्फ पानी से धोएंगे तो क्या साफ़ होगा, नहीं होगा, ठीक है। तो देखिए द मॉलिक्यूल्स ऑफ सोप, एक जो सोप मॉलिक्यूल होता है वो क्या होता है, सोडियम या फिर पोटेशियम सॉल्ट होता है of long chain carboxylic acid. ये लाइन तो आपको अच्छे से क्लियर है, ठीक है। और सो इसका स्ट्रक्चर भी हम अभी देख चुके हैं, कुछ इस टाइप से होता है।
ठीक है, तो यहाँ पे जो ये आयनिक पार्ट है, ये वाला पार्ट जो आयनिक एंड ऑफ सोप है वो इंटरैक्ट करता है वाटर के साथ, क्योंकि हमने अभी देखा था ये क्या होता है, हाइड्रो, याद है कि भूल गए, ये होता है hydro, H Y D R O, hydrophilic होता है, ये पानी को लव करता है, इसीलिए ये जो आयनिक एंड है वो इंटरैक्ट करता है पानी के साथ। जबकि जो Carbon चेन है, ये जो Carbon चेन है ये हाइड्रोफोबिक होता है, पानी को अवॉइड करता है, ये, ये क्या करता है, ऑयल के साथ इंटरैक्ट करता है। बात अगर समझ रहे हैं? तो यहाँ पे देखिए आप एक बार इस डायग्राम को आप अच्छे से देखिए, बीच में है कुछ मैल, ऑयल ड्रॉपलेट, क्योंकि डर्ट का नेचर होता है ऑयली, ठीक है, तो हम यहाँ पे ऑयल लिए हुए हैं। और ये आप देख रहे हैं यहाँ से लेके यहाँ तक ये क्या है, एक सोप मॉलिक्यूल है, ये भी एक सोप मॉलिक्यूल, ये भी एक सोप मॉलिक्यूल, तो बहुत सारा सोप मॉलिक्यूल्स यहाँ पे दिखाया हुआ है। अब ये सोप मॉलिक्यूल्स को ऐसे गो ऐसे करके अरेंज क्यों किया गया है उसको समझिए। हमें पता है कि अगर आप सिर्फ एक पे फोकस कीजिए तो ये जो है ये क्या है, आयनिक पार्ट है। ये जो है ये पूरा जो चीज़ है ये एक पानी में रखा हुआ है, ठीक है। ये जो आयनिक पार्ट है हमें पता है इसको पानी से प्यार है, तो ये पानी के साथ इंटरेक्ट करता है, इधर इधर पानी है तो ये पानी से इंटरेक्ट कर रहा है। और ये जो पार्ट है Carbon चेन, ये पानी को अवॉइड करता है, तो किसको, किसके साथ ये अट्रैक्ट होगा, ऑयल के साथ अट्रैक्ट होगा, तो इसलिए इसका जो टेल पार्ट है वो ऑयल की तरफ चिपका हुआ है। सिमिलरली इसका भी ये जो आयनिक पार्ट है वो पानी से इंटरेक्ट कर रहा है, और ये जो Carbon चेन है हाइड्रोकार्बन चेन वो ऑयल के साथ इंटरेक्ट कर रहा है, क्योंकि ये पानी को से दूर भागता है, मतलब ऑयल की तरफ अट्रैक्ट होता है ये। तो इस तरीके से ये सब अरेंज हो जाते हैं। और इस टाइप का जो फॉर्मेशन या फिर स्ट्रक्चर बन रहा है, इसी स्ट्रक्चर को क्या कहते हैं, मिसेल्स कहते हैं, ठीक है। ये समझे यहाँ पे। चलिए एक बार हम टेक्स्ट पे पढ़ते हैं। इसमें लिखा है कि द सोप मॉलिक्यूल, जो सोप के अलग-अलग मॉलिक्यूल्स होते हैं वो एक स्ट्रक्चर को फॉर्म करते हैं जिसको मिसेल्स कहते हैं, ठीक है। इस स्ट्रक्चर में होता क्या है, one end of the molecule is towards the oil. कौन सा एंड, वही एंड जो Carbon चेन है। ये जो Carbon चेन है ये ऑयल का तरफ अरेंज होता है, वाइल द आयनिक एंड, जो इसका आयनिक एंड होता है ये वाला पार्ट, ठीक है, वो क्या होता है, फेसेस आउटसाइड, वो बाहर की तरफ फेस किए हुए होता है। आप यहाँ पे देख ही सकते हैं इस पिक्चर में, जो एक एंड है वो ऑयल की तरफ है और जो आयनिक एंड है वो बाहर की तरफ फेस कर रहा है, ठीक है। इसी स्ट्रक्चर को क्या कहते हैं, मिसल्स कहते हैं। समझे कि नहीं समझे यहाँ तक? चलिए, आ, तो इससे क्या होता है, this forms an emulsion in water, तो इससे इमल्शन बन जाता है। इमल्शन का मीनिंग होता है आ, ऐसे दो लिक्विड्स का मिक्सचर दो जो आपस में मिक्स नहीं होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आ, जो सो, आ, जो सोप मॉलिक्यूल्स है वो ऐसा स्ट्रक्चर फॉर्म कर रहा है कि एक पार्ट दूसरे पार्ट से मिक्स नहीं हो रहा है, दोनों अलग-अलग सेपरेट हो रहे हैं, इसलिए यहाँ पे एक टाइप का इमल्शन क्रिएट हो जाता है। The soap micelle thus helps in pulling out the dirt in water and we can wash our clothes clean.
तो ये जो फाइनली अब ये देखिए, ये बाहर की तरफ भाग रहा है आयनिक पार्ट, और ये जो Carbon चेन है ये किसको लेने का चाह रहा है, ये चाह, ये चाह रहा है कि तेल इसमें डिजॉल्व हो जाए, ठीक है, क्योंकि इसको तेल से प्यार है। तो ये सब मिलके तेल को क्या कर देंगे, धीरे धीरे कपड़े से लूज़ कर देंगे, और आप जब इसको पानी मार के जब रगड़ देंगे एक बार, तो ये जो ऑयल या फिर जो डर्ट है वो रिमूव हो जाएगा क्लोथ से, ठीक है। तो इस तरीके से सोप काम करता है, इसको बोलते हैं क्लींसिंग एक्शन ऑफ सोप। समझे कि नहीं समझे यहाँ तक बात? चलिए, तो इसके ऊपर एक क्वेश्चन बन जाता है, बहुत फेमस क्वेश्चन। आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछेंगे कि explain the mechanism of cleansing action of soap, soap कैसे सफाई करता है। तो आपको पूरा यहाँ से लेके यहाँ तक बात बताना है, और इसके साथ साथ आप ये डायग्राम बनाएंगे, ये जो मिसल का डायग्राम है ये बनाएंगे, ठीक है। डायग्राम का स्ट्रक्चर आप समझ ही गए। चलिए फिर आगे यहाँ पे मिसल्स के बारे में कुछ और बात बताया गया है। देखिए, जो सोप्स के मॉलिक्यूल्स होते हैं उसका दो एंड होता है, जैसा कि आपको बता चुके हैं, ये एक सोप मॉलिक्यूल है तो इसका दो एंड है, एक है ये वाला एंड और एक है ये वाला एंड। तो एक एंड जो होता है वो हाइड्रोफिलिक होता है, पानी से प्यार करता है, तो कौन सा है वो एंड? आयनिक पार्ट, ठीक है, इसलिए वो पानी से इंटरैक्ट करता है, ठीक है। और जो दूसरा एंड है, यानी जो ये जो Carbon चेन है या फिर हाइड्रोकार्बन जो चेन है, वो हाइड्रोफोबिक होता है, वो पानी से हेट करता है, इसलिए वो किसके साथ इंटरैक्ट करता है? ऑयल के साथ, ठीक है। व्हेन, तो जब, जब सोप जो है वो सरफेस ऑफ वाटर पे होता है, अब यहाँ पे कुछ एक्स्ट्रा बात बताया गया है, देखिए ये मान लीजिए कोई टब है और इसमें पानी है, ठीक है, मान लीजिए यहाँ तक पानी है। तो जब सोप मॉलिक्यूल सरफेस पे है तो सरफेस पे किस तरीके से अरेंज होगा? कुछ इस तरीके से अरेंज होता है, इस तरीके से, ठीक है। अब ये कैसा अरेंजमेंट है, इसको बोलते हैं, देखिए ये पता है हमें आयनिक पार्ट है तो ये पानी की तरफ अट्रैक्ट हुआ हुआ है, और ये जो, जो हाइड्रोफोबिक पार्ट है जो पानी से हेट करता है, पानी से दूर भागना चाहता है, वो सरफेस पे ऐसे करके प्रोट्रूड मतलब निकला हुआ है, ठीक है। वही बात यहाँ पे लिखा है कि जब सोप सरफेस पे होता है वाटर का, तो जो हाइड्रोफोबिक पार्ट है जो पानी को हेट करता है वो पानी में सॉल्यूबल तो नहीं है, तो सोप किस तरीके से अरेंज होता है, देखिए आयनिक एंड पानी के अंदर होता है और जो हाइड्रोकार्बन टेल है वो प्रोट्रूड होता है आउट ऑफ द वाटर, जैसा हम अभी डायग्राम बनाए थे उस तरीके से अरेंज होता है। बस ये एक्स्ट्रा ज्ञान है, बस समझ के छोड़ दीजिए, ठीक है। फिर अगर, अ, सोप मॉलिक्यूल अगर पानी के अंदर है तो वो कुछ इस टाइप का स्ट्रक्चर बनाते हैं। इस स्ट्रक्चर को क्या बोलते हैं? मिसेल्स बोलते हैं, ठीक है। आप यहाँ पे देख भी सकते हैं, ये एक सोप मॉलिक्यूल का यहाँ पे डायग्राम बनाया हुआ है। इसका जो ये पार्ट है जिगजैग लाइन, वो है हाइड्रोफोबिक एंड, और ये जो एंड है इसको बोलते हैं हाइड्रोफिलिक। इसको हेड बोलते हैं, इसको टेल बोलते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट, ठीक है, इसके ऊपर क्वेश्चन आएगा। चलिए फिर आगे यहाँ पे मिसल्स के बारे में एक और डेफिनेशन लिखा हुआ है कि मिसल्स क्या है, एक ऐसे क्लस्टर ऑफ सोप मॉलिक्यूल्स है, कुछ सोप मॉलिक्यूल्स का झुंड है जिसमें हाइड्रोफोबिक जो टेल होता है वो अंदर की तरफ होता है और जो आयनिक एंड है वो बाहर की तरफ होता है, सरफेस ऑफ द क्लस्टर पे होता है। तो इसी फॉर्मेशन को मिसल्स कहते हैं। तो आप ये डेफिनेशन भी तैयार कर सकते हैं, ठीक है, आपका मर्जी, नहीं तो आप यहाँ पे जो हम अंडरलाइन कर रखे हैं इतना भी आप प्रिपेयर कर लेंगे तो काफ़ी होगा। बस ये हाइड्रोफिलिक और हाइड्रोफोबिक वाला बात याद रखेंगे, ठीक है। चलिए, तो इतना बात हुआ सोप के बारे में। अब आ जाते हैं कुछ एक्टिविटी देखते हैं। यहाँ पे एक्टिविटी से कुछ हमें यहाँ पे सीखने को मिलेगा। इस एक्टिविटी में बोला गया है कि take 10 millilitre of distilled water and 10 millilitre of hard water in separate test tube. आप दो टेस्ट ट्यूब लीजिए, एक टेस्ट ट्यूब में आप डिस्टिल्ड वाटर लीजिए जो कि होगा सॉफ्ट वाटर, ठीक है, और एक टेस्ट ट्यूब में आप हार्ड वाटर लीजिए। सॉफ्ट वाटर और हार्ड वाटर में डिफरेंस यही होता है कि सॉफ्ट वाटर में मिनरल जो होता है ना, मिनरल कंटेंट खासकर से कैल्शियम और मैग्नीशियम, ये बहुत कम होता है, नहीं के बराबर होता है। और हार्ड वाटर में ये जो मिनरल है जैसे कि कैल्शियम और मैग्नीशियम, ये दो मिनरल्स का नाम याद रखेंगे, ठीक है, ये दो मिनरल्स काफ़ी हाई अमाउंट में पाया जाता है हार्ड वाटर में, ठीक है। तो दो टेस्ट ट्यूब लीजिए, एक में सॉफ्ट वाटर लीजिए, एक में हार्ड वाटर लीजिए। मान लीजिए इसमें हमने सॉफ्ट लिया, इसमें हार्ड वाटर लिया, ठीक है। फिर add a couple of drops of soap solution to both, दोनों में आप कुछ साबुन का सॉल्यूशन डाल दीजिए, कुछ ड्रॉप्स, ठीक है। फिर अच्छे से शेक कीजिए for equal period of time दोनों टेस्ट ट्यूब को, और ऑब्जर्व कीजिए कि किसमें कितना फोम यानी झाग ऑब्टेन हो रहा है। तो आप पाएंगे कि सॉफ्ट वाटर में काफ़ी ज़्यादा फोम, जो बबली फॉर्मेशन है, झाग यहाँ पे बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगा आपको, ठीक है। लेकिन हार्ड वाटर में आपने वही सोप सॉल्यूशन डाला था, लेकिन यहाँ पे उतना झाग प्रोड्यूस नहीं हुआ। झाग के बदले आपको यहाँ पे क्या मिला, ये पानी जो है वो पूरा वाइट हो गया, मतलब आपको एक वाइट कर्डी प्रेसिपिटेट देखने को मिला यहाँ पे। आप ये खुद भी ऑब्जर्व करेंगे जब आप नहाएंगे तो बाल्टी में अगर आप साबुन से नहा रहे हैं तो बाल्टी का पानी क्या होता है, वाइट होता है, उसमें कभी झाग ऑब्टेन नहीं होता है, ये आप नोटिस करेंगे, ठीक है। तो ये बात हमने यहाँ पे जाना। अब इसका कंक्लूजन क्या निकलता है अभी थोड़ी देर में देखेंगे। दूसरा एक्टिविटी देखिए, इसमें बोला गया है आप फिर से दो टेस्ट ट्यूब लीजिए और दोनों में ही हार्ड वाटर ले लीजिए, ठीक है। ये एक टेस्ट ट्यूब है और ये एक टेस्ट ट्यूब है, इस बार हमने दोनों में ही हार्ड वाटर लिया। फिर दोनों एक में क्या कीजिए, 5 ड्रॉप्स ऑफ सोप सॉल्यूशन, इसमें साबुन डालिए, सोप सॉल्यूशन डालिए 5 ड्रॉप्स, और दूसरे में 5 ड्रॉप डिटर्जेंट का सॉल्यूशन का डालिए, ठीक है। अब हम डिटर्जेंट पे आ रहे हैं। फिर shake both test tube for same period, दोनों को शेक कीजिए और बताइए कि, अ, क्या दोनों में same amount of foam obtain हुआ। तो ये तो हम पहले ही जान चुके हैं कि अगर हम हार्ड वाटर में सोप सॉल्यूशन डालते हैं तो उतना झाग ऑब्टेन नहीं होता है। झाग के बदले यहाँ पे क्या होता है, कर्डी वाइट प्रेसिपिटेट यहाँ पे ऑब्टेन होता है, ठीक है, जिसको हम लोग स्कम बोलते हैं। ये रहा ये स्कम, ये एक इनसॉल्यूबल सब्सटेंस है, ये ऑब्टेन होता है यहाँ पे। कब? जब हार्ड वाटर में सोप सॉल्यूशन डाला जाए तब, ठीक है। लेकिन डिटर्जेंट जो है वो हार्ड वाटर में भी काफ़ी अच्छा अमाउंट ऑफ झाग ऑब्टेन कर देता है, ठीक है। मतलब हम बोल सकते हैं कि जो सोप है वो हार्ड वाटर में उतना अच्छा काम नहीं करता है, उतना इफेक्टिव नहीं है, जबकि डिटर्जेंट जो है वो हार्ड वाटर में भी अच्छा खासा इफेक्टिव है। तो सोप और डिटर्जेंट में एक पॉइंट का आप डिफरेंस नोटिस किए, ठीक है। अभी आएंगे वापस डिफरेंस बिटवीन पे, फिलहाल हमने ये चीज़ देखा। चलिए वापस टेक्स्ट पे आते हैं। लिखा है कि have you ever observed while bathing that soap is, that foam is formed with difficulty and an insoluble substance scum remains after washing with water. आप कभी अगर बाल्टिंग से नहाते हैं तो आप ऑब्जर्व किए होंगे कि जब आप साबुन लगा के नहा लेते हैं तो बाल्टिंग के साइड साइड में कुछ वाइट वाइट सब्सटेंस लग जाता है। ऑब्जर्व किए हैं कि नहीं? तो इसी वाइट वाइट सब्सटेंस को क्या बोलते हैं? कर्डी वाइट प्रेसिपिटेट, यानी स्कम, इनसॉल्युबल सब्सटेंस फॉर्म होता है, क्योंकि साबुन जो है वो उतना अच्छा काम नहीं करता है हार्ड वाटर में, ठीक है। जो कल से पानी निकलता है, कुआं से पानी निकलता है, वो एक टाइप का हार्ड वाटर है, ठीक है। तो ये जो, अ, वही बात यहाँ पे लिखा है कि यहाँ पे स्कम का फॉर्मेशन क्यों हो रहा है, क्योंकि जो सोप मॉलिक्यूल्स है ना वो रिएक्ट कर जा रहे हैं हार्ड वाटर के कैल्शियम और मैग्नीशियम सॉल्ट से। हमें पता है हार्ड वाटर में क्या पाया जाता है, कैल्शियम और मैग्नीशियम मिनरल्स पाए जाते हैं, यानी कैल्शियम और मैग्नीशियम सॉल्ट्स। तो सो-, सोप मॉलिक्यूल्स है वो इसी कैल्शियम मैग्नीशियम सॉल्ट से रिएक्ट करके स्कम फॉर्म करते हैं, और स्कम एक इनसॉल्युबल सब्सटेंस है। समझे यहाँ तक? तो इसीलिए अगर हम चाहें कि अगर, अ, हार्ड वाटर में भी अगर हम चाहें कि अच्छा खासा फोम डेवलप हो, झाग ऑब्टेन हो, यानी ज़्यादा इफेक्टिव हो, तो हमें ज़्यादा सोप लगाना पड़ेगा। तो ये एक प्रॉब्लम है सोप के साथ कि सोप जो है वो हार्ड वाटर में उतना अच्छे से काम नहीं करता है, ठीक है। काम नहीं करता है मतलब यहाँ पे उतना अच्छा फोम ऑब्टेन नहीं होता है, ठीक है। तो इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन कौन लेके आता है? डिटर्जेंट्स लेके आते हैं, ठीक है। This problem is overcome by using another class of compound जिसको डिटर्जेंट कहते हैं। देखिए डिटर्जेंट क्या होता है? Detergents are generally sodium salts of sulphonic acids और अमोनियम सॉल्ट्स विथ क्लोराइड्स और ब्रोमाइड्स आयन। ये डिटर्जेंट का डेफिनेशन आप रट लीजिए, ठीक है। Both have long hydrocarbon chain. जो सोप है उसमें भी लंबा हाइड्रोकार्बन चेन होता है और जो डिटर्जेंट है उसमें भी लंबा हाइड्रोकार्बन चेन होता है। डिफरेंस यही है कि सोप क्या होता है, sodium salt of carboxylic acid, लेकिन डिटर्जेंट जो होता है sodium salt of sulphonic acid होता है, या फिर अमोनियम सॉल्ट्स विथ क्लोराइड्स और ब्रोमाइड्स आयन होता है, ठीक है। फिर आगे लिखा है the charge ends of this compound, जो डिटर्जेंट के जो मॉलिक्यूल्स होते हैं उसका जो चार्ज पार्ट होता है, आयनिक पार्ट, वो do not form insoluble precipitate. वो इनसॉल्युबल प्रेसिपिटेट यानी स्कम जो है वो फॉर्म नहीं करते हैं, ठीक है, कैल्शियम और मैग्नीशियम से रिएक्ट करके हार्ड वाटर में। इसीलिए ये जो डिटर्जेंट है वो इफेक्टिव है हार्ड वाटर में भी, ठीक है।
चलिए, और डिटर्जेंट जो है usually use to make shampoos and products for cleaning clothes, समझे इतना? तो अगर आपसे कोई सोप और, अ, डिटर्जेंट में डिफरेंस पूछे तो पहला पॉइंट तो आप क्या लिखेंगे, डेफिनेशन लिख देंगे, समझे कि ये, अ, sodium salt of long chain carboxylic acid है और ये क्या है, इसका डेफिनेशन आप यहाँ से यहाँ तक लिखेंगे, ठीक है। पहला पॉइंट होगा डेफिनेशन का। दूसरा पॉइंट में आप लिखेंगे कि सोप जो है, अ, वो इफेक्टिव है सिर्फ सॉफ्ट वाटर में, लेकिन डिटर्जेंट जो है वो सॉफ्ट वाटर और हार्ड वाटर दोनों में ही इफेक्टिव है। तो फिलहाल हमने ये दो पॉइंट का डिफरेंस जाना सोप और डिटर्जेंट के बीच में, ठीक है। चलिए आ, इसके ऊपर एक क्वेश्चन देखते हैं। उससे पहले आप ये हार्ड वाटर और सॉफ्ट वाटर के बीच का भी डिफरेंस आप जान लीजिए। अगर इन दोनों में डिफरेंस आता है तो पहला पॉइंट का डिफरेंस आप क्या लिखेंगे, ये जो हार्ड वाटर है वो मिनरल्स में रिच होता है जैसे कि कैल्शियम और मैग्नीशियम, लेकिन जो सॉफ्ट वाटर है वो उसमें वेरी फ्यू एलिमेंट्स पाए जाते हैं। हार्ड वाटर में सोप उतना इफेक्टिव नहीं है, लेकिन सॉफ्ट वाटर में सोप ईजिली इफेक्टिव है, ठीक है। तीसरा पॉइंट में आप लिखेंगे इसमें कोई, आ, सोप के साथ ज़्यादा फोम और लेदर जो झाग है वो ऑब्टेन, अ, नहीं होता है, ठीक। और सॉफ्ट वाटर में सोप जो है वो काफ़ी अच्छा बबली लेदर फॉर्म कर देता है, यहाँ पे झाग अच्छा ऑब्टेन होता है, ठीक है। सोप इफेक्टिव है सॉफ्ट वाटर में। चलिए यहाँ पे एक अच्छा क्वेश्चन दिया हुआ है, इसको ट्राई कीजिए। लिखा है कि would you be able to check if water is hard by using a detergent. क्या डिटर्जेंट को यूज़ करके आप बता पाएंगे कि वाटर हार्ड है कि सॉफ्ट? अब मान लीजिए यहाँ पे आपको दो पानी दिया हुआ है, एक है हार्ड वाटर, एक है सॉफ्ट वाटर, आपको पता नहीं कौन सा हार्ड है कौन सा सॉफ्ट है, ठीक है। आप क्या किए कि इसमें डिटर्जेंट घोल दिए, इसमें भी झाग फोम अच्छा खासा डेवलप हो गया, फोम और लेदर, इसमें भी फोम अच्छा खासा डेवलप हो गया। तो क्योंकि डिटर्जेंट दोनों में ही अच्छे से इफेक्टिव है, इसलिए डिटर्जेंट को यूज़ करके नहीं बता सकते हैं कि कौन सा हार्ड है कौन सा सॉफ्ट, ठीक है। अगर हम डिटर्जेंट की जगह पे यहाँ पे अगर हम सोप यूज़ करते और अगर हम इसमें हम सोप, सोप सॉल्यूशन डाल रहे होते तो अगर झाग ऑब्टेन होता तो हम समझ जाते कि ये सॉफ्ट वाटर है, क्योंकि झाग ऑब्टेन हुआ है और सोप है, सोप हमेशा सॉफ्ट वाटर के साथ ही झाग देता है, ठीक है। तो इस तरीके से हम सोप का यूज़ करके बता सकते हैं कि वाटर हार्ड है कि सॉफ्ट, डिटर्जेंट का यूज़ करके हम नहीं बता सकते। इसका आंसर होगा नो, ठीक है। फिर यहाँ पे अगले क्वेश्चन में बोला गया है कि people use a variety of methods to wash clothes, लोग अलग अलग तरीके से कपड़े धोते हैं। Usually after adding the soap they beat the clothes on a stone और beat it with a paddle. क्या आप, uh, एक बार साबुन लगाने के बाद क्या किया जाता है, कपड़े को पत्थर पे पीटा जाता है या फिर उसको एक लकड़ी के छर्रे से मारा जाता है, ठीक है, या फिर उसको ब्रश से स्क्रब किया जाता है या फिर उस मिक्सचर को एजिटेट किया जाता है वॉशिंग मशीन में डाल के। मतलब आपको सिर्फ साबुन लगा के नहीं छोड़ना है, आपको उस पर कुछ काम करना है, रगड़ना है, स्क्रब कीजिए, जो भी कीजिए, ठीक है।
तो क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि क्यों ये एजिटेशन ज़रूरी है कपड़े को साफ़ करने के लिए। तो ये तो एकदम कॉमन सेंस है कि अगर आप सिर्फ साबुन लगा के छोड़ देंगे तो कपड़ा साफ़ नहीं होगा। ये जो मिसल्स है वो सिर्फ ऑयल को डिज़ोल्व कर, म-, मतलब ऑयल को थोड़ा हल्का कर देगा यहाँ पे। अगर आपको इस ऑयल को पूरा पूरी हटाना है इस कपड़े से तो आपको इसको स्क्रब करना पड़ेगा, तब जाके ये ऑयल हटेगा। सोप का काम सिर्फ इतना है कि वो जो दाग है, वो जो डर्ट है, जो ऑयली नेचर का है, उसको सिर्फ थोड़ा लूज़ कर देना। अब उसको हटाना है तो आपको उसको रगड़ के हटाना पड़ेगा, ठीक है। चलिए ये हुआ, बस इसी के साथ हमारा चैप्टर एंड हो जाता है। यहाँ पे कुछ समरी है, आप इसको खुद से पढ़ लेंगे, ठीक है। इसको पढ़िएगा ज़रूर, काफ़ी अच्छा अच्छा बात इसमें लिखा जाता है। फिर आगे यहाँ पे एक्सरसाइज है, तो एक्सरसाइज के ज़्यादातर क्वेश्चन हम पहले ही कर चुके हैं यहाँ पे। फॉर एग्जांपल ये क्वेश्चन देखिए, इसमें बोला गया है कि ब्यूटानोन में चार Carbon, ब्यूटानोन एक चार Carbon, अ, कंपाउंड है विद द फंक्शनल ग्रुप। इसमें फंक्शनल ग्रुप कौन सा है बताइए, तो ओ एन ई से हमें पता चलेगा फंक्शनल ग्रुप क्या होगा, कीटोन, ठीक है। फिर इथेन में कितना covalent bond है वो पूछा है, तो इसका स्ट्रक्चर बनाएंगे, covalent bond काउंट करके लिख देंगे, ठीक है। इसी तरीके से यहाँ पे और भी क्वेश्चन है, तो ये आप खुद से एक बार देख लीजिएगा। कुछ यहाँ पे अच्छा क्वेश्चन है जो डिस्कस नहीं किए हम, उसको डिस्कस कर लेते हैं। देखिए क्वेश्चन पूछा है ये, explain the formation of scum when hard water is treated with soap. जब हार्ड वाटर, जब हार्ड वाटर में सोप डाला जाता है तो स्कम का फॉर्मेशन होता है, तो कैसे? तो हार्ड वाटर में कौन से दो मिनरल्स है, तो आप बोलेंगे कैल्शियम और मैग्नीशियम सॉल्ट्स, ठीक है। तो ये सोप मॉलिक्यूल्स जो है ये इन दोनों के साथ रिएक्ट करके क्या बनाते हैं, एक इनसॉल्यूबल सब्सटेंस बनाते हैं। इनसॉल्यूबल सब्सटेंस जो कि एक प्रेसिपिटेट होता है, ठीक है, और इसी को क्या बोलते हैं, स्कम बोलते हैं। तो इसी तरीके से ये फॉर्म होता है। आपको बस इतना लाइन लिख देना है। यहाँ पे जो हमने देखा था ये कि जब सोप मॉलिक्यूल्स रिएक्ट करते हैं कैल्शियम और magnesium salts of hard water, ठीक है, तब क्या होता है, एक इनसॉल्यूबल सब्सटेंस यानी स्कम फॉर्म होता है। बस इतना ही बात आपको लिखना है इस क्वेश्चन में, ठीक है। चलिए फिर एक और अच्छा सा क्वेश्चन यहाँ पे ये दिया गया है, बोला गया कि which of the following hydrocarbons undergo addition reaction, कौन सा एडिशन रिएक्शन इसमें से करेगा। एडिशन रिएक्शन याद है, हाइड्रोजनेशन जिसको बोलते हैं, तो इसमें अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स ये रिएक्शन करते हैं, ठीक है। तो आपको इसमें से अनसैचुरेटेड ढूंढना है। अनसैचुरेटेड में दो होते हैं, अल्कीन्स अल्काइंस, यानी जिसका formula C N H two N हो या फिर C N H two N minus two हो, वो वैसा कंपाउंड हमें चुनना है, ठीक है। तो ये देखिए दो में डबल करके प्लस टू है, तो ये तो अल्केन है, ये नहीं होगा। यहाँ पे तीन का डबल छः प्लस टू आठ, ये भी नहीं होगा। तीन का डबल, हाँ ये अल्कीन है, ये एडिशन रिएक्शन करेगा। यहाँ पे, यहाँ पे डबल करके टू माइनस किया हुआ है, तो ये भी एडिशन रिएक्शन करेगा। ये तो मीथेन है, ये नहीं करेगा, ठीक है। सिर्फ ये दोनों एडिशन रिएक्शन करेंगे, ठीक है।
फिर क्वेश्चन नंबर 14, इसमें बोला गया है कि give a test that can be use to differentiate between saturated and unsaturated hydrocarbons. आप इन दोनों को कैसे डिफ्रेंशिएट करेंगे, एक टेस्ट के जरिए बताइए। तो इसको हम एक फ्लेम टेस्ट करेंगे यहाँ पे, ठीक है। इन दोनों ही Compounds को फ्लेम से सब्जेक्ट करेंगे और देखेंगे कि कौन कैसे जल रहा है। अगर कोई सब्सटेंस क्लियर फ्लेम के साथ जल रहा है तो वो सब्सटेंस कौन सा है बताइए, तो वो सब्सटेंस होगा सैचुरेटेड सब्सटेंस, ठीक है। और अगर कोई सब्सटेंस येलो सूटी फ्लेम दे रहा है तो वो सब्सटेंस कौन सा है, अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन है। समझे कि नहीं समझे? चलिए, तो इसी टाइप से क्वेश्चन आएगा। जितना हम आपको चैप्टर में बताए हैं, जो जो चीज़ें हम अंडरलाइन किए हैं, जो जो क्वेश्चन दिए हैं, उतना प्रिपेयर कर लेंगे तो काफ़ी होगा। और इस चैप्टर से जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अगर आपको सब एक जगह पे चाहिए तो आपको पता ही है कहाँ विजिट करना है। आपको मेरे वेबसाइट पे जाना है W W W dot C B S E guidance web dot com. इसमें जाएंगे, Class 10 वाले सेक्शन पर जाएंगे और चैप्टर पे नेम के नेम पे क्लिक करके आप देख लेंगे वो क्वेश्चंस, ठीक। तो एक बार वो क्वेश्चंस को ज़रूर स्टडी कीजिएगा, आपको ज़रूर वो काफ़ी हेल्प करेगा, ठीक है। चलिए, तो वीडियो को एंड करने से पहले एक छोटा सा होमवर्क आपको भी देंगे। ये क्वेश्चन देखिए आपके स्क्रीन पर, इसका आंसर आप मुझे कमेंट सेक्शन में दीजिएगा, ठीक है। चलिए, तो उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, काफ़ी चीज़ आपको सीखने को मिला होगा। और अगर आपके मन में कोई अगर डाउट रह भी गया है तो बेझिझक कमेंट करके आप पूछ सकते हैं, ठीक है। हम कोशिश करेंगे उस डाउट को रिजॉल्व करने का। चलिए, तो वीडियो अच्छा लगा तो ज़रूर एक लाइक कर दीजिए, अपने फ्रेंड के साथ भी शेयर कर दीजिए। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। और चैनल पर बाकी भी और कई सारे वीडियोस अपलोडेड है, आप उसको देखिए। सबसे अच्छा है कि आप प्लेलिस्ट सेक्शन में देखिए, प्लेलिस्ट हम रेगुलर अपडेट करते रहते हैं कि कौन सा कौन सा वीडियो आपको देखना है, ठीक है। तो प्लेलिस्ट में आप जाइएगा और वहाँ पे जो भी वीडियो है वो देख लेना है आपको, ठीक है। चलिए एंड करते हैं, मिलते हैं बहुत जल्द किसी और वीडियो में। तब तक के लिए bye bye and take care.